हेलो गाइस, तो आज हम आप सभी लोगों के लिए मैराथन क्लास लेकर आए हैं। आज के इस क्लास में हम लोग हमेशा की तरह कंप्लीट करने वाले हैं कक्षा बारह के भौतिक विज्ञान का चौथा चैप्टर, गतिमान आवेश तथा चुंबकत्व। ये एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग चौथा चैप्टर, वो आपके जो प्राइवेट पब्लिकेशन तमाम आती है मार्केट में ना, उसके अकॉर्डिंग ये सतवां आठवां चैप्टर होगा। ये एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग, अगर एनसीईआरटी बुक जो आपके बोर्ड में पूछा जाता है, जहां से क्वेश्चन जो आपके बोर्ड में, बोर्ड के वेबसाइट पे अपलोड हो, उसके अकॉर्डिंग ये चौथा चैप्टर है गतिमान आवेश तथा चुंबकत्व। इस चैप्टर को हम लोग पूरी तरह से आज के इस लेक्चर में कंप्लीट। सबसे पहले पूरे चैप्टर की हम लोग थियोरी पढ़ेंगे, पूरे चैप्टर को बढ़िया से पढ़ेंगे। पढ़ते वक्त जिन भी टॉपिक से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, चाहे वो आंकिक प्रश्न हो चाहे लघु उत्तरीय, उन सभी क्वेश्चन को टॉपिक वाइज कवर करते हुए चलेंगे और जो पिछले साल में पूछे हुए क्वेश्चन हैं उन सभी क्वेश्चन को भी करते हुए चलेंगे। आगे जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, यानी जो गेस क्वेश्चन, उसको भी साथ साथ में करते हुए चलेंगे। यानी कि यह लेक्चर आप सभी लोगों के लिए एक one shot टाइप का लेक्चर होने वाला है। एक लेक्चर में पूरा यह चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। अगर ध्यानपूर्वक आप लोग इस चैप्टर को, इस लेक्चर को बढ़िया से पढ़ लेते हो तो दोबारा आपको यह चैप्टर कहीं से भी किसी से भी पढ़ने की जरूरत नहीं। लेकिन मेरी एक निवेदन है आप सभी लोग, आप सभी लोग जिन चीजों को मैं कहूंगा नोट डाउन करने के लिए, उसे आप सभी लोग साथ साथ में नोट डाउन करते हो। कॉपी पे नोट डाउन कर सकते हो, कमेंट बॉक्स में भी नोट डाउन कर सकते हो। लिखना जरूरी है क्योंकि लिखने से चीजें लंबे समय तक याद रहती है, आपको लंबे समय तक दिमाग में सेट रहे। अगर साथ साथ में लिख देते हो तो चीजें याद हो जाएंगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हाँ, शुरुआत करने से पहले मैं आप सभी लोगों से कहना चाहता हूँ, हमेशा की तरह एक बार माँ सरस्वती का नमन जरूर करें। सभी लोग सच्चे मन से एक बार माँ सरस्वती का स्मरण करें और नीचे कमेंट बॉक्स में जय माँ सरस्वती। सभी को मेरे तरफ से जय माँ सरस्वती। तो चलिए शुरुआत करते हैं। और शुरुआत करने से पहले एक चीज़ और मैं आप सभी लोगों से, अगर आपकी तैयारी अभी तक बोर्ड एग्जाम की अच्छे से और आप ये चाहते हो कि चैप्टर वन से आप लाइव क्लासेस लो, तो आप सभी लोगों के लिए एक न्यू बैच आ रहा है आपका शिखर 2.0 बैच, जो कि अभी से स्टार्ट हुआ है। इस बैच में आप ज्वाइन हो सकते हैं। अगर आपकी तैयारी कहीं पे भी आप पढ़ाई करें, चीजें तैयार नहीं हो रही हैं, दिमाग में उथल पुथल चल रहा है, चीजें पढ़ के भूल गए हो, है ना, या कहीं लेट ज्वाइन किए हो, बैकलॉग है, तो आप सभी लोगों के लिए बैच समझ लीजिए बहुत ही बेहतरीन होने वाला है, जहां पर आपको एकदम जीरो से चैप्टर वन से शुरुआत किया जाएगा, वो भी सभी Subject की क्लासेस इसमें चलेंगे। ठीक है, अब आप ये टेंशन मत लेना आप सभी लोग की सिलेबस कंप्लीट नहीं हो, क्योंकि ये पूरी टीम है, गिनोगे ना तो एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस, दस लोगों का टीम है और दस घंटे की डेली लमसम क्लासेज होंगी। अगर दस घंटे आप मेरे साथ पढ़ते हो ना तो निश्चित रूप से पूरा सिलेबस एक बेहतरीन तरीके से, सिस्टमेटिक तरीके से कंप्लीट होगा। अगर आप अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हो ना, फिर भी आप अब से भी पढ़कर एक अच्छा परसेंटेज, एक सिस्टमेटिक तरीके से आपको दस घंटे डेली मेरे साथ पढ़ना होगा, प्लस में तीन से चार घंटे उन चीजों को रिवीजन करने के लिए निकालना होगा। कुल मिला के तेरह चौदह घंटे मेहनत, अगर मेहनत कर देते हो ना तो ये सब चीजें आपका कंप्लीट हो जाएंगी। जैसे इसमें डेली लाइव क्लासेज होंगी, लाइव डाउट क्लास होगा, क्लास नोट्स का पीडीएफ दिया जाएगा, ऑनलाइन वीकली टेस्ट हर शनिवार को होगा, स्टडी मटेरियल आपको इसमें दिया जाएगा बुकलेट फॉर्म में, अलग से आपको बुक भी लेने की जरूरत नहीं, सब चीजें आपको इसमें प्रोवाइड की जाएंगी। कंप्लीट सिलेबस का सभी महत्वपूर्ण प्रश्न करवाया जाएगा, मॉडल पेपर दिया जाएगा, गेस पेपर दिया जाएगा और पिछले पांच साल के क्वेश्चन पेपर भी सॉल्व करवाए जाएंगे चैप्टर वाइज, ताकि अलग से आपको कोई परेशानी ना हो। Alpha Institute प्रो एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप ज्वाइन कर सकते हो, या फिर ये नंबर है नौ सौ तीस पाँच सौ सतहत्तर तेरह पचहत्तर, इस नंबर पे Call. तो देखिएगा चैप्टर का नाम क्या है, गतिमान आवेश तथा चुंबकत्व। देखो चैप्टर के नाम में बहुत सारी चीजें छुपी होती हैं। किसी भी चैप्टर का नाम जो दिया जाता है वह पूरे चैप्टर को देखकर दिया जाता है, ठीक है। इस चैप्टर में क्या पढ़ना है, असली बात कहा जाए तो चुंबकत्व के बारे में पढ़ना है। किसके बारे में पढ़ना है? चुंबकत्व के बारे में पढ़ना है। किसके बारे में पढ़ना है? चुंबकत्व के बारे में। हालांकि इसके पहले आप लोगों ने चुंबक के बारे में पढ़ रखा है, चुंबकत्व के बारे में कक्षा दस में पढ़ रखा है। कक्षा दस में अगर किताब उताब लिया होगा, थोड़ा मोड़ा पढ़ा होगा तो उसके वहां पे इसका जिक्र आपके सर लोगों ने किया होगा, है ना। खैर अगर नहीं भी पढ़ा है, नहीं भी किताब टच किया है तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, ध्यानपूर्वक पढ़ाई करो, हर एक चीजें आपकी कवर हो जाएंगी, हर एक चीजें आपकी तैयार हो जाएंगी, है ना, क्योंकि हम पहले आपको चुंबक के बारे में ही पढ़ाएंगे, ठीक है। ये चुंबकत्व जो है उत्पन्न कैसे हो रहा है? गतिमान आवेश से। इससे गतिमान आवेश से, इसलिए इसका नाम दिया गया है गतिमान आवेश तथा चुंबकत्व। सर गतिमान आवेश से चुंबकत्व कैसे उत्पन्न हो रहा है? भाई इसी चैप्टर में तो यही सब पढ़ना है, इसी चैप्टर में यही सब पढ़ना है, थोड़ा सब्र करो, सब कुछ पता चलेगा गतिमान आवेश से कैसे चुंबकत्व, ठीक है। और क्वेश्चन भी बनता है बहुत अच्छा अच्छा, ठीक है, सब कुछ देखेंगे हम लोग ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग चुंबकीय क्षेत्र के बारे में जानते हैं। चुंबकीय क्षेत्र जिसे हम लोग इंग्लिश में कहते हैं मैग्नेटिक फील्ड। देखो चुंबकीय क्षेत्र के बारे में आप लोग जानो या ना जानो, एक चीज तो पक्का सभी लोग जानते होंगे। क्या कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे जरूर बताना, यस या नो, चुंबक के बारे में। चुंबक मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा बच्चा बचा होगा जो चुंबक को देखा नहीं होगा। ऐसा चुंबक होगा, ऐसे इस तरह से चुंबक होता है, ऐसे होता है, कहीं कहीं गोल चुंबक होता है, अलग अलग टाइप के चुंबक होते हैं। देखे हो कि नहीं, जरा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, जरा बताना सभी लोग, मैं देखना चाहता हूँ कि आप सभी लोग चुंबक देखे हो कि नहीं देखे, मैं जानना चाहता हूँ, क्योंकि अगर देखे होंगे तो एक चीज जो चुंबकीय क्षेत्र में बताने वाला हूं अपने आप आपको क्लियर हो जाएगा। जरा बताना नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि चुंबक देखे हो कि नहीं देखे हो सर, बताना जरा। तो बिल्कुल सभी लोगों ने यह बता रहा है कहीं ना कहीं चुंबक को देखे होंगे। जो स्पीकर आता है भोंपू भोंपू, उसमें भी चुंबक लगा होता है, हर जगह चुंबक लगा होता है, यह सभी लोगों ने देखा है, तो अच्छी बात है। अच्छा ये भी देखे होंगे तब तो चुंबक के पास में अगर बाई चांस कोई लोहा लेके जाते हैं, कोई क्या लेके जाते हैं, लोहा, लोहा लेकर जाते हैं चुंबक के पास में बाई चांस कोई लोहा लेके जाते हैं तो ये चुंबक क्या करता है, इस लोहे को अपने तरफ आकर्षित कर लेता है। यह भी चीज देखी होगी आप चुंबक के पास में, अरे हाँ या ना कुछ बोलो भाई, चुंबक के पास में अगर लोहा लेकर जाते हैं तो लोहे, लोहे को चुंबक आकर्षित कर लेता है कि नहीं कर लेता है, जरा बताना कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अरे कर लेता है कि नहीं कर लेता है, कर लेता है ना, कर लेता है। तो बात कर लेते हैं चुंबकीय क्षेत्र किसे कहते हैं। भाई साहब ये लो चुंबक जो है इस लोहे को जिस क्षेत्र तक, देखो भाई मैं तो इतना जानता हूं, मैंने देखा है जो आप लोग भी देखे होंगे, अगर इस लोहे को, अगर इस लोहे को, लोहा मान लो ये लोहा है आपका, ठीक है, यहां पे रखते तो ये इसके आकर्षित कर लेता है, लेकिन लोहे को यहां पे कर देते हैं तो ये इसको आकर्षित नहीं कर पाता। ऐसा भी आप लोगों ने देखा होगा। हाँ डीजे में भी होता है, बहुत बढ़िया। अगर यहां पे रखेंगे तो आसानी से आकर्षित कर लेता है, लेकिन यहां पे रखते तो आकर्षित नहीं कर पाता है। क्यों नहीं कर पाता? क्योंकि चुंबक की औकात, औकात कहते हैं ना, क्षमता यहीं तक का है, इससे दूर का नहीं है। इस चुंबक का औकात क्षमता यहीं तक का है, इससे दूर का नहीं है। तो ये कहेंगे कि जितना दूर तक इसकी औकात या क्षमता होती है, जहां तक इस चुंबक का प्रभाव अनुभव किया जा सकता है, वही क्षेत्र क्या कहलाता है, चुंबकीय क्षेत्र कहलाता है। जैसे आप लोग हो, आप लोग हो, आप लोग को जानने वाले होंगे आधा एक किलोमीटर तक या दो किलोमीटर तक, इतने तक जानते होंगे ना। तो जहाँ तक आप लोगों को जानते हैं वह आपका क्षेत्र है कहा जाएगा। जैसे कोई लड़का है मान लो, इसमें कोई भी लड़का मान लो, है ना, है ना, कोई भी लड़का मान लो, कोई भी लड़का मान लो, एक्स वाई जेड कोई लड़का है, कहेंगे एक्स वाई जेड का क्षेत्र है। अब उस कहता है कोई कहीं उसे लफड़ा हो जाता, कहीं आओ मेरे क्षेत्र में मैं तुझे बताता हूँ, ऐसा कहते नहीं कहते हैं? बिल्कुल कहते हैं। क्यों भाई कहते हो ना, आओ मेरे क्षेत्र में बताता हूँ। मतलब क्षेत्र का मतलब क्या होता है, उसका आपका वहाँ तक प्रभाव है। उस एरिया में अगर कोई जाएगा तो उसका हड्डी पसली तोड़ दोगे या अपने ओर खींच के उसे खूब पीटोगे, है ना। यही होता है, यही होता है चुंबक का मतलब। क्यों भाई? अरे हाँ या ना बोलो। हाँ यस सर, देखे हैं क्षेत्र, ठीक है, वही बात। तो चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है? चुंबक के चारों ओर स्थित वह क्षेत्र जहाँ तक कि चुंबक के प्रभाव का अनुभव किया जा सके उसे चुंबकीय क्षेत्र कहते हैं। फटाफट लिखो, लिखो सभी लोग, अपने से लिखो किताब में इसकी परिभाषा कि चुंबक के चारों ओर, चुंबक के चारों तरफ स्थित वह क्षेत्र, वह क्षेत्र जहाँ तक चुंबक के प्रभाव का अनुभव किया जा सके, क्या कहलाता है? चुंबकीय, चुंबकीय क्षेत्र कहलाता है। लिखो सभी लोग, कमेंट बॉक्स में ही लिखो, लेकिन लिखो परिभाषा याद हो जाए, है ना। चुंबकीय क्षेत्र जो होता है, इस चुंबकीय क्षेत्र जो होता है यह एक सदिश राशि होता है। यह कैसी राशि होती है? यह एक कैसी राशि होती है? सदिश राशि होती है, जिसकी दिशा भी होती है। सदिश राशि की चुंबकीय क्षेत्र जो होता है यह एक कैसी राशि होती है? एक सदिश राशि होती है। चुंबकीय क्षेत्र कैसी राशि होती है भाई? यह एक सदिश राशि होती है। नंबर एक बात, चुंबकीय क्षेत्र कैसी राशि होती है? एक सदिश राशि होती है, है ना। अब एक इसके बाद ध्यान रखना, यह जो चुंबकीय क्षेत्र होता है इसे जो हम लोग इसे बी से क्या करते हैं? इसे प्रदर्शित करते हैं, बी से प्रदर्शित, इसे किससे प्रदर्शित करते हैं? बी से प्रदर्शित करते हैं। और चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक भी होता है, जो कि आपसे एग्जाम में कभी-कभी पूछा जाता है, याद कर लेना। चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक जो होता है, हालाँकि कक्षा दस में भी पढ़े होंगे ना, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक किसको याद है बताओ जरा, कमेंट बॉक्स में फटाफट कमेंट किया करो, ये आप लोगों का काम है, जितना करोगे उतना याद रहेगा। चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक किसको किसको याद है बताओ, कक्षा दस वाला मात्रक बताओ, मैं दस का ही बता रहा हूं। न्यूटन प्रति एम्पियर मीटर होता है एक मात्रक। एक मात्रक क्या होता है? न्यूटन प्रति एम्पियर मीटर होता है एक मात्रक। और दूसरा मात्रक होता है इसका, एक दूसरा मात्रक होता है, दूसरा होता है वेबर प्रति मीटर स्क्वायर। देवर नहीं, देवर दूसरी चीज होती है, देवर मत लिखना, इसको लिखना है वेबर, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, ये लिखना। ये दो दो मात्रक होते हैं, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, ये इसका मात्रक होता है ना। वेबर नहीं, देवर नहीं, वेबर, ये इसका मात्रक होता है। लिखना है तो लिख लो चुंबकीय क्षेत्र के यानी मैग्नेटिक फील्ड के बारे में लिखना हो तो लिख लो सभी लोग, चुंबकीय क्षेत्र यानी मैग्नेटिक फील्ड के बारे में। क्लियर है यहां तक? टेस्ला भी होता है ना, क्लियर है सभी को यहां तक? बताओ। हाँ, एम्पियर मीटर होता है, बिल्कुल, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा। चुंबक की, चुंबक के चारों तरफ स्थित, एक बार कमेंट बॉक्स में परिभाषा लिख दोगे तो क्लियर हो जाएगा। फिर हम चलते हैं, ये जो शब्द लिखा है इस शब्द पे गतिमान आवेश तथा चुंबकत्व, चुंबक के बारे में जान गए आप लोग। अब गतिमान, अच्छा एक चीज और मैं बताऊं, एक होती है चुंबकीय सुई, एक होती है चुंबकीय सुई, कंपास सुई होता है। और वह चुंबकीय क्षेत्र में जाता तो ऐसे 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 हिलने लगता है, है ना, चुंबक की जो दिशा होती है उस दिशा के अकॉर्डिंग हिलने लगता है। तो वह कंपास सुई का यूज करेंगे गतिमान आवेश को प्रूव करने में। ठीक है भाई, बात समझ में आ रही है सभी को? हाँ ठीक है। तो देखो चैप्टर का नाम क्या है, गतिमान आवेश तथा चुंबकत्व। अब हम लोग गतिमान आवेश से चुंबकत्व कैसे उत्पन्न करेंगे इसकी बात में आप, ठीक है, उत्पन्न हम नहीं करेंगे, उत्पन्न हो जाता है। इसके लिए एक प्रयोग कराया गया था जिसने ऑर्स्टेड ने एक प्रयोग किया था। ऑर्स्टेड ने एक प्रयोग किया था। प्रयोग क्या किया था, इन्होंने तीन, तीन, तीन लाइन लिखा, तीन मतलब जो है इस तरह से ऑर्स्टेड ने एक प्रयोग किया था। इन्होंने प्रयोग जो है करते समय तीन कुंड, अरे यार, तीन कुंडलियां ली थी, तीन कुंडलियां ली, मतलब एक ही कुंडली में तीन कंडीशन लिया, कंडीशन नंबर।
तीन कुंडलियाँ, इन तीनों कुंडलियों की बात मैं कर रहा हूं। देखो ये प्लस, बड़ा वाला प्लस, ये माइनस है। पहले दिया क्या किया उन्होंने, यहाँ पे बैटरी को कोई बैटरी नहीं जोड़ा, है ना। जब कोई बैटरी नहीं जुड़ा तो कोई भी धारा नहीं बहेगी। इसमें क्या होगा, इसमें कोई भी धारा नहीं बहेगी। यहाँ पे क्या इस कंडीशन में धारा नहीं बहेगी क्योंकि बैटरी नहीं जुड़ी है, नहीं प्रवाहित होगी। बात समझना, इनका प्रयोग देखना कैसे कर रहे हैं। कोई धारा प्रवाहित नहीं हो रहा, धारा नहीं प्रवाहित हो रही है, हो रही। और यहाँ पे इन्होंने लगा दिया अपना चुंबकी सुई। शायद मेरे सिस्टम में चुंबकी सुई होगा भी, मैं दिखा देता हूं कैसा होता। मैंने तो अपलोड करवाया था इस साल, नहीं है, चलो डिलीट हो गया वाले सिस्टम। इस तरह से चुंबकी सुई होता है। मैं चुंबकी सुई यहाँ पे बना देता हूं। सुई होता है जो चुंबक को बताता है कि यहाँ पे चुंबकी क्षेत्र है कि नहीं। मान लो सुई यहाँ पे क्या होता है ना, एकदम ऐसे के ऐसे ही रह जाता, थोड़ा इस तरह से चुंबकी सुई होता है, इसमें थोड़ा सा भी विक्षेप नहीं होता। आप गूगल करोगे तो मिल जाएगा ना, एकदम थोड़ा सा भी विक्षेप नहीं, थोड़ा सा भी विक्षेप नहीं होता है, कोई भी विक्षेप नहीं होता। लेकिन दूसरा कंडीशन, दूसरे कंडीशन में इन्होंने क्या किया, यहाँ पे प्लस जोड़ दिया और यहाँ पे माइनस बैटरी जोड़ दिया। तब तो धारा देखो ऐसे बहने लगी इसमें, जब धारा बहने लगी फिर यही चुंबकी सुई को यहाँ पे इन्होंने रखा दूसरे कंडीशन वाले में, तो यहाँ पे चुंबकी सुई जो है विक्षेपित हो गई। क्या हो गई, विक्षेपित हो गई। चुंबकी सुई थोड़ा सा टेढ़ा हो गया। चुंबकी सुई टेढ़े होने का मतलब क्या है, चुंबकी सुई टेढ़ा हो गया, पहले सीधा था अब क्या हो गया, चुंबकी सुई पहले सीधा था अब क्या हो गया, टेढ़ा हो गया। सीधा था अब हल्का से टेढ़ा हो गया, है ना। अब यही नहीं, यही नहीं, और देखो यहाँ पे तीसरा कंडीशन, अगर मान लो बैटरी को हमने उल्टा कर दिया, उल्टा करने का मतलब ऐसे ऐसे कर दिया, तब धारा ऐसे बहने लगेगी, क्योंकि धारा कैसे बहती है मैंने आपको पिछले तीसरे वाले चैप्टर में बता दिया था, धनावेश के दिशा में बहती धारा। तब यहाँ पे जब चुंबकी सुई को मैंने रखा, यहाँ पे क्या हुआ ध्यान, जब यहाँ पे चुंबकी मैंने देखो ये कंडीशन आया, यहाँ पे चुंबकी सुई को जब रखा मैंने तो ये कंडीशन आया, चुंबकी सुई जो है इस साइड में हल्का से चुंबकी सुई मैंने नहीं रखा था, ये ऑर्स्टेड ने रखा था, गलती, गलत बात, गलत बात है ना, मैंने नहीं रखा था, है ना, है ना, है ना? मैंने नहीं रखा था, मैंने नहीं रखा था, ये किसने रखा था भाई? देखो आपका कमेंट ही पढ़ रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, पढ़ रहा है, चल रहा है, मत करना कमेंट, ठीक है। तो मैंने नहीं रखा था, मैंने नहीं रखा था, किसने रखा था? ऑर्स्टेड ने रखा था। इसका मतलब यहाँ पे धारा नहीं प्रवाहित हो रही तो चुमकी सुई थोड़ा सा भी नहीं हिला, यहाँ पे धारा प्रवाहित हो रही थी चुमकी सुई हिल गई, धारा उल्टा किया तो चुमकी सुई उल्टी दिशा में हिल गया। इसका मतलब क्या हो रहा है, यह धारा के वजह से यहाँ पे चुमकी क्षेत्र उत्पन्न हो जा रहा है, तभी तो ऐसा हो रहा है। यानी किसी भी तार में जब वैद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो उस तार के आसपास, इस तार के चारों तरफ वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न, क्या सॉरी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाए। और इसका खोज किसने किया था? ऑर्स्टेड ने किया, है ना। तो इसका निष्कर्ष के रूप में क्या लिख सकते हैं? निष्कर्ष अगर लिखना चाहें तो निष्कर्ष के रूप में क्या लिख सकते हैं, है ना? गतिमान आवेश, गतिमान, भाई धारा तो आवेश के गति के कारण ही उत्पन्न होता है, ये भी मैंने तीसरे चैप्टर में पढ़ाया था कि प्रति सेकेंड प्रवाहित होने वाले आवेश की मात्रा को धारा कहते हैं। यानी गतिमान आवेश, यानी जो आवेश गतिमान है, यानी धारा जो होती है, धारा, धारा, गतिमान आवेश यानी धारा अपने चारों तरफ, अपने चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है, उत्पन्न करता है। इसका निष्कर्ष यही निकला है ना, निष्कर्ष तो यही निकला है, गतिमान आवेश अपने चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है। क्या उत्पन्न करता है? चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं? वैद्युत धारा क्या चुंबकीय प्रभाव कहते हैं, उत्पन्न करता है। इसी को क्या कहते हैं? इसी को वैद्युत धारा चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं? वैद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। तो ये आपका पूरा एक्सपेरिमेंट इन्होंने किसने किया था? ऑर्स्टेड ने किया था। इसीलिए अगर आपके एग्जाम में कभी क्वेश्चन पूछे कि सर क्या क्वेश्चन पूछे, क्वेश्चन इस तरह से पूछे कि वैद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का खोज किसने किया था, क्या लिखोगे सभी बताओ, किसने किया था? ये क्वेश्चन बनता है कभी कभी, तो क्या बताओगे आप लोग बताओ? वैद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का खोज किसने किया था, किसने खोजा था? तो इस क्वेश्चन का जवाब क्या दोगे भाई? अरे बोलो क्या दोगे? हम्म, क्या दोगे इस क्वेश्चन का जवाब? बता दो फटाफट। कमेंट बॉक्स का यूज किया करो, एक्टिव रहा करो क्लास में, एक्टिव रहोगे तो चीजें याद होंगी, है ना। ऐसे सुत के वीडियो देख रहे हो, हाँ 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 हाँ, ऐसे क्या होगा?
आप सोओगे तो दिमाग भी सो जाए, आप खड़े रहोगे तो दिमाग भी खड़ा रहेगा, तो दिमाग खड़ा रहेगा तभी तो पढ़ाई होगी। क्यों भाई, कौन किया था? ऑर्स्टेड ने किया था। ये प्रश्न बनता है, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को करा दिया। ने किया था, ऑर्स्टेड ने किया था। भाई तू क्यों खिंचा रहा है? ऑर्स्टेड ने किया था वैद्युत धारा के चुंबकीय। किसने किया था भाई? ऑर्स्टेड ने किया था वैद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का खोज, है ना। इसीलिए तो ऑर्स्टेड दिया है। समझ के कोई चीज पढ़ोगे तो कभी भी गलत नहीं होगा और कभी भी भूलेगा भी नहीं। हर एक पॉइंट पढ़ो, फिर उससे क्वेश्चन कैसे बनते हैं ये क्लियर करोगे तो चीजें तैयार रहेंगी, है ना। मैं इसी तरह से पढ़ाने की कोशिश भी करता हूँ, मेरा टीचिंग स्टाइल यही है। अच्छा जी, यहां तक तो कहानी सही था, कहानी यहां तक सही चल रहा था, लेकिन भाई साहब बात होता है ना कि वैद्युत धारा प्रवाहित करते हैं चुंबकीय क्षेत्र। प्रॉब्लम यह है कि चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता हो मैं मानता हूं, अरे चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता मैं मानता हूं, लेकिन कितना उत्पन्न होता है ये बताओ। ऑर्स्टेड ने सबसे पूछने लगा, सब जाके पूछने लगा, कलुआ मलुआ नलुआ सलुआ नलुआ डलुआ सब जाके पूछ रहे हैं, है ना, क्या ऑर्स्टेड सुना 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 क्या बात है, अरे विद्युत क्षेत्र धारा प्रवाहित मैंने किया तो चुंबकीय क्षेत्र कितना उत्पन्न हुआ, कितना टेस्ला, कितना वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, बताओ भाई कितना चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ, बोल भाई बोल। तो ये ऑर्स्टेड करें, सोचेंगे बताएंगे, निकालने का वैल्यू आ रहा है। ऑर्स्टेड ने, ऑर्स्टेड से जाके सब लोग पूछने लगे भाई चुंबकीय क्षेत्र कितना उत्पन्न हो रहा बता भाई बता। पहले तो कह रहे थे ना भाई चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, अब चुंबकीय क्षेत्र का वैल्यू बताओ कि क्या टेस्ला या क्या वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, दो वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, तीन वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, कितना वेबर में चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा, बोल भाई बोल। अब ऑर्स्टेड का क्या हवा बल्ले गुल, अरे इन्होंने तो बता दिया प्रयोग करके उत्पन्न होता है, अब कितना उत्पन्न होता है ये तो बताने वाली बात समझ। किसी आप में से कोई जानता है कैसे पता करेंगे कितना आता है चुंबकीय, कितना उत्पन्न होता है, है ना। अरे बहुत खतरनाक खतरनाक आदमी थे, बता क्या क्या कर रहे थे वो लोग। एसी चालू कर लूं थोड़ा सा। बहुत खतरनाक खतरनाक आदमी थे, अरे मैं बता रहा हूं ना, बहुत खतरनाक खतरनाक। कुछ लोग क्या करते थे, ऑर्स्टेड के सामने ले जाके कहते भाई मेरा ये चूड़ी है, लड़कियां ऐसा काम करते हैं, चूड़ी है और इस चूड़ी में मैं वैद्युत धारा प्रवाहित कर रही हूं। अरे सर जी चूड़ी तो कांच का होता है, उसमें धारा कैसे प्रवाहित करूं? अरे नहीं, चूड़ा, चूड़ी, चूड़ी कांच की होती है, वो जो हाथ में कंगन पहना जाता है वो पीतल का होता है, लोहे का होता है, है ना। इसमें कहें लड़कियां जाए कर रही थी, हे ऑर्स्टेड, ओ ऑर्स्टेड सुनो, ओ ऑर्स्टेड सुनो, सुन भाई सुन, इसमें मैंने धारा प्रवाहित कर दिया, हमने इसमें धारा प्रवाहित, वैद्युत धारा प्रवाहित कर रहा हूं, बता दे भाई ऑर्स्टेड इसके केंद्र पर कितना चुंबकीय क्षेत्र होगा, कितना टेस्ला आएगा। हाँ? भाई हाँ? आस्टेड कहें भाई अब क्या करें, और नहीं बताने पे आस्टेड लड़कियाँ कम नहीं होती हैं, छोटा छोटा मतलब क्या बाल साल उपार के जो है मारने लगी उनको। भाई ऑस्टेड कहा भाई मैं इसका इंतजाम कर रहा हूँ, मैं कुछ कर रहा हूँ, कुछ खोज रहा हूँ, पता करूँगा, मैं बताऊँगा कितना होता है, इसके लिए कुछ नया नियम निकाल रहा हूँ। समस्या आने लगी। कुछ लड़के क्या किए भाई साहब, कुछ लड़के कुछ कम नहीं थे, लड़के कहे मेरे पास अनंत लंबाई का तार है, अनंत लंबाई का तार है, इसकी लंबाइयाँ बहुत अनंत है, इस तार में मैं वैद्युत धारा प्रवाहित कर रहा हूँ, बता दो भाई ऑस्टेड इस तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र कितना होगा। अरे भाई चुंबकीय क्षेत्र होता है ये मैं जानता हूँ। अब कुछ, कुछ लड़के तो इतने बदमाश हैं, होते हैं गाँव के लड़के बदमाश, है ना, कहते हैं मैं जो ये तारवा जो चल रही है, जो खम्मा से खम्मा पे पोल से पोल तार जा रहा है, इसके कारण चुंबकीय क्षेत्र कितना होगा बता दो भाई। आस्टेड का तो हालत खराब, गुल आस्टेड का कहानी खत्म, गुल। आस्टेड में मैं कैसे बताऊँ। तब इसके बाद, इसके बाद एक साइंटिस्ट आए, उस साइंटिस्ट ने बहुत महान काम किया, उस साइंटिस्ट का नाम था बायोसेवर्ट। उन्होंने निकाला, कहा भाई आस्टेड तूने तो भाई वैद्युत क्षेत्र की सॉरी वैद्युत धारा प्रवाहित करने के कारण चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न था, ये तो बता दिया तूने, चल ठीक है भाई अच्छी बात है, अब मैं बताऊँगा कि कितना चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न, मैं बताऊँगा कितना चुंबकीय क्षेत्र, है ना, हाँ हाँ मैं बताऊँगा, मैं ऐसा फार्मूला दूँगा, उसी फार्मूला में रख के सब लोग निकालने लगेंगे। समझेगा ठीक है भाई चलो ठीक है। तो मैं अब, अब, अब हम आ, तो भाई अब हम लोग को जाना जरूरी है ना, क्योंकि हम लोग के घर में तार आ, तार है, तार में लाइन बह रही है, विद्युत धारा आ रही है, उस तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र कितना होगा हम लोगों को भी निकालने की जरूरत पड़ेगी ना, इसलिए हम लोग पढ़ लेते हैं। किसका नियम, किसका नियम बताओ? बायोसेवर्ट का नियम। बायोसेवर्ट का नियम क्या है? किसी धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करने के लिए बायोसेवर्ट ने अपना नियम दिया था, है ना। ये फ्रांस के वैज्ञानिक थे। कहाँ के वैज्ञानिक थे बायोसेवर्ट? फ्रांस के वैज्ञानिक थे, फ्रांस। अरे वही फ्रांस, फ्रांस जानते हो ना, है ना, फ्रांस के वैज्ञानिक थे, है ना। अरे भाई तुम लोग भी कुछ खोजोगे खोजोगे कि नहीं खोजोगे? तुम लोग कुछ, तुम लोग भी कुछ खोजोगे कि नहीं खोजोगे, कि बस पढ़ाई करोगे? कुछ खोजना वोजना तुम लोगों को भी है? बताओ भाई, तुम लोगों को भी कुछ खोजना वोजना है कि बस पढ़ाई करना है? अरे बोल भाई बोल। फ्रांस के वैज्ञानिक थे, है ना, इंडियन का नाम वो माना चाहिए, है ना। नाम था उनका बायोसेवर्ट। क्या नाम था? बायो। इतना खतरनाक नाम भी रखे ना, लग रहा बायो पढ़ते पढ़ते सट गए, है ना, ऐसा नाम है ना, बायोसेवर्ट नाम था। और इन्होंने खोजा था, ये कब खोजा था? 1820 ईस्वी में। अठारह सौ बीस ईस्वी में, है ना, इन्होंने नियम दिया था। उन्होंने कहा विभिन्न आकृति कोई भी चालक तार हो, कोनो भी आकृति का हो। बायोसेटो बहुत तेज चालाक था, मेरे पास ऐसा शक्ति है, मैं ऐसा फार्मूला बताऊंगा, आप कोनो भी आकृति का चालक तार लेकर आओ, आप चूड़ी लेकर आओ, कंगन लेकर आओ, आप अनंत लंबाई का तार लेकर आओ, आप परिनालिका लेकर आओ, कुछ भी लेकर आओ मेरे पास, मैं सबका चुंबकीय क्षेत्र का मान निकाल के दे दूंगा आपको। मेरे पास ऐसा फार्मूला है और मैं वही फार्मूला पढ़ाने जा रहा हूं कि आप लोग भी निकाल लो, ठीक है, हम्म, है ना, है ना, है ना। तो बायोसेट ने 1820 ईस्वी में, फ्रांस के वैज्ञानिक बायोसेट ने 1820 ईस्वी में विभिन्न आकृति के, विभिन्न, भिन्न भिन्न आकृति के, भिन्न, विभिन्न, विभिन्न आकृति के चालकों, विभिन्न आकृति के चालकों में, में क्या किया, पहले तो इन्होंने प्रयोग किया, मैं धारा प्रवाहित करके, धारा प्रवाहित, विभिन्न आकृति के चालकों में धारा प्रवाहित करके, धारा प्रवाहित करके उसके कारण, धारा प्रवाहित करके उसके कारण न करके उसके कारण चारों, चारों तरफ तार में धारा प्रवाहित करके उसके कारण चारों तरफ उत्पन्न, चारों तरफ उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र, सॉरी चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र का मान, चुंबकीय क्षेत्र का मान जो है पर मान पर, पर गहन या विस्तृत लिख सकते हो अध्ययन किया। मतलब बहुत ज्यादा अध्ययन किया। बायोसेट ने डिफरेंट डिफरेंट टाइप के चालकों के आकार के में वैद्युत धारा प्रवाहित कर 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 करके उसके कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र के मान को ज्ञात करने के लिए ना उन्होंने क्या किया, प्रयोग किया। ठीक है, इनके प्रयोग को हम लोग देखेंगे, लेकिन हम आपको तीन क्वेश्चन दिखाने जा रहे हैं और ये तीनों क्वेश्चन का जवाब मैं आप सभी लोगों से जानना चाहता हूं, बताना जरा, उसके बाद हम लोग आगे चलेंगे। बहुत खतरनाक क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन ये है, कंफ्यूजन सभी के अंदर होता है। पहला क्वेश्चन ये है, कंफ्यूजन देखो पढ़ाने का ही तरीका होता है, क्वेश्चन खोज खोज के लाना चाहिए। ठीक है, देखो एक धारावाही चालक तार चालक में उत्पन्न करता है, एक धारावाही चालक है, धारावाही चालक का मतलब ऐसा चालक तार जिसमें धारा प्रवाहित कर रहा है, वो उत्पन्न क्या करता है, धारावाही चालक क्या उत्पन्न करता है बताओ। अभी भी हम किसी भी तार में, यहाँ पे मैंने यह प्रयोग देखा ना, यहाँ पे यह प्रयोग देखा, इस प्रयोग में क्या रहा, किसी भी चार तार में धारा प्रवाहित करने पर क्या उत्पन्न हो रहा था, हो रहा था बताओ क्या उत्पन्न हो रहा था, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा था। किसी भी धारावाही चालक तार में वैद्युत धारा प्रवाहित करने पे क्या उत्पन्न होता है भाई साहब, केवल चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, वैद्युत क्षेत्र।
क्वेश्चन देखो, इसी क्वेश्चन को घुमा के पूछता है कभी, बताना सभी लोग कमेंट। गतिशील आवेश उत्पन्न करता है, बताओ गतिशील आवेश क्या उत्पन्न करता है न? गतिशील आवेश उत्पन्न करता है। मैं बायो-सावर्ट के नियम पे जाऊंगा, लेकिन ये क्वेश्चन थोड़ा पूछता है तो कंफ्यूजन होता है, कंफ्यूज आ जाते हैं, इसलिए तीन टाइप का क्वेश्चन पूछता है। अब तीनों टाइप का क्वेश्चन एक साथ कराऊंगा मैं, ताकि एग्जाम में गलती ना हो। अगर आप पढ़ोगे तो गलती नहीं हो, मेरा पढ़ाने का ही स्टाइल, ठीक है। चलो बताओ, गतिशील आवेश उत्पन्न करता है, मैंने आपको पहले ही चैप्टर में बता दिया था। स्थिर आवेश क्या उत्पन्न करता है, स्थिर आवेश क्या उत्पन्न करता है, वैद्युत क्षेत्र। और कोई गति, बस कोई आवेश अगर गति गति कर रहा है, केवल गति कर रहा है तो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है। और गतिशील है मतलब त्वरित आवेश है, मतलब अपना वेग को बढ़ा रहा है बार बार, है ना। मतलब पहले एक सेकंड में दो, जैसे बाइक चलाते हो आप लोग ना, पहले तेज चलाते हो फिर स्लो चलाते हो, तेज चलाते हो, तो जो बाइक बाइक चलाने का वेग होता है वो गतिशील होता है, मतलब एक तरह से त्वरित होता है, एक तरह से कम बेसी कम बेसी हो रहा है। तो ऐसा आवेश जो होता है यह वैद्युत तथा चुंबकीय क्षेत्र दोनों उत्पन्न करता है, इस बात को ध्यान रखना है ना। ऑप्शन नंबर बी सही हो, वैद्युत तथा चुंबकीय दोनों उत्पन्न करता है ना, वैद्युत तथा चुंबकीय क्षेत्र दोनों उत्पन्न करता है। यह बात ना ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। पहले चैप्टर मैंने पढ़ाया, ये कंफ्यूजन न करना, ये क्वेश्चन होने चाहिए पढ़ने के बाद। और मैं पढ़ा पढ़ा के टॉपिक पे क्वेश्चन कराता हूं, इस बात को ध्यान रखना ना, है ना। केवल चुंबकीय क्षेत्र नहीं, विद्युत क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्र मैंने वहां पे लिखवाया था, तीनों स्टेटमेंट लिखवाया था भाई। आवेश पढ़ाया तभी बताया, अगर आवेश स्थिर रहेगा तो वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न करेगा, आवेश गतिमान रहेगा, बस केवल आवेश दो किलोमीटर प्रति घंटा एकदम धीरे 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 चलता रहेगा तो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करेगा। आवेश का वेग घटेगा बढ़ेगा, मतलब एक तरह से त्वरित आवेश होगा तो विद्युत चुंबकीय क्षेत्र दोनों उत्पन्न करता है, इसलिए सी वाला सही हो जाएगा। अब देखो तीसरा क्वेश्चन का जवाब बताना, एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है, एक चुंबकीय क्षेत्र क्या उत्पन्न करता है बताओ। सॉरी, एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है, उस चुंबकीय क्षेत्र क्या उत्पन्न करता है, गतिमान आवेश चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है, बात सही। लेकिन यहां पर केवल ए वाला ऑप्शन जो देंगे, केवल गतिमान आवेश चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है, वो गलत होंगे। यहाँ पे केवल बदलते वैद्युत क्षेत्र के द्वारा भी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। आगे आप लोग चैप्टर में मैक्सवेल का नियम पढ़ेंगे, वहां से क्लियर। ये चैप्टर एट में आपको मैक्सवेल का नियम पढ़ना होगा, वहां से क्लियर होगा कि बदलते चुंबकीय वैद्युत क्षेत्र के कारण भी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। तो यहाँ पे बी वाला भी ऑप्शन सही हो जाएगा, इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी, ए तथा बी दोनों सही हो जाएगा। यहां से क्लियर करना, दो दो क्वेश्चन आपके क्लियर हो जाएंगे। अब हम लोग चलते हैं बायो-सावर्ट के नियम। ये क्वेश्चन जरूरी था क्योंकि कंफ्यूजिंग करता हमेशा, है ना, ना सी वाला सही होगा।
मैं जानता हूं ये बात आप नहीं जानते होंगे, ये मैं जानता हूं ये बात नहीं जानते होंगे आप। गतिमान आवेश तो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता ही है, लेकिन बदलते वैद्युत क्षेत्र के कारण भी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, जो कि हम लोग तीसरे मतलब आठवें चैप्टर में पढ़ेंगे, जब वैद्युत चुंबकीय तरंगे पढ़ेंगे, मैक्सवेल का नियम पढ़ेंगे तो वहां पे पढ़ेंगे। हालांकि अभी से जान लो, चैप्टर में है तो जान लो, सी वाला सही हो जाएगा। एक क्वेश्चन आपके लिए है, इसे पढ़ो सभी लोग, इसे पढ़ो और ये क्वेश्चन का जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। फिर हम लोग चलते हैं बायोसावर्ट के नियम। अब चलते हैं बायोसावर्ट के नियम। ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क, इसको पढ़ो, कमेंट बॉक्स में आंसर दो, है ना। चलो बायोसावर्ट के नियम पे चलते हैं। बायोसावर्ट क्या थे, फिर से मैं पॉइंट पर आते हैं। बायोसावर्ट एक फ्रांस के वैज्ञानिक थे। कहां के वैज्ञानिक थे? फ्रांस के वैज्ञानिक थे। और इन्होंने विभिन्न प्रकार के 1820 ईस्वी में विभिन्न प्रकार के आकृति के चालकों में धारा प्रवाहित करके उसके कारण जो उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र होता उसका मान ज्ञात किया, और मान ज्ञात करने के बाद एक फार्मूला दिया, एक सिस्टम दिया, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, है ना, बायोसावर्ट का नियम कहते हैं। ठीक है, देखो उन्होंने क्या बताया, उन्होंने प्रयोगों के आधार पर उन्होंने बताया था, प्रयोगों के आधार, पहले प्रयोग किया उसके बाद बताया इन्होंने, है ना, प्रयोगों के आधार पर, प्रयोगों बताए, प्रयोगों के आधार पर क्या बताया उन्होंने, उन्होंने माना कि कोई चालक तार है, चालक तार है जिसकी लंबाई, जिसकी लंबाई, जिसकी लंबाई कितना है, इस चालक तार का लंबाई जो है, उन्होंने माना कि एक धारावाही चालक तार है जिसकी लंबाई यल है। मैं लिख देता हूं, उन्होंने माना, माना, माना एक क्या है, धारावाही, धारावाही चालक तार जिसकी लंबाई, जिसकी लंबाई, जिसकी लंबाई क्या है, यल है, जिसकी लंबाई यल है, और चालक तार से आर दूरी पर, चालक तार से आर दूरी पर एक बिंदु, बिंदु पी स्थित, चालक तार से आर दूरी पर एक बिंदु पी स्थित है, इसकी लंबाई कितना है, यल है। चालक तार से आर दूरी पर एक बिंदु पी स्थित, मान लो ये बिंदु पी स्थित, ये बिंदु पी, चालक तार से आर दूरी पर एक बिंदु पी स्थित है ना, चालक तार से आर दूरी पर एक बिंदु पी स्थित है, बिंदु पी पर, है ना, बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय का मान ज्ञात करना। बिंदु P पे चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करना है, है ना। चुंबकीय बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करना, तो ध्यान देना। देखो ये जो जो बिंदु P है ना, यह तार से जो है थीटा अंश के कोण पर है। कितना अंश कोण पर है? थीटा अंश के कोण पर है। और इसमें जो धारा प्रवाहित हो रही है, धारा मान लो आई धारा प्रवाहित हो रही है। और इस बिंदु से, यहां से बिंदु P की जो दूरी है ना, यहां से, यहां से बिंदु P की दूरी ना मानते हैं, यहां से बिंदु P की दूरी जो है मानते हैं कितना आर। यहां से बिंदु P की दूरी कितना है, आर है। और ये थीटा कोण पर है और इसमें आई धारा प्रवाहित हो रही है। इसमें कितना धारा प्रवाहित हो रही है? आई धारा प्रवाहित। चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करना। तो बायो सावर्ट ने प्रयोगों द्वारा यह देखा। देखो भाई, हमने क्या करते हैं, इस चालक तार की लंबाई तो बहुत पूरी लंबाई यल है, लेकिन हम लोग इसकी छोटी सी लंबाई मानते हैं और ऐसा हम कर सकते हैं। अभी आप पहली बार कर रहे हो, लेकिन आगे चल के कई बार करना होगा, जो नए बच्चे उनको याद कर लेंगे। एक छोटी सी लंबाई मानते हैं, छोटी सी लंबाई, छोटी सी लंबाई मानते हैं डीएल, पूरी लंबाई नहीं मानते, छोटी सी लंबाई मानते हैं, एकदम छोटा सा लंबाई मानते हैं डीएल। इस डीएल के कारण पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करेंगे। उसके बाद हम लोग एक समाकलन का चिन्ह ऐसे आता है, समाकलन कर देंगे पूरा तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र का, ठीक है, होता है। मतलब पूरा ना निकाल के, साइंस वाले ऐसा काम करते हैं, हमेशा काम चोरी कम करते हैं, छोटा सा निकाल लेंगे, है ना, ऐसे ही सबकर होई तो सबकर वैसे ही जोड़ देते हैं, है ना, ऐसा काम करते हैं। तो उन्होंने बताया, उन्होंने देखा कि उन्होंने क्या देखा ना, क्योंकि भाई छोटा वाला भाग लिए इसलिए छोटा वाला चुंबकीय क्षेत्र भी होगा, छोटा सा चुंबकीय क्षेत्र भी होगा, छोटा चुंबकीय क्षेत्र डी भी होगा, पूरा चुंबकीय क्षेत्र भी होगा, लेकिन छोटा वाला चुंबकीय क्षेत्र से आगे डी लगा देंगे, डीएल लंबाई के कारण चुंबकीय क्षेत्र का मान डी भी हो जाए। तो उन्होंने पहला उन्होंने बताया कि, कि चालक में, चालक में आई धारा प्रवाहित करते हैं, चालक में आई धारा प्रवाहित करने पर, अरे ऐसे मत लिखो, चालक में जो उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र होता है, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय प्रवाहित, प्रवाहित जो धारा था, धारा आई के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती।
पहला पॉइंट उन्होंने, देखो भाई मैं इसलिए पूरा स्टेटमेंट लिखवा रहा हूँ क्योंकि बोर्ड में पूछता भी है यार, ना, बोर्ड में यह पूछता है डीबी, बोर्ड में यह पूछता भी है dB is equal to proportional to I, अनुक्रमानुपाती। दूसरा पॉइंट दूसरा पॉइंट इन्होंने उत्पन्न जो चुंबकीय क्षेत्र होता है ना, उत्पन्न उत्पन्न चुंबकीय उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र दूसरा पॉइंट है, है? उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र जो होता है इसकी लंबाई लंबाई डीएल के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती। यानी ये जो डीबी है इस प्रोपोर्शनल टू एल के होगा, यानी डीएल के अनुक्रमानुपाती, प्रोपोर्शनल टू एल होगा, यानी कि डीएल के अनुक्रमानुपाती होगा। बात समझ में आ रही है यहाँ तक सभी को बताओ, है ना, है ना, बात समझ में आ रही है। तीसरा पॉइंट ध्यान देना, यह जो चुंबकीय क्षेत्र बी होता है, है ना, है ना, चुंबकीय क्षेत्र बी होता है, चुंबकीय क्षेत्र बी, तीसरा पॉइंट ध्यान देना, चुंबकीय बी, चुंबकीय क्षेत्र बी भी जो होता है ना, इनके मध्य का जो ये कोण है, इनके मध्य का जो ये कोण है थीटा, इनके मध्य का ये कोण थीटा देख रहे हो, ये कोण थीटा जो है, है ना, कोण थीटा के ज्या के, यानी कोण थीटा के साइन थीटा के अनुक्रमानुपाती होता है। चुंबकीय क्षेत्र बी साइन मध्य के कोण, मध्य के कोण थीटा के या के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती। मतलब कि समझ रहे हो, उनके मध्य का कोण जो थीटा था, यानी डीबी जो है ये प्रोपोर्शनल होगा इनके मध्य का कोण साइन थीटा के, ये साइन थीटा के अनुक्रमानुपाती होगा। डीबी जो है, डीबी जो है इनके मध्य का कोण साइन थीटा के क्या होगा, अनुक्रमानुपाती होगा, है ना, है ना, डीबी जो इनके मध्य कोण साइन थीटा के अनुक्रमानुपाती होगा। देखो इसको मानते हैं समीकरण नंबर एक, इसको मानते हैं समीकरण नंबर दो और इसको मानते हैं समीकरण नंबर तीन। ध्यान देना एकदम ध्यान देना। अब समीकरण नंबर चौथे की बात कर रहा हूं। चौथा पॉइंट इन्होंने देखा कि चुंबकीय क्षेत्र का मान जो है, चुंबकीय क्षेत्र का मान है ना होता है चालक तार और बिंदु के बीच की दूरी जो है, ये चालक तार है, इसके बीच की दूरी जो आर है, आर के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती के बराबर। जो चुंबकीय क्षेत्र का मान जो है चालक तार तथा चालक तार जो है, चालक तार तथा उनके मध्य, चालक तार तथा बिंदु P के मध्य की दूरी, दूरी जो है, दूरी के, दूरी के वर्ग के व्युत, वर्ग के क्या होता है, वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। वर्ग के दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। मतलब यहाँ पे जो डीबी है, ये चालक तार के बीच की दूरी आर है, आर के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती बराबर होगा। इसको समीकरण नंबर चार मान, इसको समीकरण नंबर चार मान। और एक साथ सभी समीकरण को लिखेंगे। समीकरण एक, दो, तीन तथा चार से, समीकरण एक, दो, तीन तथा चार क्या हो जाएगा समीकरण एक, दो, तीन तथा चार से डीबी इज प्रोपोर्शनल टू, देखो सभी समीकरण को एक साथ लिखते हैं जितना, देखो यहाँ पे आई है, यहाँ पे डीएल है, यहाँ पे डीएल होगा, डीएल है, और यहाँ पे जो है आपका डीएल के बाद यहाँ पे है जो आपका डी साइन थीटा है और यहाँ पे आर स्क्वायर है। तो यहाँ सबको एक साथ लिखोगे तो क्या लिखोगे बताओ, है ना, I DL sine theta upon R square के I DL sine theta upon R square के क्या होगा, बराबर होगा चुंबकीय क्षेत्र। अब देखो यहाँ पे कहानी ये आती है कि ये देखो चुंबकीय क्षेत्र डीबी जो है ये प्रोपोर्शनल टू किसके, I DL sine theta upon R square. इसमें कहानी ये आता है कि ये जो डीएल है ना, ये, ये समानुपाती चिन्ह है ना, इसी को हटाने की कहानी आता है। इसको कैसे हटाएँगे ये सबसे बड़ी बात आता है, इसको कैसे हटाएँगे ये सबसे बड़ी बात आता है। तो इसे हटाने के लिए यहाँ पे, यहाँ पे इस, इस प्रोपोर्शनल के चिन्ह को हटाने के लिए यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एक नियतांक का यूज करते हैं। क्या करते हैं हम लोग, एक नियतांक का यूज करते हैं, म्यू जीरो अपान फोर। एक ये क्या है, एक नियतांक है, नियतांक है। ये क्या है? नियतांक है, एक कांस्टेंट है, एक नियतांक है जिसका यूज हम लोग करते हैं। किसके लिए करते हैं? इस प्रोपोर्शनल के चिन्ह को हटाने के लिए। इसको हम लोग क्या करते हैं? निर्वात की, वायु की या निर्वात की, है ना, इसे क्या कहते हैं बताओ? ये एक नियतांक है ना, है ना, एक कांस्टेंट है, ठीक है। तो इसका यूज करते हैं तो यहाँ से इसका फार्मूला बन जाता है dB is equal to mu zero upon four pi I dl sine theta upon R square. ये फार्मूला बन mu zero upon four pi I dl sine theta upon R square, ये क्या बन जाता है? फार्मूला बन जाता है ना। ये है आपका फार्मूला जिसके थ्रू आप किसी भी चालक तार के, किसी भी चालक तार, उसका शेप कोई भी हो, है ना, किसी भी चालक तार के उसका शेप कोई भी हो, उसका हम लोग चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात कर सकते हैं। कैसा भी चालक तार हो, उसका शेप कैसा भी हो, जिसके कारण हम लोग क्या करते, कर सकते हैं, उसके कारण हम लोग चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात कर सकते हैं। बात समझ में आई? ये भी यूज कर सकते हैं। और जैसे आप लोग वहां पे, अ, कुलाम का नियम पढ़े थे, कुलाम का नियम क्या पढ़े थे? वैद्युत बल F is equal to F is proportional to क्या होता, Q one Q two upon R square था, यही था ना। यहां पर इस प्रोपोर्शनल चिन्ह को हटाने के लिए हम लोग कांस्टेंट क्यू का यूज करते थे। के का मान क्या था बताओ? के का मान यह था, क्या था, one upon four pi epsilon naught था। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखते थे, one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square लिखते थे। सेम यहाँ पे भी है, यहाँ पे इस प्रोपोर्शनल के चिन्ह को हटाने, इसे के भी यूज लिख सकते हो, के भी लिख सकते हो, के भी लिख सकते हो। लिखने के बाद फिर वही mu zero upon four pi लिखना पड़ेगा, इसलिए मैंने नहीं लिखा। तो ये आपका बायोसेवर्ट का नियम, बायोसेवर्ट का नियम एग्जाम में पूछा जाता है, ऐसे नहीं पूछा जाता। इसके पूछे जाने का अलग चांसेस भी होते हैं। एक तो थ्योरी के रूप में पूछा जाता है, यानी कि दो नंबर में पूछा जाता है बायोसेवर्ट का नियम लिखिए, कभी-कभी पांच नंबर में भी पूछा जाता है बायोसेवर्ट का नियम की व्याख्या कीजिए, ऐसे भी क्वेश्चन पूछता है। इसके साथ साथ में आपके एग्जाम में एक टाइप का और क्वेश्चन पूछता है बायोसेवर्ट के नियम से, वह टाइप है बायोसेवर्ट के नियम का सदिश रूप, इससे भी क्वेश्चन पूछता है। लिखना सभी लोग, बायोसेवर्ट के नियम का सदिश। जैसे कुलाम के नियम का सदिश रूप होता था, उसी तरीके से यहाँ पे बायोसेवर्ट के नियम का सदिश रूप होगा। डीबी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा सदिश रूप में बताओ, mu zero upon four pi तो फोर पाई ही रहेगा। सदिश रूप लिखने के लिए यहाँ पे क्या हो जाता है जानते हो आप लोग, आई आई रहेगा, DL cross vector R upon I DL cross vector R, अपान अपान नीचे आर क्यूब हो जाता है। ये कुलाम के नियम, सॉरी ये बायोसेवर्ट के नियम का सदिश रूप है, इसको याद रखना। इसको उल्टा नहीं लिख सकते कभी, अगर हम कभी उल्टा लिखो कि आर क्रॉस डीएल लिखोगे तो गलत हो जाएगा, ऐसा ही लिखना पड़ेगा। और क्वेश्चन देखो ऐसे पूछा जाए, क्वेश्चन लाया हूं यार, ये क्वेश्चन से आपके एग्जाम में पूछा, बायोसेवर्ट के नियम का सदिश रूप, इस तरीके से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाए। बताओ कर लोगे क्या सभी लोग? हाँ बताओ कर लोगे क्या क्वेश्चन सभी लोग बताओ? हाँ बताओ कर लोगे क्या, है ना? डीबी क्या है बता रहे हैं भाई, डीबी क्या है, हाँ बताओ पहले मैं जो पूछ रहा हूं कर लोगे क्या सभी लोग? तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा बताओ, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपको करने आना चाहिए। चलो अब मैं कुछ और पॉइंट बताता हूँ। यहाँ पे ये डीबी जो था ना, हम लोग जो तार यहाँ पे माने थे, इस पूरे तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र नहीं था, हमने छोटा सा तार इसको माना। ये पूरे तार की लंबाई तो यल था, मैंने यहाँ पे लिखा हूं चालक तार जिसकी लंबाई यल है, मैंने लिखा था। ये जो डीबी था ना, ये पूरे तार की लंबाई नहीं था, जो पूरे तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र नहीं था, ये छोटा सा लंबाई जो डीएल लिए थे ना, इसी के कारण चुंबकीय क्षेत्र था। अगर हमें पूरे तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना हो तो हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, इसका समाकलन कर देते हैं। हालांकि बायोलॉजी वालों को समाकलन करने नहीं आता है, इसलिए बायोलॉजी वाले इसे रट लें, ठीक है। संपूर्ण लिखेंगे यहाँ पर, संपूर्ण धारावाही, धारावाही चालक के कारण वैद्युत चुंबकीय क्षेत्र, देखो चुंबकीय वैद्युत क्षेत्र आ जा रहा है, चुंबकीय क्या हो जाएगा, संपूर्ण धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या हो जाएगा बताओ? बहुत आसान है, संपूर्ण धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र का मान बी जो होगा, है ना, ये समाकलन करना पड़ेगा डीबी का, समाकलन डीबी, ये समाकलन, इसको कहा जाता है समाकलन। बायोलॉजी वालों को नहीं पता होगा, लेकिन मैथ वालों को थोड़ा मोड़ा पता होगा, बाकी समाकलन एक चैप्टर ही मैथ वालों को पढ़ना है ना। डीबी यहाँ पे हो जाएगा mu zero upon four pi, नियतांक होता है इसलिए बाहर आ जाएगा, ये समाकलन हो जाएगा यहाँ पे DL sine theta upon R R ये हो जाएगा। ये संपूर्ण तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र का मान है, यानी बी का मान है। बात समझ में आई सभी को यहां तक? बताओ बात समझ में आ गई यहां तक? संपूर्ण तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या होता है, ये होता है, समाकलन लग जाता है यहाँ पे। समाकलन सर क्या होता है, समाकलन काम क्या होता है, इसे कहा जाता है समाकलन।
ना, इंटीग्रेशन, इंग्लिश में इसे इंटीग्रेशन कहा जाता है। समाकलन का मतलब यह होता है, जैसे आपके सामने एक ईंट रखा हूँ मैं, इस एक ईंट का समाकलन करेंगे तो पूरा मकान बन जाएगा, ईंट से ईंट जुड़ के। इसी तरह से, इसी तरह से, इसी तरह से हम यहाँ पे क्या किए थे, छोटा सा लंबाई बस इतना का मान निकाले थे चुंबकीय, जो बायोसेवर्ट के अनुसार इतना के कारण चुंबकीय क्षेत्र का मान डीबी निकाले थे। इस डीबी का समाकलन किए, पूरे चालक तार का चुंबकीय क्षेत्र का मान निकल गया। बात समझ में आ गई क्या सभी को? बताओ, बात समझ में आई क्या? हम्म, है ना, बात समझ में आ गई सभी को? बोलो सर जी हमने तो लिख नहीं पाया, है ना। और बिल्कुल लिखने की बात नहीं होती, लिख तो आप कभी भी सकते हो, समझदारी होनी चाहिए कि समझ में आई कि नहीं। ये क्वेश्चंस कर लोगे, इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे। हाँ यार बताओ, बताओ भाई बताओ। सबसे बड़ी बात आती है सर कि क्वेश्चन कैसे एग्जाम में पूछा जाएगा। ऑब्जेक्टिव तो ऐसे आपने बता दिया पूछा जाएगा, ठीक है सर, सब्जेक्टिव क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा? देखो सब्जेक्टिव प्रश्न इसी तरीके से पूछा जाता है, मैं यहाँ पे ही लिख देता हूँ प्रश्न आपके, और आप लिखकर इसे प्रैक्टिस भी कर लेना, है ना। प्रश्न, प्रश्न इस तरह से पूछा जाता है एग्जाम में कि बायोसेवर्ट का नियम लिखिए, है ना, बायो सेवर्ट, सेवर्ट, सेवर्ट का नियम लिखिए, नियम, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है, बायोसेवर्ट का नियम लिखिए, इस टाइप से क्वेश्चन। अब देखो हम तो आपको समाकलन बताएँगे नहीं, क्योंकि ये मैथ का चीज है, मैथ के चैप्टर में आपको समाकलन अच्छे से बताया जाएगा। बायोलॉजी वालों समझ लो ऐसा करके जो चिन्ह होता है इसी को समाकलन कहते हैं पेंगुइन के अनुसार। ये बहुत सारी चीजें ऐसी होती है आप ऐसे ही याद करते हो, है ना, सब किसी के बारे में समझते तो हो नहीं। समाकलन में इस, इस, इसका समाकलन के लिए पहले बहुत सारी चीजों का समाकलन करना पड़ता है, तब आएगा आपको, है ना। हाँ समाकलन करने से ये डी गायब हो जाएगा और यहाँ से डी गायब हो जाएगा और पूरा फार्मूला बन जाएगा, लेकिन मैं समाकलन ऐसे लिख रहा हूँ, ठीक है, क्लियर है सभी को? चलो ओके, नहीं आई रहेगा, यहाँ पे आई रहेगा, आई गायब नहीं होगा भाई, आई आई रहेगा यहाँ, आई रहेगा, आई गायब नहीं होगा, आई गायब नहीं होगा भाई, आई कहाँ जाएगा ना, ये आई भले ही यहाँ से उठ के ना यहाँ पे आ जाएगा, आई भले ही इसके बाहर आ जाएगा यहाँ, लेकिन आई गायब नहीं होगा। इसको समाकलन करके ऐसे भी लिखा जा सकता है, ऐसे B is equal to, है ना, B is equal to, ठीक है, mu zero I L upon L sine theta upon R cube, sorry R square, ऐसे भी लिखा गया, नीचे four, mu zero four pi I L sine theta upon R square, ऐसे भी लिखा जा सकता है। कैसे? ऐसे भी लिखा जा सकता है, कैसे? इसको समाकलन करने के पश्चात, ठीक है, है ना? ऐसे भी लिखा जा सकता है, ठीक है, ओके। तो चला जाए आगे, हाँ आगे चला जाए। चलिए इसके आगे चलते हैं और बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें देखते हैं। आगे ध्यान देना सभी लोग, जो आप लोगों ने पढ़ा बायो सेवर्ट के नियम में क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र बी का value B is equal to mu zero upon four pi, ठीक है, I L sine theta upon R square, यही पढ़ा था आप लोगों ने बायोसेवर्ट के नियम में, बोलो यही पढ़ा था ना आप लोगों ने बायोसेवर्ट के नियम में, यही तो पढ़ा था, है ना। इसमें आपके सामने एक शब्द दिखाई दे रहा है mu zero upon four pi, इसका वैल्यू क्या होगा, इसका मान क्या होगा, इस पे हम लोग काम करने जा रहे हैं। तो ध्यान देना, mu zero upon four pi, mu zero upon four pi का जो मान होता है, यह mu zero upon four pi का जो मान होता है वह होता है क्या, बताओ क्या होता है मान, किसी को आता है मान इसका? टेन डी पावर सेवन, टेन के पावर माइनस सेवन होता है, टेन के power minus seven newton ampere square होता है। क्या होता है? न्यूटन एम्पियर स्क्वायर होता है ना, newton ten D power minus seven होता है, ठीक है, किसका? Mu zero upon four pi का मान, ठीक है, ten D power seven newton ampere square होता है, एम्पियर स्क्वायर होता है, न्यूटन एम्पियर स्क्वायर होता है। अथवा इसका मात्रक एक और होता है, मात्रक भी याद रखना, अथवा मात्रक भी याद रखना, अथवा इसका एक और मात्रक होता है जिसका वैल्यू होता है, एक और मात्रक होता है जिसका वैल्यू होता है वेबर। क्या होता है value? Weber, weber upon ampere metre, एम्पियर मीटर, ये भी वैल्यू होता है। तो mu zero upon four pi का वैल्यू क्या होता है? Ten power minus seven newton प्रति एम्पियर स्क्वायर या फिर वेबर एम्पियर मीटर, ये वैल्यू होता है, है ना। हाँ, तो इसे एक बार सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करो ताकि चीजें आपके दिमाग में सेट हो जाए, याद हो जाए, तो बढ़िया रहेगा। यहाँ पे जो ये म्यू नॉट है इसको क्या कहा जाता है सर? इसका भी कुछ नाम होगा, बिल्कुल नाम होगा। जैसे आप लोगों ने चैप्टर वन में पढ़ा था एप्सिलॉन नॉट, क्या था? निर्वात की विद्युतशीलता था। ये क्या है? ये निर्वात की चुंबकशीलता है। म्यू नॉट क्या है? इसे कहते हैं निर्वात की चुंबकशीलता, निर्वात की चुंबकशीलता कहते हैं, निर्वात की चुंबकशीलता कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? निर्वात की चुंबकशीलता कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? निर्वात की चुंबकशीलता। एक चीज मैं बताऊं, इस निर्वात के चुंबकशीलता का मात्रक, मान और विमा, ये तीनों चीजें आपको याद होनी चाहिए, तीनों चीजें पूछी जाती है। आप हेडिंग डालना, निर्वात की चुंबकशीलता, निर्वात की चुंबकशीलता का मात्रक, मात्रक मतलब यूनिट ना, मात्रक मतलब यूनिट, विमा मतलब डायमेंशनल, विमा मतलब डायमेंशनल, ठीक है, और इसका मान कितना होता है, मान, ये तीनों चीजों को हम लोग निकालेंगे। निर्वात की चुंबकशीलता है ना, म्यू नॉट ना, अपान फोर पाई का जो वैल्यू होता है ये होता है टेन डी पावर माइनस सेवन। तो यहां से अगर लिखोगे तो म्यू नॉट का वैल्यू कितना होगा, फोर पाई इंटू टेन के पावर माइनस सेवन, ये इसका मान होता है। ये इसका क्या होता है, मान होता है, ये इसका मान होता है। इसकी मात्रक की बात करें, इसका मात्रक जो होता है, इसका मात्रक जो होता है, इसका मात्रक दो होता है। एक तो होता है न्यूटन, न्यूटन प्रति एम्पियर स्क्वायर, एम्पियर स्क्वायर होता है। दूसरा मात्रक होता है, या एक इसका दूसरा मात्रक होता है क्या, वेबर एम्पियर मीटर, वेबर देवर नहीं भाई, weber ampere metre, ampere metre एक दूसरा भी मात्रक होता है। ये दो दो मात्रक होता है। मात्रक याद रखना, नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, मात्रक में कमेंट कर दो, ठीक है, फटाफट कमेंट कर दो भाई सभी लोग।
आपका ये डाउट है कुछ लोगों का, मैं देख रहा हूं कि सर यहां पे आपने लिखवाया था, ये ये लिखवाया था डीबी इज इक्वल टू है ना mu naught upon four pi है ना I dl sine theta upon R square लिखवाया था, आपने ये लिखवाया है ना, आपने ये लिखवाया था। मैं आपको ये क्लियर कर देता हूं, ये काफी लोगों का डाउट है सर डीबी यहां पे आपने यल क्यों लिखा, यहां पे यल क्यों लिखा, यहां पे बी क्यों लिखा, मैं बता देना चाहता हूं, ध्यान तीन स्टेटमेंट कुल यह बायो सेवर्ट के नियम का तीन चीजें आपको याद होना चाहिए। पहला, ये डीबी इज इक्वल टू है ना mu zero upon four pi, concept clear होना चाहिए, I D L sine theta upon R square, एक चीज हो गया, ये एक चीज हुआ। दूसरा चीज ध्यान देना डीबी, दूसरा चीज ध्यान देना B, B is equal to mu zero upon four pi है ना I L sine theta upon R square. तीसरा चीज इसमें डाउट नहीं होना चाहिए, vector B is equal to mu zero upon four pi है ना I mu zero upon four pi है ना, इसमें भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए आप लोगों को, थोड़ा सा भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। I dl cross vector R, dl cross vector R upon R cube, ये तीन चीजें आपको याद होना चाहिए। देखो बाबू ये तीनों चीजें सही है। ये जो वैल्यू है इसे कहा जाता है बायो सेवर्ट का नियम का सदिश रूप कहा जाता है, सदिश रूप कहा जाता है। और ये जो मान है ये भी मान सही है। देखो यहाँ पे डीबी है, ध्यान देना सभी लोग, मैं दूसरे कलर से करता हूं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये डीबी है बाबू और यहाँ पे डीएल है। डीबी और डीएल में संबंध यह है कि डीबी का मतलब यह होता है, यह आपका तार कोई है, इसमें हम इस तार की पूरी लंबाई तो यल है, पूरी लंबाई क्या है, यल है, लेकिन हमको छोटा सा भाग लेता हूं, इतना भाग डीबी डीएल, इतना से भाग के कारण चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना, तो इतना छोटू से छोटू से भाग लेता हूं, छोटू से चुंबकीय क्षेत्र भी होगा इसके कारण, डीबी चुंबकीय क्षेत्र हो जाएगा, यानी छोटा सा होगा तो छोटा सा चुंबकीय क्षेत्र, इसलिए दोनों यहाँ डीबी लगता है। और इसका जब समाकलन कर देते हैं तो ये वाला वैल्यू प्राप्त, तो ये सदिश रूप होता है, यहाँ पे आर क्यूब होता है सदिश रूप में, ये भी पूछा जाता है, मैंने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कैसे पूछा जाता है मैं पीछे बताया था आप लोगों को। और ये आपका सेकंड है, सेकंड ये आपका पूरी तार के वजह से, पूरी यल लंबाई के तार के कारण है, और ये छोटी सी लंबाई डीएल के कारण है। ये मुझे लगता है कि आप सभी लोगों को यहाँ पे क्लियर हो गया है ना। डी क्या मतलब होता है, डी मतलब डिफरेंस, छोटा सा वैल्यू, मतलब इतनी से। अगर आपका डी का मतलब ये देखो, ये पूरा लंबाई तो यल है, अगर पूरी लंबाई के कारण चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करने के लिए कहा जाएगा तो ये वाला फार्मूला लगाओगे। अगर कहा जाएगा छोटी सी लंबाई दो भाई, डीएल। इतना सा लंबाई होता है ना चखना, कोई सामान जाते हो मार्केट में लड्डू लेने के लिए तो क्या करते हो, पहले चखते हो, इतना से लेके चखते हो ना, तो छोटा सा मान ले लोगे तो वह कहा जाएगा डीएल, है ना, ठीक है। जब छोटू से मान की कार निकालेंगे तो डीएल हो जाएगा। इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए किसी को, इसमें तीनों में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। सदिश रूप है या वेक्टर फॉर्म है, इसका तो आपको याद रखना है, ये सदिश रूप होता है, पूछा भी जाता है। और बाकी इन दोनों को क्लियर होना चाहिए सभी को। कंफ्यूजन क्लियर हुआ सभी को? कंफ्यूजन क्लियर हुआ सभी का? बताओ हाँ या ना, कमेंट करो फटाफट सभी लोग। अब हम यहाँ पे मात्रक की बात कर रहे थे हम लोग। म्यू नॉट का वैल्यू जो होता है फोर पाई इंटू टेन की पावर सेवन होता है और मात्रक इसका न्यूटन एम्पियर स्क्वायर या फिर वेबर एम्पियर मीटर होता है। ये दोनों मात्रक नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट दिखना चाहिए जितने लोग क्लास देख रहे हैं, ताकि चीजें याद होती चलें, लिखोगे तो याद रहेगा, ठीक है, याद रहेगा। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा, एकदम शानदार। अब म्यू नॉट के बीमा की तरफ देख चल रहे हैं। म्यू नॉट का बीमा है ना, लिखना म्यू नॉट का बीमा, म्यू नॉट का बीमा। भाई साहब म्यू नॉट का बीमा क्या होता है? देखो म्यू नॉट का जो मात्रक होता है क्या होता है बताओ? न्यूटन प्रति एम्पियर स्क्वायर होता है, न्यूटन प्रति एम्पियर स्क्वायर होता है म्यू नॉट का बीमा। तो न्यूटन किस, न्यूटन किसका मात्रक होता है भाई साहब? न्यूटन बल का मात्रक होता है। तो बल, ये न्यूटन जो होता है बल का मात्रक होता है। और बल का जो बीमा होता है, बल का बीमा क्या होता है? बल का बीमा M L square, sorry M L T minus two, ये बल का बीमा होता है। और ये एम्पियर जो बीमा होता है ये किसका मात्रक होता है भाई? एम्पियर होता है धारा का मात्रक, जिसको ए से लिखा जाता है। यहाँ एम्पियर स्क्वायर है इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये होता है आपका धारा का, यहाँ पे एम्पियर स्क्वायर है इसलिए एम्पियर का वैल्यू क्या हो जाएगा बताओ? एम्पियर का वैल्यू क्या हो जाएगा यहाँ पे बताओ? एम्पियर का वैल्यू ए का स्क्वायर हो जाएगा, है ना, ए का स्क्वायर हो जाएगा, ए का स्क्वायर हो जाएगा। इसका बीमा निकालने के लिए कहा जाएगा तो हो जाएगा बीमा M L T minus two A minus two, ये इसका बीमा हो जाएगा, ये इसका बीमा हो जाएगा। क्लियर है सभी को? हम्म, ये इसका बीमा हो जाएगा। यहां तक क्लियर है सभी को बताओ हाँ या ना? और फटाफट कमेंट बॉक्स में बीमा कमेंट कर दो, पूछा जाता है, पूछा जाता है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो। फिर एक क्वेश्चन मैं लिखवाता हूं जो कि पूछा जाता है बहुत ज्यादा।
हाँ बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया। कभी-कभी परीक्षा में एक छोटी सी परिभाषा पूछता है कि आपेक्षिक चुंबकशीलता क्या होता है, है ना, आपेक्षिक चुंबकशीलता क्या होता है, ये परिभाषा पूछता है, इसको लिख लेते हैं, आपेक्षिक चुंबकशीलता, आपेक्षिक चुंबकशीलता, वही परिभाषा होगा जो आप लोगों ने वहां पे आपेक्षिक विद्युतशीलता का परिभाषा पढ़ा था। उसमें क्या पढ़ा था आप लोग, वहां इसे देखो, इसको म्यू आर से प्रदर्शित करते हैं। और आपेक्षिक चुंबकशीलता क्या होता है, किसी भी माध्यम में चुंबकशीलता और निर्वात में चुंबकशीलता, माध्यम में चुंबकशीलता को म्यू से लिखा जाता है, निर्वात के चुंबकशीलता को म्यू नॉट से लिखा जाता है। ये अनुपात को क्या कहते हैं, आपेक्षिक चुंबकशीलता कहते हैं। चैप्टर वन में आप लोगों ने आपेक्षिक विद्युतशीलता या परावैद्युतांक पढ़ चुके हो आप लोग, वही परिभाषा है। तो आप इसकी परिभाषा लिख सकते हो। क्या लिखोगे परिभाषा में, क्या परिभाषा में लिखोगे बताओ? किसी माध्यम में, किसी, किसी माध्यम, माध्यम की चुंबकशीलता, किसी माध्यम की चुंबकशीलता तथा निर्वात, निर्वात की चुंबकशीलता के अनुपात को क्या कहते हैं, आपेक्षित, आपेक्षित, आपेक्षिक चुंबकशीलता कहते हैं, चुंबकशीलता, आपेक्षिक चुंबकशीलता कहते हैं। किसी माध्यम की चुंबकशीलता तथा निर्वात की चुंबकशीलता के अनुपात को क्या कहते हैं, आपेक्षिक चुंबकशीलता कहते हैं। इसे म्यू आर से प्रदर्शित किया जाता है। इसे जो है किसे प्रदर्शित किया जाता है, इसे म्यू आर से क्या किया जाता है, से प्रदर्शित किया जाता है, प्रदर्शित किया जाता है। इसे म्यू आर से प्रदर्शित किया जाता है। Mu R is equal to mu, mu upon mu naught होता है। क्लियर है सभी को? एक बार सभी लोग कमेंट बॉक्स में परिभाषा लिख दें ताकि चीजें याद हो जाए, सेट हो जाए दिमाग में। यह आप लोगों का काम है, जितना भी लिखोगे उतना ही याद होगा। चलो अब नेक्स्ट टॉपिक पे चला जाए। एग्जाम में कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस टाइप के, ये विद्युतशीलता, अपसालन नाक, चुंबकशीलता, म्यू नॉट के मध्य संबंध विद्युत चुम्बकीय तरंग में के वेग होगा, है ना। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। और मैं दिखा रहा हूँ ऐसे भी क्वेश्चन, ये देखो इसका पूछा जाता है, इसका मान, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। ये दो क्वेश्चन मैं एक साथ लगाया हूँ तो दो दो क्वेश्चन इस टाइप से पूछा जाता है एग्जाम में। तो ऐसे क्वेश्चन को अभी हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं, ठीक है। ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है, बहुत भर भर के पूछा जाता है, मुझे नहीं समझ आता, इतना कठिन भी नहीं है फिर भी क्यों पूछा जाता है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है, चुंबकशीलता म्यू नॉट और वैद्युतशीलता एप्सिलॉन not के मध्य संबंध। और निकालते हैं हम लोग कौन किसका क्या लगता है। अब संबंध निकालने के लिए रह गया है फिजिक्स के मास्टर को ना, ठीक है। लिखो सभी लोग, चुंबकशीलता, चुंबकशीलता है ना, चुंबकशीलता म्यू नॉट, म्यू नॉट तथा वैद्युतशीलता, वैद्युतशीलता एप्सिलॉन not के मध्य संबंध, के मध्य संबंध है ना। चुंबकशीलता म्यू नॉट है ना और वैद्युतशीलता एप्सिलॉन not है ना के मध्य संबंध। ये संबंध निकालने के लिए हम लोगों को रह चुका है, है ना, है ना। हम लोगों को बस संबंध निकालने के लिए रह गया है और कुछ नहीं जिंदगी में बचा है। बस इनका संबंध उनसे निकालें, उनका संबंध इनका काना फूसी करें, बस इनका अरे इनकी इनका इनके साथ मैटर चल रहा, उनका इनके साथ मैटर चल रहा, और कुछ क्या ही रह गया है ना। हम लोगों की जिंदगी में कुछ मिलने वाला नहीं ना कुछ मिलने वाली है, है ना। बस यही जिंदगी है हम लोगों का, लड़कों का, क्या ही करें, है ना। चलो भाई संबंध निकालते हैं। आप लोग जानते हो कि mu naught, mu naught upon four pi is equal to क्या होता है, टेन के पावर माइनस सेवन होता है, टेन के पावर माइनस सेवन होता है। यानी आप लोग ये लिख सकते हो इसको यहाँ पे ले जाके कि mu naught is equal to क्या लिख सकते हो भाई, mu naught is equal to क्या लिख सकते हो, इसको mu naught is equal to क्या लिख सकते हो बताओ, mu naught is equal to लिख सकते हो फोर पाई इंटू टेन के पावर माइनस सेवन। इस तरीके से लिख इस तरीके से लिख सकते हो, mu naught upon four pi into ten के पावर माइनस सेवन लिख सकते हो, है ना। और आपको ये पता है one upon four pi epsilon naught का वैल्यू नाइन इंटू टेन के पावर नाइन होता है, ये आपको पता है, ये वैल्यू टेन के पावर नाइन होता है, नाइन इंटू टेन के पावर नाइन होता है। तो अब आपको स्पष्ट रूप से पता होना चाहिए, स्पष्ट रूप से जानना चाहिए कि स्पष्ट रूप से पता होना चाहिए और स्पष्ट रूप से जानना चाहिए कि ध्यान इधर होना चाहिए, ध्यान इधर होना चाहिए, ध्यान इधर होना चाहिए। ध्यान देना कि आपको ज्ञात करना है म्यू नॉट और एप्सिलॉन not में संबंध, तो आपको क्या करना है चाहिए बताओ, आपको क्या करना चाहिए, आपको क्या करना चाहिए बताओ, आपको क्या करना चाहिए। इधर आपको केवल म्यू नॉट रखना चाहिए ना, तभी तो म्यू नॉट एप्सिलॉन not के बीच संबंध होगा। इस म्यू नॉट को छोड़ते हैं, बाकी फोर पाई को उधर लेते जाते हैं, तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, इसका वैल्यू हो जाएगा one upon Epsilon naught is equal to four pi into nine into ten के पावर नाइन, ये हो जाए four pi into nine into ten के पावर नाइन, ठीक है ना। इसको उल्टा कर देते हैं, उल्टा मतलब अपसालन नाट का वैल्यू निकालते हैं। Epsilon naught is equal to क्या हो जाएगा, one upon four pi to nine into ten के पावर, ये इसको उल्टा करके वैल्यू निकाल। अब देखो आपके पास दो दो समीकरण है, एक तो समीकरण नंबर वन है, एक समीकरण नंबर दो है, दो दो समीकरण है। अब देखो म्यू नॉट अपसालन नाट का वैल्यू ज्ञात करते हैं कि म्यू नॉट अपसालन नाट का वैल्यू क्या हो जाए, ध्यान देना। म्यू नॉट अपसालन नाट का क्या करने हैं, वैल्यू ज्ञात करने के लिए समीकरण, समीकरण एक तथा दो का गुणा करने पर, गुणा करने पर समीकरण एक तथा दो का गुणा कर देते हैं। जब गुणा करेंगे तो देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा बताओ, यहाँ पे क्या हो जाएगा, म्यू नॉट हो जाएगा, अपसालन नाट हो जाएगा, इधर क्या हो जाएगा बताओ, म्यू नॉट का value four pi into ten के power minus seven into epsilon naught का वैल्यू क्या हो जाएगा, one upon four pi into ten के power four pi, four pi into nine into ten के पावर, ठीक है, ये वैल्यू हो है ना, ये वैल्यू हो जाएगा। अब यहाँ पे बहुत आसानी समझना, ये फोर पाई से फोर पाई कट जाएगा, है ना, टेन की पावर नाइन, टेन के पावर नाइन का वैल्यू क्या हो जाएगा, ध्यान देना, mu naught epsilon naught is equal to ten के पावर नाइन का वैल्यू क्या हो जाएगा, इधर, इधर क्या हो जाएगा, ऊपर टेन के पावर माइनस सेवन बचेगा, नीचे नाइन इंटू टेन के पावर नाइन हो जाएगा। अब देखो ऊपर टेन के पावर माइनस सेवन को नीचे भेजोगे तो mu naught epsilon naught is equal to क्या हो जाएगा, बताओ, one upon nine into ten के पावर, टेन के पावर नौ एक दस से सोलह हो जाएगा। अगर इसका यहाँ पे रूट में वैल्यू निकाल दें तो इसका क्या हो जाएगा, म्यू नॉट अपसालन नाट का वैल्यू क्या निकल जाएगा, रूट में इसका भी वैल्यू निकालो, इस दोनों का रूट करो, जब दोनों का रूट करते हो, दोनों का रूट करो, जब दोनों का रूट करते हो तो इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, one upon three into ten के पावर एट, थ्री इंटू टेन के पावर एट हो जाएगा, है ना। ये one upon three into ten के पावर एट एक तरह से प्रकाश की चाल जो होती है, प्रकाश की चाल क्या होती है, नाइन थ्री इंटू टेन के पावर एट मीटर पर सेकेंड होता है, यानी उसका, उसका वैल्यू यानी ये क्या हो जाएगा, वन अपान सी के बराबर हो जाएगा, है ना, वन अपान सी के बराबर हो जाएगा। ये स्टेटमेंट आपको पता होना चाहिए कि ये स्टेटमेंट क्या पता होना चाहिए कि वन अपान।
स्टेटमेंट आपको ये पता होना चाहिए कि वन कि one upon root epsilon naught, एक मिनट, स्टेटमेंट आपको ये पता होना चाहिए कि under root mu naught epsilon naught का जो वैल्यू होता है ये किसके बराबर होता है, वन अपान सी के बराबर होता है। यानी वन अपान सी क्या लिखते हैं, one upon three into ten के पावर नाइन के बराबर होता है ये वैल्यू, थ्री इंटू टेन के पावर नाइन के बराबर ये वैल्यू है। या आपको वैल्यू और एक पूरा सिस्टम याद होना चाहिए, है ना। अच्छा जी, ये यही नहीं, यही नहीं, ये था, यानी हम लोग ये भी लिख सकते हैं कि वन अप की म्यू नॉट वन अपान, इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, one upon mu naught epsilon naught का जो वैल्यू होता है सी के बराबर होता है। और इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं कि one upon mu naught epsilon naught का वैल्यू जो होता है सी स्क्वायर के बराबर होता है। इस तरह से पूछा जाता है। और कभी-कभी क्या पूछता है, है ना, कभी-कभी आपसे एग्जाम में इस तरह से भी पूछता है, तो जब पूछेगा तो मैं दिखाऊंगा, अभी क्वेश्चन दिखाऊंगा, लेकिन यहां तक समझ में आया कि नहीं ये बताओ ना। पावर चार होगा ना, कहां पे पावर चार होगा? अरे भाई टेन डी पावर माइनस सेवन, नीचे आएगा टेन डी पावर सेवन हो जाएगा, और नौ के साथ, नौ के साथ, नौ और सात जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, है ना, है ना, सेवन हो जाएगा, हाँ, है ना। बात समझ में आ रही है आपको, क्लियर है सभी को? तो इसका वैल्यू कितना होता है, सी स्क्वायर के बराबर होता है। क्वेश्चन पे आते हैं, ये क्या कह रहा है कि प्रकाश चुंबकीय विद्युत चुंबकीय तरंग के वेग होगा, वेग मतलब सी, ये जो सी होता है इसको क्या कहते हैं हम लोग, ये जो सी होता है इसको कहते हैं प्रकाश का वेग। ये जो होता है प्रकाश का वेग है, प्रकाश का वेग, प्रकाश जिस वेग से चलती है उसी को कहते हैं। ये सी स्क्वायर जो ये भी प्रकाश का वेग है, प्रकाश का वेग, जिसका वैल्यू होता है थ्री इंटू टेन के पावर नाइन मीटर प्रति सेकेंड होता है। इसका वैल्यू कितना होगा, थ्री इंटू टेन के पावर नाइन मीटर पर सेकेंड इसका वैल्यू। अब क्वेश्चन में देख लो आपके यहाँ, ये म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट के माध्यम की विद्युतशीलता प्रकाश के वेग होगा। वेग क्या होगा, वेग किसके बराबर होता है, one upon root mu naught epsilon naught के बराबर होता है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा, one upon root mu naught epsilon naught के बराबर होगा। बहुत बढ़िया। पावर, हाँ पावर एट होगा, ओ sorry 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 sorry, power eight होगा, हाँ हाँ पावर एट होगा, बहुत बढ़िया, पावर एट होगा, पावर एट होगा, नहीं नाइन गलती से लिख दिया यहाँ पे, पावर एट होगा, हो जाता है गलतियां कभी कभी।
माइनस सोलह होगा, नहीं नीचे है ना इसलिए माइनस सोलह नहीं होगा, मैंने नीचे ही लिखा ना, ऊपर जाएगा तब तो माइनस सोलह होगा। तुम लोगों को ना गुणा भाग सीख लो पहले। अरे रूट सोलह का मान चार होता है भाई, कौन कह रहा है रूट सोलह का मान चार होता है? भाई साहब इतना गंदे बच्चे हैं, इनको ये नहीं समझ में आ रहा है भाई कि रूट, इनको ये नहीं समझ में आ रहा है कि भाई जिसको ये नहीं समझ में आ रहा है बाबू, कैसे पढ़ाई करोगे तुम लोग कि भाई नाइन इंटू टेन के पावर सिक्सटीन है, इसका रूट में वैल्यू क्या होगा, इसको ये नहीं समझ में आ रहा है सभी को। भाई साहब इसको रूट में वैल्यू लिखने से पहले आपको मैं बता दूं, इसको थ्री के स्क्वायर लिखेंगे इंटू इसे टेन के पावर एट का स्क्वायर लिखेंगे, है ना, इस तरह से लिखेंगे तब आठ दूनी सोलह हो जाएगा। अब देखो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं बाबू, तीन इंटू टेन के पावर एट का होल स्क्वायर भी लिख सकते हैं। जब स्क्वायर और ये रूट कट जाएगा, इसका वैल्यू थ्री इंटू टेन के पावर एट आएगा। इतनी छोटी सी चीज नहीं समझ में आएगा। चार होता है रूट सोलह का वैल्यू, मैं कहां कह रहा हूं रूट सोलह का वैल्यू चार होता है, लेकिन टेन के पावर सोलह का रूट में वैल्यू कितना हो जाएगा? अरे भाई याद रखना भाई, सोलह का वैल्यू में चार होता है मैं जानता हूं, लेकिन टेन के पावर सोलह का वैल्यू कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा बताओ? टेन के पावर एट होगा। कैसे सर, कैसे प्रूव करो इसे? मैं बता रहा हूं भाई, इतना छोटी सी चीज तुम लोग नहीं जानते हो, ध्यान दो इधर। अगर मैं कहूं कि टेन के पावर फोर, इसका रूट क्या निकाल के दोगे बताओ, क्या रूट निकाल के दोगे? रूट निकालने का मतलब दस, दस, टेन के पावर फोर इंटू टेन के पावर फोर इंटू टेन के पावर फोर, है ना, है ना, इसका रूट क्या निकाल दोगे बताओ? दस इंटू दस इंटू दस इंटू दस इंटू दस, ये चार प्रकार, चार बार होगा। और इसका रूट निकालेंगे तो रूट के अंदर से दो बार निकलेगा, दस इंटू दस दो बार निकलेगा, तो इसको डायरेक्ट नहीं लिख सकते हैं, दो से भाग देके दस के पावर टू होगा इसका रूट। इसी तरीके दस बार सोलह, दस सोलह बार लिखो, जब रूट निकालोगे आठ बार, आठ कट जाएगा, आठ ही बचेगा, आठ बचेगा भाई। अरे तुम लोग इतना गधे होगे, मुझे कभी विश्वास नहीं था यार, इतना गधे तो गधे नहीं होते, गधे तो उनको कुछ चिपो चिपो करने आता है। भाई साहब तुमको नहीं विश्वास है तो सोलह बार दस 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 लिखे, अरे दस के पावर सोलह का मतलब क्या, यही होता है ना, सोलह बार दस दस लिखोगे, इसका रूट निकालने का मतलब भाई साहब आठ खा जाएगा, रूट का ये होता है ना, आठ खा जाता, आधा खा जाता उसका। जैसे मैं ये दो इंटू दो इंटू दो इंटू।
into two into two, ये चार बार लिखा हूं ना, ये चार बार लिखा हूं। इसका रूट निकालने का मतलब क्या होगा बताओ, इसका रूट निकालने का मतलब क्या होगा बताओ भाई। इसका रूट निकालने का मतलब इसमें से दो खा जाएगा, दो खाने का मतलब यहाँ पे कितना बचेगा, दो ही बचेगा, दो दो इंटू दो बचेगा। रूट का मतलब ये होता है ना, चार जाता है दो निकलता है बाहर, दो तो खा जाता है उसी में, है ना। अरे मैंने सही लिखा हुआ है, मैं गलत थोड़ी लिखूंगा। एक बार गलती से थोड़ा सा यहाँ टेन पावर नाइन हो गया, वो मैं जानता हूं, दरअसल दिमाग में नाइन था इसलिए हो गया। अब तुम लोग इतना नहीं समझ में आ रहा, टेन रूट में टेन पावर सोलह का वैल्यू टेन पावर फोर निकाल लो, जाके पढ़ो यार। आज कक्षा आठ वाले बच्चों को ट्यूशन लगा लो, कक्षा आठ वाले बच्चे आके ट्यूशन पढ़ाएंगे तुम लोगों को, तब समझ में आएगा, है ना, तुम लोगों को तब समझ में आएगा। इतना आसान सा मैंने टॉपिक बताया आपको, नहीं समझ में आया बताओ यार, कैसे काम चलेगा तुम लोगों को, है ना। चलो इधर देखो, इधर देखो मैंने क्या किया इसमें बताओ। मैंने म्यू नॉट का वैल्यू निकाला, अपसाइलन नॉट का वैल्यू निकाला, one upon four pi epsilon nine into ten power nine होता है, तो वन अपान अपसाइलन नॉट का वैल्यू क्या, four into ten power nine हो जाएगा। तो अपसाइलन नॉट का वैल्यू क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, four pi into nine into ten power nine हो जाएगा। और अपसाइलन नॉट का वैल्यू म्यू नॉट का four pi into ten power minus seven है। बस एक दो का गुणा कर दो, जब गुणा करोगे फोर पाई से फोर पाई कट जाएगा, टेन पावर सेवन बचेगा, nine into ten power nine बचेगा। जब इसको गुणा करने के बाद इसको सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा, mu naught epsilon naught is equal to ten power minus seven, ऊपर का ऊपर रह जाएगा, nine into ten power nine यहाँ हो जाएगा। रूट में वैल्यू निकालोगे म्यू नॉट अपसाइलन नॉट का तो क्या हो जाएगा, रूट में निकालोगे तो three into ten power eight ही आएगा ना, है ना, यही आएगा ना। मैंने तीन बार बता दिया, अब कैसे बताऊं बताओ तुम लोगों को, अब कैसे बताऊं, अब कैसे बताऊं बताओ, क्या इसमें नहीं समझ में आया? म्यू नॉट एक तो ये वाला एक ये वाला, गुणा किया तो ये आया, और ये टेन पावर सेवन ऊपर है, नीचे जाएगा टेन पावर प्लस सेवन हो जाएगा, और प्लस नाइन ये, ये ऊपर जाएगा टेन पावर प्लस सेवन और प्लस नाइन है, नाइन और सेवन जुड़ेगा टेन पावर सिक्सटीन हो जाएगा यार। इसमें क्या नहीं समझ में आया? अरे तुम लोग यार इतने गधे हो कि <laughs> मैं क्या बताऊं, मैं मजा आएगा बताने में किसी को। टेन पावर सिक्सटीन, इसमें कुछ लोग कह रहे हैं सर टेन पावर सिक्सटीन, बताओ कोई जानेगा ना बाहर तो बहुत हंसेगा कि ये सब पढ़े हैं या पढ़ाई कराए हैं। सिक्सटीन का वैल्यू ये लोग बता रहे हैं कि टेन पावर फोर हो जाएगा, <laughs> सोलह का रूट फोर होता है।
हम्म, इतना छोटी सी बात नहीं समझ में आया तुम लोगों को। बस हमें कुछ नहीं किया, म्यू नॉट का वैल्यू जो कि मैंने बताया था four pi into ten power minus seven, epsilon naught का वैल्यू तुम लोग जानते हो one upon four pi epsilon nine into ten power nine होता है, वन अपान एप्सिलॉन नॉट का value nine into ten power nine होता है, एप्सिलॉन नॉट का value one upon four into ten power nine into nine हो जाएगा एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू। अब इन दोनों का गुणा कर दिया मैं, एप्सिलॉन नॉट और एप्सिलॉन का गुणा कर दिया मैंने, ये बस फोर पाई से फोर पाई कट गया, टेन पावर माइनस सेवन है, nine into ten power nine है, तो गुणा किया, वैल्यू निकाल दिया, हो जाएगा। सी क्या है? सी प्रकाश का वेग होता है, सी प्रकाश का वेग, light of, velocity of light होता है। सी इतना बड़े लोग होते हैं, नहीं जानते हो क्या? प्रकाश का वेग nine three into ten power eight metre per second ये होता है। एक बार नाइन ऊपर करके देखो, अजय भाई साहब यही है ना, टेन पावर माइनस सेवन है और नीचे क्या है थ्री इंटू टेन की नाइन, नीचे क्या है नाइन इंटू टेन के पावर क्या है नाइन है, नाइन है, यही है ना आपके पास। अरे भाई टेन की पावर सेवन है ना, ये जब नीचे आएगा ना बाबू, ये जब नीचे आएगा ना, ये नीचे आता है ना प्लस हो जाता है। ये मैंने आपको जब पढ़ाई नहीं स्टार्ट किया था तभी मैंने बताया था ये गुणा भाग कैसे किया जाता है, ये प्लस हो जाता है, और जब ये गुणा किया जाता है तो नाइन और सेवन जुड़ जाता है, वन अपान नाइन हो जाएगा इंटू टेन के पावर सोलह हो जाएगा। और जब इसका रूट निकालेंगे तो नौ का रूट तीन हो जाता है और टेन पावर सोलह का रूट अट्ठारह हो जाता है, आठ सॉरी आठ हो जाता है, वन अपान जब रूट निकालेंगे तो बस हो जाएगा। और ये जो वैल्यू होता है ना, ये प्रकाश का वेग होता है, प्रकाश जो होती है लाइट होती है ना, लाइट प्रकाश, प्रकाश कोई लड़का मत समझ लेना भाई तुम इस वेग से चलते हो, प्रकाश जो होती है ना, है ना, ये इसी वेग से चलती है, इतना एक मी-, इतना मीटर पर सेकेंड होता है, मीटर पर सेकेंड होता है। और जब लाइट होती है ना, ये three into ten power eight metre प्रति सेकेंड, यानी एक सेकेंड में three into ten power eight metre चली जाती है, इस वेग से प्रकाश चलता है, है ना भाई साहब। इतना आसान चीज था और तुम लोग नहीं समझ में आ रहा है, नहीं समझ में आ रहा करते हो। हाँ देखो कमेंट आ रहा है, सर आगे बढ़ाओ, जोर घटाना मत बताओ, सही बात है, लेकिन क्या करेंगे, अपने देश में इतने निर्धनता है, इतना गरीबी है ना कि जोड़ घटाना भी बताना पड़ रहा है। इन लोगों को इतना समझ नहीं आता, फिजिक्स में सिलेबस पीछे हो जाएगा, टाइम बढ़ेगा। चलो कुछ क्वेश्चन करते हैं हम लोग। ये आपके सामने इसका वैल्यू कितना होगा बताओ, है ना।
बताओ इसका वैल्यू कितना होगा? थोड़ी सी टेक्निक है, कौन बता सकता है इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा? ये मैं होमवर्क देना चाहूँगा, होमवर्क देना चाहूँगा, आप खुद से दिमाग लगा के बताना। बस यहाँ पे ध्यान देना, ये सेंटीमीटर दिया हुआ है, ये सेंटीमीटर दिया हुआ है, इसको देखकर आंसर लगाना, आँख मूंद के आंसर मत लगा देना, आँख मूंद के आंसर मत लगा देना, नहीं तो गलत हो जाएगा। ये क्वेश्चन देखो, म्यू नाट अपसालन नाट, म्यू नाट बटे अपसालन नाट का मात्रक क्या होगा? यहाँ पे उल्टा पूछा, म्यू नाट बटे अपसालन नाट का मात्रक क्या होगा, इसको निकाला जाएगा अभी, ठीक है। लेकिन ये under root mu naught epsilon naught का मात्रक क्या होगा ये बताना आपको। ये चीजें नीचे की चल रही ना, इसलिए आपको लिख-, देखने में कोई दिक्कत है। इसको एडिटर सी तो पीछे वाला हटा दीजिए, पीछे जो चला इसको खत्म कीजिए, तुरंत खत्म कीजिए। हाँ आपके सामने है ये कि अब बताओ, ये दो क्वेश्चन एक साथ दिया हूं मात्रक वाला, मात्रक भी इस तरीके से पूछा जाता है। इसका मात्रक क्या होगा बताओ, इसका मात्रक क्या होगा? जो हाँ, जो इसका ये बता रहे हैं उनका गलत है, जो भी इसका ये बता रहे हैं उनका गलत है। ये होमवर्क देने का वजह है कि आप सोच समझ के इसे लगाना, बहुत खोज के क्वेश्चन लाया हूं। इसका बताओ, इन दोनों का बताओ, इन दोनों का, ये जिसका ये बता रहे हैं उनका गलत है भाई, लिख के दे रहा हूं गलत है। ये बताओ, ये बताओ, देखो म्यू नाट और अपसालन नाट का मात्रक पूछा है, म्यू नाट बटे अपसालन नाट, ये पूछा है अंडर रूट म्यू नाट का मात्रक और अपसालन नाट का मात्रक करने पे क्या आता है, करके देख लेना क्या आता है। और यहाँ पे कहा है कि one upon root mu naught epsilon naught का मात्रक क्या होगा, one upon root mu naught epsilon naught का मात्रक क्या होगा, यह आपसे कहा है, यह आपसे पूछा है, इसका मात्रक क्या होगा, इसका मात्रक होगा वन अपान सी होगा, है ना। वन अपान सी मतलब क्या होता है, इसका मान क्या होगा बताओ। देखो यहाँ पे मैंने बताया था, यहाँ पे, यहाँ पे ध्यान देना, यहाँ पे इसका सी के बराबर होगा, प्रकाश के वेग के बराबर होता है, है ना, प्रकाश के वेग, इसका वैल्यू जो है सी के बराबर होगा। सी जो क्या है, प्रकाश का वेग है, प्रकाश का वेग है। और प्रकाश के वेग का मात्रक क्या होता है, जिसका वैल्यू होता है नाइन, प्रकाश के वेग का वैल्यू क्या होता है, थ्री इंटू टेन के पावर एट मीटर प्रति सेकंड होता है। तो इसका जो मान होता है थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकंड के बराबर है, तो इसका मात्रक ही मीटर पर सेकंड होगा। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। देखो भाई, इसके लिए आपको दोनों का मात्रक आना चाहिए, तब कर पाओगे ये क्वेश्चन। म्यू नाट का जो मात्रक होता है, म्यू नाट का जो मात्रक होता है क्या होता है, निकालो म्यू नाट अपसालन नाट का मात्रक निकालते हैं हम लोग, चलो निकालते हैं, यहां से निकालते हैं। आपको पता होना चाहिए कि म्यू नाट जो होता है इसका मात्रक क्या होता है बताओ, न्यूटन प्रति एम्पियर।
एम्पियर स्क्वायर होता है। यही मात्रक होता है म्यू म्यू नॉट का मात्रक, है ना। और एप्सिलॉन नॉट का मात्रक क्या होता है बताओ, एप्सिलॉन नॉट का मात्रक क्या होता है? Coulomb square upon newton metre square होता है, ये होता है। अब दोनों का अनुपात निकालो, दोनों का अनुपात निकालो तो देखो जब अनुपात निकालोगे तो एक कहानी हो जाएगी यहाँ पे, है ना। कहानी क्या होगा, ये ऊपर चला जाता, देखो आपको पता होना चाहिए A upon B upon C upon D का सोल्यूशन क्या होता है, क्या होता है A into D upon C into D B, यही होता है सोल्यूशन। ये सोल्यूशन करेंगे यहाँ पर, इसको करेंगे यहाँ पर, चलो आओ क्या हो जाएगा, newton into newton metre square upon ampere, ampere square into coulomb square, coulomb square. अब देखो यहाँ से इसको सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा बताओ, newton square metre square upon ampere square into coulomb square, सभी का स्क्वायर हो जाएगा। यानी न्यूटन इसका वैल्यू क्या आ जाएगा बताओ, अरे यार इसका वैल्यू क्या आ जाएगा बताओ, बताओ इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, बताओ भाई, बताओ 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 भाई। न्यूटन एम्पियर मीटर स्क्वायर और नीचे क्या हो जाएगा एम्पियर इंटू कूलाम, बताओ एम्पियर इंटू कूलाम का स्क्वायर। जब इसका रूट में वैल्यू निकालोगे तो बाहर निकले जाएगा, एक ही एक ही बाहर निकलेगा, न्यूटन हो जाएगा, मीटर हो जाएगा, मीटर हो जाएगा, नीचे क्या हो जाएगा एम्पियर, एम्पियर और इंटू कूलाम हो जाएगा। बताओ आप क्या होगा वैल्यू, क्या हो जाएगा बताओ, बताओ क्या हो जाएगा वैल्यू, क्या होगा इसमें से, किसी को आ रहा है? अब इसके आगे मैं आपको दे रहा हूं, आपको इसके आगे का बागडोर दे रहा हूं, इसको संभालो तुम लोग, इसको संभालो और इसको दिमाग लगाओ क्या होगा, फिर मैं कुछ देर बाद बता रहा हूं आपको, कुछ देर बाद बताऊंगा क्या होगा इसका वैल्यू, ठीक है। दिमाग लगाओ, दिमाग लगाओ एक बार, क्योंकि पढ़े हो आप लोग। इसका वैल्यू क्या होगा और इसका मात्रक क्या होगा, है ना। ये बहुत टिपिकल क्वेश्चन है, ये सब लोग कर नहीं पाएंगे, ये नहीं कि बहुत कठिन क्वेश्चन है, बस समझने समझने का खेल है, जो चाहेगा वो कर लेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। एक अगला क्वेश्चन यहाँ पे आप सभी लोगों के सामने। तरंग प्रकाश के वेग के बराबर होगा, प्रकाश के वेग के बराबर कब होता है, one upon root mu naught epsilon naught का वैल्यू प्रकाश के वेग के बराबर होता है, सी के बराबर होता है। ये होगा, ए का ए होगा, है ना, ठीक है, है ना।
ये होगा। ठीक है भाई, क्लियर है यहाँ तक सभी को क्लास? अब ये देखो कुछ क्वेश्चंस हैं आपको मैं दे रहा हूं, इस क्वेश्चन को ट्राई करना है। विद्युत चुंबकीय उत्पत्ति के स्रोत क्या है, ऑर्स्टेड का प्रयोग को क्या दर्शाता है, ये आपको खुद से लिख के प्रैक्टिस करना है इन सभी क्वेश्चंस को, मैं सब चीजें बता दिया हूं, ठीक है। Mu naught upon four pi का मान क्या होता है, बायोसेवर्ट का सूत्र लिखिए। एक दो न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, इसको मैं आगे डिस्कस करूंगा, ठीक है। इसको ट्राई करना सभी लोग, होमवर्क के तौर पे ये लिखना, ट्राई करना। हट जा रहा हूं मैं, ले लेना। तुक्काबाजी नहीं चलेगा, जो है सही सही बताओ, नहीं आ रहा है मत बताना, मैं आगे कर लूंगा, हम लोग आगे कर लेंगे, ठीक है। इसलिए मैं दिया हूं ताकि दिमाग लगाओ। ये भी थोड़ा दिमाग लगाने वाला क्वेश्चन है और ये भी थोड़ा दिमाग लगाने वाला क्वेश्चन है। तुम लोग बिना दिमाग नहीं लगाते हो और इसकी वजह से तुम लोगों का दिमाग हो जाता है पंचर, फिर मुझे लगा के उसकी क्या रिपेयरिंग करानी पड़ती है, सोल्यूशन वोल्यूशन लगाना पड़ता है। हम्म? तुम लोग दिमाग नहीं लगाते हो, है ना। चलो आगे चला जाए। तो अब हम लोग किसी ऋजुरेखी लंबे धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करेंगे। ऋजुरेखी लंबे धारावाही चालक तार, यानी एक लंबा सा धारावाही चालक तार, इतना भी लंबा नहीं कि अनंत लंबाई, इसका एक परिमित लंबाई, इसकी लंबाई एक निश्चित है, ठीक है। ये तार है, इसमें ये तार है, इसमें धारा आई प्रवाहित हो रही है। इस धारा आई प्रवाहित होने के कारण एक बिंदु यहाँ पे मान दिए पी बिंदु। इस पी बिंदु पर हमें चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। इसके संबंध में हम लोग फार्मूला देखेंगे और इससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस आते हैं उन क्वेश्चंस को देखेंगे। हम्म, बताओ, ऐसा तार है, ठीक है, इससे मान लो ये दूरी कितनी है इसकी, इसकी दूरी मान लो ए दूरी पर ये बिंदु पी स्थित है। इस ए दूरी पे जो बिंदु पी स्थित है, इस तार की लंबाई मान लो आपका नेम लिख लो ए से बी, ये ए बी तार है, इस ए बी तार से ए दूरी पर बिंदु पी स्थित है। इस पी बिंदु पर हमें चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान ज्ञात करना है। कैसे मान ज्ञात करेंगे, इसका फार्मूला ज्ञात करना है। मैंने आपको बताया था कि ऑर्स्टेड, ऑर्स्टेड जो साइंटिस्ट थे उनका काम क्या था, उन्होंने बता दिया कि इस तार में धारा प्रवाहित करोगे ना बबुआ, इसके चारों चुंबकीय क्षेत्र की उत्पन्न हो जाएगा। लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया था कितना चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा। ये जो बताया गया ये बायोसेवर्ट के द्वारा बताया गया किसी धारावाही चालक तार में। धारावाही चालक तार का मतलब ऐसा तार जिसमें धारा बह रही हो, चालक तार में धारा प्रवाहित करने पर उसके चारों तरफ उत्पन्न के बारे में बायोसेवर्ट ने बताया था। तो बायोसेवर्ट का नियम यूज करके ही इस परिमित लंबाई के ऋजुरेखी धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करेंगे, है ना। ये परिमित लंबाई का, परिमित लंबाई ऋजुरेखी धारावाही धारावाही चालक के कारण, चालक कारण, धारावाही ऋजुरेखी धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, ये आपका हेडिंग रहेगा। और इस पे क्वेश्चन भी बनता है, मैं दिखाऊंगा कैसे क्वेश्चन बनता है। देखो उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का मान कैसे ज्ञात करोगे, यहाँ पे देखो ये, ये आपका फाई टू कोण है और ये आपका फाई वन कोण है, फाई वन कोण, ठीक है। तो उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र B is equal to हो जाएगा, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र B is equal to हो जाएगा, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र B is equal to हो जाएगा क्या, mu zero upon four pi, mu zero upon four pi I upon A, I upon A, I upon A cos phi one का, sorry sine phi one minus sine phi one plus sine phi two, ये फार्मूला बनता है चुंबकीय क्षेत्र बी का मान, चुंबकीय क्षेत्र बी का मान ये फार्मूला बनता है। अब देखो यहाँ पे जो आई है ना, ये आई क्या है, प्रवाहित धारा है, प्रवाहित, प्रवाहित आ, आई क्या है, धारा है, ठीक है। और ये क्या है, ये जो धारा आई प्रवाहित है वो धारा का मान, ये क्या है, धारावाही, धारावाही चालक से दूरी, धारावाही चालक से दूरी है क्या, ये क्या है, धारावाही चालक तार से जो दूरी है उसे हम लोग निकाल। सर ये पढ़ा क्यों रहे हो, इसका यूज मेरे लिए कैसे आएगा, क्वेश्चन कैसा पूछा जाएगा, सर इससे क्वेश्चन कैसा पूछा जाएगा मुझे ये बताओ। मैं कहूंगा थोड़ा सा सब्र रखना, मैं क्वेश्चन बहुत खतरनाक लेकर आया हूं, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम और ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, ऐसा फिगर देके क्वेश्चन पूछेगा। और एक टाइप का और क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में पूछा जाता है, उसको भी मैं अभी दिखाऊंगा, ठीक है। लेकिन पहले इस क्वेश्चन देखो, मेरा उद्देश्य होता है टॉपिक पढ़ो, उसका क्वेश्चन कैसे आता है तुरंत सीख लो, ताकि उसके बाद कोई भी नया क्वेश्चन आए उसे नेस्ता नबूज कर दो आप सभी लोग। इसके लिए आपको भी मेरे तरफ से मेहनत करना पड़ेगा, तुरंत इसके लगाने की कोशिश करना पड़ेगा। देखो क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जाएगा, दिए गए चित्र में क्वेश्चन क्या करा, दिए गए चित्र चालक तार में दो एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, दो एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है और चालक तार से 2.73 सेंटीमीटर की दूरी पर एक बिंदु P स्थित है। इस P बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात कीजिए। इसमें देखो दो एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, यानी धारा I का वैल्यू कितना है, टू एम्पियर है। और धारा से कितनी मीटर दूरी है, दूरी दूरी कितना है भाई, दूरी आपका A है, दूरी कितना है 2.73 सेंटीमीटर है। इस सेंटीमीटर को सेंटीमीटर में नहीं रहने देंगे, क्योंकि सेंटीमीटर में हम लोगों का काम नहीं चलेगा। देखो भाई जब आप लोग कहीं आर्मी में जाते हो या कहीं किसी एग्जाम में जाते हो, कोई भी एग्जाम देते हो, है ना, कोई एग्जाम देते हो, तो उसके लिए क्या कहते हैं, कहीं भाई तुम इंटरमीडिएट पास करके आओ, कहते हैं क्या, हाई स्कूल पे आ जाओ, हाई स्कूल का एग्जाम होता है हाई स्कूल पे बुला लेते हैं, नहीं हाई स्कूल वाले कक्षा आठ वालों को लेने हैं क्या कभी? नहीं लेंगे ना। कब तक? जब तक कि आप हाई स्कूल नहीं पास होंगे। इसीलिए इस सेंटीमीटर है, इसको हम ये जो फार्मूला मैंने आपको लिखवाया अभी अभी, है ना, चुंबकीय क्षेत्र वाला, ये फार्मूला कभी नहीं इसे लेगा। जो फार्मूला मैंने लिखा है चुंबकीय क्षेत्र B is equal to mu zero upon four pi I upon A sine phi one minus sine minus sine phi two, ये फार्मूला जो मैंने लिखा है इस फार्मूले में कभी नहीं लेगा जब तक कि इस सेंटीमीटर को हम मीटर में नहीं चेंज करेंगे। मीटर में चेंज करके देखो, इसको तुरंत ले लेगा। 2.73 इंटू टेन के पावर माइनस टू कर दो, ये मीटर में चेंज हो जाएगा, इतना मीटर हो जाएगा। अब ये फार्मूला अपने आप वैल्यू को ले लेगा और लेकर इसे सॉल्व कर देगा। और फार्मूला को वैल्यू रखते हैं सर जी, इसमें 30 और ये, ये, ये कोड देखो, ये 30 दिया हुआ है और ये कोड दिया है 60, ये 30 60 इसमें वैल्यू रखेंगे तो चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू क्या हो जाएगा, mu zero upon four pi I, I का वैल्यू कितना है टू एम्पियर अपान ए का वैल्यू क्या है two point seven three into ten के पावर माइनस टू। यहां पे देखना साइन तीस, sine thirty minus sine sixty हो जाएगा, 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 है ना, हो जाएगा नहीं हो जाएगा, कर लोगे कि नहीं कर लोगे बताओ, है ना। Mu zero upon four pi का वैल्यू कितना होता है, ten D power minus, ten D power minus कितना होता है, ten D power minus seven होता है, आपको ये पता है। Mu zero upon four pi का वैल्यू कितना होता है, टेन की पावर माइनस सेवन होता है, ठीक है, इंटू टू हो जाएगा अपान टू पॉइंट सेवन थ्री हो जाएगा इंटू टेन के पावर माइनस टू हो जाएगा। लेकिन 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 साइन तीस का वैल्यू एक बटे दो याद रखना, साइन सिक्सटी का value three root three by two याद रखना, इसे सॉल्व कर देना, आंसर आ जाएगा। इतना, इतना आप क्या लिख सकते हो, इतना टेस्ला लिख सकते हो, इतना वैल्यू लिख सकते हो, है ना। तो कितना आसान क्वेश्चन है, कितने आसान तरीके से इसको करेंगे। रही बात सर इसका प्रूफिंग कैसे होगा, देखो आपको मैंने बताया था ना, मेरे आपको वही ऑफलाइन वाले घिसे पसे तरीके से हम पढ़ाएंगे नहीं, हमारा तरीका नया है, हम आपको पहले चीजों को एक बार समझा देते हैं, फिर लास्ट में आपको इसका प्रूफिंग भी करा देते हैं। इससे दो फायदा होता है, एक बार समझाते हैं तब ये फार्मूला आपके दिमाग में आ जाता है, जब प्रूफ करवाते हैं दोबारा आ जाता है। इससे दो बार जब चीजें दिमाग से आगे सामने से गुजर जाती हैं, कोई भी हो, जब दो बार सामने से चली जाती है ना चीजें याद हो जाती है ना, इसलिए मैं इसको प्रूफिंग बाद में कराऊंगा। लेकिन क्वेश्चन इसी तरह से पूछा जाता है, क्वेश्चन इसका इसी तरह से पूछा जाने का चांसेस है। अब इसको आप लोग ना सोल्यूशन कर लेना, खुद से सोल्यूशन कर लेना, चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू गुणा भाग कर लेना, और गुणा भाग नहीं आता है तो एक बार कक्षा आठ नौ सात आठ के बच्चों को लेकर ट्यूशन पे बैठ जाना, वो सब ट्यूशन पढ़ा देंगे तुम लोगों को, गुणा भाग आ जाएगा। यही बात है ना। अब मैं, मैं आपको गुणा भाग तो सिखाने नहीं चलूंगा, गुणा भाग कर लेना इसका, ठीक है, बहुत आसान है गुणा भाग।
कर लोगे क्वेश्चन? कर लोगे भाई? बताओ भाई, है ना? अरे यहाँ पे प्लस होगा भाई, प्लस होगा, प्लस होगा, प्लस होगा, फार्मूले में प्लस होगा, कर लोगे ना? अब ये फार्मूले में यहाँ पे प्लस लिखा है, मैंने वहाँ पे माइनस लिख दिया था, मैंने जोड़ा था, हाँ प्लस, प्लस होगा, प्लस होगा। ये मैं देख रहा था कि कौन ध्यान दे रहा है, तो एक लड़की को छोड़ के किसी ने नहीं बताया कि सर यहाँ पे प्लस होगा। कुछ लोग पीछे करवाने पे लगे हुए हैं। बाबू पढ़ाई करो, आगे पीछे तो होता रहेगा जिंदगी में, आगे पीछे का अलावा जिंदगी में कुछ नहीं है, समझिए। कभी कोई आगे जाएगा, कभी कोई पीछे जाएगा, है ना। अरे कुछ हार्ड नहीं होता यार, पढ़ाई करो। देखो एक सिस्टम होता है, अगर आप कहीं किसी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करने जाओ, कोई नीट की तैयारी करेगा, कोई किसी एग्जाम की तैयारी, वहाँ पे इसी तरह से पढ़ाया जाता है, टॉपिक टॉपिक का क्वेश्चन, टॉपिक टॉपिक का क्वेश्चन, इससे दिमाग में क्या होता है, सेट हो जाता है, है ना। अब ऐसे क्या हो, अच्छा जी, जैसे तुम लोग खाना खाते हो, खाना कैसे खाते हो, एक रोटी सब्जी के साथ मिला के, दाल हल्का से मिला के खाते हो, साथ में सलाद खाते हो। ऐसा थोड़ी नहीं करते हो पहले रोटी पूरा ठूस लिए, फिर दाल पूरा पी गए, फिर सब्जी, बाकी पेट मिला लेगा, ऐसा तो नहीं करते हो ना। यही काम होता है पढ़ाई में भी, पहले टॉपिक पढ़ो, टॉपिक का क्वेश्चन करो, इससे क्या होता है, चीजें तैयार हो जाती है, धीमे धीमे प्रिपेयर हो जाता है, कैसे क्वेश्चन आएगा कैसे नहीं आएगा, है ना, है ना? हाँ प्लस होगा, प्लस प्लस यहाँ पे प्लस होगा, प्लस होगा। मैंने देखा कि कितने लोग बता दे रहे हैं कि प्लस होगा सर, बात समझ में आई कि नहीं आई, है ना? ऐसे थोड़ी नहीं खाना होता। जिसे मैंने ये टॉपिक पढ़ाया, इससे रिलेटेड मैंने आपको क्वेश्चंस ला के कर दिखा दिया कि ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्लियर है सभी को? बताओ, तो इसे नोट कर लो एक बार। मैं एक चीज और दिखा देता हूँ, एक क्वेश्चन और पूछा जाता है उसको भी दिखा देता हूँ। एक बार सभी लोग इसे लिख लो। तो चलिए इसके आगे चलते हैं, हम लोग एक नेक्स्ट बहुत इंटरेस्टिंग चीज देखते हैं, है ना। तो अब हम लोग पढ़ेंगे अनंत लंबाई के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। अनंत लंबाई के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। देखो इसकी लंबाई सीमित थी, ये तार ए भी था, इसकी लंबाई क्या था, सीमित था, एक सीमित लंबाई का था। लेकिन अब ऐसा भी तार हो सकता है जो कि अनंत लंबाई का तार हो। अनंत लंबाई का तार मतलब जैसे आपके, अ, जो पोल से खम्भा जिसे कहा जाता है ना, गाँव में खम्भा कहा जाता है, पोल से जो तार जाता है उसकी लंबाई अनंत होती है। पावर स्टेशन से चलता है, कहाँ से होते होते कैसे कैसे चला जाता है। तो अनंत लंबाई के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता हम लोग ज्ञात करेंगे, ठीक है। तो लिखना सभी लोग, हेडिंग डालना और क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। हेडिंग डालना सभी लोग, अनंत, अनंत लंबाई के कारण चुंबकीय क्षेत्र अनंत लंबाई के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। लंबाई अनंत होनी चाहिए, लंबाई अनंत होनी चाहिए। अनंत की लंबाई मतलब ये, ये मैं बना दे रहा हूं, लेकिन इसकी लंबाई अनंत है, एकदम एकदम अनंत है, एकदम समझ लो इतना ज्यादा लंबा तार है, इतना ज्यादा लंबा तार है कि आप लंबाई देख नहीं सकते, इसलिए मैं इसको ए बी नहीं लिखा हूं। इसके कारण मान लो इस तार में आई धारा बह रही है, इस तार में आई धारा बह रही है, और इस तार से मान लो इस तार से आर दूरी पर, कितनी दूरी पर, ए दूरी पर, ए दूरी पर कोई बिंदु यहाँ पे पी स्थित है। इस पी बिंदु पर हमें चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। तो पहली बात, अगर तार अनंत होगा तो यहाँ से जो एंगल्स होगा ना, ये एंगल जो होगा, ये एंगल आप नहीं निकाल पाओगे, ये एंगल आपका 90 अंश हो जाएगा। कैसे सर बताओ, इधर से खींचोगे तो 90 अंश हो जाएगा। ये तार छोटा था तो हमने यहाँ पे angle alpha phi one phi two खींच दिया, अल्फा बीटा खींच दिया, एंगल बना दिया, है ना। बिल्कुल यहाँ पे मैंने तार छोटा था इसलिए मैंने यहाँ पे अल्फा बीटा बना दिया, यहाँ से तार खींच के एंगल बना दिया, लेकिन तार अनंत लंबाई का इसलिए एंगल नहीं बना पाते हम लोग। जब एंगल नहीं बना पाएँगे तो बहुत आसान बात होगी बाबू, यहाँ पे जो एंगल बनेगा ये 90 अंश माना जाता है, 90 अंश माना जाता है, ये एंगल 90 अंश माना जाता है। कितना, 90 अंश। अरे आप प्रैक्टिकली सोचना, अगर तार अनंत होगा तो मैं कैसे तार खींच के यहाँ पे एंगल बनाएँगे, कैसे तार खींचकर कोण बनाएँगे, कोण तो बना ही नहीं सकते, कोण बना ही नहीं सकते, यहाँ पर कोण हम लोग बना ही नहीं सकते, कोई कीमत में नहीं बना सकते कोण। तार अनंत है तो कोण कहाँ से बनाएँगे हम लोग, नहीं बनेगा कोण। जब नहीं बनेगा कोण तो हम लोग क्या करेंगे बाबू, बहुत आसानी से यहाँ पे 90 अंश, क्योंकि अगर आप सोचो यहाँ से इसे खींचोगे तो इसे 90 अंश ही बनेगा ना, तो 90 अंश का एक एंगल बनेगा। इधर ध्यान देना सभी लोग, यानी कि यही फार्मूला चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता B is equal to mu zero upon four pi I upon A, ये तो फार्मूला हो गया। यहाँ पे क्या होता है, साइन अल्फा वन है ना, sine alpha plus sine alpha one plus sine alpha two, यही होता है फार्मूला। अब यहाँ पे दोनों अल्फा वन और अल्फा टू का value, alpha one is equal to alpha two का वैल्यू 90 अंश हो जाएगा, 90 अंश हो जाएगा। जब 90 अंश हो जाएगा तो चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू क्या हो जाएगा, mu zero upon four pi है ना, आई अपान ए साइन 90 प्लस साइन 90, दोनों का वैल्यू 90 90 हो जाएगा। और आपको ये पता होना चाहिए कि साइन 90 का वैल्यू एक होता है, साइन 90 का वैल्यू कितना होता है, एक होता है। रखो यहाँ पे, तो चुंबकीय क्षेत्र बी का value mu zero upon four pi हो जाएगा, है ना, आई अपान ए, यहाँ पे वन प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। वन प्लस वन टू होता है, चुंबकीय क्षेत्र बी का value mu zero upon four pi हो जाएगा। One plus one I upon A, one plus one का मतलब दो हो जाएगा। अब इसे काटना है, दो से चार को काट देंगे, जब काटेंगे तो इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू हो जाएगा क्या बताओ, mu zero upon two pi, है ना, आई अपान ए। यह आपका फार्मूला हो जाएगा। किसी भी अनंत लंबाई के तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, mu zero upon four, mu zero upon two pi I upon A होता है। इसको याद रख लेना। और इस पे क्वेश्चन बनता है, बहुत खतरनाक खतरनाक क्वेश्चन बनता है, मैं दिखाऊंगा अभी एक दो क्वेश्चन दिखाऊंगा मैं आप लोगों को, ठीक है, एक आध क्वेश्चन कराऊंगा, टेंशन मत लेना। एक क्वेश्चन बनता है इस पे, B is equal to mu zero upon two pi I upon A, ये अनंत लंबाई के कारण चुंबकीय, अनंत लंबाई के तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होती है। और ये याद रखना इसे। अच्छा हाँ, कभी कभी इसको इस तरह से भी लिखा जाता है ना, याद रखने के लिए कभी कभी ऐसे भी लिखा जाता है। इसको क्या किया जाता है, इसको इस तरह से लिखा जाता है, मैं लिख दूंगा और आपका बताना काम है कि मैं गलत लिखा हूं या सही लिखा हूं, है ना। ये बताओ मैं अगर मैं गलत लिखा हूं या सही लिखा हूं, मैं गलत लिखा हूं या सही लिखा हूं बताओ, मैं गलत लिखा हूं या सही लिखा हूं बताओ। ये मैं इसको ऐसा भी लिख सकता हूं क्या? और ये जब आप लोग क्वेश्चंस कराओगे, अरे ये भी मान लो यार, ये भी मान लो, क्या दिक्कत है, अल्फा बीटा ये भी सब कुछ एक ही होता है। जिसको ये डाउट, पहले आपने पहले साइन माना था, अब अल्फा क्यों भाई, साइन नहीं अल्फा माना था मैंने, यहाँ पे ये कोड फाइव वन फाइव टू माना था, साइन के साथ में यहाँ पे कोड भी था, ये कोड को मत भूल जाना, ये भूल मत जाना कोड को, ये कोड को मत भूल जाना, ये कोड फाइव वन फाइव टू था, है ना, ऐसा कुछ नहीं माना था मैंने, ठीक है। यहाँ पे वही कोड है, लेकिन ये चूंकि अनंत लंबाई है इसलिए कोड बन नहीं पा रहा है, इसलिए यहाँ पे 90 अंश हो जा रहा है। अब मैं बताओ इसको ये लिख दूं तो कोई दिक्कत है क्या? मैं नहीं, मुझे नहीं पता, मैंने लिख दिया बस, किताब में से देख के छाप दिया यहाँ पे, मुझे नहीं आता यार ये सब चीज। लिख सकता हूं, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? अगर आप ऐसे लिखते हैं तो मैक्सिमम जो न्यूमेरिकल प्रश्न लगाओगे इसी वाले फार्मूले से आपको लगाना पड़ेगा, इसी वाले फार्मूले से लगाना, इसका यूज बहुत कम करना पड़ेगा। लेकिन जब ऑब्जेक्टिव में पूछेगा कि अनंत लंबाई के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, तब उसमें ये वाला आपका ऑप्शन देगा, न कि ये वाला देगा। ये वाला जो फार्मूला है, है ना, ये वाला जो फार्मूला मैंने लिखा है, कुछ नहीं किया, ऊपर यहाँ पे दो का गुणा कर दिया, यहाँ पे दो का गुणा कर दिया, है ना। ये वाला, हाँ, ये वाला जो फार्मूला है यही न्यूमेरिकल क्वेश्चन में ज्यादा यूज करना पड़ेगा, क्योंकि जब न्यूमेरिकल प्रश्न में यूज करोगे तो गुणा भाग करने में आपको आसानी होगी इस फार्मूले की वजह से, ठीक है। इस फार्मूले की वजह से गुणा भाग करने में आपको आसानी होगी। सर कैसे, मुझे करके दिखाओ एक, मैं करके दिखाऊंगा, टेंशन मत लो।
चलो ये क्वेश्चन लगाओ, ये क्या है, देखो एक लंबे सीधे तार, क्वेश्चन जब न्यूमेरिकल पूछेगा आपके एग्जाम में, देखो न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछता है इस पे तो सीधे पूछता है, एक लंबे सीधे तार, ये क्या पूछता है, एक लंबा है सीधा तार से 35 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है। एक लंबा सीधा तार है इस तरह से, है ना, इसमें कितना 35 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है। जब इसमें 35 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है तो इस तार से, इस लंबे सीधे तार से 20 सेंटीमीटर दूरी पर, इससे कितने दूरी पर भाई, यहां से एक दूरी मान लो, कितने दूरी पर, इस तार से 20 सेंटीमीटर दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। ये कह रहा है इस तार से 20 सेंटीमीटर दूरी पर ये कोई बिंदु P स्थित है, इसकी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। इस तरह से क्वेश्चन आपके सामने पूछ, है ना, 20 सेंटीमीटर दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। यहां पर भाई ए लिखा हुआ है, ये क्या है, इसके ये क्या है बाबू, ये क्या है, ये तार और यह बिंदु P के मध्य की दूरी है, है ना। अरे मैं यहाँ पे फोर पाई के यहाँ टू, टू पाई के यहाँ फोर पाई जानबूझ के लिखा ताकि आसान हो जाए, है ना। फोर पाई के यहाँ पे टू पाई मैंने जानबूझ के लिखा ताकि क्वेश्चंस लगाने में आसानी होगा, है ना। मैं बताऊंगा कैसे क्वेश्चन लगाने में आसानी होगा। अभी देखना ये ट्रिक होता है, क्योंकि मैं कंपटीशन लेवल का भी पढ़ाता हूं, है ना, मतलब नीट वगैरह वालों को पढ़ाया हूं, तो वहां पे चीजें मुझे पता होती है किसी कैलकुलेशन को कैसे स्टार्ट किया जाता है। हालांकि मैं सब कुछ चीजें आप लोगों को नहीं बताऊंगा, बता सकता यहाँ पे, क्योंकि चीजें दिक्कत हो जाएंगी ना। कुछ लोगों को लगेगा सर आप बोर्ड का कह के क्यों नीट का पढ़ा रहे हो, मुझे नहीं, मुझे नहीं पढ़ना नीट, ऐसे लोग काफी लोग कहते हैं। तो देखो धारा यहाँ पे क्या है, 35 एम्पियर, लेकिन फिर भी जहां पे ट्रिक लग सकती है वहां पे मैं लगा देता हूं। धारा यहाँ पे कितना, 35 एम्पियर, और ये तार के बीच की दूरी ए कितना भाई, ए है यहां पर आपका 20 सेंटीमीटर। लेकिन बाबू 20 सेंटीमीटर से काम नहीं चलने वाला है, इस 20 सेंटीमीटर को हमको मीटर में चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि जब शादी करने जाऊंगा ना इस फार्मूले में चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू ज्ञात करने जाएंगे, mu zero upon four pi two I upon A वाले फार्मूले में रखेंगे, तो ये कहेगा मुझे सेंटीमीटर में नहीं चाहिए, मुझे मीटर में चाहिए, तो इसको मैं मीटर में चेंज करूंगा। हाँ ए दूरी है, ये क्या ए दूरी, इसको मीटर में चेंज कर ले, बीस इंटू टेन के पावर माइनस टू मीटर कर देंगे, बीस इंटू टेन के पावर माइनस टू मीटर कर देंगे। अब इसको फॉलो, इसको आगे सॉल्व करोगे तो mu zero upon four pi का value, mu zero upon four pi का वैल्यू कितना होता है, टेन डी पावर माइनस सेवन होता है। आपको पता है यहाँ पे टेन डी पावर माइनस सेवन लिख दो। अगर यहाँ पे टू पाई होता तो क्या लिखते बताओ, क्या लिखते, कंफ्यूजन हो जाता ना, है ना, कंफ्यूजन हो जाता ना। Mu zero upon four pi का value ten D power minus seven लिख दो, इंटू टू इंटू लिख दो, आई का वैल्यू कितना पैंतीस एम्पियर और ए का वैल्यू बीस इंटू टेन की पावर माइनस टू, है ना। देखो यहाँ पे ध्यान दो, है ना, कितना आसानी से हो गया, ten D power minus seven ten D power minus two से कटेगा, ये दो से दो कट जाएगा, ठीक है। यहाँ पे इसको आगे सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा, आगे सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा बताओ, क्या आ जाएगा, ten D power minus five ऊपर रहेगा इंटू पैंतीस अपान दस हो जाएगा। इसको आगे सॉल्व करोगे तो ये क्या हो जाएगा, पैंतीस इंटू टेन के पावर माइनस सिक्स हो जाएगा। इतना टेस्ला, इतना टेस्ला चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होगी, इतना टेस्ला चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होगी। बताओ बात समझ में आई कि नहीं आई? हा? बात समझ में आई कि नहीं आई बताओ? हा? बताओ भाई। हम्म, टेन की पावर माइनस फाइव, नहीं भाई ये दस है नीचे ना, ये दो से दो कटा है, दस बचा है यहाँ पे, ये दस, दस बचा हुआ है, दस ऊपर जाएगा तो माइनस वन हो जाएगा, टेन की पावर माइनस सिक्स हो जाएगी, है ना? सही है, सही है कि नहीं? बात समझ में आई कि नहीं आई? ऐसे टाइप के क्वेश्चंस कर लोगे कि नहीं कर लोगे आप लोग? हाँ? ये जिसका प्रश्न आ रहा है कि सर फोर पाई को कैसे चेंज किया, भाई आप जाके ना शुरुआत से पढ़ाई करो, वहां पे मैंने बताया था mu zero upon four pi का वैल्यू टेन डी पावर माइनस, ठीक है, है ना। और मैं यहाँ पे एक चीज ध्यान देना, यही नहीं, यहाँ पे ध्यान देना, यहाँ पे ध्यान देना, मैंने कहा कि ये होता है लेकिन फार्मूला हम ये यूज करेंगे। क्यों? क्योंकि मुझे पता है हर एक क्वेश्चन में mu zero upon four pi का वैल्यू हमेशा हम लिख देंगे ten D power minus seven लिख देंगे, जबकि यहाँ पे लिखना होगा तो यहाँ पे two into ten D power, ten D power seven upon two लिखना पड़ेगा, है ना। ठीक है, बात समझ में आई? चलो ये समझ में आई तो ये क्वेश्चन लगाते हैं, सेम टाइप का क्वेश्चन है। देखो आपको क्वेश्चन में ये नहीं कहेगा कि अनंत लंबाई है, ये जरूरी नहीं कि हर क्वेश्चन में अनंत लंबाई कह के बताए, ये मैं ट्रिक बता दे रहा हूं पहचानने के, मेरा उद्देश्य होता है कम से कम क्वेश्चन कराएं लेकिन कंसेप्ट क्लियर हो। देखो यहाँ पे लंबे सीधे तार कहा हुआ है और यहीं पे मैं दूसरा क्वेश्चन लिया हूं जहां पे स्पष्ट रूप से बोला है कि अनंत लंबाई है, है ना। तो अनंत लंबाई कहे या लंबा सीधा तार कहे तब ये वाला फार्मूला लगेगा, बात समझना, है ना? अनंत लंबाई कहे या लंबा सीधा तार कहे तो ये वाला फार्मूला लगेगा न्यूमेरिकल में। अब ऑब्जेक्टिव में पूछे तब पर भी आपको याद होना चाहिए mu zero upon two pi I upon A यह फार्मूला होता है, है ना, है ना। चलो और ये क्वेश्चन करते हैं, करते क्या है, आसान क्वेश्चन है, है ना। इसमें भी वही कर रहा है बंदा, एक लंबा सीधा तार है।
इस तार से, इस तार के कारण ना, इस तार से क्या लंबा सीधा तार है, इस तार में दो एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है। 20 सेंटीमीटर दूरी 15 सेंटीमीटर दूरी और 10 सेंटीमीटर दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। इस तार से, है ना, इस तार से कितना, कई सारी दूरियाँ हैं, है ना। चलो यहाँ पे देखो, इसमें क्या है, इसमें धारा कितना प्रवाहित हो रही है, दो एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, यानी आई का वैल्यू कितना है, दो एम्पियर है। और ये कह रहा है कि मुझे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान ज्ञात करना है, कितना, 20 सेंटीमीटर दूरी पर। कई सारी दूरी है, एक दूरी A1 है जो कि 20 सेंटीमीटर है, दूरी A2 है जो कि कितना है, 15 सेंटीमीटर है, दूरी कितना है, दूरी A3 है जो कि 10 सेंटीमीटर। ये तीन दूरियाँ हैं, इस तीन दूरियों पर आपको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। कुछ नहीं करना है, तीन बार फार्मूला लगा देना है, जिसको नहीं समझ में आया तो यहां से समझ में आ जाएगा, है ना। अब देखो मेरे पास ऑप्शन है, है ना, पहले वाला निकालते हैं 20 सेंटीमीटर दूरी पर, पहला वाला निकालते हैं। चलो क्या फार्मूला होता है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता B equal to mu zero upon four pi two I upon A. ये फार्मूला याद करना, हमेशा न्यूमेरिकल लगाते समय आपको यही फार्मूला याद करना। हालांकि फार्मूला असली आपका ये होता है, ये दो से दो कट जाता है, ये फार्मूला होता है mu zero upon two pi I upon A. लेकिन आपको कैलकुलेशन साठ करना है, है ना, कैलकुलेशन साठ में करना है, इसलिए आपको ये दोनों काटना नहीं है, ऐसे ही छोड़ देना है, ऐसे ही छोड़ देना है। हमको फार्मूला ये लगाना है, कौन सा, mu zero upon four pi, mu zero upon four pi two I upon A लगा, न कि ये दो को दो, दो को चार से काट के, न कि ये दो को चार से काट के ये फार्मूला लगाना है, mu zero upon two pi I upon A, न कि ये फार्मूला लगाना है। ये नहीं लगाना है, ये लगाओगे तो कैलकुलेशन लंबा हो जाएगा, गुणा भाग ज्यादा करना पड़ेगा, है ना, है ना। ये लगाओगे तो कैलकुलेशन गुणा भाग ज्यादा करना पड़ेगा, आपको लगाना होगा ये वाला फार्मूला ताकि गुणा भाग कम में हो जाए काम। ये होती है टेक्निक से पढ़ाई, ठीक है। हम्म, मैं इसको फिर से लिख देता हूं, mu zero upon four pi two I, ये mu zero upon four pi two I upon, ठीक है। यहाँ पे ये आपका सिस्टम है, चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू टेन के पावर माइनस सेवन हो जाएगा। देखो ये मैंने इसका वैल्यू हमेशा बता दिया कितना होता है, टेन के पावर माइनस सेवन होता है। I into two into I दो एम्पियर है और है ना, आई कितना है, दो एम्पियर है, है ना, अपान ए, ए का वैल्यू क्या है, ए का वैल्यू ये है बीस सेंटीमीटर। इसको मीटर में चेंज करोगे तो बीस इंटू टेन के पावर माइनस टू मीटर हो जाएगा। इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, बीस इंटू टेन के पावर माइनस टू मीटर हो जाएगा, है ना, मीटर हो जाएगा, ठीक है। ये।
ये इससे कट जाएगा, है ना। तो यहाँ से ध्यान देना, ये दो से दो कट जाएगा, दस से ये कट जाएगा, बचेगा क्या चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू बताओ, ten D power minus five बचेगा इंटू टू बचेगा अपान दस बचेगा। तो आगे सॉल्व करोगे टू इंटू टेन के पावर माइनस सिक्स टेस्ला, टेस्ला बचेगा, है ना, टेस्ला बचेगा, टेस्ला बचेगा, टेस्ला बचेगा। तो इसी तरीके से अगले में पंद्रह रख के निकाल लेना वैल्यू, फिर बीस लेके निकाल लेना। बहुत बढ़िया सभी का आंसर आ रहा है। तो इसके अलावा आपके एग्जाम में इस पे कोई क्वेश्चन नहीं बन सकता है। हम्म? हम्म? इसके अलावा आपके एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन नहीं बन सकता है। आसानी से बनेगा तो यही बनेगा टेस्ला वाला। और मुझे लगता है कि आगे आप पंद्रह के पंद्रह के जगह आप पंद्रह के जगह पंद्रह इंटू टेन के पावर माइनस टू मीटर रख देना, है ना, और यहाँ पे दस इंटू टेन के पावर माइनस टू मीटर रख देना। इस तरह से रख के आगे वैल्यू निकाल सकते हो। मुझे लगता है, मुझे लगता है कि आगे आप वैल्यू निकाल सकते हो, है ना, है ना, आगे वैल्यू निकाल सकते हो। बस आपको ए का वैल्यू चेंज करते रहना है। सेकंड पोजीशन में निकालना है तो ए का वैल्यू पंद्रह रख देना है, है ना, पंद्रह into ten power minus two रख देना है। आधार तो सब में सेम रहेगा। अच्छा, मीटर को सेंटीमीटर में कैसे चेंज करते हैं भूल गए, बता देते। देखो भाई, कोई लड़की अगर मीटर सेंटीमीटर में लगे मिले आपको, लड़की छोटी से मिले सेंटीमीटर में, क्योंकि लड़कियाँ छोटे हो सकती हैं, लड़की तो लंबे होते हैं ना, है ना, लड़की कोई सेंटीमीटर में मिले तो उसको क्या करना है, है ना, गुणा करना है। और गुणा कैसे करना है, मान लो कोई लड़की मिली पंद्रह सेंटीमीटर का, ठीक है, इसको बड़ा करना है तो पंद्रह into ten power minus two कर देना, ये मीटर हो जाएगा, <laughs> समझे। अब याद रहेगा, तुम लोग भूलोगे नहीं। टेन डी पावर माइनस टू का गुणा किया जाता है सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करने के, और मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करने टेन डी पावर प्लस टू का गुणा किया जाता है। आसान चीज है, समझे, है ना। हाँ देखो दूसरे का भी आंसर आने लगा। तो ये, ये अच्छा होता है, मतलब कि आपको चीजें समझ में आ गई हैं, चीजें समझ में आ गई हैं, निकाल लेंगे। क्या निकालना है, आंसर निकालना, और कुछ मत निकालने लगना, कपड़े सपड़े मत निकालने लगना, ठीक है, आंसर निकालना है। सॉल्व कर लिए, बहुत बढ़िया, मुझे मजा आ रहा है आप लोगों का आंसर देखकर, आप लोगों का हिम्मत, आप लोगों का जज्बात देखकर, ठीक है, बहुत अच्छा है, इसे नोट करो सभी लोग। प्लीज ट्राई अगेन आंसर ना। ये दो से दो कट जाएगा, दस ऊपर जाए टेन पावर माइनस सिक्स आएगा, ये तो आएगा, आंसर सही है मेरे हिसाब से, हाँ ठीक है।
आगे चला जाए तो अब हम लोग चलते हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज ज्ञात करने के लिए, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा अब हम लोग ज्ञात करेंगे कि कैसे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को ज्ञात किया जाए। हालाँकि किताब में तीन तीन दो दो विधियाँ दी हुई हैं, एक मैक्सवेल के दक्षिणावर्ती पेच का नियम, एक दाएँ हथेली का नियम। लेकिन हम जो आपको विधि बताएँगे, जो हम विधि बताएँगे, इन दोनों का बाप होगा, किसी भी क्वेश्चन को चुटकी में आप कर सकते हो। ये खुद का एक्सपीरियंस है, खुद का मेहनत है, ठीक है। चलो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने वाला सिस्टम हम लोग पढ़ते हैं, है ना। ठीक है भाई, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा कैसे ज्ञात करते हैं तो देखते हैं। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात हेडिंग डालना, चुंबकीय क्षेत्र दिशा ज्ञात, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करना, यह आपके लिए हेडिंग रहेगा। देखो बुक में जो दो नियम दिए हैं, जो बुक में दो नियम दिए होते हैं, इसमें पहला नियम दिया होता है आपका, है ना, पहला नियम बुक में दिया होता है, बुक में पहला नियम क्या दिया होता है, पहला नियम दिया होता है मैक्सवेल का दक्षिणावर्ती पेच का नियम, मैक्सवेल, मैक्सवेल का दक्षिणावर्ती पेच का, मैक्सवेल का दक्षिणावर्ती पेच का नियम। और दूसरा नियम जो आप लोगों के लिए रहेगा ना, क्या, दाएँ हाथ का, दाएँ, दूसरा नियम जो रहेगा क्या, दाएँ हाथ का हथेली। देखो ये दो नियम आपके बुक में दिए होते हैं, हम्म, ये दोनों नियम आपको मैं बताऊँगा, लेकिन आपको कभी भी इन दोनों नियम का यूज करने का सलाह नहीं दूँगा। आपकी मर्जी, मैं आपको बता दूँगा, आप सीख लेना, आपको जैसे मन करे वैसे निकालना, दिशा ज्ञात करना, लेकिन है ना, लेकिन हम जो आपको बताएँगे वो आप यूज करोगे तो फायदे में रहोगे, बहुत आसानी से दिशा ज्ञात कर सकते हो। ये दो नियम होते हैं चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को ज्ञात करने की। एक चीज और मैं आपको बता दूँ, किसी भी स्थान पे अगर चुंबकीय क्षेत्र बाहर की ओर होता है तो साइंस वाले होते हैं बहुत बकवास। बकवास का मतलब क्या, बहुत कामचोर। और कहीं पे चुंबकीय क्षेत्र का दिशा, ध्यान देना, किसी भी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र का दिशा, चुंबकीय क्षेत्र का दिशा, चुंबकीय क्षेत्र का दिशा बाहर की ओर हो, किसी भी स्थान पे चुंबकीय क्षेत्र का दिशा कितना बाहर की ओर हो, बाहर की ओर हो, तो आपको इस तरह से दिखाना है। अगर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा अंदर की ओर होगा किसी बिंदु पे तो सिंबल ये रहेगा, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा अंदर की ओर हो, ओर हो तो वहां पे पॉइंट आपका ऐसे रहेगा, ये वाला पॉइंट, मतलब बाहर की ओर होने पे ऐसे दिखाओगे, अंदर की ओर होने पर ऐसे दिखाओगे, है ना? बाहर की ओर रहेगा तो ऐसे, अंदर की ओर रहेगा तो ऐसे। इसका ट्रिक याद कर सकते हो, अगर अंदर कोई गया है तो कहा क्या गेट क्लोज रहेगा अंदर से, नहीं जाना किसी को, और अंदर कोई नहीं रहेगा तो खुला रहेगा, कोई भी जा देगा, है ना, है ना। बात समझना, अंदर कोई गया होगा तो गेट क्लोज होगा, बंद होगा, है ना। अगर चुंबकीय क्षेत्र के अंदर इनर साइड में कोई होगा तो गेट क्या क्लोज होगा, बंद होगा, कोई अंदर नहीं जा सकता। और वहीं पर अंदर कोई नहीं होगा तो गेट इस तरह से खुला होगा, कोई भी अंदर जा सकता। तो इस तरह से याद कर सकते हो, बाहर की ओर होगा तो ऐसे दिखाएंगे, अंदर की ओर होगा तो इस तरह। अब देखो मैं आप लोगों को ले चलता हूं मैक्सवेल के नियम पे। कहां पे ले चलता हूं? मैक्सवेल के नियम पर ले चलूं। मैक्सवेल के नियम पे तैयार हो सभी लोग मैक्सवेल के नियम पढ़ने के लिए ना? मैक्सवेल कैसे यूज करते थे, है ना, ना मैक्सवेल कैसे यूज करते थे। देखो अब दक्षिणावर्ती पेच का नियम है इनका, मैक्सवेल का नियम क्या है? दक्षिणावर्ती पेच। पेच, पेच से मतलब आप लोगों की पेचकस से, पेच से मतलब क्या? पेचकस से। मैं पहला, पहला आपको स्टार्ट करता हूं, मैक्सवेल, मैक्सवेल का दक्षिणावर्ती पेच नियम, ये मैं पहला स्टार्ट करता हूं। देखो कैसे दक्षिणावर्ती पेच का नियम यूज, इसके लिए मुझे पेच मंगवाना होगा, पेचकस मंगवाना होगा, तब कुछ काम। मैं टपारिया कंपनी का, ब्रांडेड कंपनी का एक पेचकस मंगवाता हूं, फिर उसके बाद आगे की ओर हम पहले पेचकस मंगवा लेता हूं। ये मेरे पास एक टपारिया कंपनी का ओरिजिनल पेचकस है। हम्म, इसको किसी भी किसी भी की किसी के भेजे में, हाँ इसमें एक क्वालिटी है, इसको ऐसे नहीं, ऐसे निकाल कर इसको ऐसे भी लगा सकते हैं। और इसका यूज कहाँ पे करते हैं? जब किसी बच्चे का दिमाग खराब हो जाता है, दिमाग में वो पतली कमरिया वाला गाना भर जाता है, है ना, दिमाग में पतली कमरिया वाला गाना भर जाता है, है ना, दिमाग में साठ चलने लगता है तो उसके दिमाग को खोल के उसके अंदर से सभी भूसा को निकालने का काम होता है, ठीक है। और इस पेचकस का काम हम यहाँ पे यूज करेंगे किसी भी धारावाही चालक तार में बहने वाली धारा को ज्ञात करने के लिए। बहुत आसान होता है, कुछ करने की जरूरत नहीं है, सबको ध्यान बस इधर देने की जरूरत है। अगर ध्यान इधर दोगे तो एक बार में मैं समझा दूंगा, अगर ध्यान उधर दोगे तो आप दस बार में भी नहीं समझ पाओगे। इसलिए ध्यान आपको इधर देना है, उधर मतलब कमेंट बॉक्स में न देके इधर देना है। एक बार इधर दे लो, उसके बाद खुद ही कमेंट बॉक्स में आंसर बताना आप, ठीक है, है ना, उसके बाद खुद ही आंसर बताना कमेंट बॉक्स में। जैसे देखो इसमें इसको, इस पेचकस को हमेशा हम पकड़ते हैं दाएं हाथ से। कैसे? दाएं हाथ से पकड़ते हैं। ये मेरा दायां हाथ है, आप लोग अपना अपना दायां हाथ अगर किसी को दिए हो तो उससे अपना हाथ मांग लाओ, है ना। और हाथ की जरूरत पड़ेगी इसमें, हाथ के साथ देश का विकास तो नहीं हो पाया, है ना, लेकिन हाथ के साथ हम इस पेचकस के माध्यम से चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करेंगे, है ना। बात समझना। ये, ये आपके हाथ में पेचकस है और मुझे मान लो ये डिजिटल बोर्ड है, यहाँ पे, यहाँ पे मुझे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करनी है, कोई भी यहाँ पे आपको चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करनी है, तो इसके पेच को, इसके पेच को वहां पे रखते हैं। जैसे मान लो ये तार है, ये तार है, इस तार में धारा ऐसे बह रही है, तो हमें इस तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करनी है और इस बिंदु पर, इस बिंदु पी पे ज्ञात करनी, इस बिंदु क्यू पे ज्ञात करनी। तो हम लोग क्या करेंगे, इस तार, इसको पेचकस को इस जिस दिशा में धारा जा रही है, जिस दिशा में धारा जा रही है, है ना, जिस दिशा में धारा जा रही है उस दिशा में हम लोग ऐसे रखते हैं और इसको कसने लगते हैं। कसेंगे तो कैसे कसेंगे, ढीला नहीं करेंगे, कसेंगे। जो कसेंगे तो ये जो अंगूठे का दिशा होता है, ये दिशा जो है आपका चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताता है। अंगूठे का जो दिशा होता है, है ना, अंगूठे के घुमाने की जो दिशा होती है चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा को बताता है। जैसे यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे देखो अंगूठा अंदर की ओर, अरे सॉरी, अंगूठा अंदर की ओर जा रहा है, अंगूठा जब अंदर की ओर जा रहा है इसलिए यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा पी बिंदु पर अंदर की ओर हो जाएगा। मैं इस सिंबल को यूज किया, मतलब यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा अंदर की ओर है। और अंगूठा देखो, अंगूठा देखो इधर से ऐसे जा रहा है, मतलब इधर से अंगूठा इधर अंदर की ओर जा रहा है तो इधर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्यू बिंदु पर किसे बाहर की ओर हो जाएगा, है ना, बाहर की ओर हो जाएगा। बोर्ड को फोड़ दीजिए, फिर क्लास बंद कर दूंगा ना, ठीक है, बोर्ड को फोड़ दीजिए फिर क्लास बंद कर दूं, है ना। इस तरीके से मैक्सवेल के पेंच का नियम यूज किया जाता है। तो मैक्सवेल के पेच नियम में क्या होता है, दाएं हाथ से इस पेचकस को पकड़ते हैं और इसकी मुंडी जो है धारा के दिशा में रखते हैं, तो अंगूठा की जो चलने की दिशा होती है, अंगूठा को जो आगे बढ़ने, धारा की दिशा में अगर इसको आगे बढ़ाएं तो अंगूठा की जो दिशा होती है वह चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा को बताती है।
है ना? बात समझ में आई? ये पहला नियम था मैक्सवेल के पेंच का नियम, ठीक है। इसी पर आपको हम समझ में आया हो चाहे ना समझ में आया, मैं आपको जो तरीका बताऊँगा उससे दिशा ज्ञात करना है। इसी पे मैं दूसरा वाला भी नियम बता देता हूं। दूसरा नियम क्या था आपका? दूसरा नियम इसी क्वेश्चन पे बता दे रहा हूं, दाएं हाथ के हथेली का नियम। इसमें भी आपको दाएं हाथ के हथेली का जरूरत पड़ेगी, है ना। दाएं हाथ का हथेली का, ये दूसरा नियम, दाएं हाथ के हथेली का नियम। इसमें क्या करेंगे, ये दाएं हाथ का हथेली है, है ना, ध्यान देना इधर, दाएं हाथ के हथेली का यूज पड़ेगा। ये दाएं हाथ का हथेली है। हालांकि इस हाथ का प्रयोग बहुत जगह यूज किया जाता है, लड़के अलग जगह यूज करते हैं, लड़कियां अलग जगह यूज करती हैं। लड़के इस हाथ का प्रयोग कहां कहां पे यूज करते हैं, जरा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके यूज करना। दाएं हाथ का कहां कहां पे यूज करते हो, जरा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना मुझे। और लड़कियां कहां कहां पे यूज करती हैं ये भी बताना। मैक्सिमम लड़कियां जो होती हैं पढ़ने लिखने के साथ साथ में खाना बनाने और इन सभी जगहों पे यूज करती हैं। लड़के भी इस तरह से इस हाथ से किसी को मारना हो, कूटना हो, पीटना हो, मैक्सिमम दायां हाथ ही चलता है। कुछ लोगों का बायां हाथ भी चलता है, कुछ लोग बाएं हाथ से भी चलाते हैं, लेकिन हाँ मैक्सिमम लोगों का दाएं हाथ से चल रहे हैं। लेकिन इस दाएं हाथ का यूज आज हम लोग गलत तरह मतलब अलग जगह यूज करेंगे, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को ज्ञात करने में यूज करेंगे, ठीक है, है ना। अब भाई नीचे की ओर होगा, ऊपर के सब कुछ कर लोगे, अभी हम करके दिखाएंगे ना, है ना। देखो यहां पे क्या करना है, इस अंगूठे को, इस अंगूठे को उस दिशा में रखना जिस दिशा में धारा जा रही है, जिस दिशा में धारा जा रही है, ठीक है। और इस अंगुलियों को उस बिंदु की ओर रखना जिस बिंदु पर आपको चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करना। दोनों पॉइंट याद रखना, इस अंगूठे को उस दिशा में रखना जिस दिशा में आपको धारा जा रही है, और इस अंगुलियों को उस बिंदु पे रखना जिस बिंदु पर आपको चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को ज्ञात करना है ना, ठीक है। बात समझना, आप सभी लोग अपने हाथों को तैयार करिए, फिर मैं रख के आपको सिखाता हूं। आप लोग सभी लोग अपने अपने हाथों को लेकर तैयार हो जाइए, क्योंकि अब लड़ाई करनी है हम लोगों को। भाई मैं अपना हाथ लेने गया था, मैं अपना हाथ किसी के, किसी के लिए दे रखा था, वो मेरे हाथ का यूज कर रहे थे ना, अपना हाथ लेने गया था, है ना। कोई नहीं, छोटी सी काम थी इसलिए मैंने गया था, ठीक है। चलो हाथ लेके सभी लोग तैयार हो। अब देखो कुछ नहीं करना आपको, दाएं हाथ में ये अंगूठा धारा की दिशा में रखना है और ये अंगुलियां इस बिंदु पे रखना जिस बिंदु पे मुझे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करनी है। अंगूठा कहां पे रखना है, धारा की दिशा में रखना है। अंगुलियां उस बिंदु पे रखना है जिस बिंदु पे हमें चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करनी है। और देखो इस तरह से ऐसे, तो यहाँ पे अंदर की ओर जा रहा है धक्का, इस अंगुली, इस अंग, ये, ये, ये पंजा जिस दिशा में धक्का देगा उस वह दिशा क्या कहलाता है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगी। जैसे देखो इस बिंदु पे ऐसे, अंदर की ओर धक्का दे रहे हो, धक्का अगर इस पे रख के धक्का मारोगे तो अंदर की ओर मारोगे ना, तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी, अंदर की ओर होगी। इस बिंदु पे देखते हैं, देखो पी बिंदु की ओर हम अंगुलियाँ पी बिंदु की क्यू बिंदु की तरफ रखते हैं और यह अंगूठा धारा की दिशा में रखते हैं। अब देखो धक्का बाहर की ओर दे रहे हैं, इसलिए चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बाहर की ओर होगी। यहाँ पे क्या होगी, अंदर की ओर होगी, है ना, है ना, है ना, ठीक है। नहीं, यहाँ पे अंदर की ओर होगा और यहाँ पे क्या होगा, बाहर की ओर होगा, बाहर की ओर। क्लियर है सभी को? क्लियर है सभी को? बताओ। हम्म, क्लियर है सभी को? अब देखो मैं आपसे पूछना चाहता हूं, है ना, ये तो दाएँ हाथ के हथेली का नियम हो गया, लेकिन अब आपको मैं अपना नियम बताने जा रहा हूं जो मेरे हाथ वाला नियम है। इसमें क्या होता है, देखो इसमें आपको बस पकड़ना होता है। ये देखो इस तार को ऐसे पकड़ लेना, लाइट तो मारेगी लेकिन पकड़ लेना तार को। इस बिंदु पर देखो ये ये अंगुली इस बाहर की ओर निकल रही है तो यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र बाहर की ओर होगा और इधर ये अंदर की ओर जा रहा है, इसलिए चुंबकीय क्षेत्र अंदर की ओर होगा। इस तरह से आपको पकड़ना होगा। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल और कराते हैं तब क्लियर होगा। मान लो आपके सामने तीन एग्जाम, एग्जाम्पल दे रहा हूं। ये तार है, इसमें धारा ऐसे बह रही है, इस बिंदु पर आपको पी बिंदु और ये बिंदु क्यू है, इस पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है। और ये और ये आपके सामने कोई तार है, इसमें धारा ऐसे बह रही है और यहाँ पे बिंदु ए है, यहाँ पे बिंदु बी है, यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है। और कोई तार है, धारा ऐसे बह रही है, इस तार में यहाँ पे बिंदु सी है और यहाँ पे बिंदु डी है, इस बिंदु पे डी पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है। ठीक है, ये है ना। और इतना ही नहीं, आ, ये ये वृत्त है, ये चतुर्भुज है, चतुर्भुज के केंद्र ओ है, ओ पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है और धारा आपकी ऐसे बह रही है। बताओ निकाल लोगे, है ना? देखो मैं इस बिंदु पे आता हूं, देखो इसमें मैं हथेली का नियम ही यूज करके दिखाता हूं, है ना। देखो इसमें क्या है, आपका धारा नीचे की ओर जा रही तो अंगूठा अपने दाएँ हाथ के अंगूठे को धारा की दिशा में रख दिया और ये अंगुलियाँ जिस बिंदु पे रखा, जिस बिंदु पे मुझे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करनी है, तो ये धक्का देने की दिशा जो है, ये धक्का देने की दिशा अंदर की ओर धक्का दोगे ना तो ये धक्का देने की दिशा जो होगा अंदर की ओर, ये अंदर की ओर यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा हो जाएगी इस तरह से। और पी बिंदु की बात करें तो देखो धारा नीचे की ओर जा रही है, है ना, धारा नीचे की ओर जा रही है, है ना, धारा नीचे की ओर जा रही है। तो देखो यहाँ पे हाथ को मोड़ने तोड़ने की बात आएगी, देखो ऐसे करोगे, हाथ रखोगे, धारा की दिशा में अंगूठा रखोगे और धक्का देने के बाहर की ओर धक्का दे रहे हो ना, ये पंजा तो बाहर की ओर आ रही है, तो यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बाहर की ओर होगी, है ना, और इसको ऐसे लिखोगे।
बात समझ में आ रही है सभी को? निकाल के मैं दिखा रहा हूं, इस बिंदु पे देखते हैं। देखो यहां पे देखो हमें इस बिंदु ए पे चाहिए, तो ए के लिए देखो अंगूठा क्या, अंगूठा इस धारा की दिशा में रख दिया, अंगुली ए की साइड रख दिया, धक्का देने की दिशा अंदर की ओर होगी, इसलिए चुंबकीय क्षेत्र की दिशा यहाँ पे अंदर की ओर होगी। यहाँ पे बिंदु बी की बात करते हैं, बिंदु बी की बात करते हैं। बिंदु बी पे देखो ये अंगूठा धारा की दिशा में हो जाएगी और ये अंगुलियां जो बिंदु बी की तरफ रखते हैं, और देखो धक्का देने की दिशा बाहर की ओर है, इसलिए यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बाहर की ओर। बात समझ में आ रही है? मैं हाथ रख के प्रैक्टिस करा रहा हूं, यही ये हथेली वाले नियम का, अभी हथेली नियम का प्रैक्टिस करा रहा हूं, आगे चल के अपना वाला नियम भी प्रैक्टिस करा दूंगा, पहले एक तो समझ जाओ। क्लियर हो रही है सभी को? देखो इस बिंदु पे निकालते हैं, देखो यहाँ पे ये देखो इधर की ओर धारा जा रही तो हमको अंगूठा धारा की ओर रखना पड़ेगा, और ये अंगुली कहां पे रखना पड़ेगा, उस बिंदु की ओर जिस बिंदु की ओर मुझे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी। तो ऐसे रखोगे, ऐसे रखोगे ना, तो बाहर की ओर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा आ रही है, क्योंकि यह अंगुली उस बिंदु की तरफ है जिस बिंदु पे मुझे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है, अंगूठा उधर है जिसे धारा ज्ञात करना है, तो बाहर की ओर धक्का देने के यह पंजा बाहर की ओर आ रहा है, इसलिए यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बाहर की ओर हो जाएगी, है ना। और देखो यहाँ पे ये देखो, अब देखो ये अंगुली उस दिशा में जिस बिंदु जिस बिंदु पर मुझे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करना है, ठीक है, और अंगूठा उस दिशा में जिस ओर धारा जा रही है, तो यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा देखो धक्का अंदर की ओर दे पा रहे हैं, तो यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा कहाँ अंदर हो जाएगी, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा कहाँ हो जाएगी, अंदर की ओर हो जाएगी। बात समझ में आ रही है सभी को? देखो सबका आंसर भी आ रहा है, है ना। अब देखो यहां पे ज्ञात करना है, इसमें आप कहीं पे भी रख लेना, जैसे यहां पे है, यहां पे पी बिंदु की ओर, क्यू बी, ओ, ओ बिंदु की ओर आप अंगुली रख देना, ठीक है, और ये धार, ये ये अंगुली धारा की दिशा में रख देना। धक्का किधर दे रहे हो, ये पंजा किधर है, अंदर की ओर है, तो यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा अंदर की ओर। क्लियर है पॉइंट? दिशा निकाल लोगे ना। अब दिशा पे आधारित क्वेश्चन कैसे आते हैं, लो हम आके देखिए, निकाल लोगे दिशा ना, बताओ। क्लियर है पॉइंट? अरे हाँ या ना बोलो, क्लियर है कि नहीं क्लियर है? फिर एक आध दो एग्जांपल और ले, रेगुलर वाले बोलना। दिशा निकाल लोगे ना, दिशा निकालने आना चाहिए आपको। मेरा हाथ टेढ़ा हो गया, कोई दिक्कत नहीं, हाथ के साथ देश का विकास करना होगा मुझे लग रहा है।
सर मेरा लाइट, मेरे वाला लाइट नहीं और फोन में चार्ज नहीं, निकल जाएगा, निकल जाएगा, बढ़िया है, निकल जाएगा, निकल जाएगा, बहुत अच्छी तरह से निकल ले, निकाल लेंगे। विकास समझ में नहीं आ, yes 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 yes, ठीक है बिल्कुल। चलो एक क्वेश्चन और मैं देना चाहता हूं आपको होमवर्क के तौर पे, ये मुझे बताना कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप सभी लोग। ये, ये त्रिभुज है आपके सामने और ये है आपका वृत्त, ये है आपका एक वृत्त। इन दोनों में धारा हम प्रवाहित करें ऐसे, इस बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी, और इसमें भी धारा प्रवाहित कर रहे हैं ऐसे बिंदु, इस बिंदु Q पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी, है ना। ये दोनों आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता। और हम लोग चलते हैं आगे की तरफ, नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं। तो आप लोगों को दिशा निकालने लमसम आ चुका है कि कैसे दिशा निकाला जाता है और दिशा पे क्वेश्चन बनता है। कैसे क्वेश्चन बनता है सर, चलो मैं दिखाता हूं क्वेश्चन कैसे बनता है। ये क्वेश्चन आपके दिशा निकालने पर ही है। इस क्वेश्चन को पढ़ोगे तो बहुत आसानी से जो निकालना वो बोल रहा है। दो लंबे धारावाही चालक तार सीधे हैं, ठीक है, जिनके बीच की दूरी 10 सेंटीमीटर है, देखो चार इधर छह इधर से, इनके मध्य पांच एम्पियर की धारा, पांच एम्पियर की धारा तथा दूसरे में पंद्रह एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है। तो बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या हो जाएगी, इस P बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या हो जाएगी, ये बताना है। अच्छा बताओ, किसी लंबे धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की दिशा का फार्मूला मैंने बताया था, क्या होता है? लंबे धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की दिशा का फार्मूला मैंने बताया था, है ना, क्या होता है? चुंबकीय क्षेत्र की दिशा का formula B is equal to mu zero upon four pi two I upon A बताया था। इसी फार्मूले पर रखोगे। चार सेंटीमीटर के कारण, चार सेंटीमीटर लिख लेंगे यहाँ पे, जो चार सेंटीमीटर के तार का, इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसमें आपको दिशा निकालना, देखो यहाँ पे पी बिंदु पे चुंबकीय क्षेत्र की परिणाम तथा दिशा ज्ञात कीजिए, दिशा भी पूछा है। तो हम सबसे पहले बात करेंगे कि चार सेंटीमीटर का जो तार है के कारण तीव्रता, सबसे पहले चार सेंटीमीटर के तार, सॉरी चार सेंटीमीटर, सॉरी है ना, पहले ये, ये पहले जिसमें पांच एम्पियर धारा प्रवाहित होने के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करेंगे। पांच एम्पियर धारा प्रवाहित है।
होने के कारण तीव्रता, तीव्रता ज्ञात करेंगे। क्या हो जाएगा, यही फार्मूला रखेंगे, B is equal to formula रखेंगे, ये वाला देखो फार्मूला रखेंगे B is equal to mu zero upon four pi two I upon A, ये फार्मूला रखेंगे। लेकिन इस फार्मूले में ध्यान रखना सभी लोग, इस फार्मूले में ध्यान रखना सभी लोग, क्या होता है इस फार्मूले में कहानी होती है। कहानी यह होता है कि ये ए का वैल्यू यहाँ पे दे रखा कितना, चार सेंटीमीटर। इस सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करके रखेंगे, चार इंटू टेन के पावर माइनस टू मीटर हो जाएगा। मीटर में चेंज करके रखेंगे, है ना, सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करके रखेंगे, चार इंटू टेन की पावर माइनस टू मीटर हो जाएगा। ए का वैल्यू, धारा आई का वैल्यू कितना दे रखा है, आई का वैल्यू यहाँ पे पाँच एम्पियर दे रखा है, पाँच एम्पियर दे रखा है, पाँच एम्पियर धारा आई का वैल्यू दे रखा है। इस फार्मूले में अगर वैल्यू रखोगे तो कैसे रखोगे बताओ, बी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, बी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, mu zero upon four pi. आपको याद होना चाहिए, नहीं याद किए हो तो मैं फिर से बता दूँ, mu zero upon four pi का value ten power minus seven होता है। यहाँ पे आप B is equal to mu zero upon four pi का value ten power minus seven रखेंगे, into two I upon A, two into I का वैल्यू कितना, पाँच अपान ए का वैल्यू कितना है यहाँ पे, फोर इंटू टेन के पावर माइनस टू, ये टू आई अपान ए ये वैल्यू हो जाए। इसके आगे सॉल्व करोगे, चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू क्या हो जाएगा, टेन डी पावर माइनस टू और टेन डी पावर माइनस सेवन कटेगा, तो यहाँ पे ten D power minus five बचेगा, into two into I, I upon A का वैल्यू चार हो जाएगा। ठीक है, देखो यहाँ पे पांच दूनी दस हो जाएगा, बी का वैल्यू कितना हो जाएगा बताओ, पांच दूनी दस इंटू टेन के power minus two minus five upon four हो जाएगा। गुणा भाग नहीं आता है तो कक्षा चार पांच के बच्चों को पकड़ो, उनकी किताबों को पढ़ो, आपको गुणा भाग आ जाएगा। एक में चार का भाग देंगे जीरो पॉइंट टू फाइव आता है, ठीक है, है ना, है ना। और यहाँ पे ये वैल्यू आ जाएगा zero point two five into ten की पावर माइनस फोर हो जाएगा। ठीक है, ये चुंबकीय क्षेत्र बी का मान आएगा यहाँ पे, ये बी का वैल्यू आ जाएगा आपको। ठीक है, अब ध्यान देना सभी लोग, अब बताओ ये तार में धारा ऐसे प्रवाहित हो रही है ऐसे, और पी बिंदु यहाँ पे है, तो इस वाले तार के कारण इस पी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, इस वाले तार के कारण इस पी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी। सिंपल बात है, धारा की दिशा में अंगूठा रखा और पी बिंदु की तरफ अंगुलियाँ किया और धक्का अंदर की ओर जा रही है, तो यहाँ पे जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगी यह अंदर की ओर होगी, जिसे मैंने क्रॉस काट, ठीक है, है ना, बात समझ में यहाँ तक आई सभी को, है ना। यहाँ पे क्रॉस काट दिया, क्रॉस काट दिया, ठीक है, हाँ?
ठीक है, अब हम लोग ये तो पाँच एम्पियर वाला, देखो ये वाला तार जो है, ये वाला, यहाँ पे दो तार है, ध्यान देना, यहाँ पे एक नीला वाला जो तार है, इसके कारण मैंने धारा ज्ञात किया, ठीक है, इसके कारण जिसमें पाँच एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, इसके कारण ज्ञात किया चुंबकीय क्षेत्र की दिशा पी बिंदु पर, यहाँ से ये पी बिंदु की दूरी चार सेंटीमीटर था, इसके कारण ज्ञात किया। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, ध्यान देना, अब हम लोग क्या करेंगे, यही काम करेंगे इस पंद्रह एम्पियर धारा वाले का। ठीक है, ये पंद्रह एम्पियर का दूसरा तार जो दिखाई दे रहा है आप लोगों को, है ना, ये जो, ये जो नीला कलर से मैंने देखा, ये दूसरा तार, इसमें पंद्रह एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है और इस तार की वजह से यहाँ पे छह सेंटीमीटर की दूरी है, पी बिंदु जो कि छह सेंटीमीटर दूरी पर है, इसके कारण चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करते हैं और मान ज्ञात करते हैं। ठीक है, हम्म, बिल्कुल। अब पंद्रह एम्पियर वाले कार निकालेंगे तो लिख लेना यहाँ पे पंद्रह एम्पियर, दूसरा पंद्रह एम्पियर वाली धारा वाही चालक तार के कारण तीव्रता, तीव्रता ज्ञात करेंगे। बहुत आसान है, मैंने पीछे भी आपको ऐसा क्वेश्चन करवा रखा है। क्योंकि क्षेत्र बी इक्वल टू क्या होगा, mu zero upon four pi two I upon A, यह फार्मूला यूज करेंगे। B is equal to mu zero upon four pi का वैल्यू कितना होता है, आपको पता है ten D power minus seven होता है, ये mu zero upon four pi का वैल्यू होता है। और आई का वैल्यू यहाँ पे ध्यान देना, मैं सबके, हम्म, सबके आपको पता है कि mu zero upon four pi का value ten D power minus seven होता है, और यहाँ पे आई का वैल्यू इस वाले तार में पंद्रह एम्पियर धारा प्रवाहित हो रही है, तो यहाँ पे आई का वैल्यू कितना हो जाएगा, पंद्रह एम्पियर हो जाएगा। और ए का वैल्यू देखो, ये छह सेंटीमीटर की दूरी है, तो यहाँ पर ए का वैल्यू कितना हो जाएगा भाई, छह सेंटीमीटर, और इसको मीटर में चेंज करेंगे टेन डी पावर, तो क्या हो जाएगा, सिक्स इंटू टेन के पावर माइनस टू मीटर हो जाएगा। कभी भी सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करने के लिए टेन डी पावर माइनस टू का गुणा किया जाता है। कभी भी सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करने के लिए टेन डी पावर माइनस टू का गुणा किया जाता है। अगर आपको यहाँ तक नहीं समझ में आया तो सेम काम हम यहाँ पे पंद्रह एम्पियर वाले धारा के कारण कर रहे हैं। शायद आप लोग ये फार्मूला नहीं जानते होंगे जो कि मैंने पीछे पढ़ा रखा है आप लोगों को, ठीक है। कुछ नहीं करना है, बहुत आसान काम करनी है, बहुत आसान काम करना है, एकदम ध्यान देना है यहाँ पे, ये सभी वैल्यू उठा के यहाँ पे रख देना है। चलो, तो बी का वैल्यू क्या हो जाएगा, B is equal to, B is equal to क्या हो जाएगा, देखो mu zero upon four pi का value ten D power minus seven हो जाएगा इसी फॉर्म में, और टू हो जाएगा इंटू टेन डी पावर, इसका वैल्यू क्या है, ten D power minus seven हो जाएगा, टू यहाँ पे टू हो जाएगा। आई का वैल्यू यहाँ पे कितना है, आई का वैल्यू पंद्रह दे रखा है, पंद्रह रखेंगे, और ए का वैल्यू क्या है, सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस टू है। सर जी आपने सेंटीमीटर को मीटर में कैसे चेंज किया, टेन डी पावर माइनस टू का गुणा करके किया। तो यहाँ पे बी का वैल्यू कितना आएगा, इसका गुणा भाग करना पड़ेगा मुझे। आओ गुणा भाग करते हैं और देखते हैं।
देखो बी का वैल्यू ज्ञात करने के लिए देखो टेन पावर माइनस टू से टेन पावर माइनस सेवन कटेगा, तो यहाँ पे ऊपर कितना बचेगा, टेन पावर माइनस फाइव बचेगा, ठीक है ना। और देखो ये दो से ये कटेगा तीन बार ना, तीन पच्चे पंद्रह और तीन पच्चे पंद्रह पांच हो जाएगा, दो से छह कटेगा तीन बार और तीन पच्चे पंद्रह पांच हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा भाई, है ना, यहाँ पे बी का वैल्यू कितना हो जाएगा बताओ, बताओ। यहाँ पे पांच बचा है, पांच into ten power five, five into ten power minus five tesla ये हो जाएगा। अच्छा ये बताओ मुझे सभी लोग, यहाँ पे बी, बी इस पी बिंदु पर, इस पी बिंदु पर इस वाले तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी? तो मैं सीधी सी बात है, अंगूठा इस ता वाले तार के कारण जो अंगूठा है, यह अंगूठा हमने धारा की दिशा में रख दिया और यह अंगुलियां ये बिंदु की तरफ रख दिया, तो धक्का बाहर की ओर दे पा रहे हैं। जब धक्का बाहर की ओर दे रहे हैं, यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या हो जाएगी, बाहर की तरफ हो जाएगी। ये बाहर होने का इंडिकेशन है। बहुत बढ़िया, इसका आंसर भी आ रहा है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा लगा मुझे कि आप लोग मेहनत कर रहे हैं। अब एकदम आसान काम है, कुछ भी नहीं करना है। देखो अब दिशा ज्ञात करना है। देखो ये zero point two five into ten power minus four ये अंदर की ओर है, और five into ten power minus five ये बाहर की ओर है, यानी दोनों यहाँ पे लिखते हैं। देखो अंदर वाले को भी लिखते हैं इसी नीचे, zero point two five ten के माइनस फोर ये अंदर की ओर है, अंदर की ओर, और ये बाहर की ओर है। अगर आपको सीधी सी बात है, ऐसे दो लोग हैं यहाँ पे ऐसे धक्का दे रहे हैं, है ना, बात ऐसे करके लड़ते हो ना, ऐसे वाला ऐसे वाला लड़ते हो ना, कौन गिरा देता है, जिसका मान अधिक होता है, है ना, जिसका मान मतलब ऐसे करके धक्का दे रहे हो, इधर जा रहे इधर जा रहे, किधर जाएगा, जिसका मान कम होगा उसी के साइड चला जाएगा, है ना। बात समझ में आ रही है ना, है ना, बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अगर आप ऐसे करके जब, जब बाजी लगाते हो ऐसे करके क्यूनी पे, तो कौन गिराता है, जिसका वैल्यू कम होता है, है ना, उसका गिरा। और कौन गिरा देता है, जिसका वैल्यू अधिक होता है, है ना। वही काम यहाँ पे होता है, वही काम यहाँ पे भी होगा। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही, बताओ, बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है, बताओ भाई, कमेंट करो एक बार सभी लोग। हम्म, हम्म। तो इसमें वैल्यू किसका है, अधिक, इसका अधिक है, कम किसका, इसका है। इसको हम लोग इस तरह से भी लिखते हैं, बी से बी इक्वल टू देखो जीरो पॉइंट टू फाइव है, और इसको अगर एक अंक दशमलव इधर ले जाए तो zero point two point five into ten के पावर माइनस फाइव लिख, ठीक है, यानी कि एक दस, एक अंक दशमलव इधर ले जाएंगे, एक शून्य और मतलब टेन पावर फोर से फाइव हो जाएगा, है ना। अब देखो भाई, इसको मान लो, इसको मान लो बी वन, इसका मान लो बी टू। अगर परिणामी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है, परिणामी, परिणामी ज्ञात करना है चुंबकीय क्षेत्र की।
तीव्रता ज्ञात करनी है तो बी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, B two minus B one हो जाएगा। बी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, B two minus B one. B two का वैल्यू क्या है यहाँ पे भाई, बी, आ, या B one minus B two हो जाएगा। किसका वैल्यू अधिक है, किसका वैल्यू अधिक है, इसका वैल्यू है फाइव इंटू टेन के पावर माइनस फाइव है, माइनस हो जाएगा टू पॉइंट फाइव इंटू टेन के पावर माइनस फाइव। तो घटाओगे तो बी का वैल्यू कितना आएगा, टू फाइव इंटू टेन के पावर माइनस फाइव और टू पॉइंट फाइव घटाओगे five minus two point five into ten के पावर माइनस फाइव हो जाएगा। यहाँ से इसका बी का वैल्यू कितना आएगा, टू पॉइंट फाइव इंटू टेन के पावर माइनस फाइव। अच्छा जी, ये तो आपका आंसर आ गया टेस्ला, टेस्ला ये तो आंसर आ गया वैद्युत क्षेत्र का मान। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में इसके दिशा भी पूछा है, दिशा किसका होगा, जिसका जिसका अधिक वैल्यू होगा उसका होगा। अब बताओ 2.5 और 5 में किसका वैल्यू अधिक है, 5 वाले का अधिक है सर, तो उसी का दिशा हो जाएगा। 5 वाले की दिशा का बाहर की ओर है, तो यहाँ पे दिशा क्या हो जाएगा, बाहर की ओर। बात समझ में आई, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बाहर की ओर दिशा हो जाएगा, है ना, है ना। अब यहाँ पे जिसको गुणा भाग नहीं आता है सर, यहाँ पे टेन पावर फाइव माइनस फोर कैसे होगा, देखो टेन पावर सेवन कट गया, पांच दूनी दस है तो दस का गुणा करके देखो दस into ten power minus five, भाई इतना नहीं आता आपको तो दस के गुणा करेंगे टेन पावर माइनस फोर ही बचेगा। इतना तो आना चाहिए, इतना गुणा भाग तो आना चाहिए बेसिक। और मैं हाथ जोड़ के निवेदन कर रहा हूं सभी से, फिर भी मैं कह रहा हूं भाई अगर गुणा भाग नहीं आएगा तो कभी फिजिक्स नहीं आएगी। हाथ जोड़ के निवेदन कर रहा हूं, फिजिक्स मोबाइल में फालतू चीजें देखने के बजाय गुणा भाग देखा करो, छोटे नहीं हो जाओगे अगर छह सात आठ का गुणा भाग सीखोगे तो। आपने उस समय गलतियां की इसलिए आपको आज नहीं आ रही है, इसमें मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है। मैंने आपको जो समझाया कि ये वाला फार्मूला लगाएंगे और फार्मूला लगाने वैल्यू रखेंगे तो आपको ये नहीं समझ आया टेन पावर माइनस फोर कैसे हो गया, जिसको आया उन्होंने आंसर दे दिया, कमी आप में है। और एक बच्चे को जिसको नहीं आ रहा है टेन पावर माइनस फोर कैसे हो, उसको अपने आप पे ग्लानि, लज्जा, कुंठा होना चाहिए कि साला मेरे को कैसे नहीं आया, इतना छोटी सी गुणा भाग कैसे नहीं आ रहा है। उसको अपने आप पे शर्म आनी चाहिए कि अच्छा बारह में आ गया और मुझे ये नहीं आ रहा है। और वो ताव से पूछता सर टेन पावर माइनस फोर कैसे हुआ। भाई साहब सिंपल सी बात है, देखो पांच दूनी दस होता है, दस हो गया, ठीक है, है ना। अब देखो टेन पावर माइनस फाइव है, मैं दस का गुणा करोगे टेन पावर माइनस फोर बचेगा, और वन अपान चार का मैंने भाग दे के बताया जीरो पॉइंट टू फाइव आएगा। हाँ तो माइनस में वैल्यू आएगा, अगर आप से अगर आप उल्टा करोगे तो माइनस में वैल्यू आएगा, तो दिशा जो होगा इसका उल्टा हो जाएगा। अगर माइनस माइनस में आएगा मतलब दिशा उल्टा, मतलब तब माइनस में होगा वैल्यू आएगा, माइनस में तो होता नहीं है तब पर वैल्यू यही आएगा, लेकिन दिशा उल्टा करना पड़ेगा, क्योंकि माइनस का मतलब होता है दिशा उल्टा, ठीक है।
हाँ, ऐसा ही एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक लिखिएगा सभी लोग कि किसी वृत्ताकार धारावाही कुंडली के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। देखो वही काम हो रहा है, ये अलग अलग टाइप के कुंडली के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करवा रहे हैं। हेडिंग डालना वृत्ताकार, वृत्ताकार, अरे वृत्ता कुंडली के वृत्ताकार धारावाही कुंडली के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता लिखना है ना, वृत्ताकार धारावाही कुंडली के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, ठीक है, है ना, वृत्ताकार धारावाही कुंडली के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, ठीक है। तो क्या हुआ यहाँ पे, वृत्ताकार धारावाही कुंडली के कारण चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है, यानी एक कुंडली है जो कि वृत्त के आकार की है, ऐसे वृत्त के आकार, जिसकी ये परिधि, इस वृत्त की जो परिधि है, परिधि है ना, ये परिधि मतलब ये इस वृत्त की जो त्रिज्या, पहले त्रिज्या लिखते हैं, इसकी त्रिज्या जो है, ये त्रिज्या जो है कितना है, त्रिज्या, इसका जो रेडियस है, त्रिज्या है, ये आर है, कैपिटल आर है, ठीक है, है ना। केंद्र इसका ओ है, तो इसके कारण इस जो परिधि, ये जो वृत्ताकार कुंडली है जो कि वृत्त के नुमा से बना हुई है, वृत्त के नुमा से ये कुंडली बनी हुई है, इसके कारण इसके केंद्र पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी ये हम लोग ज्ञात करेंगे। फिर इसमें क्वेश्चन भी पूछा जाता है, उस क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे। सबसे पहले मानते हैं कि इसमें हम लोग धारा आई प्रवाहित कर रहे हैं। अगर इस कुंडली में धारा आई प्रवाहित कर रहे हैं तो इस कुंडली के कारण केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, इस कुंडली के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, है ना, है ना, इस कुंडली के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी। तो यहाँ पे वही बात लिखेंगे, है ना, वृत्त की त्रिज्या क्या है, वृत्ताकार धारावाही चालक की त्रिज्या, त्रिज्या क्या है, त्रिज्या क्या है यहाँ पे कैपिटल आर, त्रिज्या कैपिटल आर है। और इसका, इसमें जो प्रवाहित धारा, प्रवाहित धारा, जो धारा प्रवाहित हो रही है कितना आई धारा प्रवाहित हो रही है। तो आपको पता होगा बायो-सेवर्ट के नियम से, बायो सेवर्ट के नियम से क्या पता होगा कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी इक्वल टू होता है mu zero upon four pi I D L, I D L sine theta upon R square होता है। ये होता है बायो-सेवर्ट के नियम से चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होती है। अगर आप लोग कक्षा दस उसमें थोड़ा सा भी पढ़े होंगे तो इस वृत्त के किसी भी बिंदु पर इसके त्रिज्या के कारण जो लगाया गया त्रिज्या का जो कोण बनाया जाता है ये 90 अंश का बनाया जाता है। तो यहाँ पे थीटा का जो वैल्यू हो जाएगा 90 अंश होता है और साइन थीटा का साइन 90 का वैल्यू 1 होता है, आपको इतना पता होना। यानी यहाँ पे जो साइन थीटा का वैल्यू यहाँ पे 1 रख सकते हैं। अब चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या हो जाएगी, mu zero upon four pi I D L upon R square हो जाएगा। I D L upon R square, sine 90 का वैल्यू 1 होता है, आपको पता है, 1 हम लोग रख दिए तो ये बचेगा, ठीक है। हम्म, ये D B is equal to है, डी बी इज इक्वल है ना। अब ध्यान देना, बहुत छोटी सी बात है, है ना, बहुत छोटी सी बात है जो कि आपको ध्यान देने बात है। देखो ये जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है, है ना, ये जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है डीबी है, और मैंने आपको बताया था बायो-सेवर्ट के नियम में कि हमको डीबी से डी बी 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 ज्ञात करने के लिए, यानी इस डीबी से ध्यान दो, मैंने आपको बताया था इस डीबी को समाकलन करते इसको बी प्राप्त करने के लिए, समाकलन यानी हम लोग क्या सक-, लिख सकते हैं, संपूर्ण, संपूर्ण वृत्ता, संपूर्ण वृत्ताकार, वृत्ताकार कुंडली के कारण तीव्रता। हम लोग क्या लिखेंगे, संपूर्ण वृत्ताकार कुंडली का तीव्रता ज्ञात करने के लिए सिंपल सी बात है, समाकलन लिखेंगे डीबी, समाकलन डीबी है, इसका डीबी का समाकलन करेंगे तो बी आएगा ना, बी इज इक्वल टू हो जाएगा, बी इज इक्वल टू हो जाएगा क्या, इसकी दर भी समाकलन करेंगे mu zero upon four pi I D L R square. जब यहां से समाकलन करेंगे बी इज इक्वल टू, तो देखो mu zero upon four pi तो और आई अपान आर स्क्वायर बाहर निकल गया, बचेगा क्या अंदर, बचेगा अंदर डीएल बचेगा। ये जो डीएल बच रहा है, डीएल का मतलब क्या है, डीएल का मतलब यह है कि संपूर्ण, संपूर्ण वृत्ताकार, वृत्ताकार कुंडली की लंबाई, इस संपूर्ण वृत्ताकार कुंडली की लंबाई अगर देखना चाहेंगे तो क्या होगा बताओ, कौन मुझे बताएगा? किसी के दिमाग में है तो बता दो। ये यहाँ से शुरू कर रहे हैं, यहाँ से ये पूरे वृत्त की लंबाई कितनी होगी बताओ, पूरे वृत्त की लंबाई कितनी होगी बताओ, इस पूरे वृत्त की लंबाई कितनी होगी? सर जी इसकी परिधि होगी। तो ये परिधि क्या होता है? वृत्त की परिधि, वृत्ताकार, संपूर्ण वृत्ताकार कुंडली की लंबाई जो कि बराबर होगा किसके? वृत्त के परिधि की, वृत्त के परिधि। तो ये परिधि हम लोग कभी पढ़े नहीं। परिधि का मतलब ये होता है जो वृत्त का ये बाहरी लाइन, जो ग्रीन लाइन से इसकी पूरी लंबाई परिधि होता है, और परिधि का मान होता है टू पाई आर. इसका वैल्यू क्या होता है? टू पाई आर. परिधि फार्मूला होता है, वृत्त की परिधि इक्वल टू फार्मूला होता है क्या? टू पाई आर. तो यहाँ पे हम लोग रख देंगे इसका समाकलन, डीएल का वैल्यू रख देंगे, बी इक्वल टू हो जाएगा mu zero upon four pi I upon R square. इसका समाकलन क्या हो जाएगा? टू पाई आर, वृत्त की परिधि है ना, वृत्त की परिधि हो जाएगी। अब यहाँ पे कैपिटल आर नहीं, इस कैपिटल आर होगा ना, आर स्क्वायर होगा, हर जगह कैपिटल आर स्क्वायर होगा क्योंकि वृत्त की त्रिज्या हम लोग कैपिटल आर माने थे ना, ठीक है, कैपिटल आर हो जाएगा। अब बहुत आसानी से देखना सभी लोग, ये इससे कट जाए है ना, सॉरी, बी का वैल्यू कितना आ जाएगा बताओ? Mu zero upon four pi I upon R, और यहाँ पे टू पाई हो जाएगा। अब ये ध्यान देना, ये टू से टू कट जाएगा, पाई से पाई कट जाएगा, ठीक है, और बी का वैल्यू कितना आ जाएगा बताओ, बताओ, म्यू जीरो है ना अपान टू आई आर आ जाएगा। ये वृत्त की किसी वृत्ताकार कुंडली के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। बहुत बढ़िया, टू पाई आर जिसका आंसर आ रहा है, आप लोग पढ़े हो, ऐसे बच्चों को पढ़ाने में अच्छा भी लगता है जिनको कुछ बेसिक चीजें पता होती है, है ना, वो बच्चे एक बार समझ में आ जाता है। अब बच्चों को बेसिक चीजें नहीं पता होती, चिल्लाते रहो चिल्लाते रहो, फिर पूछेंगे सर ये क्या होता है। ये आपका चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होती है। अभी तक हमने दो चीजें पढ़ी है, क्या किसी दो चीजें पढ़े, दो चीजें हम लोग पढ़े, दोनों का रिवाइज करा देते हैं, है ना। कोई एक लंबा यन लंबाई, कोई एक लंबा धारावाहिक चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता मैंने हम लोगों ने पढ़ा है, बी इक्वल टू कितना पढ़ा है, mu zero upon four pi two I upon two अब आई अपान ए पढ़ा। अब दूसरा चीज हम लोगों ने पढ़ा अभी अभी, किसी वृत्ताकार कुंडली के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, जिसका वैल्यू क्या होता है, बी इक्वल टू क्या होता है बताओ। अभी अभी मैंने निकाला यहाँ पे mu zero upon two mu I upon two R, ये हम लोगों ने mu I upon two R, ठीक है, ये हम लोगों ने पढ़ा दो चीजें ना।
अगर देखो, बहुत छोटी सी बात मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं, दिमाग में आएगा, पक्का आएगा, इस चीज की मैं गारंटी लेता हूं, ये आप करोगे। देखो भाई, अगर कहीं पे भी कुंडली में फेरों की संख्या यन हो जाए, यानी कहीं कुंडली में तीन या चार फेरे हो जाए, यन फेरों की संख्या हो जाए, है ना, किसी कुंडली में फेरों की संख्या यन हो जाए, किसी कुंडली में फेरों की संख्या कितना हो जाए, यन हो जाए। अगर मान लो यदि फेरों की संख्या यन हो जाए, फेरों की संख्या यानी यन फेरे हो जाए, यदि फेरों की संख्या यहां पे यन हो जाए ना, यहीं पे मैं लिख रहा हूं, यदि कुंडली में फेरों की संख्या कैपिटल एन हो जाए तो क्या हो जाएगा, तब चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता हो जाता है B is equal to क्या हो जाता है, देखो mu zero upon two I, mu zero upon two R और आई, ये तो रहता है, लेकिन इसी में आपका कैपिटल एन जो फेरों की संख्या बड़ी है उसकी गुणा हो जाती है। सर इसका मतलब क्या होता है ये मैं, मुझे नहीं समझ में आया, मैं बताऊंगा अभी नहीं समझ में आया, मैं बताऊंगा अभी नहीं समझ में आया तो हम्म? बात समझ में आई क्या? Mu zero I upon two R ये फार्मूला होता है किसी वृत्त के, किसी वृत्ताकार धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र का। क्लियर है सभी को यहां तक? क्लियर है सभी को यहां तक? किसी वृत्ताकार धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कितना होता है, mu zero I upon two R होता है। कोई लंबा धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कितना होता है, mu zero two upon four pi two I upon, ठीक है, ये होता है। ये दोनों फार्मूला याद रखना। और हम चलते हैं क्वेश्चन की तरफ कि क्वेश्चन यहां से कैसे बनता है। लेकिन क्वेश्चन की तरफ जाने से पहले एक बात मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं, दिशा, दिशा, हालांकि दिशा के संबंध में बता देना चाहता हूं। अगर कोई वृत्त है, हमारे पास दो वृत्त हैं, दो प्रकार के वृत्त हैं, दो प्रकार के वृत्त। एक वृत्त में जो धारा है, ये धारा है, धारा ऐसे मतलब दक्षिणावर्त क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, दक्षिणावर्त यानी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में दहिनावर्त दिशा में प्रवाहित हो रही है ना, है ना? धारा दक्षिणावर्त यानी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में दक्षिणावर्त प्रवाहित हो रही है। तो इसके कारण इसके केंद्र पे जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होती है, देखो ऐसे करके निकालते हैं, ऐसे ऐसे करके निकालते हैं, इस तरह से अंगूठा, इसका ट्रिक है ऐसे, यानी अंगूठा अंदर की ओर जाएगा और ये धारा की दिशा में जाएगा, इस तरह से निकाला जाता है। लेकिन आपको याद रखना है कि अगर दक्षिणावर्त होता है तो धारा जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बी की दिशा होती है, बी की जो दिशा होती है यह अंदर की ओर होती है, अंदर की यहीं पे अगर जो धारा है यह वामावर्त प्रवाहित हो, वामावर्त मतलब एंटी क्लॉकवाइज हो, नहीं जो घड़ी की सुई चलती है उसके विपरीत दिशा में प्रवाहित हो, वामावर्त ना, तो इसके कारण जो धारा चुंबकीय क्षेत्र की दिशा जस्ट इसका उल्टा होता है। क्या होता है, बी की दिशा जो होती है यह बाहर की ओर होती है, बाहर। आप हाथ से भी निकाल सकते हैं, देखो ये ये अंगुलियाँ चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में, मैं ये वाला जो अंगूठी, ये मुट्ठी वाला नियम बताया, इससे आप निकाल सकते हो बाहर की ओर, है ना, ठीक है। ये दोनों क्लियर है सभी को आपको, है ना। अगर दक्षिणावर्त धारा, आपको याद कर लो, आप अंगूठे अंगूठे मत घुमाओ, आप दक्षिणावर्त धारा प्रवाहित हो रही है तो अंदर की ओर होता है, और वामावर्त होगा तो बाहर की ओर होगा, व से बाहर, व से वामावर्त, ठीक है, है ना, और द से दक्षिणावर्त, द से अंदर, ठीक है, अंदर अंदर, द, दर, अंदर, अंदर आ रहा अंदर, दक्षिणावर्त अंदर, है ना, और वामावर्त बाहर, वामावर्त बाहर, इस तरह से याद कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है। क्वेश्चन तो कभी-कभी दिशा से पूछ लेता है, कभी-कभी इस टाइप की न्यूमेरिकल से पूछ लेता है कि 10 सेंटीमीटर वृत्ताकार लूप है, 5 एम्पेयर की धारा प्रवाहित हो रही है, केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना कीजिए। आसान क्वेश्चन पूछता है, आंकिक में पूछेगा, बहुत आसान क्वेश्चन है, आपको कुछ नहीं करना है। देखो त्रिज्या का वैल्यू कितना है, 10 सेंटीमीटर, और धारा का वैल्यू कितना, आई कितना प्रवाहित है, 5 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो, 5 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो। बहुत आसान है, कुछ नहीं करना आपको। किसी वृत्ताकार चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता वृत्त के कारण, वृत्ता, वृत्ताकार कुंडली के कारण तीव्रता क्या होता है, वृत्ताकार कुंडली के कारण तीव्रता होता है क्या, तीव्रता B is equal to mu zero upon two I two two R I, mu I upon two R होता है ना, यही होता है। और आपको पता है कि म्यू का मान होता है फोर पाई इंटू टेन के पावर माइनस सेवन ना, ये वैल्यू होता है, सबका वैल्यू रख देना आपको। और यहाँ पे ध्यान है, ये मीटर सेंटीमीटर में दिया है, और मैंने पीछे भी बताया और अभी से बता रहा हूं, कभी भी कोई वैल्यू सेंटीमीटर में दिया होता है, इसको मीटर में चेंज करने के लिए टेन पावर माइनस टू का गुणा करते हैं, इतना मीटर हो जाएगा। तो मीटर में चेंज करने के लिए टेन पावर माइनस टू का गुणा करते हैं, इतना मीटर हो जाएगा। इसको आगे सॉल्व करोगे, म्यू का वैल्यू कितना है, फोर पाई इंटू टेन के पावर माइनस सेवन म्यू का वैल्यू हो जाएगा। आई का वैल्यू कितना है, आई का वैल्यू है टेन इंटू टेन के पावर माइनस टू, या आई का वैल्यू हो जाएगा। अपान टू आर का वैल्यू कितना है, पाँच एम्पियर आर का वैल्यू हो जाएगा ना। कुछ नहीं करना है, इसको आगे सॉल्व करना है ना। क्या करोगे, पांच दूनी दस, दस हो जाएगा, और ये पांच दूनी दस होगा, ये दस से कट जाएगा, ठीक है, है ना। तो यहाँ बचेगा फोर पाई और सात दू नौ इंटू टेन के पावर माइनस ये बचेगा इतना टेस्ला।
इतना टेस्ला आएगा चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू, ठीक है, है ना। इस टाइप से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनते हैं। क्लियर है सभी को? और आपके लिए मैं ये क्वेश्चन लाया हूं, इसको आपको लगाना है, सेम क्वेश्चन टाइप का है, आपको ये क्वेश्चन लगाना है, है ना, आपको ये क्वेश्चन लगाना है भाई, ये क्वेश्चन लगाना है। और ये भी क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है टाइप का, इसको हम लोग आगे बताएंगे आपको, है ना, है ना, ठीक है। ये अक्ष से दूरी पे कुंडली क्षेत्र की चुंबकी, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के लिए है, है ना। और ये आपको ये क्वेश्चन बताना है, ये भी क्वेश्चन आपको लगाना है। इसमें आपको देखो, है ना, इसमें देखो सौ लपेटे लपेटे गए, यहाँ पे एक शब्द है सौ लपेटे वाला, तो मैंने आपको फार्मूला बताया था ना, क्या क्या बताया था सर, हमने आपको फार्मूला यहाँ पे बताया था, अगर फेरों की संख्या दिया हो तो उसमें फेरों की संख्या का गुणा कर देते हैं। सौ लपेटे मतलब सौ फेरे हैं यहाँ पे, इस क्वेश्चन में ध्यान देना, इस क्वेश्चन में सौ फेरे हो जाएंगे। आओ इस क्वेश्चन को कर लेते हैं, बाकी दो क्वेश्चन तो आपके लिए होमवर्क है। देखो यहाँ पे क्या है, दस सेंटीमीटर, क्वेश्चन क्या है पढ़ो, यहाँ पे क्वेश्चन है दस सेंटीमीटर, त्रिज्या का वैल्यू कितना है, आर का वैल्यू दस सेंटीमीटर हो, सौ लपेटे लपेटे गए मतलब एन का वैल्यू कितना हो जाएगा, सौ फेरे हो जाएंगे, ठीक है, है ना। ऐसी कुंडली में विचार कीजिए जिसमें एक एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, मतलब आई का वैल्यू एक एम्पियर है, एक एम्पियर, आई का वैल्यू कितना है, एक एम्पियर है। ये सब वैल्यू आपके सामने दिए हैं, तो कैसे ज्ञात करोगे बताओ। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का वैल्यू बी इक्वल टू क्या होता है, फार्मूला म्यू जीरो आई, और अगर लपेटे दिए होते तो एन का गुणा होता है, अपान टू are होता है, ये फार्मूला होता है, इसी में वैल्यू रखना आपको। देखो यहाँ पे ये सेंटीमीटर में दिया है, और सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करने के लिए टेन पावर माइनस टू का गुणा किया जाता है, टेन पावर माइनस टू का गुणा कर देंगे, है ना, टेन पावर माइनस टू का गुणा किया जाता है और टेन पावर माइनस टू का गुणा करेंगे, गुणा करते ही मीटर में चेंज हो जाएगा। अब कुछ नहीं करना है, अगर आपको वो क्वेश्चन समझ में नहीं आया तो ये क्वेश्चन आप समझ लेना, सबका वैल्यू बस इस फार्मूले में रखना है। रखो फार्मूले में वैल्यू, म्यू का वैल्यू कितना होता है आपको पता होगा, म्यू का वैल्यू होता है फोर पाई इंटू टेन के power minus two, sorry minus seven होता है, ये आपको म्यू का वैल्यू पता। तो म्यू का वैल्यू रखो यहाँ पे, रखो फोर पाई इंटू टेन के पावर माइनस सेवन हो जाएगा। आई का वैल्यू रखो यहाँ पे, आई का वैल्यू एक एम्पियर हो जाएगा, और एन का वैल्यू यहाँ पे कितना हो जाएगा, एन का वैल्यू सौ फेरे हो जाएंगे, अपान आर का वैल्यू कितना है, ten into ten power minus two, दो यहाँ पे हो जाएगा इंटू टेन इंटू टेन के पावर माइनस टू। देखो अब काटम काटी का खेल करना है, देखो काटम काटी का खेल में देखो दो से चार कटेगा, यहाँ पे दो आ जाए, ठीक है ना, ये टेन पावर माइनस टू से टेन पावर माइनस सेवन कट जाएगा, ये दस से शून्य से दस शून्य कट जाएगा। आंसर में क्या आएगा बताओ, कटिंग कटिंग के खेल में कौन कौन बचेगा उसको लिखेंगे। देखो यहाँ पे दो बचा है तो टू पाई हो जाएगा ना, ten power minus five, ten power minus two से सेवन कटा है तो टेन पावर माइनस फाइव बचेगा, और ये दस से एक शून्य कटा है तो ten the power minus five बचेगा into ten the power minus sorry into ten बचेगा। गुणा करेंगे ten the power minus five में टेन का तो वैल्यू आएगा टू पाई इंटू टेन की पावर माइनस फोर टेस्ला है। बात समझ में आई क्या सभी को, है ना? Two pi into ten power minus four tesla, है ना? कितना आसान तरीके से हमने क्वेश्चन को सॉल्व किया, ठीक है। इस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बस फार्मूले में रखोगे क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। क्लियर है यहाँ तक सभी को बताओ? हम्म? हाँ? हाँ? बताओ, क्लियर है सभी को यहाँ तक? क्वेश्चन ऐसे पूछे जाएँगे तो एक बार कमेंट बॉक्स में सभी लोग कमेंट करो दो फार्मूला। पहला लंबा धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता mu zero upon four pi two I upon A, और वृत्ताकार कुंडली के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या बताओ, mu I mu I upon two R. ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, ठीक है, है ना। हाँ बहुत बढ़िया, सबका आंसर आ रहा, बहुत अच्छा बहुत अच्छा। वन पाई नहीं होगा, बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। फिर हम आपको एक चीज और बताने जा रहे हैं। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क रहेगा, इसको ट्राई करना सभी, एकदम सेम क्वेश्चन है, कुछ करना नहीं है। और मैं हम लोग चलते हैं आगे की तरफ, एक चीज और बताने। देखो एक चीज और कभी-कभी न्यूमेरिकल टाइप में पूछता है, कोई वृत्ताकार कुंडली है ये आपके साथ, और इस कुंडली में, इस कुंडली की, है ना, इस कुंडली की जो त्रिज्या है, इसकी कुंडली की जो त्रिज्या है ये कैपिटल आर है, हाँ, और इस कुंडली में आई धारा प्रवाहित हो रही है। इस कुंडली से, इस कुंडली से आर दूरी पर, कितनी दूरी पर, है ना, इस कुंडली से आर दूरी पर एक बिंदु पी स्थित है, एक बिंदु पी स्थित ना, इस कुंडली से कितना एक्स दूरी पर मान लेते हैं, एक्स दूरी एक बिंदु पी स्थित है, और इसमें आई धारा प्रवाहित हो रही है। इस एक्स बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कितना होगी ये पूछा जाता है। यदि इसमें फेरों की संख्या, फेरों की संख्या कैपिटल एन हो, अगर फेरों की संख्या कैपिटल एन हो तो कितना होगा चुंबकीय क्षेत्र। तो इसका फार्मूला होता है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के लिए, मैं डायरेक्ट इसके फार्मूला को लिख रहे हैं, आपको याद करना पड़ेगा। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, और इस पे न्यूमेरिकल भी पूछा जाता है, है ना, है ना, इसमें न्यूमेरिकल भी पूछा जाता है। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी इक्वल टू फार्मूला होता है क्या, म्यू जीरो, ध्यान देना यहाँ पे, mu zero N I R square upon N I R square upon two R square plus X square के पावर तीन बटे दो, ये फार्मूला है ना। जहां पे आर क्या है, जहां पे आर जो है आपका, आर क्या है, वृत्ताकार कुंडली की त्रिज्या है, कुंडली की क्या है, त्रिज्या, आर हो गया। और एक्स क्या है, एक्स जो है केंद्र से अक्ष पर स्थित दूरी, केंद्र से, केंद्र से अक्ष पर स्थित दूरी है। ये केंद्र से ये बिंदु पी जो है अक्ष पर स्थित है ना, अक्ष पर स्थित दूरी, बात समझना। एक वृत्त है इस तरह से, आप समझ सकते हो, ये मोबाइल है, इस वृत्त है। पहले तो हम लोग क्या किए, इस मोबाइल, मान लो मोबाइल है वृत्त एक तरह से, तो वृत्ति समझो, इस, इसमें हमने धारा प्रवाहित किया तो इसके केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात किया। अब क्या करें, इसके केंद्र से एकदम अक्ष पर स्थित यहाँ पे कोई बिंदु है, इस बिंदु पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कर रहे हैं। हालांकि आपको कभी ज्ञात करने के लिए नहीं पूछेगा, आपसे क्वेश्चन पूछेगा, जो कि मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा और क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है ये मैं दिखाऊंगा, ठीक है। पीछे वाले का सोल्यूशन देखिए, इसका सोल्यूशन सही तो है, पांच दूनी दस, चार बचेगा यहाँ पे और सात दो नौ हो जाएगा, क्या दिक्कत है। इसका सोल्यूशन देखना है, इसका सोल्यूशन देखना है। अरे दो दूनी चार हो जाएगा, दो पाई कट जाएगा, दस से दस करेगा। तुम लोग गुणा भाग सीखो पहले, आपने क्वेश्चन गलत किया, नहीं मैंने नहीं किया, तुम लोग सीखो गुणा भाग, तुम लोग गुणा भाग सीखो भाई, पहला काम तुम लोग गुणा भाग सीखो। क्या नाम है तुम लोगों का? अच्छा इसमें गलत किया, आ, चलो देख लेते हैं, फिर से लगा लेते हैं। अगर तुम कह रहे हो गलत किया तो मैं फिर से लगा लेते हैं भाई, हो सकता है कहीं वैल्यू वैल्यू पुटिंग में गड़बड़ हो गया हो, चलो फिर से लगा लेते हैं इसको, है ना। देखो म्यू का वैल्यू यहाँ पे कितना है, four pi into ten की पावर सेवन है, फोर पाई इंटू टेन की पावर सेवन। आई का वैल्यू कितना है, पांच एम्पियर, और ना। आई का वैल्यू कितना है, पाँच एम्पियर, और दो हो जाएगा। आर का वैल्यू कितना है यहाँ पे, टेन इंटू टेन के पावर माइनस टू है। सच में गलत किया था यार मैंने, चलो चलो कोई नहीं, अब कुछ नहीं करना, ठीक है। देखो ये इससे कट जाएगा, ठीक है, है ना, और ये इससे कट जाएगा, यहाँ पे दो आ जाएगा, ठीक है। देखो यहाँ पे हो जाएगा टू पाई, है ना, है ना, टू पाई हो जाएगा, और देखो अपान दस के दस रहेगा, ठीक है, टू पाई हो जाएगा इंटू टेन के पावर माइनस फाइव हो जाएगा, ठीक कटेगा तो माइनस फाइव बचेगा। इसको आगे सॉल्व करोगे, है ना, आगे सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा, ध्यान देना, इंटू यहाँ पे पाँच बचा रहेगा, ठीक है। देखो दो, अब देखो यहाँ पे ये काटोगे ना वो तो हो जाएगा दो से पाँच और ये दस कटेगा, यहाँ पे पाई इंटू टेन के पावर माइनस फाइव आएगा आंसर। थोड़ा सा मेरे से गलती हुई थी ना, इतना टेस्ला आएगा, गुणा भाग में गलती हो जाती है, गुणा भाग में गलती हो जाते हैं, है ना। अब क्या करेंगे, सॉरी इसके लिए माफ करना, मैंने जल्दी जल्दी में कर दिया गुणा, मैंने वैल्यू गलत लिखा था, ये गलत हुआ, है ना। थैंक यू बताने के लिए किसने बताया था मुझे, नाम भी भूल गया मैं उसका, बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने भी बताया, जिन्होंने बताया उसके लिए धन्यवाद, ठीक है। हो गया गलती, चलो इसमें तो सही है ना, इसे तो होमवर्क है, और ये इस इसमें तो गुणा भाग सही किया है हम लोग ना, टेन का वैल्यू रखें, आर का वैल्यू और आई का, आई का वैल्यू एक एम्पियर यहाँ पे रखें, सही है, चलो इसमें सही है, बिल्कुल टाइम देते हैं ना। ये आप फार्मूला आप सभी लोग नोट कर लीजिए और कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करिए इस फार्मूले को, ठीक है। ये फार्मूला बहुत जरूरी है आप लोगों को, ना, नोट करो सभी लोग इस फार्मूले को। इसको क्या लिखते हैं, इसको इस तरह से लिखते हैं हम लोग कि आ, किसी कुंडली के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को लिखते हैं, किसी कुंडली की चुंबकीय, यानी कुंडली के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कितनी होती है तो निकालो। सर क्वेश्चन कैसे पूछता है इस पे, ये मुझे दिखा दो बस। इस पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो कभी-कभी पूछेगा तो चार ऑप्शन दे देगा, तो आपको ये बताना होगा।
लेकिन क्वेश्चन पूछेगा तो इस तरह से क्वेश्चन पूछेगा, एक समतल कुंडली जिसमें सौ फेरे हैं, यानी आप लिखते रहो क्या क्या है, यानी फेरों की संख्या, यानी दे रखा है एन, फेरों की संख्या एन कितना है, सौ है, ठीक है। त्रिज्या क्या है इसका, त्रिज्या यानी आर का वैल्यू तीन सेंटीमीटर, ठीक है। त्रिज्या आर का वैल्यू कितना भाई, त्रिज्या आर का वैल्यू है तीन सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर, ठीक है, है ना। कुंडली में दो, दो एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, आई का वैल्यू कितना है, दो एम्पियर की धारा प्रवाहित, कुंडली में दो एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, तो कुंडली से चार, चार सेंटीमीटर दूरी पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कितनी होगी, यानी आर, आर का वैल्यू मतलब यस चार सेंटीमीटर दूरी, मतलब कुंडली से एस की दूरी कितना है, चार सेंटीमीटर में चुंबकीय मतलब धारा, मतलब कुंडली से चार सेंटीमीटर दूरी पे क्या चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बतानी है। देखो ये सेंटीमीटर में, इसको मीटर में चेंज करेंगे, टेन डी पावर माइनस टू से गुणा करेंगे, three into ten D power minus two metre हो जाएगा। और ये सेंटीमीटर में, इसको मीटर में चेंज करेंगे तो ये होगा चार into ten D power minus two metre हो जाएगा, ठीक है। ये मीटर में चेंज कर दिया, मीटर में चेंज कर दिया, ये सभी का सभी का वैल्यू है। आपको मैंने बताया कि कुंडली के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कैसे पता, देखो जहां पे ये अक्ष शब्द आएगा वहां पे समझ लेना अक्ष पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। ये अक्ष शब्द आ गया ना, कभी भी क्वेश्चन में अक्ष शब्द आए तो सुना अक्ष पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। यहाँ पे शब्द अक्ष आया तो अक्ष पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता आपको ज्ञात करनी है, बात समझ लेना, ठीक है। अब बात समझना सभी, क्या करना है, बहुत आसान काम करना है। ये फार्मूला जो हमने निकाला इसी फार्मूले में वैल्यू रखना है। बी इक्वल टू फार्मूला क्या है बताओ, देख के बताओ आप लोग, देख के बताओ, लिखो कमेंट बॉक्स में, mu N I R square, mu N I R square upon क्या नीचे two R square X square power तीन बटे two R square plus X square power तीन बटे दो। अब कुछ नहीं करना है, अब कुछ नहीं करना है, अब एक ही काम करना है, बस सबका वैल्यू इसमें कमेंट करना है, है ना। आपको सबको, जैसे म्यू का वैल्यू कितना होता है, फोर पाई इंटू टेन के पावर माइनस सेवन होता है, ये वैल्यू रखना है यहाँ पे, चलो रखो सबका वैल्यू रखो, रखो वैल्यू यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा, बी इक्वल टू क्या हो जाएगा बताओ, म्यू का वैल्यू फोर पाई इंटू टेन के पावर माइनस सेवन, म्यू का वैल्यू सेवन हो जाएगा, म्यू का वैल्यू हो जाएगा। एन का वैल्यू कितना है यहाँ पे, एन का वैल्यू सौ है इंटू आर का वैल्यू कितना, आई का वैल्यू कितना, आई का वैल्यू दो है इंटू आर का वैल्यू कितना है, आर का वैल्यू कितना है थ्री इंटू टेन के पावर माइनस टू, टू का स्क्वायर है, आर का वैल्यू हो जाएगा ना अपा दो, इतना खतरनाक गुणा कौन करेगा, आर का वैल्यू थ्री इंटू टेन के power minus two square plus X का वैल्यू कितना भाई चार, चार इंटू टेन के पावर माइनस टू का स्क्वायर के पावर तीन बटे दो, ये आपका वैल्यू है। अब इसको गुणा भाग आपका करना काम है।
ये गुणा भाग करना आपका काम है। हाँ सौ हो गया एन का मान, बहुत बढ़िया, ठीक है। यहाँ पे लिखा है सौ फेरे हैं, ये फेरे जहाँ पे शब्द आए तो इतना समझ लेना कि ये एन का वैल्यू दे रखा है, एन का वैल्यू दे रखा है। और कभी पे यच अच्छा है तो यच पे चुंबकीय क्षेत्र के लिए यही फार्मूला लगाना है, है ना। अब आपको क्या करना है, इसका गुणा भाग करना है, करके आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में डॉट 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 टेस्ला लिख देना, मतलब डॉट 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 टेस्ला मत लिख देना, जो भी आंसर आएगा उसको लिख देना। और इस टाइप से क्वेश्चन आपके एग्जाम में इससे पूछा जाता है, किसी कुंडली के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का ये फार्मूला होता है। इस पे क्वेश्चन बहुत कम पूछे जाते हैं, जो क्वेश्चन पूछा जाता है आपका इस पे क्वेश्चन, इन दोनों पे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। और एक क्वेश्चन मैं आप सभी लोगों के लिए थोड़ा सा डेमो के तौर पे देना चाहूंगा। एक तो ये क्वेश्चन होमवर्क है आपके लिए, है ना, ये वाला इसको करना है आपको। दूसरा क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए होमवर्क ये देना चाहूंगा, इसको जरूर ट्राई करना, है ना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, नहीं आएगा तो मैं आप लोगों को आगे बता दूंगा, लेकिन ट्राई करके मुझे जरूर बताओ कमेंट बॉक्स में इसका आंसर, ठीक है। तो चला जाए आगे, बताओ अब आगे चला जाए। अब हम लोग एक छोटा सा टॉपिक है, कभी कभी क्वेश्चन बनता है उसको देख लेते हैं, फिर उसके बाद बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक की ओर चलेंगे, बहुत बार क्वेश्चन जहां से बनता है, ठीक है। छोटा सा टॉपिक है, किसी त्रिज्य खंड के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। लिखना सभी लोग, किसी त्रिज्य खंड के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, किसी त्रिज्य खंड के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। देखो त्रिज्य खंड क्या होता है, ध्यान देना, यह आपका पूरा वृत्त है, यह आपका क्या है, पूरा वृत्त है, यह आपका पूरा वृत्त है। लेकिन अगर हम इस वृत्त को आधा, इस पूरे वृत्त का चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता आपको मैंने बताया था, क्या आप लोग कष्ट करोगे मेरे लिए एक काम? किसी भी वृत्त के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का जो फार्मूला मैंने आपको बताया था, कुछ समय पहले बताया था, अगर इसमें आई धारा प्रवाहित हुई, इसकी त्रिज्या आर है, तो जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला होता है, क्या नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो आप लोग? याद है इतना आपको? किसी वृत्ताकार कुंडली के कारण चुंबकीय यदि उसकी त्रिज्या आर हो, धारा आई प्रवाहित हो रही, लिख सकते हो क्या आप लोग? नहीं लिख सकते हो? लिख सकते हो तो जरूर बताओ लिखकर आप लोग ना, ठीक है। लिख सकते हो तो बताओ भाई, लिख सकते हो तो बताओ, याद है दिमाग में कहीं पड़ा हुआ है, है ना, दिल के कहीं कोने में पड़ा हुआ है, किसी वृत्ताकार कुंडली के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता यदि उसकी त्रिज्या आर हो, धारा आई प्रवाहित हो रही हो, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। फिर मैं त्रिज्य खंड के बारे में बात करता हूँ। बहुत अच्छा, काफी लोगों के दिल में पड़ा हुआ बात। तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, बी इक्वल टू होती है mu naught I upon two R. बहुत बढ़िया, आप लोगों ने सही सही बताया, इसके लिए मैं आपको दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं।
दिल से शुक्रिया शुक्रिया और शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। लेकिन बात यहाँ पे त्रिज्यखंड की हो रही है, त्रिज्यखंड की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? त्रिज्यखंड की बात हो रही है। अब त्रिज्यखंड होता क्या है? शुक्रिया शुक्रिया, है ना। त्रिज्यखंड क्या होता है? देखो मैं त्रिज्यखंड के लिए फिर से वृत्त बना रहा हूं। यह आपका वृत्त है। इस वृत्त क्या केंद्र, ये केंद्र क्या है? ये केंद्र ओ है। और ये के जो केंद्र ओ है ना, इस केंद्र ओ से, इस केंद्र ओ से देखो इसकी, इस वृत्त की त्रिज्या मान लेते हैं आर है, और इसका छोटा सा भाग लेते हैं, ये त्रिज्या क्या कैपिटल आर है, और इसका छोटा से भाग लेते हैं, ये छोटा वाला भाग क्या लेते हैं यहाँ पे, ये छोटा वाला भाग, छोटा वाला भाग लेते हैं, ये छोटा वाला भाग लेते हैं, ये छोटा वाला भाग लेते हैं, है? छोटा वाला भाग। और ये जो छोटा वाला भाग है ना, ये केंद्र पे जो कोण बना रहा है, केंद्र पे जो कोण बना रहा है, केंद्र पे जो कोण बना रहा है, ये अल्फा कोण बना रहा है, अल्फा कोण बना रहा है। छोटा वाला भाग है जो केंद्र पे कोण बना रहा है, ये क्या बना रहा है? अल्फा वाला बना रहा है। देखो भाई, एक मेरे बहुत प्यारे स्टूडेंट हैं और मैं बताते हुए मुझे थोड़ी सी भी शर्म नहीं आ रही है, वो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान किसी वृत्त का ये लिख रहे हैं, mu naught upon four phi two I upon R. मारो मुझे, मारो यार, मारो मुझे, मारो यार, ऐसे बच्चों को कहाँ से भगवान पैदा कर। सब कहानी हो गई, सब पे हमने क्वेश्चन कर लिया, एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन कर लिया, बीसों बार मैंने बोल दिया, लेकिन अभी भी उनका कमेंट ये आ रहा है। ऐसे बच्चों को मैं एक सलाह देना चाहूंगा, बादाम खाओ, बादाम खाओ सुबह में उठ के। बादाम नहीं हो पाता सर, बादाम नहीं खा, ऐसे नहीं होता, आप पैसा भेज दो। अगर आपका ये जवाब आ रहा है उधर से, तो मैं आपसे कह रहा हूं बादाम नहीं खा सकते तो मिर्ची खाओ, मिर्ची खाओ, हरा मिर्चा तो मिल जाएगा ना, उतना तो ले ही सकते हो। नहीं होगा तो गांव में कोई होगा उसे चुरा, पेड़ से चुरा लेना, तोड़ लेना, है ना, तब आ जाएगा। अभी आप लोगों को मिर्ची खाने की जरूरत है, है ना, मिर्ची खाने की जरूरत है। जो ये कमेंट कर रहा है उसका नाम मैं नहीं लूंगा, नहीं तो उनका बेइज्जती हो जाएगी क्लास। वो समझ गया कौन है। मिर्ची खाओ, मेरे तरफ से सलाह है कि दो मिर्ची अभी अभी तुरंत मुंह में खा लो, है ना। ये देखो भाई, ये अल्फा कोण बना रहा है, ठीक है। ये पूरा कोण बनाने का, यहाँ पे ये पूरा कोण जो होता है किसी वृत्त के अंदर पूरा कोण 360 अंश होता है, पूरा कोण 360 अंश होता है। लेकिन यहाँ पे ये केवल अल्फा कोण बना रहा है। अगर केवल अल्फा कोण बनाए तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला क्या होता है, ये होता है, ध्यान देना, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी इक्वल टू होता है म्यू नॉट अपान फोर।
ध्यान रखना, mu naught upon four pi I upon A, A इसकी क्या है, आई अपान ए, यहाँ पे ए ना लिख के मैं आर लिखता हूँ, इसकी त्रिज्या आर हो जाएगी, और यहाँ पे अल्फा हो जाएगा, त्रिज्या यहाँ पे I upon A into alpha हो जाएगा, ये आपका फार्मूला बनेगा। सर ये फार्मूला का मुझे नहीं समझ में आया, हम कैसे इसका यूज करें ये बताइए आप मुझे। मैं कहूँगा थोड़ा सब्र रख बाबू, अभी तो मैंने पूरा नहीं बताया इसके बारे में, अभी तो मैं फार्मूला बताया, अभी तो मैं इसका फार्मूला बताया ना, पूरा नहीं बताया। अभी देखो पहले हम इसके बारे में बात करने से पहले हम आप सभी लोगों को इसके बारे में एक दो क्वेश्चंस कराने जाते हैं, क्वेश्चन दिखाना चाहता हूं, क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है। तो क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है, इस तरह से क्वेश्चन पूछा। ऐसा एक त्रिज्यखंड है, इस त्रिज्यखंड के ये यहाँ पे अल्फा कोण, अल्फा के यहाँ, यहाँ मान लो साठ अंश का कोण बना रहा है, ये साठ अंश का, ये साठ अंश का कोण बना रहा है। तो आपको, तो आपको क्या बताना है इस, और इसमें मान लो यहाँ पे आई एम्पेयर की धारा प्रवाहित हो रही है और इसकी त्रिज्या आर है, तो आपको इसके कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता इस बिंदु ओ पे बतानी है। ऐसा क्वेश्चन बनता है, इस तरह से फिगर बना के पूछ देगा। साठ अंश का कोण बना रहा है और आई धारा प्रवाहित हो रही है, त्रिज्या इसका आर है और इस बिंदु ओ पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी। ये तो अल्फा ए कोण है, अल्फा ए कोण है। अब आपको अगर आपके दिमाग में आ रहा है कि आपके दिमाग में आ रहा है कि सर जी हमने आपने तो फार्मूला बता दिया यहाँ पे कि बी इज इक्वल टू होता है mu naught upon four pi, mu naught upon four pi I upon R, I upon R alpha होता है, और अल्फा का कोण मैं सीधे सीधे यहाँ पे रख दूँगा साठ और आंसर आ जाएगा। आप अगर दिमाग में ऐसा सोच रहे हैं यहाँ पे साठ रखते ही आंसर आ जाएगा, तो आप गलत सोच रहे हैं और ये आंसर गलत। अल्फा का वैल्यू यहाँ पे साठ है सर, साठ का वैल्यू रखेंगे तो आ जाएगा। ये सोच रहे हैं आप तो गलत सोच रहे हैं, और ऐसा सोचना गुनाह है, पाप है, और इसकी सजा मैं देता हूं। अगर आपने ऐसा सोचा है तो इसकी सजा बहुत आसान है, अपने मोबाइल को एक गुनगुने पानी में डाल के बाहर निकाल, ये आपके लिए सजा है, ठीक है। ये आपने गलत सोचा, ये आपने गलत सोचा है, यह आपने गलत सोचा है, ऐसा नहीं सोचना चाहिए था, बहुत गलती गलती किया आपने। क्योंकि यहाँ पे जो अल्फा का वैल्यू होता है, ये अल्फा का वैल्यू हम लोग रेडियन में रखते हैं। कितना? रेडियन में।
रेडियन में अल्फा का मान रेडियम, रेडियन में अल्फा का मान मतलब सर जी रेडियम कैसे निकालते हैं मैं बता रहा हूँ, रेडियन कैसे निकालते हैं। हर कहीं पे आपको रेडियन का मतलब होता है 180, 180 अंश में पाई रेडियन होता है, है ना। अगर तो एक, एक अंश में कितना रेडियन हो जाएगा बताओ, एक अंश में कितना रेडियन हो जाएगा, पाई बटे 180 रेडियन हो। अगर कहीं पे आपको 60 अंश का कोण देता है, 60 अंश का कोण देता है, इसको रेडियन में चेंज करना है, बहुत आसान काम है, है ना। देखो 60 में गुणा कर दो पाई बटे 180 का, जैसे गुणा करोगे वैसे ही वैल्यू आ जाएगा कितना, पाई बटे तीन, छत्तीस का एक सौ अस्सी पाई बटे तीन। तो यहाँ पे इसका अल्फा का वैल्यू 60 रखने पे पाई बटे तीन आ। अगर कहीं पे मान लो 30 अंश कोण बताता है कि मुझे 30 अंश है, इसको रेडियन में चेंज करो, तो 30 का गुणा करेंगे पाई बटे 180 में, तो यहाँ पे है ना कट जाएगा, तो यहाँ पे पाई बटे छह आया, यहाँ पे अल्फा का वैल्यू पाई बटे छह हो जाएगा। और कहीं पे मान लो, कहीं पे मान लो, कहीं पे मान लो आपके दिमाग में आया कि सर 90 अंश का बता दो कि पाई रेडियन में वैल्यू कितना होता है, 90 में गुणा करेंगे पाई बटे 180 का, तो इसका वैल्यू आ जाएगा रेडियन में 90 दूनी 180 पाई बटे टू आ जाएगा। ये आसान काम होता है, किसी को रेडियन में चेंज करने के लिए पाई बटे 180 का गुणा किया जाता है। और ये मैं कैसे लाया, समझने वाले समझ गए, इसको याद करने की जरूरत नहीं, ये हमने हल्का सा ट्रिक बता दिया। एक, एक अंश में पाई बटे एक सौ अस्सी रेडियन होता है, तो 60 अंश में 60 का गुणा करेंगे, 30 अंश में 30 का गुणा करेंगे, 90 अंश में 90 का गुणा करेंगे। यह आपके लिए बात थी। तब इस क्वेश्चन पे आते हैं। इस क्वेश्चन को लगाने के लिए यहाँ पे कोण कितना दिया है, यहाँ पे ये कोण कितना दिया है, यहाँ पे ये कोण दिया है सर कितना दिया है, 60 अंश दिया है। तो हम लोग ऐसे इसमें अल्फा का वैल्यू सीधे सीधे पुट करेंगे तो गलत हो जाएगा। 60 को हम लोग रेडियन में चेंज करेंगे, कैसे करेंगे, 60 इंटू पाई बटे एक सौ अस्सी करेंगे, एक सौ अस्सी करेंगे तो ये कट जाएगा, पाई बटे तीन आ जाएगा। और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी इक्वल का वैल्यू क्या होता है, mu naught upon four pi. ये फार्मूला जो मैंने बताया था, mu naught upon four pi I upon R, त्रिज्या तो आई हो गया, अपान आर हो जाएगा, और 60 का वैल्यू पाई बटे तीन रख देंगे, ठीक है। अल्फा का वैल्यू, और यहाँ पे क्या होता है अल्फा, यहाँ पे ये अल्फा का वैल्यू क्या रखेंगे, यहाँ पे अल्फा का ये वैल्यू पाई बटे, और इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का value mu naught upon four pi. देखो मैं ये चाहता हूं कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो, आई अपान आर पाई बटे तीन, ये आपका हो जाएगा, ये पाई से पाई कट जाएगा। आगे सॉल्व करोगे बी का वैल्यू आ जाएगा mu naught I upon R. देखो मैं आई अपान आर का वैल्यू नहीं रखा था इसलिए 12 ये आंसर, ये आपका क्या हो जाएगा आंसर आ जाएगा, ये आंसर हो जाएगा।
ये आंसर हो जाएगा, इतना आसान तरीके। अब मैं कुछ क्वेश्चन देना चाहता हूं, आपके सामने तीन क्वेश्चन दे रहा हूं, तीनों क्वेश्चन का मुझे जवाब चाहिए। एक क्वेश्चन ये है, एक क्वेश्चन ये है, ऐसे क्वेश्चन बनते हैं इसलिए मैं थोड़ा छोटा छोटा हाथ से बना दे रहा हूं क्वेश्चन। ये क्वेश्चन, और यहाँ पे ये कोड जो बना हुआ है, ये कोड आपका बना हुआ है कितना, ये कोड बना है तीस अंश। और दूसरा क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, फटाफट आंसर दीजिए। ये है, यहाँ पे इसके केंद्र पे जो कोण बना हुआ है, ये इसके केंद्र पे जो कोण बना हुआ है, ये कोण बना हुआ है पैंतालीस अंश। और ये एक और मैं क्वेश्चन देता हूं यहाँ पे, ये है आपका ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन, ठीक है। और यहाँ पे इस वृत्त के कारण ज्ञात करना है, सभी की त्रिज्या आर है, सभी की त्रिज्या कितना है, आर है, और सब में जो धारा मान लो आई प्रवाहित हो रही है, सब में जो धारा प्रवाहित हो रही है आई प्रवाहित। यहाँ पे एक वृत्त है, वृत्त का केंद्र ओ है, और ओ से इसकी त्रिज्या जो है, ये त्रिज्या क्या है, इसकी त्रिज्या जो है, इसकी त्रिज्या क्या है, आर है, और इसमें धारा जो प्रवाहित हो रही है आई धारा प्रवाहित हो रही है, इसमें जो धारा प्रवाहित हो रही है आई धारा प्रवाहित हो रही है। रख लेना मान, मैंने कहा कि आपकी आपकी मर्जी यार, mu naught upon four pi का मान रखो, चाहे किसी को उठा के रख दो वहां पे, हम क्या करें, वो तो मैंने आपको सिखाना, मैं सिखा दे रहा हूं, मुझे सिखाना है मैं सिखा दे रहा हूं, बस छोटी सी बात है। यह आपके सामने तीन क्वेश्चन है, और यहाँ पे जो कोड बन रहा है ये पूरा कोड बन रहा है, पूरा कोड कितना बनेगा 360 अंश। ये तीन क्वेश्चन आप लोगों के सामने, तीनों क्वेश्चन का वैल्यू निकालिए, तीनों क्वेश्चन का मान निकालिए। तो पहले वाले क्वेश्चन में सबसे पहले 30 अंश दिया है, तो इसको रेडियन में चेंज करेंगे, 30 इंटू पाई बटे 180 का करके इसको रेडियन में चेंज करेंगे, तो इसका वैल्यू आ जाएगा बहुत आसानी से, कितना आ जाएगा इसका वैल्यू, ये कट जाएगा तो ये पाई बटे सिक्स आ जाएगा। फार्मूला वही होगा, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता B equal to mu naught upon four pi, है ना, आई अपान आर रहेगा, और यहाँ पे अल्फा के यहाँ कोड के यहाँ पे अल्फा होता है, अल्फा के जगह पे हम लोग क्या रखे देंगे, अल्फा के जगह पे पाई बाई सिक्स रख देंगे, आंसर आ जाएगा। बाकी गुणा भाग आप कर लें। इस क्वेश्चन को सॉल्व करोगे तो बहुत आसानी से आप सॉल्व कर लोगे, कुछ नहीं करना। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता B equal to mu naught upon four pi, ठीक है, आई अपान आर होता है, और यहाँ पे जो अल्फा होगा इस अल्फा का वैल्यू रखना पड़ेगा, और अल्फा का वैल्यू यहाँ पे 45 है, लेकिन 45 रख नहीं सकते क्योंकि ये रेडियन में रखना है, तो हम लोग क्या करेंगे, 45 इंटू पाई बटे 180 से गुणा करेंगे, तो 45 चौक को 80 होता है, एक सौ पैंतालीस दूनी नब्बे और नब्बे दूनी एक सौ अस्सी, मतलब यहाँ पे पाई बटे चार आ जाएगा। तो यहाँ से ये अल्फा का वैल्यू कितना आ जाएगा, पाई बटे चार। बात कर लें यहाँ पे इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में भी यही फार्मूला लगाएंगे, बी इक्वल टू फार्मूला होता है mu naught upon four pi I upon R alpha होता है, और यहाँ पे ये जो अल्फा है ना, ये अल्फा का वैल्यू कितना है, 360 अंश।
इसका अल्फा का वैल्यू, अल्फा का वैल्यू कितना? 360 अंश। नहीं 360 अंश नहीं, इसको भी चेंज करेंगे रेडियन में, तो 360 में गुणा करेंगे कितना का, गुणा करेंगे कितना का बताओ, गुणा करेंगे हम लोग पाई बटे 180 का ना, तो आया कितना? 180 दूनी 360, यहाँ पे 2 पाई आएगा, ये अल्फा का वैल्यू आएगा। इस अल्फा का मान 2 पाई रखेंगे, अल्फा का मान यहाँ पे कितना रखेंगे, इस अल्फा का मान कितना रखेंगे भाई, इस अल्फा का मान है यहाँ पे 2 पाई रखेंगे। और रख देख लो, रख के देख लो, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता B is equal to mu naught upon four pi I upon R two pi, two pi से टू पाई कटेगा, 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 दो से दो कटेगा, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी इज इक्वल टू कितना आ जाएगा बताओ, mu naught upon two I, ये बात ठीक है। अब ये बताओ, ये बताओ ये फार्मूला किसका है, ये फार्मूला किसका आया है बताओ मुझे। ये फार्मूला भाई मेरे भाई सभी लोग मेरे भाई कमेंट करके बताना, ये फार्मूला तो वृत्ताकार चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान आया ना, है ना? ये फार्मूला जो आया है किसी चुं-, किसी वृत्ताकार चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान आया ना, मतलब ये जो फार्मूला आया है ये वृत्ताकार चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का ही मान है ना, है ना, है ना। सभी का आंसर फटाफट आ रहा है। ये जो फार्मूला आया है mu naught upon two I upon R, ये जो फार्मूला है इस वृत्ताकार चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला है ना, किसका है, इस वृत्ताकार चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला है ना, यानी किसी वृत्ताकार चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला यह होता है। आधा अधूरा की बात करेंगे तो ऐसा होता है। क्लियर है यहाँ पे सभी को? हाँ, mu naught upon four pi रख सकते हैं। क्लियर है? Yes sir, yes sir, yes sir, बहुत अच्छा, क्लियर है ना। तो इस टाइप के क्वेश्चन हो अगर जहाँ पे एंगल दिया हुआ हो तो आप कर लोगे, जहाँ पे एंगल दिया हो, जहाँ पे कोण दिया हो तो आप कर लोगे, कर लोगे कि नहीं कर लोगे ये बताओ मुझे आप सभी। कोई डाउट तो नहीं है इसमें किसी को ना? अब बताओ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे, अगर आप शुरुआत से पढ़ रहे हो तो डाउट नहीं होनी चाहिए। हम्म, क्लियर है ना? हालाँकि क्वेश्चन बहुत कम पूछे जाते हैं इस पे, आगे जो टॉपिक हम पढ़ाने जा रहे हैं उस पे बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इस पे क्वेश्चन बहुत कम पूछे जाते हैं, ना मात्रा के क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
है ना। क्वेश्चन बहुत कम पूछे जाते हैं, ना मात्र के क्वेश्चन इस पे पूछे जाते हैं, ठीक है। फिर भी मैंने बता दिया आपको, ये ना रहे कि क्वेश्चन पूछ रहे तो आप गलत करके आना, क्योंकि आप मेरे साथ पढ़ रहे हो तो एक एक क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन आपके होने चाहिए, या आपके अंदर की बात होनी चाहिए। और इसमें कुछ अलग से नहीं है, कुछ अलग चीजें नहीं है, सब चीजें वही हैं जो आपने किया है। बस आपको अगर ये अल्फा का वैल्यू मैंने निकालने सिखाया यहाँ पे कैसे निकाला जाता है, पाई बटे एक सौ अस्सी का गुणा करके, यहाँ पे कोड दिया हुआ है, बस पाई बटे एक सौ अस्सी का मान गुणा करके पाई बटे एक सौ अस्सी रख देना है। यहाँ पे कोड है, अल्फा का वैल्यू पाई बटे एक फोर रख देना है, रख के गुणा भाग कर लेना अपने से, रख के, रख के गुणा भाग कर लेना अपने से, हो जाएगा। यहाँ पे देखो अल्फा का वैल्यू चूंकि टू तीन सौ साठ डिग्री है तो 360 में अल्फा का वैल्यू टू पाई आ जाएगा, रख के गुणा भाग कर लेना अपने से। कुछ भी नहीं है आपको अलग से करना है, घर से कुछ ही नहीं लाना है। फिर भी डाउट है तो आपको पीछे का लेक्चर मतलब पीछे की जो क्लासेज है वो आपने सही से नहीं देखा है, गलती आप में है, कमी आप में है। अगर आपके अंदर से ये बात आ रही है कि सर मैं पीछे के क्लासेज को देखा नहीं है, रिवीजन नहीं किया है, पीछे क्लासेज मतलब जो शुरुआत से चार पांच घंटे, तीन चार घंटे जो भी हुआ है क्लास हो चुकी है, उसको ठीक से पढ़ा नहीं है आपने, ध्यान से देखा नहीं है, अचानक कूद गए क्लास में, तो दिक्कत तो होना ही है। इसमें हम क्या कर सकते हैं, तो हम कुछ नहीं कर सकते, माफ करिएगा। और मैं ही नहीं, कोई कुछ नहीं कर सकता, ना पढ़ो तो कुछ नहीं आएगा आपको। बात समझ में आई क्या? हाँ, बात समझ में आई कि नहीं बताओ? उड़ा देंगे, ये जवाब आ रहा है कमेंट बॉक्स, बहुत बढ़िया। तो अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आप सभी लोगों का, मैंने आपको बता दिया, वह क्या है, एम्पियर का परिपथीय नियम, सर्किट लॉ ऑफ एम्पियर ना, एम्पियर का परिपथीय नियम क्या होता है? एम्पियर का परिपथीय एक एक वैज्ञानिक थे एम्पियर, उन्होंने अपना एक नियम दिया जिसे हम लोग कहते हैं एम्पियर का परिपथीय नियम। उनके नियम के अनुसार क्या होता है, किसी भी बंद पृष्ठ के या कोई भी बंद पथ है, परिपथ के अनुदिश चुंबकीय क्षेत्र बी का जो रेखीय समाकलन होता है, कोई भी बंद पथ के अनुदिश चुंबकीय क्षेत्र बी का रेखीय समाकलन, चुंबकीय क्षेत्र बी का डीएल और ऐसा कोष्टक बना मतलब कि रेखीय समाकलन, और ये कोठरिया दिया गया है, इस तरह से गोला कर दिए, इसका मतलब बंद परिपथ है। मैं आपके सामने एक वायर है, वायर में धारा क्या प्रवाहित हो रही है, वायर में धारा आपकी आई प्रवाहित हो रही है। इस आई धारा प्रवाहित हो रही है तो इस आई धारा के कारण इस पथ के अनुदिश चुंबकीय क्षेत्र बी का रेखीय समाकलन जो होता है वह पथ में बहने वाली जो धारा आई होता है उसके म्यू नॉट गुना होता है। यह एम्पियर का परिपथी नियम, यानी किसी बंद परिपथ के पृष्ठ के अनुदिश चुंबकीय क्षेत्र बी का रेखीय समाकलन परिपथ में बहने वाली धारा आई का म्यू नॉट गुना होता है। परिपथ में बहने वाली धारा आई का कितना गुना, म्यू नॉट गुना होता है। यह आपका एम्पियर के परिपथी नियम का स्टेटमेंट है। बात समझ में आई? यह आपके एम्पियर के परिपथी नियम का स्टेटमेंट। तो फिर से एक बार स्टेटमेंट को समझना, किसी भी बंद परिपथ के अनुदिश चुंबकीय क्षेत्र बी का रेखीय समाकलन परिपथ में बहने वाली धारा आई का कितना नाट गुना होता है, म्यू नॉट गुना होता है। इस स्टेटमेंट को लिखते हैं, इस स्टेटमेंट को लिखते हैं, इस स्टेटमेंट को लिखते हैं। देखो स्टेटमेंट क्या है, किसी बंद, किसी बंद पथ या परिपथ के अनुदिश, अनुदिश चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र का, चुंबकीय क्षेत्र का रेखीय समाकलन जो होता है, रेखीय समाकलन, रेखीय समाकलन जो होता है, चुंबकीय क्षेत्र बी का रेखीय समाकलन का जो मान होता है, चुंबकीय क्षेत्र बी के रेखीय समाकलन का मान उस पथ में, उस, उस पथ से, उस पथ से, उस, उस पथ से घिरे पृष्ठ, घिरे पृष्ठ से गुजरने वाली धारा आई का कितना गुना, धारा आई का, का म्यू नॉट गुना होता है। यह आपका स्टेटमेंट हो गया। अब इस स्टेटमेंट को प्रूफ भी करेंगे हम लोग, प्रूफिंग भी पूछा जाता है। प्रश्न एग्जाम में कैसे पूछा जाता है मैं बता देता हूं, और होमवर्क ले लेना, इसको लिख कर प्रयास भी करना, मतलब खुद से लिखकर इस क्वेश्चन को ट्राई भी करना। क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है कि एम्पियर, एम्पियर का परिपथीय नियम लिखिए, लिखिए एम्पियर के परिपथी नियम लिखिए, एम्पियर का परिपथी नियम लिखिए तथा नियम लिखिए तथा उसका अनुप्रयोग लिखिए। यानी एम्पियर के परिपथी नियम लिखिए तथा इसका अनुप्रयोग लिखिए। इस टाइप से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनता है यहाँ से। तो एम्पियर का परिपथी नियम अगर आपके एग्जाम में पूछे तो आपको इतना ही लिखना है, आपको इतना ही लिखना है। किसी बंद पथ या परिपथ के अनुदिश चुंबकीय क्षेत्र बी का जो रेखीय समाकलन होता है, परिपथ में बहने वाली धारा आई का म्यू नॉट गुना होता है। आपको केवल इतना ही लिखना है, आपको केवल इतना ही लिखना है, इससे अधिक नहीं लिखना है, इससे अधिक नहीं लिखना है, है ना। लिख लीजिए सभी लोग, ठीक है। इसे फिर हम लोग आ, इस एम्पियर के परिपथी नियम का निगमन करेंगे, है ना, इसका सिद्ध भी करेंगे, है ना, इसका हम लोग प्रूफ भी करेंगे, ठीक है। चलो लिखते हैं, देखो कैसे प्रूफ करते हैं। देखो इसके प्रूफ करने के लिए हम लोग सबसे पहले मानते हैं कि कोई धारावाही चालक जिसमें आई धारा पड़ रही है, तो इस आई धारा वाली और इसके चारों तरफ एक पृष्ठ मानते हैं जिसकी त्रिज्या क्या है, जिसकी त्रिज्या हम लोग मान लेते हैं, इसकी त्रिज्या, इस पृष्ठ की त्रिज्या मान लेते हैं हम लोग, इस पृष्ठ की त्रिज्या कैपिटल आर है। इस पृष्ठ की त्रिज्या क्या है, इस पृष्ठ की त्रिज्या कैपिटल आर है। इस पृष्ठ की त्रिज्या क्या है, कैपिटल आर है। इस पृष्ठ की त्रिज्या कैपिटल आर है। चित्र बना के लिखना है, चित्र बना के नहीं लिखोगे तो चीजें नहीं समझ में आएँगी। इस पृष्ठ की त्रिज्या कैपिटल आर है, है ना। इस पृष्ठ की त्रिज्या क्या है, कैपिटल आर है। इस पृष्ठ की त्रिज्या क्या है भाई, कैपिटल आर है, ठीक है। इस पृष्ठ की त्रिज्या कैपिटल आर है और इसका केंद्र जो है ये केंद्र ओ है और इसमें आई धारा प्रवाहित हो रही है। केंद्र ओ है और इसमें आई धारा प्रवाहित हो रही है और पृष्ठ से, पृष्ठ से ये कैपिटल आर दूरी पर एक बिंदु है यहाँ पे, इस बिंदु ए पर आपको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान ज्ञात करनी है ना। इस धारावाही चालक का इस बिंदु ए पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का मान आपको ज्ञात करना है। तो बताओ जरा बायोसेवर्ट के नियम से यदि किसी, ये वृत्ताकार चालक हो गया ना एक तरह से, ये वृत्त के नुमा हो गया है ना, ये वृत्त के नुमा हो गया, ये तो वृत्त हो गया ना एक तरह से, है ना, ये वृत्त हो गया आपके सामने। तो बायोसेवर्ट के नियम से जरा बताना सभी लोग मुझे कि इसकी त्रिज्या आर हो और इसमें आई धारा प्रवाहित हो रही तो ये बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान क्या हो जाएगा, बताना, है ना, बताना जरा सभी लोग। तो वृत्ताकार लिखना सभी लोग यहाँ पे, वृत्ताकार।
है ना, पथ जिसकी त्रिज्या क्या हो, जिसकी त्रिज्या कैपिटल आर हो, जिसकी त्रिज्या क्या है, कैपिटल आर है, वृत्ताकार पथ है जिसकी त्रिज्या कैपिटल आर है, है ना, के कारण, के कारण ए बिंदु पर, ए बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, एक ए बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। चलो ए बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र, बिल्कुल बहुत अच्छा आ रहा है, mu naught I upon two pi R, बहुत अच्छा जिसका भी आंसर आ रहा है, बिल्कुल क्या होगा बायोसेवर्ट के नियम से, है ना, बायोसेवर्ट के नियम से, अरे यार ये क्या हो रहा है, है ना, बायोसेवर्ट के नियम से क्या हो जाएगा, बायोसेवर्ट के नियम से चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, mu naught I upon two pi capital R, ये चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता हो जाएगी, mu naught I upon two pi capital R, ये बायोसेवर्ट के नियम से ये चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता हो जाएगी। लेकिन हमें इससे नहीं मतलब, हमने अभी एम्पियर का नियम क्या पढ़ा, एम्पियर का नियम यह पढ़ा कि बंद पथ, ये भी एक तरह से क्या है यहाँ पे एक बंद पथ ही है ना, बंद पथ के अनुदिश चुंबकीय क्षेत्र बी का रेखीय समाकलन क्या, इसमें बहने वाला धारा आई का म्यू नॉट गुना होता है। तो यहाँ पे हम लोग एम्पियर का परिपथीय नियम लगाएँगे, लिखेंगे यहाँ पर एम्पियर, एम्पियर के परिपथी, परिपथीय नियम से, नियम से, एम्पियर के परिपथी नियम से हम लोग लिखेंगे यहाँ पर क्या लिखेंगे, चुंबकीय क्षेत्र बी का जो है रेखीय समाकलन बी डॉट डीएल, रेखीय समाकलन इसमें बहने वाला धारा आई का ना, ये चुंबकीय क्षेत्र बी का रेखीय समाकलन करेंगे, बी डॉट डीएल करेंगे। एक चीज जो कि आपको कक्षा 10 में पढ़ाया गया था वह क्या है कि A dot B, A dot B कहीं पे होता तो इसका मतलब ए बी कॉस थीटा होता है, और ए क्रॉस बी कहीं पे होता तो इसका मतलब ए बी साइन थीटा होता है। ये कक्षा 10 में आपको ये चीज बताई गई थी, पढ़ाई गई थी, आप भूल गए हो तो आपकी गलती है। तो यहाँ पे क्या है, ए बी डॉट डीएल है, इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा बताओ मेरे भाइयों, बी डीएल कॉस थीटा हो जाएगा। अरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करो यार, यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी डीएल कॉस थीटा हो जाएगा। मेरी बात यहाँ से आगे की ओर बढ़ाते हम लोग, बात यहाँ पे ये बढ़ाते कि यहाँ पे थीटा इज इक्वल टू क्या होगा, यहाँ पे theta is equal to zero होगा। क्यों? क्योंकि बी तथा डीएल दोनों की दिशा क्या है, दोनों की दिशा समान है, इसलिए B theta is equal to यहाँ पे जीरो हो जाएगा। और कास थीटा का मान कितना होता है, कास जीरो का मान कितना होता है भाई, कास जीरो का मान एक होता है। तो यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र बी का मान क्या हो जाएगा बताओ, समाकलन बी डी एल कास जीरो के यहाँ पे वन रख देते हैं, तो चुंबकीय क्षेत्र बी का मान समाकलन बी डी एल हो जाएगा, समाकलन बी डी एल हो जाएगा। इस बात से सभी लोग सहमत हो कि नहीं? अरे हाँ या ना बोलो ना मेरे भाइयों। समाकलन बी डी एल हो जाएगा, कास जीरो का मान एक होता है, समाकलन बी डी एल हो जाएगा। अब इस चीज को मैं और आगे बढ़ाता हूं, बातों को आगे बढ़ाना मेरा काम है और आगे बढ़ाते हुए चीजों को हम लोग लिखते हैं, ठीक है। देखो भाई, समाकलन बी डी एल, समाकलन क्या है, समाकलन बी डी एल है। और मैं आपको इससे पहले भी बता दिया था, अभी भी मैं बता दे रहा हूं। समाकलन यहां से फिर से करेंगे, बी को बाहर करेंगे, समाकलन डीएल। अब समय आ गया है कि बायोलॉजी वाले एक बार आंख कान सब बंद कर लें, जो मैं बता रहा हूं उसे रट लें, बाकी मैथ वालों को पता चल जाएगा जब समाकलन पढ़ेंगे। देखो कोई भी वृत्त होता है ना, है ना, कोई भी वृत्त होता है, इसमें हमने क्या लिया है, छोटा सा भाग डीएल लिया है, इतना सा भाग डीएल लिया है, है ना। और मुझे पूरा वृत्त का चाहिए, पूरे वृत्त का चाहने का मतलब ये पूरा भाग चाहिए, इस तरह से पूरा भाग चाहिए। पूरा भाग क्या होता है, ये पूरे भाग को वृत्त का परिधि कहते हैं। अगर समाकलन डीएल जो हो जाता है, कहीं पे भी समाकलन डीएल होता है, इसका मतलब होता है कि पूरा संपूर्ण वृत्त, संपूर्ण, संपूर्ण वृत्त, संपूर्ण वृत्त का मतलब होता है, संपूर्ण वृत्त का मतलब क्या होता है, संपूर्ण वृत्त का मतलब होता है परिधि, परिधि, परिधि। अब परिधि का मान क्या होता है, मतलब बताओ, टू पाई आर होता है। तो समाकलन डीएल का मान टू पाई आर हो जाएगा। यहां पे लिखेंगे B two pi capital R, two pi capital R. ये बायोलॉजी वालों का समय आ चुका है कि उन्हें रट लेना चाहिए। मैथ वाले बच्चे क्या करें, इसे समझ लें। आगे आप लोगों को समाकलन पढ़ाया जाएगा मैथ में, तो और अच्छे से ये सब चीजें समझ में आएंगी, ठीक है, है ना। अगर पढ़ लिए हो तो अच्छी बात है, ठीक है। ये सब बी टू पाई आर हो जाएगा, है ना, है ना। बी का समाकलन नहीं होता क्योंकि बी एक कांस्टेंट होता है, नियतांक होता है, और नियतांक का कभी भी समाकलन नहीं होता है। तो यहां से, आ, है ना, यहां से इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, समाकलन बी डॉट डीएल का वैल्यू क्या आ जाएगा बताओ, टू पाई, क्या वैल्यू आएगा, B two pi capital R आएगा, B two pi capital R आएगा। और मैं अभी निकाले थे यहां पे इसे, इसे मैं कोठरिया दूं तो ठीक रहेगा।
यहां से हम लोगों ने पाया कि बी का मान mu naught upon I two pi R होता है। तो ये वैल्यू हम लोग बी का यहां पे रखेंगे ना, इसको समीकरण नंबर एक मान लो, समीकरण नंबर एक मान लो। तो यहां लिखेंगे समीकरण नंबर एक से, समीकरण नंबर एक से यहां पे लिखेंगे समाकलन B D L is equal to, यहां पे क्या होगा, समाकलन B D L is equal to क्या हो जाएगा, बी का मान mu naught I upon two pi R, ये होता है ना बी का मान, है ना। समीकरण नंबर एक से बी का मान यहाँ पे रखेंगे और यहाँ पे टू पाई आर. ये देखो मेरे सामने से तो दिख रहा है, पता ना आप लोगों को दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, है ना, मेरे सामने से दिख रहा है यहाँ पे टू पाई आर और ये भी टू पाई आर है, ये दोनों कट जाएंगे और आपके सामने बचेगा क्या, वही जो आपका एम्पियर का परिपथी नियम था, क्या, समाकलन B dot D L is equal to mu naught I बचेगा। समाकलन B dot D L is equal to mu naught I बचेगा, यह आपके सामने बचेगा। यह आपका हेंस प्रूफ, प्रूफ हो चुका है। हमने क्या किया, जो आपको पहले पढ़ाया था वही सिर्फ चीज यूज किया। एक बार फिर से रिपीट करते हैं, B is equal to mu naught upon two pi R किसी वृत्त के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होती है, जो कि मैंने बायो सावर्ट के नियम में बहुत समय पहले आपको बता दिया था। कितने समय पहले बता दिया था आप लोगों को पता है। अब एम्पियर का परिपथी नियम समाकलन बी डॉट डीएल लिखेंगे, क्योंकि ए डॉट बी का मान होता है ए बी कॉस थीटा, जो कि बचपन में पढ़ाया जाता था जब आप लोग गोलियां खेलते थे, कंचे खेलते थे, क्लास को बंक करते थे, मजे लेते थे, ठीक है, तब पढ़ाया जाता था, इसलिए आप B B D L cos theta लिखेंगे। Theta is equal to zero लिखेंगे क्योंकि बी डी एल दोनों एक ही दिशा है, तो कास जीरो का मान एक हो जाएगा। बी डी एल समाकलन बी डी एल यहाँ पे बचेगा और समाकलन बी डी एल में से बी को कॉमन करेंगे, समाकलन डी एल बचेगा। और समाकलन डी एल का मतलब होता है संपूर्ण वृत्त, और संपूर्ण वृत्त का मतलब कोई भी वृत्त का परिधि होता है, और परिधि का मान होता है टू पाई आर, हमने टू पाई आर रख दिया। फिर हम मुझे याद आया कि हमने तो बी का मान निकाल रखा है यहाँ पे mu naught upon two pi R, तो यहाँ पे mu naught upon two pi R रख दिया, टू पाई आर से टू पाई आर कर दिया, B D L is equal to mu naught I आपका आंसर आ गया। यह आपका एम्पियर का परिपथी नियम है और यह प्रूफ हो चुका है। तो प्रूफ करने के लिए भी अगर आपके एग्जाम में दे तो आप कर लेना, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है, है ना, कम, ठीक है, इसे प्रूफ कर देना, ये प्रूफिंग में पूछता है, है ना। समाकलन B dot D L is equal to पांच आई नहीं होता है, म्यू नॉट आई होता है, कोई पांच आई लिख, म्यू नॉट आई, ये म्यू है, इसे mu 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 बोला जाता है, है ना। चलो आगे चला जाए।
दिशा, जिसको दिशा वाली बात आ रही है, देखो यहाँ पे बी डी एल जो है, ये मैं जो यहाँ से छोटा सा एक डीएल माने हैं, ये डीएल माने हैं ना, ये जो डीएल है आपका, इसकी दिशा जो है और यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा दोनों समान है, दोनों समान, इसके वजह से यहाँ पे थीटा का वैल्यू जीरो रखे, ठीक, ठीक है, म्यू नॉट आई, ठीक है, है ना। अब देखो एक दो चीज मैं नोट के रूप में लिखता हूं, लिख लेना सभी लोग, जरूरत पड़ती है। पहला नोट, पहला नोट क्या है, अगर आप लोगों के पास सौ पचास रुपए है तो उसको निकाल के लिखो उस पे और ऑनलाइन कर दो मेरे ऑफिशियल नंबर पर, ये बढ़िया रहेगा आप लोग। इसमें क्या होता है, जो एम्पियर का परिपथी नियम होता है, एम्पियर का परिपथी नियम होता है, यह किस पे यूज होता है, हमेशा बंद आकृति, बंद पृष्ठ के लिए ही आकृति होता है, खुले हुए में एम्पियर का परिपथी नियम नहीं आ, सही नहीं लागू होता है। जैसे आप लोग हो, बहुत काम ऐसे होते हैं जो बंद कमरे में करते हो, है ना, तो वो खुले में तो रोड पे नहीं कर सकते, है ना, तो वही बात, एम्पियर का परिपथी नियम बंद पृष्ठ के लिए, बंद आकृति के लिए ही सत्य है। लिखना सभी लोग, एम्पियर का परिपथीय, परिपथीय नियम बंद पृष्ठ के लिए, बंद पृष्ठ के लिए, के लिए लागू हो। पहला नियम हो गया। एम्पियर का परिपथी नियम जो होता है बंद पृष्ठ के लिए ही लागू होता है, खुले हुए पृष्ठ के लिए एम्पियर का परिपथी नियम लागू नहीं होता। दूसरी बात, दूसरी बात, यह गॉस के नियम के समान है। एम्पियर का परिपथी नियम एकदम गॉस के नियम के समान है ना? दूसरा नियम क्या है, यह गॉस के नियम के समान, ये गॉस के नियम के समान होता है। ये किसके नियम के समान होता है? गॉस के नियम के समान होता है। यह गॉस के नियम के समान होता है। आया बात समझे? ये दो दो नियम है आप सभी लोग। आगे चला जाए, बताओ हो गया यहाँ तक। अब देखो जो बोर्ड एग्जाम में जो एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है, एम्पियर का परिपथीय नियम लिखिए तथा उसका अनुप्रयोग लिखना होता है, अनुप्रयोग भी लिखना होता है, उसको उपयोग भी लिखना होता है। उपयोग कैसे लिखेंगे बताओ? इसका उपयोग भी लिखना है आप लोग, बताओ कैसे उपयोग लिखेंगे, बोलो। तो देखो अब हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, क्योंकि क्वेश्चन मैंने बताया इसका अनुप्रयोग भी लिखिए पूछता है, इसलिए मैं इसका अनुप्रयोग भी आपको बताने जा रहा हूं। तो हेडिंग डालेगा गॉस के नियम का, सॉरी एम्पियर के परिपथीय नियम का अनुप्रयोग है। एम्पियर के परिपथीय नियम का, ठीक है, पहला एम्पियर के परिपथीय नियम का अनुप्रयोग हो गया। ठीक है, देखो सबसे पहला अनुप्रयोग, मैं दो ही अनुप्रयोग बताऊंगा जिसमें से एक अनुप्रयोग को प्रूफ कराऊंगा, दूसरे अनुप्रयोग को मैं प्रूफ देखूंगा तो नहीं करवाऊंगा, नहीं कहोगे तो करवा दूंगा उसको भी, है ना, दोनों इंपॉर्टेंट है। ठीक है, एम्पियर के परिपथीय नियम का अनुप्रयोग, जिसमें पहला अनुप्रयोग क्या है? पहला अनुप्रयोग है कि किसी अनंत लंबाई के धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना। लिखना सभी लोग, अनंत लंबाई के धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय की तीव्रता करना, पहला अनुप्रयोग है। अच्छा जरा मुझे बताओ, अनंत लंबाई की कोई धारावाही चालक तार है जिसमें आई धारा प्रवाहित हो रही है, इसके कारण ए, ए, ए सेंटीमीटर दूरी पर कितना चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है, बताओ कितना चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होती है, बताओ मेरे भाई, कितना फार्मूला होता है इसका, फार्मूला क्या होता है? आप लोगों ने बायो-सावर्ट के नियम में है ना। आप लोग के बायोसेवर्ट के नियम में पढ़े हैं, बताओ कितना होता है? अरे बताओ मेरे भाइयों, पढ़े हो आप लोग बायोसेवर्ट के नियम में इसको बताओ। किसी अनंत लंबाई के धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान कितना होता है? हम्म, अनंत लंबाई के धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान। बहुत अच्छा, काफी लोग मुझे बता रहे हैं सर दो दो फार्मूला आपने लिखवाया था, चुंबकीय क्षेत्र B is equal to mu naught two I upon four pi R, ये बताया था आपने सर, है ना सर? आर नहीं, आपने ये बताया था, तो चलो मैं ये बता लिख देता सर, आपने ये भी बताया था B is equal to mu naught I upon two pi A, ये भी आपने बताया, बिल्कुल मैंने बताया था, सही बताया था, आप लोग भी सही बता रहे हो। अनंत लंबाई के किसी धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की मान यही होता है, आप लोग सही बता रहे हो, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को बताने के लिए। ठीक है, चलो अब मैं आपको बताता हूँ कैसे इसको प्रूफ करेंगे। चलो इसको प्रूफिंग करना है आपको। देखो हम लोग मानेंगे कि एक धारावाही चालक तार है, इस चालक तार के चे-, के चारों तरफ हम लोग क्या करेंगे, एक वृत्ताकार पृष्ठ मान लेते हैं ना, क्योंकि ये बंद पृष्ठ के लिए लागू होता है एम्पियर के परिपथी नियम, तो इसलिए यहाँ पे एक बंद पृष्ठ मानेंगे जिसकी त्रिज्या ए मानेंगे, ठीक है, है ना, जिसकी त्रिज्या क्या मानेंगे, ए मानेंगे, जिसकी त्रिज्या ए मानेंगे। तो देखो एम्पियर का परिपथी नियम लगाएँगे आप, लिखना है तो लिख दीजिए, लिखेंगे यहाँ पर एम्पियर के परिपथीय नियम। क्या एम्पियर के परिपथी नियम से हम यहाँ पे लिखेंगे तो क्या होगा बताओ मेरे भाई, बताओ क्या होगा एम्पियर के परिपथी नियम लगाएँगे तो यहाँ पे सिंपल वही काम होगा जो आपने सोच रखा है। क्या समाकलन B dot dl is equal to mu naught I, mu naught I आएगा। आपको पता है समाकलन B dot dl is equal to mu naught I आएगा, है ना। तो चलो ठीक है, समाकलन करते हैं, बी को बाहर निकालेंगे, समाकलन डीएल हो जाएगा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, म्यू नॉट आई। और आज, आज ही मैंने आपको बताया कि बायोलॉजी वाले डट लें, मैथ वाले समझ लें कि समाकलन डीएल का मतलब होता है संपूर्ण वृत्त जिसका परिधि, संपूर्ण वृत्त की परिधि जिसका मान होता है टू पाई आर। तो यहाँ पे समाकलन डीएल का मान क्या हो जाएगा, टू पाई आर हो जाएगा, is equal to mu naught I हो जाएगा, है ना। इसको आगे सॉल्व करोगे तो बहुत आसानी से ये प्रूफ हो जाता है, दांत चियार के बहुत आसानी से प्रूफ हो जाता है। चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू क्या हो जाएगा, चुंबकीय क्षेत्र B into two pi यहाँ पे आर नहीं रहेगा क्योंकि यहाँ पे त्रिज्या इसका ए है, इसलिए यहाँ पे ए रहेगा, यहाँ पे ए रहेगा, ठीक है, यहाँ पे ए रहेगा। Two pi A, two pi A is equal to mu naught I हो जाएगा। यहां से इसको सॉल्व करोगे तो बी का वैल्यू आ जाएगा क्या, mu naught I upon two pi. ये प्रूफ हो गया कि नहीं हो गया आपका? ये होता है ना, यही तो फार्मूला हम लोग निकाले थे किसी धारावाही चालक, अनंत लंबाई के धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, ये एम्पियर के परपति नियम से प्रूफ हो गया, एम्पियर के परपति नियम से प्रूफ हो गया। और एग्जाम में जो क्वेश्चन बनता है इस टाइप से बनता है कि एम्पियर का परपति नियम लिखिए तथा उसका अनुप्रयोग लिखिए। तो अनुप्रयोग में आपको इस तरह से प्रूफ करके लिखना होगा, इस तरह से आपको दिखाना होगा, तब आपको नंबर मिलेगा। क्लियर है कि नहीं क्लियर है ये मुझे बताओ, बताओ क्लियर है कि नहीं क्लियर है, बोलो, नोट कर लो सभी लोग इसे। तो आगे चलते हैं हम लोग, अब नेक्स्ट अनुप्रयोग पढ़ते हैं। तो अब हम लोग एम्पियर के परपथी नियम का दूसरा अनुप्रयोग पढ़ेंगे। अनुप्रयोग क्या है, ध्यान देना यहाँ पे, किसी धारावाही चालक के भीतर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, यह अनुप्रयोग है। किसी धारावाही चालक के, किसी धारावाही चालक के भीतर, भीतर किसी बिंदु, किसी बिंदु पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, नहीं, क्या धारावाही परिनालिका है, चालक नहीं है, परिनालिका है, परिनालिका, धारावाही, धारावाही परिनालिका के भीतर किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है यह हम लोग जानेंगे। किसी धारावाही परिनालिका के भीतर किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, देखो सबसे पहले हम लोग याद करते हैं, पता करते हैं कि परिनालिका होता क्या है। देखो ये कागज का एक प्लेट दिखाई दे रहा है आपको, इसको अगर हम लोग इस तरह से मोड़ दें, ऐसे मोड़ दें, ऐसे मोड़ के पो करें, वो नहीं करना है, मोड़ने के बाद ऐसे कर दें। और इसके ऊपर अगर हम वायर, तार जो होता है उसको लपेट दें, तार को राउंडिंग राउंडिंग कर दें, तो इसके बाद जो ये बनता है इसी को कहते हैं परिनालिका। और इसमें धारा प्रवाहित कर दें, धारावाही परिनालिका कहेंगे। तो यहाँ पे हमें जानना क्या है, यहाँ पे हमें जानना क्या है, हमें यहाँ पे जानना है किसी धारावाही परिनालिका के भीतर किसी बिंदु पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। देखो हम लोग बनाएंगे एकदम धारावाही परिनालिका, यहाँ पे ये आपका है, ये है आपका धारावाही परिनालिका। इस पे हम लोग क्या कर दें, इस पे हम लोग मान लो ये वायर जो है लपेट दिया हमने इस पे, बात समझ में आई, ये इस पे जो ये कलर वाला है ना, ये तार हमने इस पे क्या राउंडिंग कर दिया है, ठीक है, क्या कर दिया, राउंडिंग कर दिया है। इसमें ध्यान देना सभी लोग, यहाँ पे इस परिनालिका में क्या मानते हैं हम लोग, एक ऐसा इस तरह से आयताकार एक बिंदु मानते हैं, ठीक है सर। ऐसा क्यों, देखो मुझे प्रूफ करना है इसलिए मान रहे हैं, होता ना किसी को चोर प्रूफ करना होता तो हम लोग कुछ भी करके कर देते हैं ना, ऐसा कोई तर्क नहीं है इसका, ठीक है। मैं बताऊंगा ऐसा क्यों माना गया है, लेकिन पहले हम लोग एक परिनालिका में इस तरह से आयताकार है ना एक मान लेते हैं जिसकी भुजा आपका क्या है, ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, ये इसकी भुजा है, ठीक है। इसकी भुजा ए है, बी है और ये सी डी, ये इसकी भुजा है, ठीक है, है ना, ठीक है। और ये ए बी भुजा जो है परिनालिका के अंदर है, डी सी भुजा जो है परिनालिका के क्या है, बाहर है, डी ए जो भी है ना, ये, ये सी डी जो है, ये सी डी जो है, सी डी परिनालिका के काफी दूर स्थित है ना। और ये जो बी सी और ए डी जो भुजा है, ये लंबी भुजा है जो कि परिनालिका से लगा हुआ है ना। हम्म? आपके सामने ये दिखाई दे रहा है आप लोगों को, है ना। ये ए बी सी डी हमने बंद परिपथ इस परिनालिका के अंदर आगे डाले, ठीक है। अब इन सभी चीजों को लिखेंगे हम लोग। देखिए क्या है, यहाँ पे हमने क्या माना, हमने यहाँ पे माना, माना एक क्या है, माना एक धारावाही, धारावाही क्या है, परिनालिका है, एक धारावाही परिनालिका है, है ना, एक धारावाही परिनालिका है, एक धारावाही परिनालिका है जिसमें क्या है, जिसमें बंद जिसमें बंद पथ ए बी सी डी है, जिसमें बंद पथ ए बी सी डी है। ए बी क्या है? ए बी आपका परिनालिका, परि, देखो मैं जो बता रहा हूं ध्यान से सुनना, पहले जब तक मैं इसे कंप्लीट नहीं कर लूंगा तब तक आपको कोई कमेंट नहीं कमेंट बॉक्स में करना है और नहीं कोई पूछ, कोई प्रश्न पूछना है हमसे, जब तक कि मैं इसे पूरा कंप्लीट प्रूफ नहीं कर दूंगा। उससे पहले कोई पूछा तो मैं उसको क्या करूंगा, ब्लॉक कर दूंगा, क्योंकि वो पढ़ नहीं रहा है। जब पूरा पढ़ा दूंगा उसके बाद मैं कहूंगा कि भाई अब कोई दिक्कत तो नहीं है, कहीं परेशानी तो नहीं है, तब पूछना जो कोई दिक्कत कोई परेशानी होगी तो, ठीक है, है ना। बात समझ में आई? परिनालिका ए बी क्या है, ए बी क्या है, ए बी क्या है, परिनालिका, परिनालिका के अंदर है। हम लिख रहे हैं तो आप भी लिखो, अंदर। ए बी क्या है, ये परिनालिका के अंदर है, ठीक है। बीसी और सी डी, बीसी और डी ए जो भुजा है, है ना, बीसी और डी ए भुजा क्या है, परिनालिका की लंबी भुजा है ना। बीसी तथा डी ए लंबी भुजा, बीसी तथा डीए क्या है, लंबी भुजा है। और डीसी जो है परिनालिका के, परिनालिका, परिनालिका के बहुत दूर स्थित है, बहुत दूर स्थित, परिनालिका के बहुत दूर। ये डीए जो भुजा है ये सही, डीसी जो भुजा है ये वाला भुजा, ये वाला भुजा परिनालिका के बहुत दूर स्थित है। ये वाला भुजा क्या है, परिनालिका के बहुत दूर स्थित है, है ना, बहुत दूर स्थित है, ठीक है, है ना। इस प्रकार आ, ये डीए वाले भुजा पे चुंबकीय क्षेत्र का मान शून्य होगा, है ना। भाई परिनालिका खूब दूर स्थित है, इसलिए डीए वाले भुजा पर चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या शून्य होगा। क्यों शून्य होगा? क्योंकि ये परिनालिका के बहुत दूर स्थित है डीए वाला भुजा, डीसी, ये जो हरा वाला भुजा है, ये जो ग्रीन वाला भुजा है दिखाई दे रहा है, ये परिनालिका के बहुत दूर स्थित है, इसलिए डीसी पर क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र का मान, चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या होगा, शून्य होगा, शून्य होगा, शून्य होगा। डीए पर चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या होगा, शून्य होगा। बात समझ में आई यहां तक सभी को? अब देखो बहुत छोटी सी बात है, है ना। यहां पे लगाएंगे एम्पियर का परिपथीय नियम, एम्पियर के परिपथीय नियम से नियम से। एम्पियर के परिपथी नियम से हम लोग यहाँ पे लगाएँगे। एम्पियर का परिपथी नियम होता क्या है? एम्पियर का परिपथी नियम होता है है ना, समाकलन बी डॉट डीएल, समाकलन B dot DL is equal to mu naught I होता है। ये एम्पियर का परिपथी नियम होता है। समाकलन B dot DL is equal to mu naught I, ये एम्पियर का परिपथी नियम होता है। ये एम्पियर का परिपथी नियम होता है। ये लगाएँगे यहाँ। शुरुआत करते हैं एम्पियर का परिपथी नियम लगाने के लिए। देखो ध्यान देना, यहाँ पे जो मैं बता रहा हूं इस बात को ध्यान देना। देखो मैं आसान तरीके से लगाता हूं, एक काम करता हूं, इसको कॉपी कर देता हूं, ठीक है, यहाँ पे आ गया। यहाँ पे क्या करता हूं, इन सभी को मिटा देता हूं, ध्यान देना। देखो देखो एम्पियर के परिपथी नियम से समाकलन B dot DL is equal to क्या होगा। देखो ये जो परिपथ है इनका अलग अलग समाकलन निकालेंगे, यानी समाकलन ए से बी तक जाएँगे। देखो समाकलन क्या करेंगे, अरे भाई ऊपर हो जा, यहां समाकलन में क्या करेंगे, सबसे पहले ए से बी तक जाएँगे, फिर या ए से बी तक, या ए से बी तक जाएँगे, फिर बी से सी तक जाएँगे, फिर सी से डी तक जाएँगे, डी से ए तक जाएँगे। इस तरह से पूरे परिपथ का हम लोग समाकलन निकालेंगे। याद कर लेना। देखो यहां से थोड़ा सा मैथ वाले, बायो वाले बच्चे क्या करें, याद करना शुरू कर दें। ए से बी तक जाएँगे, बी डॉट डी एल हो जाए, फिर प्लस करेंगे, समाकलन करेंगे, बी से सी तक जाएँगे, बी से सी तक जाएँगे और यहाँ पे लिखेंगे, क्या लिखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे लिखेंगे बी डॉट डी एल लिखेंगे, फिर प्लस करेंगे, है ना, फिर समाकलन करेंगे, है ना, सी से डी तक जाएँगे और यहाँ पे फिर से लिखेंगे क्या, बी डॉट डी एल करेंगे, ठीक है, फिर प्लस करेंगे, है ना, है ना, फिर समाकलन करेंगे, डी से ए जाएँगे, डी से ए जाएँगे और यहाँ पे लिखेंगे क्या, यहाँ पे लिखेंगे बी डॉट डी एल। इन सभी को अलग अलग लिख देंगे। बात समझ में आई क्या, बात समझ में आई? इन सभी को अलग अलग लिख देंगे। मैंने आपको बताया ये डीसी पर चुंबकीय क्षेत्र का मान शून्य होगा क्योंकि ये बहुत दूर स्थित है, यहां से, यहां से बहुत दूर स्थित है। तो ये डीसी वाला कौन सा, ये वाला डीसी है।
डीसी वाला कौन है? ये डीसी आपका, इसका मान कट के शून्य हो जाए, जीरो के बराबर। बचेगा क्या? ए से बी, बी से सी और डी से ए बचेगा। इसमें भी ध्यान देना, कुछ लोग कटेंगे पटेंगे, अभी ध्यान देना, बात बहुत ध्यान से देखना, देखना जो ये भुजा ए बी है, ए डी है और बी सी है, ये इसके साथ 90 अंश का कोण बना रही है, चुंबकीय क्षेत्र के साथ क्या 90 अंश का कोण बना रही है। और मैंने आपको इससे पहले भी बताया था कि ए डॉट बी का मतलब होता है ए बी कॉस थीटा होता है और ए क्रॉस बी का मतलब होता है ए बी साइन थीटा होता है। अब देखो यहाँ पे हमें ए डॉट बी है इसलिए ए डॉट बी का लिखेंगे, है ना। तो देखो यहाँ पे क्या है, समाकलन बी डॉट डीएल है, इसको क्या लिखेंगे, समाकलन बी डीएल कॉस थीटा लिखेंगे। लेकिन अगर आप देखोगे यहाँ पे ये दोनों जो व्हाइट वाला, जिसको मैं व्हाइट कलर से रंग रहा हूं, ध्यान देना, जिसको मैं व्हाइट कलर से रंग रहा हूं, ये दोनों लाइन जो है चुंबकीय क्षेत्र है, देखो इसके साथ कितने अंश का कोण बना रही है, 90 अंश का कोण बना रही है ना, ये 90 अंश का कोण बना रही है, इसलिए यहाँ पर थीटा का वैल्यू 90 अंश हो जाएगा और कास थीटा, कास 90 का वैल्यू जीरो होता है, ये आपको पता है। इसलिए यहाँ पे समाकलन जो दोनों जो कौन, ए से डी का मान और बी से सी का मान, समाकलन क्या है यहाँ पे बताओ, डी से ए वाला, डी से ए का इज इक्वल टू समाकलन बी से सी वाला, इसका मान क्या होगा, जीरो होगा। क्यों? क्योंकि कास 90 का वैल्यू जीरो होता है। जीरो इसलिए आया क्योंकि ये चुंबकीय क्षेत्र के साथ 90 अंश का कोण बना रहा है। चुंबकीय क्षेत्र ये इसके कारण जो चुंबकीय क्षेत्र मैंने आपको अंगूठा का नियम बताया था उससे निकाल लेना, उसके साथ कितने अंश का कोण बना रहा है, 90 अंश का कोण बना रहा है। जब 90 अंश का कोण बनाता था चुंबकीय क्षेत्र का वैल्यू क्या, जीरो हो जाता है। तो इस तरीके से जो बचा खुचा है आपके सामने, ये भी जीरो हो गया और ये भी आपका, ये भी आपके सामने जीरो ही हो गया और ये भी आपके सामने जीरो हो गया, ये तीनों के तीनों जीरो होंगे। तो बचेगा क्या यहाँ पे, समाकलन B dot D L is equal to बचेगा क्या यहाँ पे आपके सामने, क्या बचेगा, समाकलन ए से बी, बी डॉट डीएल बचेगा, समाकलन ए से बी, बी डॉट डीएल बचेगा, ये आपके सामने बचेगा, बचेगा, यही बचेगा। ये क्यों जीरो होगा, क्योंकि ये बहुत दूर स्थित है, ये वाला इसलिए, ये सीडी वाला हरा वाला इसलिए जीरो होगा क्योंकि ये बहुत दूर स्थित है। यहां पे मैं ट्रिक के रूप में लिख देता हूं, नहीं तो बाद में आपको कंफ्यूजन होगा। ये इसलिए जीरो होगा क्योंकि बहुत दूर स्थित है और इतना दूरी है, दूरी पर है, बहुत दूरी पर है, इतना दूरी पर है कि यहां तक आते आते चुंबकीय क्षेत्र का मान शून्य हो जाता है, जीरो हो जाता है।
जीरो हो जाता है। ये बहुत दूर स्थित है और ये दोनों नब्बे अंश का कोण बना रहे हैं। जब नब्बे अंश का कोण बनाते हैं तो कास नब्बे का मान जीरो हो जाता है, इसलिए इन दोनों का मान जीरो हो गया है। अगर देखा जाए ये, ये आपका येलो वाला जो है ए से बी वाला, ये ए से बी वाला चुंबकीय क्षेत्र के साथ जीरो अंश का कोण बना रहे हैं, क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र का यही कोण है और इसका भी यही कोण है। तो यहाँ पे क्या होगा, है ना, ए बी जो है जीरो अंश का, ए बी क्या है, ए बी जो है शून्य अंश का कोण बना रहा है, ना, ये भी कितना शून्य अंश का कोण बना रहा है। तो कास यहाँ पे क्या हो जाएगा, कास यहाँ पे theta is equal to zero हो जाएगा, theta is equal to zero हो जाएगा और कास जीरो का मान होता है वन। तो इस समीकरण में, इसको समीकरण नंबर एक मानेंगे, समीकरण नंबर एक, तो समीकरण नंबर एक से, समीकरण नंबर एक से क्या हो जाएगा, समाकलन B dot D L is equal to, समाकलन B dot D L is equal to क्या हो जाएगा, समाकलन ए से बी तक का मान बी डी एल हो जाएगा। यहां तक क्लियर है सभी को, बताओ यहां तक क्लियर है? हाँ, यहां तक क्लियर है? जिसको नहीं समझ में आ रहा है बी डी एल क्या है भाई, पुराना लेक्चर जा, मतलब पीछे जाके देखे पढ़ ले, पहले पीछे का पढ़ लो भाई। जीरो कहां से आया भाई साहब, ये जीरो अंश का कोण बना रहा है। मैं कितना बार चिल्लाऊं कि ये चुंबकीय क्षेत्र के साथ जीरो अंश का कोण बना रहा है। तुम लोगों को जब दिशा निकालने बता रहा था तब कहीं कहां था दिमाग, कितना बार चिल्लाऊं कि ये 90 अंश का कोण बना रहा है, ये जीरो अंश, एबी वाला जीरो अंश का कोण बना रहा है। आकाश जीरो का मान एक होता है, आकाश 90 का मान जीरो होता है। बीडीएल क्या है कुछ लोग पूछ रहे हैं, तो बीडीएल जाके पीछे पढ़ो सभी लोग। मैंने बताया था एम्पियर का परिपथी नियम, मैंने बताया था एम्पियर का परिपथी नियम बाबू, उसमें बताया था चुंबकीय क्षेत्र का रेखीय समाकलन B dot D L mu naught गुना होता है। पहले का पढ़ के नहीं आते हो, पूछते हो बीडीएल क्या है, तो ऐसे थोड़ी ना नाइन्टी परसेंट आओगे। ऐसे तो आप अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे हो, अपना टाइम पास कर रहे हो। नहीं पढ़े हो तो जाके पुराना पढ़ के आओ, पहले का पढ़ के तब आओ क्लास में, यह आपके लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। बाकी जिसको समझ में आ रहा है उसको आगे चलते हैं। देखो यहाँ पे बीडीएल हो गया, अब देखो समाकलन, मैं अब यहाँ पे समाकलन करता हूं। देखो मैं डायरेक्ट इसको सॉल्व करता हूं, समाकलन B dot D L is equal to क्या, देखो ये बी जो होता है ना नियतांक होता है, और हमने कई बार बी को बाहर निकाला है समाकलन से, बी और ए से बी तक का डीएल हो जाएगा। डीएल क्या है, डीएल इस परिनालिका की लंबाई है। और मान लेते हैं कि परिनालिका की लंबाई डीएल क्या है, समाकलन डीएल का मतलब क्या हो जाएगा, परिनालिका की लंबाई, है ना, क्या हो जाएगा बताओ, है ना, परिनालिका की लंबाई या फिर इसकी यल की लंबाई, इसकी लंबाई मान लो, ये भुजा इसकी लंबाई यल मान लो, ठीक है ना। तो बी समाकलन डीएल का मतलब क्या हो जाएगी, लंबाई हो जाएगी यल के बराबर हो जाएगी ना। ए बी की लंबाई, लंबाई ए बी की लंबाई हो जाएगी, है ना, ए बी की लंबाई हो जाएगी। और ये समाकलन डीएल मतलब कि हमारे सामने क्या आ गया, समाकलन बी डॉट डीएल का वैल्यू क्या आ जाएगा, बी एल आ गया। यह हमारे सामने फाइनली वैल्यू आ गया, समाकलन बी डॉट डीएल का वैल्यू बी एल आ गया। क्या आ गया, बी एल आ गया, है ना। क्या आ गया भाई, बी एल आ गया। अब इसके आगे चलते हैं हम लोग, ध्यान देना, समाकलन बी डॉट डीएल का वैल्यू बी एल आ गया, है ना। तो समाकलन बी डॉट डीएल का वैल्यू क्या आ गया, समाकलन बी डॉट डीएल का वैल्यू बी एल आ गया। और बी डॉट डीएल का वैल्यू किसके बराबर होता है, एम्पियर के परिपथीय नियम से म्यू नॉट आई के बराबर होता है। तो यहाँ से, है ना, है ना, यहाँ से लिख सकते हैं एम्पियर के, एम्पियर के परिपथीय नियम से, एम्पियर के परिपथीय नियम से क्या हो जाएगा, समाकलन B dot DL is equal to mu naught I हो जाएगा, है ना। तो यहाँ से देखो समाकलन बी डॉट डीएल का मान रखेंगे यहाँ पे समीकरण दो से, देखेंगे समीकरण नंबर दो से क्या हो जाएगा भाई, है ना, म्यू नॉट का मान रखो तो क्या हो जाएगा, mu naught I is equal to B L, mu naught I is equal to क्या हो जाएगा, बी एल हो जाएगा। बात समझ में आई, mu naught I is equal to B L हो जाएगा, है ना, है ना, है ना। यहां तक क्लियर है सभी को, है ना, यहां तक क्लियर है, बताओ, यहां तक क्लियर है सभी को, बोलो यहां तक क्लियर है। अब बताओ मुझे यहां तक क्लियर है, किसी को डाउट तो नहीं है, किसी को यहां तक कोई डाउट तो नहीं है, बताओ। अब ध्यान देना सभी लोग, देखो अब हम लोग मानते हैं, माना, माना क्या ये बात सही था, मैं पहले भी मान लिया होता दिक्कत हुआ होता, अभी से मान रहे हैं ताकि आपको याद हो। माना जो यल लंबाई की क्या है, माना क्या यल, आ, हम लोग मानते हैं, है ना, माना प्रति एकांक लंबाई में, है ना, माना परिनालिका के, परिनालिका के प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या स्मॉल एन है। प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या क्या है, स्मॉल एन। और प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या स्मॉल एन है। तब बताओ जरा यल लंबाई में फेरों की संख्या कितना हो जाएगी, बताओ। यल लंबाई में फेरों की संख्या कितना हो जाएगी बताओ। यल लंबाई में फेरों की संख्या कितना हो जाएगी? वही बात ना, हर एक कमरे में तीन बच्चे हैं और आपके स्कूल में कमरा है दस, तो बताओ कितने बच्चे हो जाएँगे? क्या करोगे? हर एक कमरे में कितना, प्रति एक रूम में तीन बच्चे हैं और दस कमरे हैं आपके पास, तो कुल बच्चे कितना, दस गुणे कितना हो जाएँगे भाई, दस गुणे तीन, क्या करोगे, दस गुणे तीन इज इक्वल टू तीस हो जाएँगे। वही बात यहाँ पे करेंगे, प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या एन है और यहाँ पे कितना यल लंबाई है, तो बताओ कुल फेरों की संख्या कितना हो जाएगी, बताओ भाई कितना, एन यल हो जाएगी, एन एल हो जाएगी, क्या हो जाएगी, एन एल हो जाएगी। बात समझ में आई क्या आप लोगों को? एन एल हो जाएगी, हम्म, एन एल हो जाएगी। अगर प्रत्येक फेरे में, प्रत्येक फेरों में लिखेंगे यहाँ पे, यदि एक बात और है, यदि प्रत्येक फेरों में, फेरों में आई धारा बह रही है, प्रवाहित हो रही है, हो रही, प्रत्येक फेरे में आई धारा प्रवाहित हो रही है, तो बताओ जरा कुल धारा क्या होगी, कुल धारा क्या होगी बताओ, कुल धारा क्या होगी बताओ, बताओ भाई। अगर मान लो वही में मैं कह दूँगा, वही में मैं कह दूँगा कि प्रत्येक कमरे में तीन लड़कियाँ भी हैं, तो कुल लड़के, कुल लड़के नहीं, कुल बच्चे कितने हो जाएँगे, लड़का और लड़की मिला के कुल कितना हो जाओगे। पहले तो दस कमरे थे, तीन लड़के थे, और अब दो लड़कियाँ कमरे में हो जाएँगी, तो कुल लड़के की लड़कियाँ मिला के कितना हो जाएँगे, दस या तीस दूनी साठ बच्चे हो जाएँगे, साठ बच्चे हो जाएँगे। वही बात यहाँ पे करेंगे कुल धारा के लिए, N into N into L into I हो जाएगा। ये कुल धारा मतलब इस कुल धारा जो ये आई नाट है इसका मान हो जाएगा, कुल धारा आई नाट का मान हो। बात समझ में आई क्या सभी को? ये हमने क्या माना, माना कि परिनालिका की पूरी लंबाई प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या एन है और एल लंबाई की में फेरों की संख्या एन एल हो जाएगी। प्रत्येक लंबाई में आई धारा प्रवाहित हो रही है तो कुल धारा कितना हो जाएगी, एन एल आई हो जाएगी। क्लियर है सभी को यहाँ तक? बताओ, कोई दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए ना। अब देखो प्रूफ करने जा रहे हैं हम लोग, ध्यान देना यहाँ पे।
बहुत आसान है, देखो क्या करना है। देखो ये समीकरण नंबर तीन मानो, समीकरण नंबर तीन से, समीकरण नंबर तीन से क्या हो जाएगा बताओ। तीन में I naught is equal to हम लोग रखेंगे यहाँ पे N small L I, I naught का वैल्यू रखेंगे एन स्मॉल एल आई, ये आई नॉट का वैल्यू रखेंगे तो रखो क्या हो जाएगा, mu naught is equal mu naught, यहाँ पे वैल्यू रखोगे आई नॉट का तो क्या हो जाएगा बताओ, N small L I B L हो जाएगा। अब देखो बहुत आसानी से कटेंगे, यल यल से कट जाएगा, बी का वैल्यू कितना आ जाएगा बताओ, म्यू नॉट एन आई आ जाएगा, ये बी का वैल्यू आ जाएगा, ये बी का वैल्यू आ जाएगा, म्यू नॉट एन आई आ जाएगा, ये बी का वैल्यू हो, ये चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू हो जाएगा। तो किसी भी परिनालिका के कारण चुंबकीय क्षेत्र बी का मान कितना होता है, है ना, है ना, कितना होता है बताओ भाई साहब, कितना होता है, हम्म, कितना होता है मेरे भाई, N mu naught N I होता है, है ना, म्यू नॉट एन आई होता है। इस पे न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी बनते हैं, न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी बनते हैं, इस पे न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी बनते हैं, है ना। देखो ये क्वेश्चन देखो आपके सामने है, परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान होता है, इसकी लंबाई के अनुक्रमानुपाती, इसमें प्रवाहित धारा के अनुक्रमानुपाती, इसमें कुल फेरों के अनुक्रमानुपाती, इसमें प्रवाहित धारा के व्युत्क्रमानुपाती, ये बताना है आपको, है ना। कौन सा सही होगा, हाँ कौन सा सही होगा। देखो परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी इक्वल टू क्या होता है, म्यू एन आई होता है, है ना, ये होता है। अब देखो इसकी लंबाई के अनुक्रमानुपाती ये गलत है, इसमें प्रवाहित धारा के अनुक्रमानुपाती ये सही है, इसमें कुल फेरों के व्युत्क्रमानुपाती ये गलत है, इसके प्रवाहित धारा के व्युत्क्रमानुपाती ये गलत है। यानी परिनालिका के अंदर जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान बी का मान होता है, इसमें प्रवाहित धारा के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। इस टाइप से क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में बनता है, यहां से भाई कर लेना सभी लोग, है ना, कर लेना, डाउट में नहीं होना चाहिए आपको, कर लेना, ठीक है, है ना, डाउट में नहीं होना चाहिए, कर लेना सभी लोग। ये बताओ क्वेश्चन, ये बताओ, एक लंबी परिनालिका जिसकी त्रिज्या आर है, प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या एन है, आई धारा प्रवाहित हो रही है, अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता अनुक्रमानुपाती होगा, है ना, त्रिज्या आर है। बताओ ये क्वेश्चन का जवाब बताओ सभी लोग, ये क्वेश्चन का जवाब बताओ, बताओ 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 सभी लोग, फटाफट बताओ।
अरे बोलो मेरे भाइयों, मेरे जवानों, बताओ भाई क्या होगा? चुंबकीय क्षेत्र बी का मान अनुक्रमानुपाती होगा। बताओ चुंबकीय क्षेत्र बी इज इक्वल टू क्या होता है? म्यू एन आई होता है। अब अनुक्रमानुपाती आपसे पूछ दिया है तो क्या करेंगे? ये म्यू का मान तो अनुक्रमानुपाती नियतांक लगाए थे ना, हटाएँगे, एन आई के बराबर होगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया, एन आई के बराबर होगा। ऑप्शन नंबर बी सही होगा भाई, आर थोड़ी होता है इसमें, कहीं त्रिज्या थोड़ी लिया जाता है, है ना, एन आई के बराबर होता है, बी वाला सही होगा। अरे भाई क बी वाला सही होगा मेरे भाई, दिमाग को ठिकाने रख के पढ़ो और सही जगह रख के पढ़ो, ठीक है, है ना। इस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनते हैं, ठीक है। एक चीज और है, आंकिक प्रश्न भी एग्जाम में बनता तो नहीं है, मैं एक दो करा देता हूं, ठीक है, एक दो करा देता हूं, आपके लिए बेहतर रहेगा, ठीक है। आंकिक प्रश्न भी बनता तो नहीं है, लेकिन मैं एक दो करा देता हूं, ठीक है। देखो कभी भी क्वेश्चन में क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू दिया होता है क्या, म्यू एन आई दिया होता है। हर क्वेश्चन में किसी परिनालिका की लंबाई दे रखा है तो वहाँ पे एन इज इक्वल टू रखेंगे कैपिटल एन अपान एल। अब ये कैसे लगाते हैं फार्मूला, मैं अभी आपको एक क्वेश्चन लेकर दिखाता हूं। देखो जैसे इस क्वेश्चन में, देखो इस क्वेश्चन में क्या है, 40 सेंटीमीटर लंबाई जिसमें 600 फेरे हैं, यानी आपसे क्या दे दिया यहाँ पे, लंबाई दे दिया, लंबाई कितना 40 सेंटीमीटर, और इसमें फेरों की संख्या कितना है, 600 फेरे हैं, है ना, है ना? तो तार में 2 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, आई का वैल्यू कितना 2 एम्पियर है, ठीक है। तो परिनालिका के भीतर अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र बी का मान ज्ञात करना है, ज्ञात करना है, बी का मान ज्ञात करना है, यह आपके सामने है। चुंबकीय क्षेत्र बी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, म्यू एन आई होता है, लेकिन एन का मान मैंने आपको क्या बताया, एन अपान एल होता है। तो बी इज इक्वल टू क्या लिखेंगे, mu capital N upon L I लिखेंगे। B is equal to mu का मान आपको पता है क्या होता है, म्यू का मान होता है फोर पाई इंटू टेन के पावर माइनस सेवन होता है, ठीक है। एन का मान आपके सामने दे रखा है, है ना, तो यहाँ पे बी का मान ज्ञात करेंगे। देखो बी का मान देखो ये 40 सेंटीमीटर दिया है, है ना, इस 40 सेंटीमीटर को हम ऐसे नहीं छोड़ेंगे, इस 40 सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करेंगे तो 40 इंटू टेन के पावर माइनस टू मीटर हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, म्यू का मान रखो फोर पाई इंटू टेन के पावर माइनस सेवन, एन का मान रखो क्या हो जाएगा 40 इंटू टेन के पावर माइनस टू, ठीक है। आई का मान रखो, आई का मान है two ampere upon L, L का मान कितना है, यल का मान कितना है, अरे नहीं ये तो मैंने एन का मान गलत रख दिया है ना, एन का मान तो यहाँ पे क्या अच्छा साठ फेरे है ना, साठ फेरे into two, into two upon L का मान चालीस इंटू टेन के पावर माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। ये देखो आपके सामने फटाफट कटम कटी वाला खेल है, टेन के पावर माइनस टू, टेन के पावर माइनस सेवन से कट जाएगा, चार शून्य से कट जाएगा या चार चार से कट जाएगा। तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा बताओ, आंसर आएगा टू पाई इंटू टेन के पावर, नहीं टू पाई कैसे, छह दूनी, छह दूनी बारह, बारह पाई इंटू टेन के पावर माइनस फाइव आएगा टेस्ला। इस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हाँ एन का वैल्यू छह सौ नहीं होगा, हाँ छह सौ, छह सौ रखेंगे, रखोगे, हाँ तो छह सौ रखोगे यहाँ पे फोर आ जाएगा। हाँ एन का वैल्यू छह सौ दिया है, एक शून्य और यहाँ से कम हो जाएगा तो यहाँ पे फोर आ जाएगा, ठीक है। ये आंसर आएगा, क्या आएगा, ये आंसर आएगा, ठीक है, है ना, ठीक है, ये आंसर आएगा, ठीक है। बारह pi into ten power eight minus eight, नहीं यार माइनस एट नहीं आएगा, माइनस फोर आएगा, हाँ माइनस फोर आएगा, ठीक है। इस टाइप से क्वेश्चन पूछता है, देखो इस चीज क्वेश्चन को खुद से लगाने की कोशिश करना, सेम टाइप का क्वेश्चन है, ठीक है, खुद से लगाने की कोशिश करना। एक एक्स्ट्रा पॉइंट मैं आप लोगों को बता रहा हूं, वो एक्स्ट्रा पॉइंट यह है जो कि आपको हमेशा याद कराएगा, है ना। देखो ये कोई परिनालिका है, देखो एक्स्ट्रा पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं, ध्यान देना, ये आपके कोई परिनालिका है, परिनालिका का ये आपका क्या है, अक्ष है। इस परिनालिका में इस तरीके से, इस तरीके से ना, ये आपके साथ सामने सिस्टम है, ठीक है ना। इस परिनालिका में देखो दो कोण बना रहा है, ये कोण है आपका यहाँ से इसे बीटा मान लो और ये अल्फा मान लो ना, ये क्या मान लो, अल्फा मान लो, ठीक है, हम्म, इसे बीटा मान लो, ये अल्फा मान लो। तो देखो चुंबकीय क्षेत्र का बी का मान जो होता है ये होता है mu naught N I upon two, upon क्या, upon two cos alpha minus cos beta होता है। अब देखो कास अल्फा का वैल्यू, अल्फा का वैल्यू अगर जीरो रख दें, अल्फा का वैल्यू जीरो रख दें, ठीक है, है ना, तो ये वाला लाइन जो है, ये वाला लाइन अल्फा का वैल्यू जीरो रखने का मतलब ये वाला लाइन जो है सीधे हो जाएगा, ये वाला लाइन क्या हो जाएगा, इस तरह से सीधे हो जाएगा, ऐसे लाइन सीधे हो जाएगा, सीधे हो जाएगा, है ना, सीधे हो जाएगा, अल्फा का वैल्यू शून्य हो जाएगा। और बीटा का भी वैल्यू जीरो रख दें तो ये भी लाइन आपका क्या हो जाएगा बताओ, ये वाला भी लाइन सीधे हो जाएगा, ये वाला भी लाइन शून्य हो जाएगा, हो जाएगा। अरे होगा या नहीं होगा बताओ, दोनों के दोनों लाइन शून्य हो जाएंगे, सीधे हो जाएंगे, है ना। यल कहां से आया ये भाई, यल 40 लंबाई दिया है, पर नलका की लंबाई 40 दिया, मैंने बताया फार्मूले में अगर यल की लंबाई दिया हो तो एन अपान यल रखते हैं, ठीक है, ये मैंने बताया यार, ध्यान दिया करो तुम लोग, ठीक है। तो ये भी जीरो हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा बताओ, है ना, बताओ तब यहाँ पे क्या हो जाएगा बताओ, दोनों जीरो रखोगे तो क्या हो जाएगा, हा? अरे बोलो मेरे भाई, कहाँ गया क्वेश्चन, मैंने कहाँ बता रहा था, हाँ बताओ। जीरो नहीं, इसका वैल्यू एक मिनट, एक मिनट, मैं कुछ अलग करना चाहता हूँ, जो मैं करना चाहता हूँ वो तुम लोग नहीं समझ रहे हो, फिर से समझो। ये है आपका केंद्र, ठीक है, यहाँ पे ये दो एंगल बना रहा है, ध्यान देना, फिर से, फिर से समझना सभी लोग। यल क्यों लिया, क्वेश्चन में यल दिया तो, तो हमने क्यों इसलिए ले लिया। गुंजन चौहान क्वेश्चन मैंने पढ़ के दिखाया कि ऐसे करके लगाना होगा, ठीक है। देखो ये आपका एक कोण है, किसी को तो ग्रीन लेना था इसलिए तो मैंने मिटाया, और एक कोण यहाँ पे आपका, ध्यान देना, इसी इसको भी ग्रीन लेना था, ये दोनों कोण है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान देना, एक कोण आपका क्या है, मान लो मैं फिर से अल्फा बीटा नहीं रखेंगे, थीटा वन थीटा टू रख रहे हैं ताकि क्लियर हो। ध्यान देना, मैं जो बताने जा रहा हूं इससे आपको याद नहीं करना पड़ेगा, बहुत आसानी से पूरा पूरा याद रहेगा। ये कोण मैंने थीटा टू मान लिया, ठीक है, ये कोण हमने क्या मान लिया, थीटा टू, है ना, और ये कोण मान लिया हमने थीटा, दो कोण मान है ना, थीटा वन। अगर जरा सोचो, अगर हमें कंडीशन नंबर एक, स्थिति नंबर एक, थीटा वन का वैल्यू जो है, हमको थीटा वन का वैल्यू हमको इसको पकड़ के क्या लेना है, इसको पकड़ के, इसको पकड़ के जो है थीटा वन का वैल्यू जो हमको जीरो कर देना है, इसको पकड़ के क्या कर देना है, शून्य कर देना है, जीरो कर देना है थीटा वन का। जब थीटा वन का वैल्यू एक बार जीरो कर देंगे और ये थीटा टू का वैल्यू जो है ना, हमको इसको पकड़कर 180 अंश तक घुमाना है, 180 अंश तक घुमाना है।
घुमाना 180 अंश तक घुमाना है। तो थीटा टू का वैल्यू, थीटा टू का वैल्यू कितना है, 180 हमने कर दिया, ठीक है। तो देखो हमने फार्मूला बताया था चुंबकीय क्षेत्र बी का value mu naught N I by two cos theta one minus cos theta two, ठीक है। अगर यहाँ पे कास थीटा का वैल्यू, कास, कास थीटा वन का वैल्यू कितना रखें, जीरो रखें, और थीटा टू का वैल्यू कितना रखें, 180 रखें। ध्यान देना सभी लोग, मैं बता देता हूं अभी एन अपान एल कहां से आया, मैं कंसेप्ट बता देता हूं, ठीक है। ये मैं इसलिए बता रहा हूं, ये ट्रिक बता रहा हूं, ठीक है। रखें तो क्या होगा, ये जो परिनालिका का अक्ष होता है, अक्ष पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान आ जाएगा। क्वेश्चन अगर परिनालिका के अक्ष पे पूछे तो इसको गिरा देना है, थीटा वन वाला इसे करके जीरो कर देना है, थीटा टू वाला घुमा के 180 कर देना है। तो कास, कास जीरो का वैल्यू कितना होता है, वन होता है। कास 180 का वैल्यू कितना होता है, माइनस एक होता है। और अगर इस फार्मूले में रखोगे तो चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू कितना आएगा, mu naught N I upon two cos one cos zero minus cos एक सौ अस्सी आएगा, ठीक है। अब इसको आगे सॉल्व करोगे तो चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू आएगा mu naught N I upon two one minus minus one आएगा। बी का वैल्यू आएगा mu naught N I upon two into two आएगा, टू से टू कट जाएगा, बी का वैल्यू कितना आएगा, म्यू नॉट एन आई आएगा। ये बी का वैल्यू आएगा, ये बी का वैल्यू आएगा कब, जब हमने 180 अंश रखा तब। इसे कहा जा रहा है परिनालिका के सिरों पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, परिनालिका के सिरों पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कब, जब हम लोग इसको इस तरह से गिरा देंगे सिरों पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता आएगी। यहीं पे अगर हमें परिनालिका के सिरों पे न निकाल के कोई भी परिनालिका के, अ, अनंत लंबाई के परिनालिका के सिरों पे न निकाल के हमें कहीं और किसी और बिंदु पे निकालना हो, 90 अंश पे निकालना हो, तो कैसे करेंगे? देखो तब हमें इसको 180 मतलब इस तरह से, देखो इस तरह से कर देते हैं, इसको ऐसे कर देते हैं, 90 अंश घुमा देते हैं, तो आपकी परिनालिका के बीच में आ जाएगा, परिनालिका के सिरों पे ना आके परिनालिका के मध्य बिंदु पर आ जाएगा ना, 90 अंश हो जाएगा। यानी कि तब ये थीटा वन जो वाला कोण है ये कितना घूम जाएगा, थीटा वन का कोण कितना घूम जाएगा, 90 अंश घूम जाएगा। थीटा वन का कोण कितना घूम जाएगा, 90 अंश घूम जाएगा। और थीटा टू का कोण 180 अंश रहेगा, तो परिनालिका के बीचों बीच मध्य बिंदु पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता आएगी। तब इस कंडीशन पे देखो कितना आता है, ये देखो सिरों पे तो म्यू एन आई आ गया, इस कंडीशन में देखो कितना आता है, ध्यान देना, इस कंडीशन में देखो कितना आता है। इस कंडीशन में क्या लिखेंगे, थीटा वन का वैल्यू 90 रखेंगे, थीटा टू का वैल्यू 180 रखेंगे, तो कास क्या हो जाएगा, कास कास 90 का वैल्यू कितना होता है, कास 90 का वैल्यू कितना होता है, जीरो होता है। कास 180 अंश का वैल्यू कितना होता है, माइनस वन होता है। अगर फार्मूले में रखोगे क्या, कास फार्मूले में रखोगे कि क्या होता है formula, mu N I upon two cos theta one minus cos theta two वाले फार्मूले में रखोगे तो यहाँ पे हो जाएगा mu N I upon two cos theta one का वैल्यू कास 90 रख देना माइनस कास थीटा टू का वैल्यू एक सौ अस्सी रख देना। 180 अंश का मान कितना होता है, mu N I upon two cos 90 का value zero minus minus one रखोगे तो यहाँ से बी का वैल्यू आएगा mu N I by two. मैंने यह याद कराने की कोशिश किया कि इससे ये फार्मूला मैंने ट्रिक के तौर पे बताया कि ये ऐसा कोण होता तो यहाँ पे formula mu N I upon two cos theta one minus cos theta two होता है। ऐसा बात नहीं कि ये मैंने कहीं से फार्मूला डेरिवेट किया है, ये फार्मूला डेरिवेट किया जा सकता है, लेकिन ये आपको याद रखोगे तो कभी-कभी क्या होता है फार्मूला भूलने के बाद इस तरह से एंगल को घुमा के आप निकाल सकते हो, और ये जो वैल्यू आएगी परिनालिका के भीतर किसी मध्य बिंदु पर ये चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता आ सकती है। ठीक है, बात समझ में आई क्या सभी को, बताओ, है ना। ये तो मैंने आपको याद करने के लिए बताया कि इस ट्रिक से आप याद कर सकते हो, और मैं इसको रब भी करने जा रहा हूं। ठीक है, ये पेज को ही डिलीट करना है। अब कुछ जनों की बात आ रही, सर ये एन अपान एल कैसे कर दिया आपने। देखो कैपिटल एन जो है परिनालिका में कुल फेरों की संख्या है ना, पहले आप लोग इसे नोट करो, सभी लोग इसे नोट करो, फिर मैं बता रहा हूं, हट जाता हूं सामने से। एक चीज मैं बता रहा हूं सर, ये आप कैपिटल एन अपान एल क्यों लिखा। देखो यह कह क्या रहा है, दिमाग से समझना मैं ऐसा क्यों लाया है, इसको समझने की कोशिश करना। यह कह क्या रहा क्वेश्चन में, 40 सेंटीमीटर, इसके बाद लिखना सभी, 40 सेंटीमीटर में 600 फेरे हैं।
40 सेंटीमीटर में कितने हैं? 600 फेरे हैं और आपको फार्मूला में यन दिया होता है। ये यन होता क्या है, मैंने यहाँ पे लिखा है, माना परिनालिका के प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या यन है। यन क्या है? प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या है। और यहाँ पे बता रहा है 40 सेंटीमीटर में 600 फेरे हैं। आपसे मैं सिंपल कह देता हूं कि आपके कॉलेज में 40 कमरे हैं, उसमें 600 लड़के हैं। मैं पूछूंगा एक कमरे में कितने लड़के हैं तो क्या करोगे? 40 कमरे में 600 लड़के हैं तो एक कमरे में कितने लड़के हैं क्या करोगे? 40 बटे 40 बटे प्रति कमरे में कितने लड़के हैं तो 40 क्या करोगे बताओ? 600 में 600 बटे 40 ही करोगे ना, और क्या करोगे? यही करोगे ना। इसीलिए तो मैंने किया यन अपान यल मैंने बता दिया, क्योंकि यन अपान यल क्या होता है? यन अपान यल जो है परिणिका पर, मतलब परिनालिका के कुल कमरों में कितने लड़के हैं अपटे यल करेंगे। बात समझ में आई क्या? ये आप दैनिक जीवन से समझ सकते हो कि 40 सेंटीमीटर लंबाई में 600 फेरे हैं। उसी तरीके से कि 40 कमरे हैं आपके कॉलेज के, उसमें 600 लड़के हैं। तो मैं पूछूंगा एक कमरे में कितने लड़के हैं, प्रति कमरे में कितने लड़के हैं, तो क्या करोगे बताओ? सीधी सी बात है, आपके कॉलेज में 10 कमरे हैं, 10 कमरों में 30 लड़के हैं। मैं पूछूंगा एक कमरे में कितने लड़के हैं तो क्या करोगे? 10 बटे 30 करोगे, 30 बटे 10 करोगे तभी तो आएगा। मेरी बात समझना, अगर मैं कह रहा हूं आपसे कि आपके कॉलेज में 10 कमरे में 30 लड़के हैं, 10 कमरे में कितने लड़के हैं? 30 लड़के हैं, तो आप क्या करोगे? एक कमरे में निकालने के लिए 30 बटे 10 करोगे तभी ना एक कमरे में 3 लड़के आएंगे, प्रति कमरे में 3 लड़के आएंगे। यहां पे क्या कर रहा है, 40 कमरों में 600 लड़के फेरे हैं, तो एक फेरा में प्रति एकांक फेरों में कितनी संख्या होगी? 40 बटे 60 करेंगे। जिसको नहीं समझ में आ रहा उसको मैंने दो दो तीन तीन बार समझा दिया है ना। तो ये फार्मूला का डेरिवेशन एग्जाम में अगर पूछेगा तो आपको यही डेरिवेशन करना है, है ना, यही डेरिवेशन करना है। और आपको ये जो मैंने आगे फार्मूला एक दो ये क्वेश्चन तो होमवर्क है, एक क्वेश्चन भी करा दिया आपको ताकि ये सभी चीजें क्लियर हो जाए, है ना। आप समझ गए, बहुत बढ़िया। जो पढ़ने वाले बच्चा वो समझ में आ गया होगा। वही 40 कमरे में सौ फेरे इस तरीके से मैंने तीन तीन एग्जाम्पल लेके बता दिया। हाँ वही बात, ठीक है, है ना। चलो अब नेक्स्ट हेडिंग डालिएगा सभी लोग, टोराइड। क्या डालना हेडिंग? टोराइड। टोराइड क्या हेडिंग डालना आपको? टोराइड।
तो जी टोराइड क्या होता है, है ना, टोराइड क्या होता है? देखो हमने जो परिनालिका बनाया था, ये परिनालिका बनाया था घुमा के, है ना, ये परिनालिका बनाया था, इस परिनालिका को घुमा के ऐसे मिला दिया जाए, इस टाइप से ऐसे कर दिया जाए, ऐसे ऐसे, ये टोराइड बन जाता है। टोराइड क्या होता है? इस तरह से परिनालिका जो होता है, परिनालिका को घुमा के वृत्त, देखो पहले परिनालिका लंबाई था, ये परिनालिका था, ये परिनालिका था, है ना। इस परिनालिका को हमने क्या किया, मोड़ के ऐसे बना दिया, ऐसे ऐसे बना दिया, ये परिनालिका बना दिया, है ना। परिनालिका पहले लंबाई नुमा था, इस परिनालिका को घुमाया और घुमा के इस तरह से बना दिया, ठीक है, ऐसे बना दिया, ऐसे बना दिया, इस तरह से बना दिया। तो इस परिनालिका पे जो हम लोग खींचेंगे इस तरह से, यह आपका परिनालिका होता है, है ना। परिना-, टोराइड इसे क्या कहते हैं, इसे टोराइड कहते हैं। यानी परिनालिका को क्या करते हैं, इसे टोराइड कहते हैं। यह आपका परिनालिका था, इसमें आप, इस पे आप अपना, इस पे आपने अपना लाइन खींच दिया, ये क्या है, ये आपका परिनालिका और ये आपका क्या है, टोराइड, है ना। इसका केंद्र क्या होता है, वो होता है, ठीक है, है ना। तो क्या लिखोगे टोराइड में, है ना, कि बंद वलय के रूप में मोड़ी गई लंबी परिनालिका को टोराइड कहते हैं, है ना। क्या लिखोगे इसमें, बंद वलय के रूप में मोड़ी गई लंबी परिनालिका को क्या कहते हैं, टोराइड का। बंद वलय के रूप में मोड़ी गई लंबी परिनालिका को क्या कहते हैं, टोराइड कहते हैं, है? टोराइड कहते हैं। और टोराइड के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जो होती है वही सेम होती है, है ना। टोराइड के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता वही सेम होती है क्या, B is equal to, B is equal to mu N I होती, B is equal to mu N I होती है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। किसी टोराइड के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता B is equal to mu N I होती है। और देखो क्वेश्चन में जैसे मैंने आपको बताया था N is equal to small, small N is equal to मैंने बताया था क्या, कैपिटल एन अपान एल बताया था, लेकिन यहाँ पे क्या हो जाता है, यल इसकी वृत्त की परिधि हो जाती है, है ना। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, N upon two pi R लिखते हैं। आर अगर इसकी त्रिज्या तो N upon two pi R लिखते हैं, यल का मान, ठीक है। एन अपान क्या, N upon two pi R लिखते हैं, क्योंकि यहाँ पे यल यहाँ पे इसकी लंबाई यल था तो ये one upon L, N upon L रख रहा था, लेकिन यहाँ पे इसकी लंबाई ना होकर इसे गोला नुमा हो गया है तो इसकी परिधि टू पाई आर लिखेंगे। और इस पे भी क्वेश्चन इस टाइप से बनता है, बहुत आसान क्वेश्चन बनता है। किसी टोराइड की मध्य की त्रिज्या 10 सेंटीमीटर है, ठीक है, माध्य त्रिज्या 10 सेंटीमीटर है ना, 500 फेरे हैं, ठीक है, है ना, तो 0.1 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, तो चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करना है। बहुत आसान है, आपको चुंबकीय क्षेत्र बी की इक्वल टू टोराइड का क्या होता है, म्यू एन आई होता है। यहाँ पे एन इज इक्वल टू हो जाएगा capital N upon two pi R हो जाएगा। एन कैपिटल एन का वैल्यू कितना दिया है यहाँ पे, कैपिटल एन का वैल्यू दिया है आपका, कैपिटल एन का वैल्यू कितना दिया है, कैपिटल एन का वैल्यू कितना, कितना फेरे, 500 फेरे हैं, और कितने, टू पाई आर, आर 10 सेंटीमीटर त्रिज्या, सेंटीमीटर को डायरेक्ट हम मीटर में बदल के लिखते हैं टेन दी पावर माइनस टू का गुणा करके। तो यहाँ से एन का वैल्यू आ जाएगा, इस फार्मूले में mu is equal to value रख देना फोर पाई इंटू टेन के पावर माइनस सेवन रख देना, और आई का वैल्यू रख देना भाई, आई का वैल्यू रख देना कितना, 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 कितना धारा प्रवाहित हो रही है, है ना, इसमें कितना धारा प्रवाहित है, zero point one ampere, ampere ये आई का धारा प्रवाहित कर लेना, ठीक है, ये आई का मान रख देना, आंसर आ जाएगा आपके सामने, क्लियर कट आपका आंसर आ जाएगा। सेम क्वेश्चन होता है, बस यल यहाँ पे क्या घुमा दिए हैं, वृत्त बन गया है, जब वृत्त बन जाएगा तो यल क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा यल भाई, हाँ? परिधि हो जाएगा, तो परिधि रख देंगे, आपका आंसर आ जाएगा इस तरीके से ना। यहाँ पे कुछ क्वेश्चन भी आप लोगों के लिए मैं होमवर्क देना, देना चाहूंगा, इसको कुछ आंसर दिए गए हैं, कुछ आंसर नहीं दिए गए हैं, ठीक है, इसे आप लोग खुद से ट्राई करना, पीडीएफ में आपको ऐप पर शिखर बैच में मिल जाएगा, ठीक है, है ना। और मैं आपको बता दूं, ठीक है, इसके आगे अब हम लोग इसका पार्ट टू स्टार्ट करेंगे। पार्ट वन कंप्लीट हो चुका है, अब हम लोग क्या स्टार्ट करेंगे, पार्ट टू स्टार्ट करेंगे, जहां से दो तीन चीजें ऐसी हैं जो कि बार-बार पूछी जाती हैं, दो तीन चीजें ऐसी क्या हैं जो कि बार-बार पूछी जाती हैं, है ना, ठीक है। यहां तक आप लोग अच्छे से रिवाइज कर लेना, बढ़िया से पढ़ लेना। अब हम लोग आगे की ओर चलेंगे, ठीक है, ओके।
ये सब क्वेश्चन तो मैंने करा दिया, ठीक है, है ना, ठीक है भाई। तो अब आप सभी लोग आगे हेडिंग डालिए, चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पे लगने वाला बल। हेडिंग डालिएगा, चुंबकीय क्षेत्र में, चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाला बल, चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाला बल, ये आप सभी लोग हेडिंग डालिए, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाला बल, हेडिंग डालिए सभी लोग ये, ठीक है, है ना, ठीक है। देखो क्या होता है, ध्यान से समझना सभी लोग। देखो पहले समझो उसके बाद कमेंट करना, अगर कमेंट करोगे नहीं समझ में आएगा तो फिर दिक्कत होगी। मैं मुझे मैं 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 क्या करूंगा बताओ, जब समझाते हैं तब आप लोग कमेंट करते हो। ये मान लो कोई चुंबकीय क्षेत्र है, या आपके सामने कोई चुंबकीय क्षेत्र है ना, या आपका क्या है, चुंबकीय क्षेत्र है, और इसमें कोई आवेश है, ये कोई आवेश क्यों है जो कि गति कर रहा है। क्या कर रहा है बाबू, गति कर रहा है। इसे आवेश ऐसे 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 चुंबकीय क्षेत्र में जा रहा है, गति कर रहा है। भाई साहब सीधी सी बात है, अगर आप किसी के क्षेत्र में जाओगे, गति करोगे, तो आपके ऊपर बल लग सकता है अगर आपके विपरीत वह क्षेत्र है तो। सीधी सी बात है, मान लो कहीं आपका कोई लफड़ा उफड़ा हो गया, उसके क्षेत्र में आप चले गए, तो आपके गाल पे, आपके पीठ पे, आपके पैर पे, आपके सर पे जो बल लगेगा वो कहा नहीं जा सकता, खूब घींच घींच के मारेंगे सर, है ना। उसी तरीके से ये जब आवेश जो होता है ना, ये चुंबकीय क्षेत्र में जब कभी गति करता है, चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है, तो इस आवेश पर एक बल कार्य करता है। आवेश पे क्या कार्य करता है, एक बल कार्य करता है। उस बल के बारे में आज हम लोग बात करेंगे। जब कोई आवेश चुंबकीय क्षेत्र में गति करे तो उस पर जो बल कार्य करता है उस बल के बारे में बात करते हैं ना। तो जो बल कार्य करता है उस बल का एक नाम होता है, उस बल का नाम होता है लारेंज बल। क्या होता है, लारेंज बल। लारेंज बल नाम होता है। यानी कि हम लोग क्या लिख सकते हैं, जब कोई आवेशित कण किसी चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है तो उस पे क्या कार्य करता है, एक बल कार्य करता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, लारेंज बल कहते हैं।
अरे बोलो मेरे भाई, क्लियर हुआ? चुंबकीय क्षेत्र में कोई आवेश गति करता है तो उस पर एक बल कार्य करता है। अगर मान लो तुम यहाँ से पाकिस्तान में चले गए, है ना, वहां पे गति करने लगे, तो भाई पाकिस्तान वाले क्या करेंगे बताओ? भाई साहब पत्थर से भी मारते हैं, लात से भी मारते हैं, बम से भी उड़ा देते हैं। बल तो वहां पे लगाएंगे आपके विरोध में ना, है ना, बल तो लगाएंगे आपके विरोध में ना। तो वही बात होता है, जब कोई भी आवेश चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है तो उस पर एक बल कार्य करता है, उसे क्या कहते हैं? लारेंज बल कहते हैं। कमेंट करो सभी लोग, कमेंट करो परिभाषा लारेंज बल की, ठीक है। क्या कहते हैं? लारेंज बल कहते हैं। इस बात को हम लोग लिखेंगे यहाँ पे, क्या जब लिखेंगे यहाँ पे, जब कोई आवेशित, आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र में, चुंबकीय आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र में करता, कोई आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है तो इस पर, तो इस पर क्या होता है? एक क्या कार्य करता है? बल कार्य करता है, एक बल कार्य करता है, जिसे क्या कहते हैं? जिसे क्या कहते हैं? लारेंज, लारेंज बल कहते हैं, बल। बात समझ में आई क्या परिभाषा सभी को? जब कोई आवेशित कण चुंबकीय बल, चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है तो उस पर एक बल कार्य करता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? लारेंज बल कहते हैं। अब हम लोग मानते हैं, माना क्या मानेंगे? माना एक क्यू आवेश है, आवेश बी चुंबकीय क्षेत्र में, बी चुंबकीय क्षेत्र में, क्षेत्र में भी वेग से क्या कर रहा है? गति कर रहा है, भी वेग से गति कर रहा है। क्यू आवेश बी चुंबकीय क्षेत्र में किस वेग से गति कर रहा है? भी वेग से गति कर रहा है, है ना। क्यू आवेश बी चुंबकीय क्षेत्र में भी वेग से गति कर रहा है, किस वेग से गति कर रहा है? भी वेग से गति कर रहा है। तो, तो, तो उस पे कार्य करने वाला जो बल होता है, है ना, यह कार्य करने वाला जो बल होता है, कार्य करने वाला जो बल होता है, कार्य करने वाला जो बल होता है, बल एफ होता है, यह प्रोपोर्शनल होता है किसके, उस आवेश क्यू के प्रोपोर्शनल होता है। जो कार्य करने वाला बल एफ होता है वह उस आवेश के वेग भी के प्रोपोर्शनल होता है, और कार्य करने वाला जो बल होता है वह चुंबकीय क्षेत्र के प्रोपोर्शनल होता है। साथ में मान लो यह आवेश जो चुंबकीय क्षेत्र के साथ थीटा अंश का कोण बना रहा है, कितना थीटा अंश का कोण बना रहा है, तो कार्य करने वाला जो बल एफ होता है वह साइन थीटा जो कि चुंबकीय क्षेत्र के साथ कोण बना रहा है उसके प्रोपोर्शनल होता है। ये चार पॉइंट आप सभी लोगों ने कि कार्य करने वाला बल क्यू आवेश के प्रोपोर्शनल होता है, पहली पॉइंट। कार्य करने वाला बल क्यू आवेश के प्रोपोर्शनल होता है, पहली पॉइंट। दूसरी पॉइंट, कार्य करने वाला बल है ना वेग v के प्रोपोर्शनल होता है, दूसरा समीकरण। कार्य करने वाला जो बल होता है किसके बराबर होता है, चुंबकीय क्षेत्र के प्रोपोर्शनल होता है, और कार्य करने वाला बल अगर वो थीटा कोण बनाए तो थीटा कोण के भी प्रोपोर्शनल होता है, थीटा कोण के भी प्रोपोर्शनल होता है। अगर आप समीकरण एक दो तीन चार को एक साथ लगाओगे तो क्या होगा, समीकरण एक दो तीन तथा चार से, भाई साहब एक साइड का एक साइड लिखो, देखो बल एफ इज इक्वल टू क्या हो जाएगा यहाँ पे बताओ, बल एफ इज इक्वल टू यहाँ पे हो जाएगा Q V B sine theta. Sir जी यहाँ पे कोई नियतांक नहीं लगाओगे, नियतांक के लगाया जाता है, के बाद में चल के एक हो जाता है, इसलिए नियतांक नहीं लगा रहे हैं, ठीक है, के का मान आगे चल के एक हो जाता है, ठीक है, है ना। ये आपके लॉरेंज बल का फार्मूला होता है, यानी जब कोई कण चुंबकीय क्षेत्र में क्यू आवेश का कण भी वेग से बी चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है तो उस पर कार्य करने वाला बल क्या होता है, Q V B sine theta होता है। लिखो सभी लोग कमेंट बॉक्स में, कार्य करने वाला बल Q V B sine theta होता है। लिखो नीचे कमेंट बॉक्स में सभी लोग, नीचे लिखो कमेंट बॉक्स में सभी लोग ना, है ना, लिखो सभी लोग, लिखो सभी लोग यहाँ पे कि कार्य करने वाला बल जो होता है Q V B sine theta के बराबर होता है। क्यू मतलब Q V B sine theta के बराबर होता है। यानी जो जब कोई आवेश चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है तो उस पे जो बल कार्य करता है, जब कोई आवेश चुंबकीय क्षेत्र में आवेशित कर चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है तो उस पे जो बल कार्य करता है उसका मान क्या होता है, Q V B sine theta. लिख लो, डालो नीचे कमेंट बॉक्स में सभी लोग, ठीक है। लेकिन सर, लेकिन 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 एक चीज और पूछा जाता है एग्जाम में और तहल्ले से पूछा जाता है एग्जाम में, वह क्या पूछा जाता है सर मुझे बताओ। वह यह पूछा जाता है कि ये जो लॉरेंज बल का फार्मूला है इसका सदिश स्वरूप क्या होता है। लॉरेंज बल का सदिश स्वरूप, ये लॉरेंज बल का सदिश स्वरूप पूछा जाता है। और ये याद कर लेना, बहुत मिस कंफ्यूजिंग होता है। एफ इज इक्वल टू क्या होता है सदिश स्वरूप इसका, F is equal to Q V cross B होता है लॉरेंज बल का सदिश स्वरूप। और इसे रट लेना, याद कर लेना, एकदम दिमाग में सेट कर लेना बाबू, भूलना मत इसे, भूल मत जाना इसे, भूल मत जाना। लॉरेंज बल का सदिश स्वरूप क्यू बी क्रॉस बी होता है, क्यू बी क्रॉस बी होता है ना। हाँ बहुत बढ़िया, क्यू बी क्रॉस बी होता है। याद है सभी को? बताओ। अब एक चीज और मैं बताने जा रहा हूं, एक ऐसा क्षेत्र जहां पे चुंबकीय क्षेत्र और वैद्युत क्षेत्र दोनों उपस्थित हो, तो वहां पे भी बल कार्य करेगा आवेश पे। मतलब हम ये कह रहे हैं कि देखो यहां पे ध्यान देना, पहले इसे लिख लो सभी लोग, पहले इसे लिखो, नोट हो गया आप लोगों का, इसे भी नोट कर लीजिए। फिर मैं आपको एक नया कंडीशन बताता हूं, फिर नया कंडीशन बताता हूं आपको। हाँ, इसको सदिश रूप को वेक्टर रूप कहा जाता है। यहाँ पे B cross B vector B, एक मिनट एक मिनट, मैं यहाँ पे वेक्टर लिखने के लिए ये होगा, ठीक है ठीक है। अब देखिए मैं आपको ऐसा बात बताने जा रहा हूं, एक ऐसा क्षेत्र जहां पे, एक ऐसा क्षेत्र, जैसे मेरे सामने एक ऐसा क्षेत्र है जहां पे चुंबकीय क्षेत्र तथा वैद्युत क्षेत्र दोनों विद्यमान हो, है ना। ऐसा क्षेत्र जहां पे चुंबकीय क्षेत्र वैद्युत क्षेत्र दोनों विद्यमान हो, एक ऐसा क्षेत्र जहां पर चुंबकीय, चुंबकीय तथा वैद्युत दोनों क्षेत्र क्या हो, विद्यमान हो, दोनों क्षेत्र हो, क्षेत्र हो, ठीक है, वैद्युत क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्र दोनों। अब वहां पे एक आवेश क्यू यहाँ पे इस तरह से प्रवेश कर रहा है, वहां पे आवेश क्यू क्या कर रहा है इस तरह से, वहां पे क्यू आवेश इस तरह से क्या कर रहा है भाई, प्रवेश कर रहा है, ऐसे प्रवेश कर रहा है।
यानी कि यहाँ पे वैद्युत क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्र दोनों विद्यमान है और यहाँ पे ये आवेश क्यू क्या कर रहा है, प्रवेश कर रहा है। हाँ, एफ पे भी वेक्टर लगेगा, बिल्कुल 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 बात सही, वेक्टर एफ होगा, ठीक है, है ना, दोनों के दोनों क्षेत्र विद्यमान है। यहाँ पे वैद्युत क्षेत्र ई भी विद्यमान है, एक मिनट, यहाँ पे वैद्युत क्षेत्र ई भी विद्यमान है, वैद्युत क्षेत्र ई भी है और चुंबकीय क्षेत्र बी भी है, दोनों के दोनों क्षेत्र। तो बताओ मेरे भाइयों, तो बताओ मेरे साथियों कि यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या हो, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। बताओ यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या होगा, बताओ। सॉरी, यहाँ पे इस आवेश क्यू, आवेश क्यू मान लो यहाँ पे गति कर रहा है, तो इस आवेश क्यू पे लगने वाला बल का मान क्या होगा। तो देखो आप लोगों के बात पता है, जो कि मैंने आपको चुंबकीय क्षेत्र यानी चैप्टर वन में ही बताया था कि वैद्युत क्षेत्र के कारण, मैंने चैप्टर वन में ही आपको बताया था कि क्या, कि वैद्युत, वैद्युत क्षेत्र के कारण लगने वाला बल क्या होता है। तो वैद्युत क्षेत्र के कारण लगने वाला बल क्या होता है, मैंने वहीं पे बताया था, बल F vector F is equal to क्या होता है बताओ, बल F vector F is equal to क्या होता है, क्यू ई होता है। ये वैद्युत क्षेत्र के कारण लगने वाला बल होता है। और चुंबकीय क्षेत्र के कारण लगने वाला बल क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र के कारण लगने वाला बल ये क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र के कारण लगने वाला बल जो होता है वेक्टर एफ, अभी अभी आप लोगों ने पढ़ा क्या होता है, V Q V cross B होता है, यह अभी अभी आप लोगों ने पढ़ा। तो कुल बल क्या हो जाएगा, एफ ई इसे कह सकते हो और एफ बी इसे कह सकते हो। कुल बल जो होगा, कुल बल जो होगा, कुल बल जो होगा क्या हो जाएगा, कुल बल एफ इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, वैद्युत क्षेत्र वाला ई प्लस चुंबकीय क्षेत्र वाला बी, दोनों को जो, जोड़ देंगे। भाई वही बात है, अगर मान लो कोई बंदा आपके क्षेत्र में जाता है, है ना, आपके घर जाता है, वहां पे दस लोग मिलके उसे ठूरने लगे, पीटने लगे, तो दसों लोगों का बल उस पर योग होगा ना। यहाँ पे भाई इस आवेश पे वैद्युत क्षेत्र वाला भी मार रहा है इसको, चुंबकीय क्षेत्र वाला भी मार रहा है, तो दोनों का आवेशों का योग हो जाएगा। तो योग होने के बाद क्या हो जाएगा मेरे भाइयों, बताओ मेरे साथियों, एफ का वैल्यू क्या हो जाएगा यहाँ पे, देखो क्यू, इसका एफ ई का वैल्यू क्या है, क्यू ई ये है, और एफ बी का वैल्यू क्या है, क्यू बी क्रॉस ये है आपके सामने। ये होता है कब, जब वैद्युत क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्र दोनों विद्यमान होते हैं, उस समय कार्य करने वाला बल एफ होता है। यहां से क्यू कॉमन कर लेंगे तो vector E plus B vector cross B vector, ठीक है, ये आपका फार्मूला हो जाएगा।
बात समझ में आई क्या सभी को? दोनों के दोनों योग के बराबर हो जाएगा। नोट कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो तुम लोग, है ना? और ये भी एक तरह से लॉरेंज बल ही होता है। ये क्या होता है सर जी? इसे लॉरेंज बल क्यों कहा जाता है? एक लॉरेंज नाम के साइंटिस्ट थे जो बच्चों के साथ जुर्म किए और इन्होंने एक बल दे दिया, इसी बल को कहा जाता है लॉरेंज बल। अरे बतिया समझ में आई क्या सभी को बताओ? नहीं समझ में आई? आ गई है ना? तो भाई कुछ नहीं किया मैंने, आपको पता है दो चीजें कि वैद्युत क्षेत्र के कारण लगने वाला बल जो होता है एफ ई, है ना, उसका वैल्यू होता है क्यू क्यू ई होता है। और चुंबकीय क्षेत्र के कारण जो बल लगने वाला होता है उसका बल होता है क्यू बी क्रॉस बी होता है। बस दोनों को जोड़ देंगे आपका वैल्यू आ जाएगा। क्योंकि क्यू यहाँ पे भी है, क्यू यहाँ पे भी, तो क्यू को कॉमन कर लेंगे हम लोग। क्यू को क्या करेंगे, दोनों जगह है तो दोनों जगह से कॉमन कर लेंगे। वैद्युत क्षेत्र के कारण जो बल लगता है इसमें इस जो वैद्युत क्षेत्र है इसके कारण जो बल लगता है क्यू इंटू ई होता है, है ना। और जो चुंबकीय क्षेत्र के कारण बल लगता है क्यू बी क्रॉस बी होता है। तो दोनों के कारण याद करना है, दोनों को जोड़ देंगे, आंसर आ जाएगा। बताओ आ गया बात समझ में? अगर आ गया हो तो एक बार ये फार्मूला नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, ताकि आप लोग एक्टिव रहा करो कमेंट बॉक्स में यार। हम सभी का कमेंट देखते हैं, एक्टिव रहा करो, जो लिखा जाता जो कहा जाता उसे कॉपी पे भी नोट किया करो, कमेंट में भी नोट किया करो। दिमाग को अगर जितना लोड दोगे ना उतना दिमाग आपका बढ़ेगा, और जितना मस्ती में बैठे रहोगे, हाँ कर रहे होगे ना, उतना दिमाग घटेगा। तो दिमाग को घटाना नहीं है, दिमाग को बढ़ाना है, है ना। <laughs> कमेंट कर रहा है कोई, सर आ तो गई लेकिन जल्दी निकल जाती है, आती है लेकिन निकल जाती है, है ना, ये बात सही है। तो आ, हम कहेंगे दोनों दिमाग के नीचे रुई डाल लो, ठीक है, ताकि निकले ना, है ना, यही कह सकते हैं, ठीक है। <laughs> आ तो गई लेकिन निकल जाती है। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा, शानदार। नोट करो सभी लोग इसे। बात कर लेते हैं क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है। न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी पूछा जाता है, थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी पूछा जाता है। मैक्सिमम क्वेश्चन इसके दिशा के कैसे दिशा निकाला जाता है, दिशा के साथ पूछा जाता है। सबसे पहले हम आप सभी लोगों को ये क्वेश्चन दिखाना चाहेंगे ताकि आप लोग इस क्वेश्चन को करो, एक बार ट्राई करो सभी लोग इस क्वेश्चन को।
इस क्वेश्चन को ट्राई करो सभी लोग एक बार, तो बताओ क्या होता है। चुंबकीय क्षेत्र बी में लंबवत भी वेग से चलने वाला कोई आवेशित कण क्यू है, तो इस पे कार्य करने वाला बल क्या होगा? भाई साहब यहाँ पे कह क्या रहा है, लंबवत गति कर रहा है, लंबवत गति कर रहा है भाई, लंबवत गति कर रहा है। लंबवत का मतलब समझना और आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं देख रहा हूं सभी का कमेंट। तो ये क्वेश्चन देखोगे ना, इसमें बहुत आसान है, कुछ कहना नहीं है, कुछ करना भी नहीं है। ये कहा क्या रहा है, लंबवत गति करता है, मतलब यहाँ पे थीटा का वैल्यू 90 अंश हो जाएगा। बल का वैल्यू क्या होता है, F is equal to Q V B sine theta होता है। अब थीटा का वैल्यू यहाँ पे 90 अंश है, मतलब समझ सकते हो साइन 90 अंश हो जाएगा, साइन 90 का वैल्यू 1 हो जाएगा, तो एफ का मान कितना हो जाएगा, क्यू वी बी हो जाएगा एफ का मान, ठीक है। एफ का मान कितना हो जाएगा बताओ मेरे भाइयों, क्यू बी बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। यहां से कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, है ना। ये क्वेश्चन बताओ सभी लोग, ये वाला क्वेश्चन बताओ, ये वाला क्वेश्चन बताओ सभी लोग, बताओ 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 बताओ, तुम लोगों की पढ़ाई मैं चेक करता हूं। समांग चुंबकीय क्षेत्र बी में एक इलेक्ट्रॉन ई नियत वेग भी से चुंबकीय क्षेत्र के समांतर प्रवेश करता है, तो इलेक्ट्रॉन पे लगने वाला बल क्या होगा? पैरेलल, मतलब एक ऐसा चुंबकीय क्षेत्र है जहां पे कोई एक इलेक्ट्रॉन चुंबकीय क्षेत्र के समांतर प्रवेश करता है, तो वहां पे लगने वाला बल क्या होगा, ये बताओ मुझे, बताओ इसका आंसर। तो भाई यहाँ पे देखो क्या कर रहा है, चुंबकीय क्षेत्र के साथ क्या कर रहा है भाई, समांतर गमन करता है। समांतर का मतलब क्या होता है, समांतर का मतलब होता है कि थीटा का वैल्यू जीरो अंश हो जाएगा और साइन जीरो का वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉन पे लगने वाला बल पूछा जा रहा है, बल एफ इज इक्वल टू क्या होता है, बल एफ इज इक्वल टू क्या होगा, बल एफ इज इक्वल टू होगा Q V B sine theta होगा, बल एफ इज इक्वल टू, और बल एफ का value Q V B sine theta होता है। क्यू का वैल्यू यहाँ पे ई दिया हुआ है, क्यू इज इक्वल टू कितना इलेक्ट्रॉन है तो ई हो जाएगा, भी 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 का वैल्यू भी है, है ना, भी का वैल्यू क्या है, भी का वैल्यू, भी का वैल्यू भी है और है ना बी तो बी है, ठीक है। यहाँ पे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, E V E V V sine zero हो जाएगा, और साइन जीरो का मान कितना होता है, जीरो होता है, तो यहाँ पे आंसर कौन सा हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो, डी सुजा डी सही हो जाएगा, है ना।
बहुत बढ़िया। तो इस तरह से क्वेश्चन बनते हैं, थोड़ा थोड़ा टिपिकल, लेकिन असली क्वेश्चन तब बनेंगे जब आप लोग अब पढ़ोगे। नोट कर लो इसे सभी लोग। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अब हम लोग एक चीज पढ़ते हैं, क्या? लॉरेंज बल की दिशा पढ़ते हैं। हेडिंग डालना सभी लोग, लॉरेंज बल की दिशा। देखो अगर कोई इलेक्ट्रॉन है, है ना, बात समझना, कोई चुंबकीय क्षेत्र और तथा कण का वेग दोनों एक दूसरे के लंबवत हो, तो लॉरेंज बल की जो दिशा होती है वो हम लोग दो नियमों से ज्ञात करते हैं। एक तो फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से ज्ञात करते हैं तथा दाएं हाथ के हथेली के नियम से ज्ञात करते हैं। देखो लॉरेंज बल की दिशा जो हम लोग दो नियमों से ज्ञात करते हैं, ठीक है, दो नियम ज्ञात करने का दो नियम होता है, दो नियम है। कौन कौन नियम है दो? पहला क्या है? पहला नियम है आपका फ्लेमिंग, फ्लेमिंग का नाम सुने होंगे आप सभी लोग, फ्लेमिंग, फ्लेमिंग के, फ्लेमिंग के, के बाएं हाथ का नियम होता है। पहला नियम क्या? फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम, हाथ का नियम। और दूसरा नियम होता है यहाँ पे दाएं हाथ के हथेली का नियम नंबर टू, दाएं हाथ की हथेली का नियम नंबर टू, है ना, दाएं हाथ के हथेली का नियम नंबर टू, है ना, दाएं हाथ के हथेली का नियम नंबर टू। ये दो नियम से हम लोग लॉरेंज बल की दिशा ज्ञात करते हैं। तो सबसे पहले फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम पढ़ते हैं। देखो मेरा, मैं फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम, प्ले फ्लेमिंग, फ्लेमिंग के बाएं, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का, सबसे पहले हम लोग ये पढ़ते हैं। देखो फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम क्या होता है, बहुत आसान होता है। देखो हम लोग अपने बाएं हाथ के हथेली को ऐसे रखा जाता है, हाँ दस में पढ़े होंगे आप लोग, बायां हाथ सभी लोग लेकर आए हो ना, किसी को दिए नहीं होंगे आप लोग, हाथ तो आपके पास होगा। इस तरह से अपने बाएं हाथ के हथेली के नियम को रखा, हथेली को रखा जाता है। तो इसमें ध्यान देना, जो अंगूठा होता है, अंगूठा, अंगूठा बल एफ को दर्शाता है, ठीक है। और तर्जनी अंगुली जो होता है, तर्जनी अंगुली जो होता है, तर्जनी, तर्जनी अंगुली जो होता है चुंबकीय क्षेत्र बी की दिशा को दर्शाता है। और मध्यमा अंगुली जो होता है, मध्यमा, मध्यमा अंगुली जो होता है यह वेग भी को दर्शाता है ना। बात समझ में आया? इस तरह से हाथ रखते हैं तो ये जो तर्जनी है ये चुंबकीय क्षेत्र बी को दर्शाता है, ये मध्यमा जो है, मध्यमा मतलब बीच वाला, यह वेग भी को दर्शाता है, तो इस पे लगने वाला बल जो एफ होता है ये दर्शाता है। बात समझ में आ रही क्या? बताओ बताओ। हम्म, बात समझ में आ रही क्या? ये फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम है और, और, और फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम है। और दूसरा नियम जो मैंने आपको बताया था, दाएँ हाथ के हथेली का नियम नंबर टू, दाएँ हाथ के हथेली का नियम टू, नियम नंबर टू, ये जो मैंने आपको बताया था दाएँ हाथ के हथेली का नियम नंबर टू जो मैंने आपको बताया था, इसमें क्या बताया था? अंगुलियाँ जो होती है, अंगुलियाँ, अंगुलियाँ जो होती है, अंगुलियाँ जो होती है, अंगुलियाँ क्या होती है? अंगुलियाँ चुंबकीय क्षेत्र बी की दिशा को दर्शाती है ना। अंगूठा जो होता है, अंगूठा जो होता है, अंगूठा जो होता है वेग भी को दर्शा, दर्शाता है। तो धक्का देने की दिशा जो होती है, हाथ से धक्का देने की दिशा जो होती है, धक्का देने की दिशा जो होती है, धक्का, धक्का देने की दिशा जो होती है ना, ये बल एफ को दर्शाता है। सर ये हमको कुछ भी नहीं समझ में आया है ना, कुछ लोग कहो कोई दिक्कत नहीं, अभी नहीं समझ में आता है, बाद में सब कुछ आने लगता है, ठीक है। मैं रिपीट करूँगा क्वेश्चन से, ठीक है। लेकिन ये जो दिशा आता है ना, बल एफ की जो दिशा आता है वह प्लस क्यू आवेश की दिशा होती है, मतलब धनात्मक आवेश की दिशा को दर्शाता है ना। जो दिशा आता है ये किसकी दिशा, ये सभी नियम जो है धनात्मक आवेश की दिशा को दर्शाता है ना। आप लिख सकते हो यहाँ पे, ये सभी नियम जो होता है, नियम धनात्मक, धनात्मक आवेश की दिशा को दर्शाता है। ये सभी नियम जो होता है धनात्मक आवेश की दिशा को दर्शाता है। अगर ऋणात्मक आवेश की दिशा को निकालना है तो उसका उल्टा कर देते हैं, मतलब अगर अंदर की ओर आ रहा है तो बाहर कर देंगे, बाहर आ रहा है तो अंदर आ, कर देंगे, उल्टा कर देंगे, है ना। अगर आपको ऋण आवेश के निकालना हो तो दिशा विपरीत कर देते हैं। ऋण आवेश की दिशा ज्ञात करने के लिए, ज्ञात करने के लिए दिशा क्या कर देते हैं, दिशा विपरीत कर देते हैं, दिशा को क्या कर देते हैं, विपरीत कर देते हैं, है ना, ठीक है, दिशा को विपरीत कर देते हैं। ये मैंने आपको स्टेटमेंट लिखवा दिया है, इसका यूज मैं आपको कराने जा रहा हूं। देखो ध्यान, ये क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन मैं इसीलिए लाया हूं ताकि आपको एक बार में चीजें समझ में आ जाए। ये क्वेश्चन पढ़ाओ, ये क्वेश्चन एक बार सोचो कैसे लगेगा। अगर इस क्वेश्चन को लगाओगे तो आपको जो मैंने दिशा वाला कंसेप्ट बताया था ये क्लियर होगा। पहली बात तो क्यू जो आवेश है यह बिना विक्षेपित हुए सीधे निकल जाती है, मतलब क्यू आवेश पे कोई भी आवेश नहीं है, क्यू वाला आवेश जो है उदासीन है। तो इस हिसाब से आप सीधे कर सकते हो बी वाला क्वेश्चन, बी वाला आपका सही हो जाए। लेकिन इसके अलावा क्यू, क्यू के अलावा पी और आर पे भी दिशा हम लोगों को ज्ञात करना है और हम ही लोग इसे ज्ञात करेंगे, हम ही लोग इसे ज्ञात करेंगे, ठीक है। देखो इसमें मैंने दाएँ हाथ के हथेली का नियम हमेशा यूज करेंगे। दाएँ हाथ के हथेली के नियम में मैंने आपको क्या बता रखा है कि अंगुलियाँ चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में करेंगे। अंगुलियाँ ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा अंदर क्रॉस की ओर है, मतलब अंदर की ओर हो गया, अंगुलियाँ चुंबकीय क्षेत्र की दिशा हो गई। और ये अंगूठा, अंगूठा क्या होता है, अंगूठा आपका क्या, अंगूठा वेग भी की दिशा होगा। देखो ये जो दिशा है आपके सामने, ध्यान देना सभी लोग, है ना, ये जो आपका दिशा है, जो ये आपका जो दिशा है, ये, ये जो दिशा है, ये, ये वेग का ही दिशा ना, ऐसे ही तो कट जा रहा है भाग के। तो देखो ये अंगुलियाँ चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में जो कि अंदर की ओर कर दिया मैंने, ठीक है, और ये, आ, ये अंगूठा वेग की दिशा में कर लिया तो धक्का ऊपर की ओर दे रहे हैं, ऊपर की ओर जब धक्का दे रहे हैं मतलब क्यू वाला जो ऊपर की ओर जा रहा है ये धनावेश है, क्योंकि मैंने यहाँ पे आपको बताया कि धनावेश की दिशा ही बताता है यह, ये मैंने बताया यहाँ पे ये धनावेश की दिशा बताता है ना, ये नियम धनावेश की दिशा बता दिया। तो नीचे जो जा रहा है इसका विपरीत दिशा में जो जा रहा है, जो नीचे की ओर जा रहा है ये ऋणावेश हो जाएगा, ऋणावेश हो जाएगा। तो यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन पूछते हैं यहां से, ठीक है। और मैं क्वेश्चंस लाया हूं, ये क्वेश्चन बताओ, ये पहले दिशा निकालने सीख जाओ फिर न्यूमेरिकल क्वेश्चन करने में बताता हूं। ये क्वेश्चन बताओ, यदि चुंबकीय क्षेत्र है।
में धनात्मक वाई अक्ष के समांतर है। चुंबकीय क्षेत्र जो है धनात्मक वाई अक्ष के समांतर है, आवेश कण धनात्मक यक्स अक्ष की दिशा में गति कर रहा है, तो लॉरेंज बल की दिशा क्या होगी? देखो भाई, मैं इतना जानता हूं कि ये आपका यक्स अक्ष होता है, नीचे वाला हमेशा यक्स अक्ष होता है, यक्स अक्ष हो गया, और ये ऊपर वाला आपका क्या होता है, वाई अक्ष होता है। जो चुंबकीय क्षेत्र होता है, जो चुंबकीय क्षेत्र का क्या रहा है ना, धनात्मक वाई अक्ष के समांतर है, धनात्मक वाई अक्ष के समांतर है। चुंबकीय क्षेत्र क्या है, ऐसे है ऊपर की ओर, ऊपर की ओर, तो मैं अंगुलियां ऊपर की ओर करेंगे, ठीक है। और आवेशित कण धनात्मक दस यक्स अक्ष के दिशा में गति कर रहा है, है ना, आवेशित कण यक्स और अक्ष की दिशा में गति कर रहा है। देखो मैं नियम को लगा रहा हूं, ये अंगुलियां जो होता है, ध्यान देना सभी लोग, नहीं तो नहीं समझ में आएगा, बहुत आसान चीज है, बस समझना। ये अंगुलियां जो है वो भी दाएं हाथ की अंगुलियां, मैं बाएं हाथ के फ्लेमिंग का नियम नहीं लगा रहा हूं क्योंकि वो लगाऊंगा तो कंफ्यूजन होगा, यही नियम लगाना सभी लोग। ये अंगुलियां जो है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में करेंगे, तो यक्स अक्ष, देखो आप कभी भी एक्सेस पढ़े होंगे कक्षा दस में, इस तरह से होता है, यक्स अक्ष नीचे की ओर। देखो आप सभी लोग पहले पेन कापी नीचे करो, नीचे करो, नहीं तो नहीं समझ में आएगा। मैं न्यूमेरिकल करवाऊंगा, पहले न्यूमेरिकल की ओर ले जा रहा हूं आपको दिशा ज्ञात करने के लिए। पेन कापी अपना नीचे करो सभी लोग, वरना नहीं समझ में आएगा। पेन कापी नीचे करो, जो मैं कह रहा हूं पूरे ध्यान से सुनो सभी लोग, पहले अपनी पेन कॉपी और मोबाइल को दूर रखो सभी लोग, जो मैं बोल रहा हूं उसको ध्यान से सुनो। क्वेश्चन क्या कह रहा है, अंगुलियां जो होता है, है ना, सॉरी, एक चुंबकीय क्षेत्र की दिशा वाई अक्ष की दिशा हो गई तथा आवेशित कण धन एक्स अक्ष की दिशा में गतिमान है, तो लॉरेंज बल का मान ज्ञात करना है। और आपको यहाँ पे कंसेप्ट क्या मैंने बताया, कंसेप्ट यहाँ पे ये बताया, दाएं हाथ के हथेली का नियम कैसे लगाएंगे। यह अंगुलियां जो है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में रखते हैं, अंगुलियां जो है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में रखते हैं। अंगूठा कहां रखते हैं, वेग की दिशा में, जिधर कण गति कर रहा है, तो धक्का देने की दिशा, यही धक्का है, धक्का तो ऐसे ही देते ना, तो धक्का देने की जो दिशा होता है वह चुंबकीय बल। देखो कोई कमेंट नहीं करेगा, कोई भी कमेंट नहीं करेगा, पहले ध्यान से सुनेगा। ये धक्का देने की दिशा जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होती है, ये हमने पढ़ा यहाँ पे। अगर इस क्वेश्चन में अप्लाई करें तो आपको पता है यक्स यही होता है ना, यक्स अक्ष ये होता है, वाई अक्ष ये होता है, ठीक है ना, ये तो पढ़ा आपका यक्स अक्ष ये होता है, इधर धनात्मक होता है, इधर ऋणात्मक, वाई अक्ष में इधर आपका वाई होता है, इधर धनात्मक, इधर ऋणात्मक। ये कक्षा दस में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि यक्स अक्ष में इधर धनात्मक, इधर ऋणात्मक, वाई अक्ष में ऊपर धनात्मक, नीचे ऋणात्मक होता है। कक्षा दस में आप लोगों ने ये पढ़ा है, है ना, है ना, ये कक्षा दस में आप लोगों ने पढ़ा है, पढ़ा है, पक्का पढ़ा है कक्षा दस में लोगों में, मुझे पता है आप लोगों ने कक्षा दस में इसे पढ़ा है। तो यहाँ पे अगर इसे अप्लाई करोगे तो सीधी सी बात है, अंगुलियां जो होता है, ये अंगुली है, ये अंगुली है, ये कहा चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में। चुंबकीय क्षेत्र किधर है भैया? चुंबकीय क्षेत्र आपका क्या? धनात्मक वाई अक्ष के समांतर है, यानी यह अंगुली क्या चुंबकीय क्षेत्र के धनात्मक वाई अक्ष के समांतर हो गया। और आवेशित कण यक्स अक्ष के अनुदिश गति कर रहा है, यह आवेशित कण यक्स अक्ष के अनुदिश गति कर रहा है। तो धक्का बाहर की ओर दे रहे हो ना, धक्का बाहर की ओर दे रहे हो, धक्का कहां दे रहे हो? बाहर की ओर दे रहे हो, धक्का बाहर की ओर दे रहे हो। तो बाहर की ओर जो दिशा होगी, बाहर की ओर जो दिशा होगी, ये किसकी दिशा होगी बताओ? जो बाहर की ओर दिशा होगी ये किसकी दिशा होगी मेरे भाइयों बताओ? ये, ये देखो, ये बाहर की ओर एक एक्सिस होता है जिसको ऐसे करके खींचते हैं, जो कि क्या होता है? जेड एक्सिस होता है ना, यानी जेड अक्ष। ये दिशा किसकी होगी? धनात्मक आवेश की होगी। और धनात्मक आवेश कौन सा है? मैंने यहां पे लिखवा रखा है कि जो दिशा निकाली जाती है इस नियम से, यह हमेशा धनात्मक आवेश की दिशा निकाली जाती है। ऋणात्मक आवेश की दिशा निकालने के लिए उसका उल्टा कर देते हैं। तो यहाँ पे वह नियम लगाएंगे। तो देखो यहाँ पे जो दिशा आएगा वो किसका आएगा? ये धनात्मक आवेश का आएगा। किसका आएगा? धनात्मक आवेश का, है ना। ये जो दिशा आएगा किसका आएगा भाई? धनात्मक आवेश का आएगा। तो ये बाहर की ओर, मतलब इधर, ये ऐसे बाहर की ओर, मतलब आपको पता हूं मैं, देखो मैं यहाँ पे तीन पेन भी नहीं है, देखो तीन एक्सिस होते हैं। एक तो यक्स ये होता है, देखो मेरा बात सुनो, एक लाइन से ये एक्स होता है, है ना, है ना। यहाँ पे कितना होता है? तीन एक्सिस होता है, ठीक है, तीन एक्सिस होता है। एक तो लाइन जो एक्स होता है, ये एक्स वाला एक्सिस होता है, ठीक है। लाइन समझना सभी लोग बात को। देखो ये सीधे वाला एक्सिस जो होता है ये एक्स एक्सिस होता है, इसके जस्ट लंबवत जो एक्सिस होता है ये वाई एक्सिस होता है, और इसके लंबवत जो होता है ये जेड एक्सिस होता है, है ना। तीन एक्सिस होता है हमेशा, कहीं पे भी तीन एक्सिस होता है, एक्स वाई जेड, ठीक है। आप अगर अपने कमरे में देखेंगे तो आप अपने कमरे की दीवार को देखोगे, आप, मैं देखो आपके कमरे की दीवार को यहाँ पे बनाता हूं, ध्यान से समझना सभी लोग, बात समझना सभी लोग। देखो आपके कमरे की दीवार को बत-, बताता हूं, क्योंकि एक्स वाई जेड एक्सिस आप लोगों को नहीं पता होगा, क्योंकि आप लोग तो खेलने वाले आदमी हो, है ना, खिलाड़ी आदमी हो, खेलते हो हमेशा। कक्षा नौ में खेले, कक्षा दस में खेले, कक्षा बारह में आप लोगों को पदक लेना है, प्रॉब्लम तो होगी ना थोड़ा सा। ये आपके एक तरह से मकान हो गया, ये दीवार है, बात समझना सभी। ये देखो ये आपका क्या है, छत है, छत लो, ऐसी छत बनाएंगे दिक्कत हो जाएगी। तो देखो सीधी सी बात है, ये आपका एक तरह से छत है, है ना, और ये आपका क्या है, फर्श है। हरा ग्रीन वाला जो मैं बना रहा हूं ये आपका क्या है, ये एक तरह से फर्श है, ठीक है। और इधर दीवार है, इधर दीवार है, सामने दीवार, सब दीवार है। देखो यहाँ पे तीन तरह से होता है। देखो एक तो ऊपर की ओर जा रहा है, है ना, ये वो आपकी वाई एक्सिस हो जाएगा। एक ऐसे जा रहा है जो कि ऐसे ऐसे वाला है जो कि एक्स एक्सिस हो जाएगा, और ये जो बाहर की ओर निकला है इसे जेड एक्सिस कहते हैं। बाहर वाले को जेड एक्सिस कहते हैं, बाहर वाले को क्या कहते हैं, जेड एक्सिस कहते हैं।
बाहर वाले को क्या कहते हैं मेरे भाई? जेड एक्सिस कहते हैं, है ना। बाहर वाले को क्या कहते हैं? जेड एक्सिस कहते हैं। बात समझ में आ रही है? बाहर वाले को क्या कहते हैं मेरे भाई? जेड एक्सिस कहते हैं। क्या कहते हैं? जेड एक्सिस कहते हैं। तो भाई साहब यहाँ पे अगर हम निकाल लें तो अंगुलियाँ देखो वाई अक्ष की दिशा में कर दी, चूँकि चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है, और ये एक्स अक्ष की दिशा में चूँकि गतिमान आवेश इधर गति कर रहा है, धक्का बाहर की ओर दे पा रहे हैं, तो बाहर की ओर मतलब जेड एक्सिस की दिशा में आपका किसका? धनावेश की दिशा हो जाएगी। जेड एक्सिस की दिशा धनावेश की होगी, धनात्मक दिशा। क्योंकि मैंने यहाँ पे लिखवा रखा इस नियम के द्वारा जो भी दिशा निकलती है वो धनावेश की दिशा निकलती है। ऋणावेश की दिशा ज्ञात करना है, मतलब यहाँ पे क्वेश्चन में देखो इलेक्ट्रॉन की दिशा ज्ञात करना, जस्ट इसका उल्टा कर देंगे, यानी माइनस जेड एक्सिस में इलेक्ट्रॉन की दिशा हो जाएगी, प्लस जेड एक्सिस में ये धनावेश की दिशा हो जाएगी, माइनस जेड एक्सिस में इलेक्ट्रॉन की दिशा हो जाएगी, है ना। बात समझ में आएगी क्या आप लोगों को? क्या किया मैंने? कुछ नहीं किया, है ना, है ना, जेड एक्सिस, ठीक है, और इधर माइनस जेड एक्सिस हो जाएगी। कुछ करना तो नहीं है इसमें, निकाल लोगे दिशा उसा ना। हाँ, अब बाकी न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आते हैं छोटे मोटे, जो कि आप लोग कर लोगे। बोलो, कर लोगे कि नहीं कर लोगे? अरे हाँ या ना कुछ बोलोगे? हाँ कर लोगे, दिशा निकाल लोगे? कुछ नहीं करना है, जैसा यहाँ पे बताया गया उसी को नियम को फॉलो करना है। तो इलेक्ट्रॉन की दिशा क्या होगी? धन एक्सिस होगी, सॉरी प्रोटॉन की दिशा धन एक्सिस होगा और इलेक्ट्रॉन माइनस एक्सिस होगा, जेड एक्सिस होगा। क्यों? अरे बोलो मेरे भाइयों, कुछ बात समझ में आई? बताओ। अब चलो मैं अब आपको कुछ और क्वेश्चन देता हूं, बताओ मुझे इसका, अगर बात समझ में आई इसका आंसर बताओ। एक इलेक्ट्रॉन है, एक कण है, आवेशित कण है, जो कि ये आवेशित कण है जो कि ऐसे इधर जा रही है, एक आवेशित कण क्यू है जो कि इस दिशा में ऐसे गति है ना, और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या है आपका? इस तरह नीचे की ओर चुंबकीय क्षेत्र की। मान लो यह चुंबकीय क्षेत्र की दिशा आपका नीचे की ओर है बी, और गति आवेश भी इधर कर रही है। तो मुझे बताओ, अगर मान लो यह कण धनावेश है, धनावेश है।
ना, तो इसकी दिशा क्या होगी? अगर ये कर ऋणावेश है तो इसकी दिशा क्या होगी बताओ, बताओ मुझे। तो अगर समझ में आ गया तो बताओ मुझे। धनावेश है तो इसकी दिशा क्या होगी, ऋणावेश है तो इसकी दिशा क्या होगी, बताओ, बताओ मुझे। देखो ये जो नियम मैंने बताया ना, ये जो नियम दोनों मैंने बताया, इस नियम से हमेशा धनावेश की दिशा निकलती है। और कभी ऋणावेश की दिशा करे तो जो धनावेश की दिशा है उसका उल्टा कर देते हैं, प्लस आया तो माइनस कर देंगे, अंदर आया तो बाहर कर देंगे, लेफ्ट आया तो राइट कर देंगे, ऊपर आया तो नीचे कर देंगे। बात समझ में आ रही है? ये जो नियम निकालती है हमेशा धनावेश की दिशा निकालती है। ऋणावेश की दिशा ज्ञात करना हो तो उल्टा कर देते हैं, मान लो ऊपर आया तो नीचे कर देंगे, दाएँ आया तो बाएँ कर देंगे, ठीक है, है ना, अंदर आया तो बाहर कर देंगे, प्लस आया तो माइनस कर देंगे। जैसे इस क्वेश्चन में मैंने किया, इस क्वेश्चन में किया, धनावेश की दिशा निकाला, ऊपर क्यों हुआ तो ऋणावेश की दिशा नीचे वाला हो जाएगा। इस क्वेश्चन में देखा यहाँ से धनावेश की दिशा धना धन धनात्मक दिशा में आया तो ऋणावेश की दिशा माइनस हो गया। अब इस क्वेश्चन में आप मुझे बताओ क्या होगा। हा? देखो धनावेश है ना, बताओ बाहर की ओर, देखो सीधी सी बात है, अंगुलियाँ जो है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में करेंगे, ठीक है, और अंगूठा जाने की दिशा करेंगे, तो इस तरह से धक्का तो अंदर की ओर दे पा रहे हैं ना, तो धनावेश की दिशा अंदर होगा ना भाई। क्यों भाई कैसे निकाल रहे हो, धनावेश की दिशा तो अंदर होगा, क्योंकि यह अंगू दायां हाथ का नियम जो अंगूर आंसर निकालती है, यह धनावेश की दिशा अंदर की ओर लगेगा धनावेश पे ना, और ऋणावेश इसका उल्टा बाहर हो जाएगा, ऋणावेश पे बाहर। बात समझ में आ रही है? ऋणावेश बाहर की ओर होगा। ये तरीका होता है दिशा निकाल। अरे सीधी सी बात है, अंगूठा जो है वेग की दिशा में कर दिया, वेग तो इधर जा रहा है ना, और ये ये अंगुली जो है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में किया, तो धक्का तो अंदर की ओर दे पा रहे हैं ना, ये धक्का तो ऐसे जा रही है ना, यहाँ पे हाथ तो रख भी नहीं पा रहा हूँ, दाएँ हाथ ऐसे रख पा रहे हैं, तो अंदर की ओर जा रहा है, तो धनावेश देखो इस नियम से जो भी नियम निकालते हैं, जो भी दिशा निकालते हैं, वो क्या निकालते हैं, धनावेश की दिशा निकालते हैं। तो यहाँ से।
तो अब हम लोग कुछ क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है, जो कि आपके लॉरेंज बल पर आधारित था, ठीक है। कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आंकिक के रूप में आप सभी लोगों के सामने है। देखिए प्रश्न क्या है, एक प्रोटॉन 1.5, ध्यान देना सभी लोग, क्वेश्चन क्या है, 1.5 वेबर प्रति मीटर स्क्वायर की तीव्रता के चुंबकीय क्षेत्र में 30 अंश के कोण पर two into ten power seven metre प्रति सेकंड के वेग से प्रवेश करता है। तो प्रोटॉन पे लगने वाला बल ज्ञात करना है आपको। देखो प्रोटॉन पे लगने वाला बल एफ इज इक्वल टू क्या होता है, Q B B sine theta होता है, जो कि मैंने आपको अभी कुछ समय पहले, कुछ घंटों पहले बताया था, ठीक है, है ना। तो देखो यहाँ पे क्यू का वैल्यू दे रखा है कितना यहाँ पे भाई, क्यू का वैल्यू है ना, क्यू का वैल्यू क्या देखा, एक प्रोटॉन दे रखा, और एक प्रोटॉन बताओ क्यू का वैल्यू कितना होगा यहाँ पे, बोलो सभी लोग, बोलो क्यू का वैल्यू क्या होगा यहाँ पे, बताओ सभी लोग तो जरा। तो एक प्रोटॉन पर कितना आवेश होता है भाई साहब, एक प्रोटॉन हो या फिर एक इलेक्ट्रॉन हो।
दोनों पे समान आवेश होते हैं कितना, 1.6 point six into ten power minus उन्नीस कूलाम का होते हैं। ठीक है, दोनों पे समान आवेश होते हैं 1.6 point six into ten power minus उन्नीस कूलाम का। ये आपको बेसिक जानकारी होनी चाहिए, 1.6 point six into ten power minus उन्नीस कूलाम इतना आवेश होता है। ठीक है, एक बात और ध्यान देना, ये प्रोटॉन के लिए प्लस होता है, प्रोटॉन पर आवेश जो होता है इतना प्लस होता है, और इलेक्ट्रॉन पे minus one point six into ten power minus उन्नीस कूलाम होता है। बात समझे, इलेक्ट्रॉन पर, इलेक्ट्रॉन पर माइनस में होता है और प्रोटॉन पे प्लस में होता है। बिल्कुल, बहुत बढ़िया। ये तो क्यू का वैल्यू हो गया है ना। और देखो क्या कह रहा है, थीटा का वैल्यू तीस अंश दे रखा है, ठीक है, है ना, थीटा का वैल्यू तीस अंश दे रखा है और वेग भी का वैल्यू दिया है कितना बताओ, टू इंटू टेन के पावर सेवन, है ना, मीटर प्रति सेकेंड दिया है, है ना, मीटर प्रति सेकेंड दिया हुआ है। और भी का वैल्यू हो गया, चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू कितना दिया है आपका बताओ, 1.5 वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर ये चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू दे रखा है। तो यहाँ पे ध्यान देना सभी लोग, एफ का वैल्यू क्या हो जाएगा, क्यू, क्यू का वैल्यू 1.6 point six into ten power minus उन्नीस, है ना, ये हो जाएगा। भी, भी का वैल्यू क्या है भाई, भी का वैल्यू टू इंटू टेन के पावर सेवन है। बी, बी का वैल्यू क्या है, बी का वैल्यू 1.5 है। ये क्यू भी भी हो गया और साइन थीटा मतलब साइन तीस अंश हो जाएगा। अब देखो सूत्र बस फार्मूले में बस रखना है, और साइन तीस अंश का वैल्यू होता है एक बटे दो, यह आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ से एफ का वैल्यू कितना हो जाएगा, one point six into ten power minus उन्नीस हो जाएगा, इंटू टू इंटू टेन के पावर पावर सेवन हो जाएगा, into one point five into one by two हो जाएगा। देखो वन बाई टू जो है ना, ये वन बाई टू टू से कट जाएगा, ठीक है, है ना, टू टू से कट जाएगा, टेन पावर सेवन और टेन पावर माइनस उन्नीस ये आपके सामने है, तो वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन के, के पावर माइनस उन्नीस है और टेन के पावर प्लस सेवन है इंटू वन पॉइंट फाइव है, वन पॉइंट फाइव है। तो यहाँ पे इसका वैल्यू क्या आएगा बताओ, इसका वैल्यू क्या आएगा बताओ, हम्म बोलो क्या आएगा। देखो आप तो टेन डी पावर माइनस उन्नीस और प्लस सेवन इसको सॉल्व करोगे तो बारह सात उन्नीस होता है। एफ का वैल्यू क्या आ जाएगा, वन पॉइंट सिक्स से इंटू टेन के into one point five into ten के पावर माइनस बारह हो जाएगा, माइनस बारह हो जाएगा। और ये दोनों गुणा करोगे तो इसका वैल्यू आएगा two point four into ten के पावर माइनस बारह, बारह न्यूटन हो जाएगा। ये आपका आंसर आएगा, ये आपका क्या आएगा, आंसर आएगा। बात आ गई समझ में क्या सभी को बताओ। इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं बल ज्ञात करने के लिए।
Q B B sine theta होता है, है ना। बहुत बढ़िया, सभी का आंसर भी आ रहा है। चलो अगला क्वेश्चन देखो, थोड़ा सा सेम टाइप का है लेकिन थोड़ा डिफरेंट तरीके से लगा लगेगा यहाँ पे। देखो इस टाइप के क्वेश्चन बहुत कम ही बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, है ना। ये टाइप जो क्वेश्चन है बहुत कम बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, फिर भी मैं आपको बता दे रहा हूं यहाँ, ठीक है, है ना। बहुत कम आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, इस टाइप के। तो इस टाइप के प्रश्न बहुत कम पूछे जाते हैं, फिर भी आपको कुछ करना नहीं है, बस छोटा सा काम करना है। देखो क्या दे रखा है, एक इलेक्ट्रॉन धनात्मक वाई अक्ष की दिशा में। देखो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको थोड़ा सा एक्सिस वगैरह का नियम पता होना चाहिए, नहीं पता रहेगा तो नहीं कर पाओगे, ठीक है। बात सिंपल सी बात है। धनात्मक वाई अक्ष की दिशा में 2.0 point zero into ten power eight metre per second की चाल से गति करता है। एक चुंबक चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू दिया हुआ इतना टेस्ला है, तो इलेक्ट्रॉन पे लगने वाले बल का परिणाम और दिशा ज्ञात कीजिए। बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन इसमें थोड़ा सा ट्रिक लगाना होगा आप लोगों को, है ना। देखो कैसे लगेगा यह क्वेश्चन, देखो आपको पता होगा, आप लोग बचपन में पढ़े होंगे, नहीं पता तो अभी से जान लीजिए। कहीं पर अगर इस तरह से तीन एक्सिस होता है, ये एक्स एक्सिस होता है, ये वाई एक्सिस और ये जेड एक्सिस। और यह ध्यान देना यहाँ पे एक्स जेड वाई एक्सिस को जे से लिखा जाता है, एक्स एक्सिस को आई से लिखा जाता है, वाई एक्सिस को जेड से लिख जे से लिखा जाता है और एक्स एक्सिस को किससे लिखा जाता है, आई से लिखा जाता है। इसे जो है आई से लिखा जाता है और इसे आई जे के से लिखा जाता है। ये तीनों तीनों एक्सिस का ये ना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे करा धनात्मक जे वाई एक्सिस में ये वेग गति कर रहा है, तो यहाँ पे वेग भी का वैल्यू कितना हो जाएगा, टू इंटू टेन के पावर एट मीटर प्रति सेकेंड। देखो ये क्वेश्चन थोड़ा अलग तरीके से लगेगा, इसमें आपको मैथ की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी, है ना, इसलिए बायोलॉजी वालों ये क्वेश्चन पढ़ो ही मत, आप लोगों के लिए बेटर रहेगा, ठीक है, है ना, कि वेग से गति करता है। और चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू दे रखा है आपका कितना बताओ, zero point three J plus zero point five नहीं zero point four four के, ये चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू इतना टेस्ला दे रखा है, इतना टेस्ला दे रखा है। तो इलेक्ट्रॉन पे लगने वाले बल तथा उसका परिणाम ज्ञात करना, बल का मान एफ का मान ज्ञात करना है, और इलेक्ट्रॉन पे लगने वाले बल मतलब इलेक्ट्रॉन ई पर आवेश ज्ञात करना, जो कि होता है one point six into ten power minus उन्नीस कुलाम होता है, one point six into ten power minus उन्नीस कुलाम होता है।
इलेक्ट्रॉन पर आवेश। 1.6 point six into ten power minus उन्नीस कुलाम होता है इलेक्ट्रॉन पर आवेश, ठीक है। देखो काफी लोगों का आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन का, बहुत अच्छा लगा मुझे, आप लोगों का अच्छा तैयारी है, ठीक है ना। तो आपको पता है फार्मूला होता क्या है, बल एफ इज इक्वल टू क्या होता है, Q into V cross B होता है, ये होता है। Q का वैल्यू यहाँ पे दे रखा है कितना, देखो इलेक्ट्रॉन पर आवेश Q का वैल्यू दे रखा है one point six into ten power minus उन्नीस कुलाम, तो ये हो जाएगा one point six into ten power minus उन्नीस कुलाम। V का वैल्यू दे रखा है क्या, V का वैल्यू क्या दे रखा है यहाँ पे भाई, V का वैल्यू दे रखा है यहाँ पे, सब सीधी सीधी बात है, V का वैल्यू देखा टू इंटू टेन के पावर एट मीटर, देखो मीटर पर सेकेंड लिखने की जरूरत नहीं है, इतना दे रखा है, इतना जे दे रखा है, ठीक है, और ये इतना जे हो जाएगा, क्रॉस हो जाएगा, है ना, ये क्या क्रॉस क्या हो जाएगा, zero point three J plus zero point four K, ये आपका हो जाएगा क्रॉस करके, ठीक है, ये आपके सामने हो जाएगा। अब देखो भाई, अब जिसको ये गुणा आता है ना, ये क्रॉस वाला जिसको गुणा आता है, जो कि कक्षा ग्यारह में पढ़ाया गया था, है ना, ये क्रॉस वाला जिसको गुणा आता है ना, सदिश बीजगणित जो पढ़ाया था, वेक्टर, वेक्टर वाला, सदिश वाला जो है ना, आप लोग जो पढ़े थे कक्षा ग्यारह में, जिसको ये गुणा आता है, ये जे का गुणा है ना, ये जे और ये जे है और ये के है, इसके साथ जिसको गुणा आता है ना, वो तो गुणा आसानी से कर लेगा, उसका आंसर आ जाएगा। जिसका गुणा नहीं आता उसको दिक्कत होगी, उसको क्या होगी, दिक्कत होगी। हम्म, बात समझ में आ रही है, उसको दिक्कत होगी। हम्म, उसको क्या होगी, दिक्कत होगी। आंसर आ रहा है मुझे पता है, थोड़ा सा दिक्कत होगी जिसको गुणा नहीं आता है। तो चलो मैं बेसिक नियम गुणा का बता देता हूं, उसके बाद आगे चलता हूं। अगर दिक्कत आपको गुणा में हो रही है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, आपको ये गुणा करने में दिक्कत हो रही है तो समझना आपको क्वेश्चन तो आ रहा है लेकिन गुणा करने नहीं आ रहा है, इसके लिए आपको गुणा का तरीका सीखना होगा। दिक्कत अगर यही नहीं आ रहा तो इसको मैंने बता दिया आपको, ठीक है। देखो गुणा कैसे होता है, इसमें क्या होता है, देखो इस तरह से लिखा जाता है, ऐसे आई जे के, ये होता है। इसमें देखो, इसमें ऐसे गुणा होता है, आई का गुणा जे में होता है तो इसका वैल्यू क्या आता है, के आता है, और के का गुणा जे में, जे का गुणा के में होता है तो जे का गुणा के में होता है तो इसका वैल्यू आई आता है, और आई का गुणा जे और जे का के में होता है तो के का आई में होगा तो क्या आ जाएगा, के का गुणा आई में होता है तो इसका गुणा, इसका वैल्यू जे आता है। अब आपको लग रहा है कि नया होता है सर, ऐसे कैसे होता है इस, तो भाई आपको वेक्टर वाला गुणा नहीं आता है। हम इसको इतना ही बता सकते हैं क्योंकि मुझे फिजिक्स पढ़ाना, मैं मैथ बताने लगूंगा तो ये चैप्टर तीन तीन चार चार घंटे लग जाते हैं पढ़ाने बताने में। तो जिसको आता है उसका मैं थोड़ा सा, जिसके दिमाग पढ़ के जो भूल गए उनका याद करा दे रहा हूं, और जो बच्चे नए ही जानते हैं उनको कह रहा हूं ये क्वेश्चन ही छोड़ दो, सबसे अच्छा तरीका है, है ना?
एग्जाम में नहीं आता ऐसा क्वेश्चन, बहुत कम आता है, कभी नहीं आता है, मैं देखा नहीं हूं जल्दी आते समय, लेकिन चूंकि हो सकता है पूछ सकता है इसलिए मैं बता रहा हूं, ठीक है। और इसमें क्या होता है, आई का गुणा अगर आई में किया जाता है इसका वैल्यू जीरो होता है, जे का गुणा जे में किया जाता है इसका वैल्यू जीरो होता है, के का गुणा के में किया जाता है तो इसका वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है। ये भी आपको याद रखना। अब आपको ये गुणा करना है, गुणा किसमें किसमें करना है, देखो लिखते हैं हम गुणा वाला सिस्टम। 1.6 point six into ten power minus उन्नीस का गुणा करना है, यफ के लिए आपको क्या करना है, 1.6 point six into ten power minus उन्नीस का गुणा करना है। किसमें करना है भाई, है ना, इसका गुणा करना है two, two into ten the power eight J, J का जे क्रॉस, है ना, इसका क्रॉस कराना है किसके साथ में, 0.3 जे और 0.4 के के बीच, 0.3 जे प्लस 0.4 के के बीच में, इस तरह से क्रॉस कराना है, ठीक है। तो जब गुणा कराओगे तो देखो ऐसे गुणा होगा, सिंपल है, इसका गुणा इसमें जे इंटू जे होगा, तो जे इंटू, देखो मैं आपको सिंपल बता रहा हूं, देखो यहाँ पे मैंने बताया आई आई इंटू आई का गुणा जीरो होता है, जे इंटू जे का गुणा जीरो होता है, के इंटू के का गुणा जीरो होता है। तो वही बात है यहाँ पे, देखो यह जो जे है पहले गुणा करोगे तो इसमें करोगे तो जे इंटू जे इसका वैल्यू जीरो हो जाएगा, और यही जगह यह जो जे है इस के के साथ गुणा करोगे तो क्या हो जाएगा बताओ, सिंपल से देखो इसका गुणा इन दोनों में करना है तो पहले क्या होगा, टू इंटू टेन के पावर एट जे, जे को मैं बाहर कर लेता हूं, इंटू जीरो पॉइंट थ्री, और यहाँ पे क्या होगा जे क्रॉस जे हो जाएगा, ठीक है, है ना। और यहाँ पे देखो ध्यान से प्लस इसका गुणा इसमें कर लिया मैंने, इस वाले गुणा इस वाले में कर लिया, अब इस वाले गुणा इसमें करेंगे 0.4 में करेंगे तो क्या होगा बताओ, क्या होगा, टू इंटू टेन के पावर एट, ठीक है, है ना, इंटू जीरो पॉइंट फोर, है ना, ये हो जाएगा, है ना। और यहाँ पे क्या हो जाएगा बताओ, जे क्रॉस के हो जाएगा, जे क्रॉस के हो जाएगा। अब देखो जे इंटू जे का वैल्यू क्या होता है, जे इंटू जे का वैल्यू जीरो होता है, चूंकि मैंने आपको बता रखा है यहाँ पे जे इंटू जे का वैल्यू जीरो होगा। और जे इंटू के का वैल्यू क्या हो जाएगा, जे इंटू के का वैल्यू आई हो जाएगा, तो यहाँ पे वैल्यू आई हो जाएगा। और इनका गुणा करोगे चार दूनी आठ, जीरो पॉइंट एट, इनका गुणा करोगे जीरो पॉइंट एट हो जाएगा इंटू टेन के पावर एट हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बचा है वन, और इसके बाहर ये तो जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, और इसके बाहर बचा हुआ है कोष्टक के बाहर जो गुणा करने के लिए बचा है कितना, one point six into ten power minus उन्नीस, इसका गुणा करना है। अच्छा एट नहीं है, सिक्स है यहाँ पे, चलो ये मैंने रॉन्ग नहीं लिखा हूं, ध्यान से उतर गया, ये सिक्स है, चलो सिक्स सिक्स कर लो, क्या दिक्कत है, सिक्स कर लो यहाँ पे, ठीक है, सिक्स कर लो, और सब सही तो लिखा है, टेन पावर एट नहीं, टेन पावर सिक्स है, चलो यहाँ पे भी सिक्स कर लो, चलो भाई साहब ये छोटी मोटी गलतियां, इसको गलती थोड़ी नहीं कहा जाता, सिक्स है, ठीक है।
है ना, टेन पावर सिक्स हो जाएगा। अब देखो इसका गुणा जब जीरो में करोगे तो जीरो हो जाएगा, और इसका गुणा जब इसमें करोगे तो plus one point six into ten power minus उन्नीस into zero point eight into ten power six होगा। और इसको जब आगे सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा बताओ, जरूर बताओ, सोलह अट्ठे कितना होता है बताओ, क्या हो जाएगा, एक सौ अट्ठाईस, वन पॉइंट टू एट हो जाएगा, क्योंकि दो अंक पे दशमलव। और देखो ये टेन डी पावर माइनस उन्नीस और टेन डी पावर सिक्स है, इसका जब गुणा करोगे तो कितना हो जाएगा, टेन डी पावर माइनस छह घटेगा तो इसमें माइनस तेरह ये आएगा, इतना आपका क्या आ जाएगा, इतना न्यूटन का बल आ जाएगा। इस तरह से आपको ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करना होता है, और ये तो जीरो ही जीरो रहेगा तो ये बल एफ का वैल्यू आ जाएगा। तो ऐसे आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना होता है। मैंने ये क्वेश्चन इसलिए बताया कि बाई चांस अगर टफ एग्जाम में क्वेश्चन पूछना तो पूछ सकता है, बेसिक भी बताया फिर क्वेश्चन को बताया। अगर आपको समझ में आ गया होगा तो अच्छी बात है, नहीं समझ में आया तो भी अच्छी बात है, ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, पूछा ही नहीं जाएगा, है ना। ये क्वेश्चन तो हम लोग कर ही लिए थे, ये वाला क्वेश्चन आपको करना है, ठीक है, होमवर्क है आप लोगों के लिए, है ना। और अब चलिए आप सभी लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं, ठीक है, चला जाए, ठीक है, नोट कर लो सभी लोग इसे। तो अब आगे सभी लोग हेडिंग डालिए, नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं हम लोग, ठीक है। हेडिंग यह डालना है कि चुंबकीय क्षेत्र में कण की गति, चुंबकीय क्षेत्र में कण की गति, चुंबकीय क्षेत्र में कण की गति, यानी चुंबकीय क्षेत्र में कोई भी कण है तो वह कण की गति कैसी होती है, ठीक है, ये हम लोग जानेंगे, ठीक है। तो हम लोग ये मानते हैं कि यह आपके सामने, यह आपका एक चुंबकीय क्षेत्र है, यह आपका चुंबकीय क्षेत्र है, यह आपका क्या है, चुंबकीय क्षेत्र है।
इस चुंबकीय क्षेत्र में कोई एक कण है जो कि ये कोई एक आवेश क्यू है जो कि प्रवेश करता है, लेकिन प्रवेश कैसे करता है? लंबवत प्रवेश करता, लंबवत प्रवेश करता है। कैसे प्रवेश करता है? लंबवत प्रवेश करता है। चुंबकीय क्षेत्र में एक कण है जो कि आ, ये जो आवेश क्यू है ये कैसा कैसे प्रवेश करता है? लंबवत प्रवेश करता है, 90 अंश का कोण बनाते हुए प्रवेश करता है, इस तरह से प्रवेश करता है। ऐसे कैसे प्रवेश करता है? ध्यान देना सभी लोग, लंबवत प्रवेश करता है, यानी इसका वेग यह रहता है और इस पे लगने वाला बल एफ ऐसे होता है। ठीक है, इसमें जो कण प्रवेश करता है यह लंबवत प्रवेश करता है। तो ये जो कण है ना इस चुंबकीय क्षेत्र में जाता है तो इसका पथ कैसा हो जाता है? इस तरह से, इसका पथ इस तरह से क्या हो जाता है? वृत्ताकार हो जाता है। इसका पथ कैसा हो जाता है? वृत्ताकार हो जाता है। ये मैं प्रैक्टिकली तो नहीं दिखा सकता आपको यहाँ पे, लेकिन ऐसा हो जाता है इसका वृत्ताकार पथ। ठीक है, इसका पथ कैसा हो जाता है? वृत्ताकार हो जाता है। लंबवत प्रवेश करता है तो इसका पथ कैसा हो जाता है? वृत्ताकार हो जाता है, वृत्त के आकार का हो जाता है, है ना, वृत्त के आकार का हो जाता है, वृत्ताकार हो जाता है इसका पथ। ठीक है, वृत्त के आकार क्या हो जाता है? वृत्ताकार हो जाता है, ठीक है, यानी हम यह बात यह लिख सकते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र में जब कोई कण लंबवत प्रवेश करता है तो यह बात हम लोग लिख सकते हैं, और यह बहुत बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाता है कि चुंबकीय क्षेत्र में, चुंबकीय क्षेत्र में, में जब कोई कण कैसे प्रवेश करता है? लंबवत, लंबवत प्रवेश करता है तो उसका पथ जो है कैसा हो जाता है? वृत्ताकार होता है, वृत्ताकार हो जाता है। उसका पथ जो होता है वृत्ताकार हो जाता है। कैसा उसका पथ हो जाता है? वृत्ताकार हो जाता है। इस बात को लिखना सर, लेकिन आप कभी-कभी कहते हो कि मतलब पथ परवलयाकार होता है। बिल्कुल, जो जब ये कण जो है चुंबकीय क्षेत्र की जगह, ये चुंबकीय क्षेत्र है, चुंबकीय क्षेत्र है यह, चुंबकीय क्षेत्र है। ये कैसा क्षेत्र है भाई? ये चुंबकीय क्षेत्र है, है ना, ये चुंबक का क्षेत्र है। चुंबकीय क्षेत्र के जगह यह कण अगर वैद्युत क्षेत्र में प्रवेश करेगा तो इसका पथ क्या हो जाएगा? इसका पथ परवलयाकार। अगर वैद्युत क्षेत्र में यह कण प्रवेश करता है तो इसका पथ परवलयाकार हो जाता है। अगर चुंबकीय क्षेत्र में यह कण प्रवेश करता है तो इसका पथ क्या हो जाता है? वृत्ताकार हो जाता है। दोनों बात ध्यान रखना सभी लोग। वैद्युत क्षेत्र में प्रवेश करेगा तो पथ कैसा हो जाएगा? परवलयाकार हो जाएगा। अगर वैद्युत क्षेत्र में प्रवेश करेगा तो पथ कैसा होता है इसका? क्षेत्र क्षेत्र में प्रवेश करेगा तो पथ इसका कैसा हो जाता है? इसका पथ जो होता है, है ना, इसका पथ कैसा हो जाता है? इसका जो पथ होता है क्या होता है? परवलया, परलवय, परलवयाकार होता है। अगर चुंबकीय क्षेत्र में प्रवेश कर रहा तो इसका पथ कैसा हो जा रहा है? वृत्ताकार हो जा रहा है। इस बात को याद रखना सभी लोग। चुंबकीय क्षेत्र में जाएगा तो वृत्ताकार, वैद्युत क्षेत्र में जाएगा तो परवलयाकार हो जाएगा ना। बात समझना सभी लोग। अब देखो, आप लोग एक बचपन में कहानी पढ़े थे, शायद हमने तो पढ़ा था अपने बचपन में, पता ना आपने पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था, कि जब कोई भी कण वृत्ता वृत्त के पथ में प्रवेश करता है, यानी वृत्त के, के तरीके से गति करता है, तो उसके केंद्र पर एक बल कार्य करता है, जिसे हम लोग अभिकेंद्र बल कहते हैं, है ना। ये चीज आप लोग पढ़े होंगे कि जब कोई कण वृत्त वृत्ताकार पथ पे गति करता है तो उसके केंद्र की तरफ एक बल कार्य करता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? अभिकेंद्र बल कहते हैं, है ना, है ना। यह आप लोगों ने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, कि भूल गया है, बताओ। यह बात आप लोगों को याद है कि नहीं? जब कोई पथ वैद्युत क्षेत्र में प्रवेश कर, सॉरी, जब कोई पथ, जब कोई कण वृत्ताकार मार्ग में चलता है तो उसके केंद्र की तरफ एक बल कार्य करता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? अभिकेंद्र बल कहते हैं। यह बात आप लोगों को याद है कि नहीं? नहीं। चुंबकीय क्षेत्र में जाएगा तो पथ उसका वृत्ताकार होगा, परवलय, परवलयाकार तब होगा जब वैद्युत क्षेत्र में जाएगा।
मैंने ये कहा कि अगर ये कण जो है चुंबकीय क्षेत्र में जाएगा तो इसका पथ वृत्ताकार होता है, अगर ये कण वैद्युत क्षेत्र में जाएगा तो इसका पथ परवलयाकार होता है। और मैं आपको ये बताना जा, बताने चा, बताना चाहता हूं कि जब कोई भी पथ, जब कोई भी कण वृत्त के पथ पर गति करता है तो उसके केंद्र की तरफ एक बल कार्य करता है जिसे अभिकेंद्र बल कहते हैं। और आपने कक्षा ग्यारह में, कक्षा नौ में इसे पढ़ा भी होगा यार कि अभिकेंद्र बल केंद्र की तरफ कार्य करता है। इसी यही वजह होता है जब कोई हाईवे बनता है, कोई रोड बनता है तो उसका रोड, रोड ऐसे बनाया जाता है, इस तरह से ऐसे बनाया जाता है रोड, ताकि इस केंद्र की ओर कोई गाड़ी, मतलब रोड को थोड़ा सा टिल्ट कर दिया जाता, झुका दिया जाता ताकि केंद्र की ओर बल कार्य करते कोई भी गाड़ी केंद्र से बाहर न जाए। ये सब आप लोगों ने कक्षा ग्यारह में पढ़ा होगा। वही बात मैं दोबारा आपको बताना चाहता हूं कि हम जानते हैं, हम इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि हम जानते हैं, आप लोग भी जानते हो तो लिखना, हम जानते हैं, हैं कि कोई कण, कोई कण यदि वृत्ताकार, वृत्ताकार पथ पर चलता है तो उसके केंद्र, उसके केंद्र की ओर एक बल कार्य करता है, जिसे क्या कहते हैं, जिसे अभिकेंद्र बल कहते हैं। और अभिकेंद्र बल का मान क्या होगा, अभिकेंद्र बल का मान क्या होता है, F is equal to formula M V square upon R. भाई साहब मैंने आपको ये बात कई बार बता दिया, हो सकता है आप लोग भूल गए हो, हो सकता है आपको याद हो, लेकिन आपको याद होना चाहिए, होना चाहिए, ठीक है। ये अभिकेंद्र बल होता है और यहां पे भी अभिकेंद्र बल कार्य करता है, लेकिन वह जो अभिकेंद्र बल होता है ना, वह अभिकेंद्र बल चुंबकीय बल से प्राप्त करता है, है ना, है ना। आप इस बात को लिख सकते हैं कि, अ, चुंबकीय क्षेत्र में, चुंबकीय क्षेत्र में अभिकेंद्र बल जो होता है चुंबकीय, चुंबकीय, चुंबकीय बल से प्राप्त होता है। बल से क्या होता है, प्राप्त।
चुंबकीय बल से प्राप्त होता है। और यह बल यहाँ पे ध्यान देना क्या है, यह बल यहाँ पे ध्यान देना क्या है भाई, यहाँ पे ध्यान देना क्या है, एफ इज इक्वल टू यह बल कितना है, एफ इज इक्वल टू, ध्यान देना सभी लोग, एफ इज इक्वल टू यह बल कितना है यहाँ पे, एफ इज इक्वल टू यह बल है एम भी स्क्वायर अपान ये, और ये किसके बराबर होगा, चुंबकीय बल यानी Q V B sine theta के बराबर ना, ये चुंबकीय बल Q V B sine theta के बराबर होगा। और आपको ये पता है कि ये कण लंबवत प्रवेश किया है, कैसे, लंबवत प्रवेश किया है, प्रवेश किया है, लंबवत प्रवेश किया है, इसलिए यहाँ पे थीटा का वैल्यू 90 अंश हो जाएगा। और आपको पता है साइन 90 का वैल्यू एक होता है, साइन 90 का वैल्यू कितना होता है, एक होता है। तो बल एफ का मान कितना हो जाएगा, बल एफ का मान M V square upon R हो जाएगा, upon R is equal to Q V B sine नब्बे हो जाएगा। और साइन नब्बे का वैल्यू एक होता है, इसलिए M V square upon R is equal to Q V B sine नब्बे के यहाँ एक रखते हैं, ये बल दोनों बराबर हो जाएगा, ये बल दोनों के बराबर हो जाएगा। ठीक है, अब देखो क्या होता है, ये, ये जो भी है ना, ये भी इस भी से कट जाएगा और आपका यहाँ पे क्या बचेगा, बचेगा आपका M V upon R is equal to Q B बचेगा, यह आपके सामने बचेगा, यही आपके सामने बचेगा, यही सत्य M V upon R, M V upon R is equal to Q B. और आपको मैं बता दूं यहाँ पे जो वृत्त है उसकी त्रिज्या निकल के आ जाएगी, त्रिज्या क्या होता है, क्यू, बताओ त्रिज्या आपका निकल के आ गया, त्रिज्या होता है एम भी, त्रिज्या होता है M V upon Q B होता है। ये वृत्त की त्रिज्या हो गई है, जो वृत्त निकला था उस वृत्त की त्रिज्या है, है ना। आप लिख सकते हो आर जो है क्या है, वृत्ताकार, आर, आर जो है वृत्ताकार पथ की त्रिज्या है, त्रिज्या मतलब रेडियस है, आर वृत्ताकार पथ की त्रिज्या है। और सबसे महत्वपूर्ण फार्मूला है, ये पूछा जाता है, ये पूछा जाता है आपके एग्जाम में, इसे नोट कर लो, ठीक है। और कैसे पूछा जाता है मैं आगे क्वेश्चन दिखाऊंगा। पहले तो देखो ये क्वेश्चन पूछा जाता है, किसी एक समान चुंबकीय क्षेत्र में एक इलेक्ट्रॉन आवेशित कर लंबवत प्रवेश करता है तो इलेक्ट्रॉन का पथ होगा। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में जब कोई इलेक्ट्रॉन लंबवत प्रवेश करता तो उसका पथ क्या होगा। आपको ऐसे क्वेश्चन जैसे सामने आता है उसको आपको यह ध्यान देना होता है, यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र रखा है, लिखा है कि वैद्युत क्षेत्र लिखा है। अगर चुंबकीय क्षेत्र लिखा होगा तो उसका पथ परवृत्ताकार होगा, अगर वैद्युत क्षेत्र में लंबवत प्रवेश करता है तो उसका पथ परवलयाकार होगा। ऑप्शन में तो एग्जाम में आपको कंफ्यूज करने के लिए दोनों ऑप्शन दिया होगा, लेकिन आपको याद रखना है अगर।
चुंबकीय क्षेत्र लिखा होगा तो उसका पथ कैसा होगा? वृत्ताकार होगा। और उस पथ की त्रिज्या मैंने हम आपको अभी निकाल के बताया, जो पथ है उसकी त्रिज्या, जो वृत्ताकार पथ है उसकी त्रिज्या का मान क्या होता है? M B upon Q B होता है। एक बार सभी लोग नीचे कमेंट बॉक्स में पथ की त्रिज्या M B upon Q B comment करो ताकि याद हो जाए। बहुत जरूरी है आप सभी लोगों के लिए, बहुत जरूरी है आप सभी लोगों के लिए, क्योंकि पूछा जाता है, यह पूछा जाता है आपके एग्जाम में यह, ठीक है। कमेंट करो सभी लोग ताकि याद हो जाए सभी को, है ना। ठीक है, वृत्ताकार होता है, बहुत बढ़िया। और पथ की त्रिज्या आप सभी लोगों के सामने निकल के आ गई है। अब देखो पथ, वृत्त जो पथ है उसका आवर्त काल निकालेंगे, उसके बाद लिखने का समय देंगे हम आप लोगों को। उसका क्या निकालेंगे? आवर्त, आवर्त पथ की आवर्त काल ज्ञात करेंगे कि आवर्त काल क्या होता है। जो पथ है ना उसका आवर्त काल ज्ञात करेंगे। आवर्त काल मतलब टाइम पीरियड, यानी कि जो वृत्ताकार पथ में ये प्रवेश करता है, यह वृत्त है, इसका एक चक, एक चक्कर लगाने में कितना समय लगता है, यानी कि जो इलेक्-, जो इलेक्ट्रॉन है जो कि वृत्ताकार पथ पे ये चल रही है, जो इलेक्ट्रॉन है जिस पथ पे चल रही है, यानी यह वृत्ताकार पथ पे चल रही है, ठीक है, यह आपका इलेक्ट्रॉन जो है ना वृत्ताकार पथ पे ऐसे आपका वृत्त की नुमा गति कर रही है ऐसे, तो एक चक्कर यानी यहाँ पे था, दोबारा यहाँ पे आने में कितना समय लग रहा है, ये आवर्तकाल आपको ज्ञात करना है। यानी एक चक्कर करने में कितना समय लगता है यह आपसे पूछा जा रहा है, आवर्तकाल। तो आवर्तकाल इज इक्वल टू क्या होता है बताओ? आवर्तकाल टी इज इक्वल टू, आप लोग बचपन में पढ़े होंगे जब आप लोग केपलर का नियम पढ़ रहे थे कक्षा ग्यारह में, जब आप लोग केपलर का नियम पढ़ रहे थे वहां पे आप लोगों ने देखा होगा आवर्तकाल is equal to two pi R upon V होता है। यह आवर्तकाल का फार्मूला होता है। ये आप लोग पढ़े होंगे, नहीं पढ़े हैं, भूल गए हैं तो आप सभी लोग याद कर लो। और इसको मैं याद करने का एक ट्रिक और बता रहा हूं, देखो जिसको समझना है एक बार में समझ लेना। आपको पता है जब कोई इलेक्ट्रॉन ऐसे गति करता है तो ये एक बार में कितना दूरी चलता है, इस वृत्त की परिधि जो होती है उतनी दूरी चलेगी ना। यहां से अगर इलेक्ट्रॉन ऐसे गति करके फिर यहाँ पे पहुंच गया तो कुल दूरी कितना होगा बताओ?
कुल दूरी कितना होगा बताओ, बताओ मैं फिर से आपके सामने कर रहा हूं। ये यहां से इलेक्ट्रॉन ऐसे चल के यहां पे चला गया, अगर इस वृत्त की त्रिज्या क्या, इस वृत्त की त्रिज्या आर होता, बताओ कुल दूरी क्या होगी अगर इलेक्ट्रॉन यहां से गति करके, इलेक्ट्रॉन यहां से गति करके ऐसे गति करके फिर यहीं पे चला गया, तो कुल दूरी कितना होगी बताओ, कुल दूरी कितना होगी मेरे भाई बताओ, कुल दूरी कितना होगी बताओ। इस वृत्त की परिधि होगी, क्या होगी, परिधि होगी, और परिधि का मान कितना होता है बताओ, two pi, two pi small R इस वृत्त की परिधि होती है। कुल दूरी टू पाई आर होगा, इस वृत्त की परिधि होगी, जो कि जिसका मान क्या होता है, टू पाई आर होता है। और आपको पता है समय इज इक्वल टू क्या होता है, फार्मूला समय इज इक्वल टू क्या होता है, दूरी बटे चाल होता है। अब इसका कुल दूरी टू पाई आर है और चाल भी है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कुल मिला के आवर्तकाल टू पाई आर अपान भी हो जाएगा। इस तरीके से भी आप पता कर सकते हो। हालांकि टू पाई आर अपान भी जो कि चाल है, लेकिन आप लोग कक्षा ग्यारह में या आप लोग पढ़े होंगे कि टू पाई आर अपान भी आवर्तकाल टी इज इक्वल टू होता है। और अगर आप देखोगे कुछ टाइम पहले हम लोगों ने आर का वैल्यू निकाला क्या, क्यू, बताओ बताओ आर का वैल्यू क्या निकाला, M B upon M V upon Q B, ये आर का वैल्यू निकाला। इसी समीकरण में रखते हैं, इसको समीकरण नंबर एक मानो और समीकरण नंबर एक में, समीकरण नंबर एक में रखने, समीकरण नंबर एक में रखने पर, रखने पर इस समीकरण नंबर एक में रखते हैं तो क्या हो जाएगा, जब समीकरण नंबर एक में रखेंगे तो are is equal to क्या हो जाएगा बताओ, आर इज इक्वल टू हो जाएगा, क्या हो जाएगा बताओ, यहाँ पे रखेंगे तो आवर्तकाल टी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, टी इज इक्वल टू हो जाएगा two pi M V upon Q B upon V, upon V ये हो जाएगा। इसको आगे सॉल्व करोगे टी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा बताओ, two pi M V upon V Q B हो जाएगा। अब बहुत आसान है, देखो भी से भी कट जाएगा और टी का वैल्यू आ जाएगा आप सभी के सामने two pi M upon Q B, ये आपका टी का वैल्यू हो जाएगा, आवर्तकाल का वैल्यू। आई क्या बात समझ में आप लोगों को, या आप सभी लोगों के सामने बात समझ में आई? आवर्तकाल टी इज इक्वल टू क्या होता है बोलो, आवर्तकाल टी इज इक्वल टू, एक बार सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। हाँ, आवर्तकाल टी इज इक्वल टू क्या होता है?
हाँ, एक चक्कर करने में जितना समय लगता है उसी को आवर्तकाल कहते हैं। आवर्तकाल टी इज इक्वल टू, यहाँ पे फार्मूला निकल कर क्या आता है, two pi M upon Q B. दो फार्मूले आप लोगों को याद करने के लिए हो गए, M B upon Q B जो कि वृत्त की त्रिज्या है, जो टी, और यहाँ पे ये आवर्तकाल है। यहाँ पे क्या आपका, यह आपका आवर्तकाल है, यहाँ पे आपका यह आवर्तकाल। ये दो फार्मूले, दो सूत्र आपको याद करने को मिल गए हैं। आर क्या है भाई, आर यहाँ पे मैंने बताया आर वृत्त की त्रिज्या है। ध्यान दो इधर, नाम है आर्या और आप ध्यान कहीं और कर रहे हो, है? मैंने बताया था, ठीक है, वृत्त की त्रिज्या हो गई। हम्म, एक चीज आपको मैं दिखाऊं, अगर ये आवर्तकाल का फार्मूला आप लोग ध्यान दोगे, है ना, अगर आप लोग आवर्तकाल, आवर्त काल अगर फार्मूला देखोगे, आवर्तकाल t is equal to two pi, आवर्तकाल t is equal to two pi m upon Q B, इस फार्मूले को देखो सभी, इस फार्मूले को देखो, देखो ध्यान से देखो, जैसे आप लोग देखते हो ताड़ते हो ना किसी को, वैसे देखो, ताड़ते तो सभी लोग हैं। लड़के अब कहेंगे सर लड़कों का मजा ले रहे हैं, लड़कियाँ भी ताड़ती हैं, लड़के भी ताड़ते हैं। जैसे देखते हो ना खतरनाक नजरों से, पहली नजर से देखो कुछ दिखाई दे रहा है इसमें, एक चीज दिखाई दे रहा है, है ना, एक चीज हमको समझ में आ रही है। बताओ भाई, आवर्तकाल टी इज इक्वल टू, देखो मैंने कहा ध्यान से देखो, इसको जब ध्यान से देखोगे तो इसमें वेग भी नहीं है, भी नहीं है, है ना, वेग भी क्या, वेग भी नहीं, नहीं है, वेग भी नहीं है, ठीक है, वेग भी नहीं है इसमें। वेग भी का मतलब क्या हुआ भाई साहब, है ना, यानी जब कोई पथ पे, कोई वृत्ताकार पथ पे कोई इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन गति करता है, कितनी मजाक की बात है ना, जब कोई वृत्ताकार पथ पे कोई इलेक्ट्रॉन गति करता है, ये कितना वेग से घूम रहा है इस पे डिपेंड नहीं करता कि कितना समय में ये जाएगा। बात समझ में आ रही है? इसमें वेग भी नहीं है, भी नहीं दिया है इसमें। इसका मतलब यह हुआ जब कोई पथ वृत्ताकार पथ पे गति करता है, यहाँ पर किसी का दिमाग गया था कि नहीं गया था बताओ, यहाँ पे किसी का दिमाग गया था कि नहीं गया था? इसका मतलब यह है कि जब कोई भी कण वृत्ताकार पथ पे गति करता है तो वह वेग पर निर्भर नहीं करता कि इलेक्ट्रॉन किस वेग से गति कर रहा है, इस पे निर्भर नहीं करता है, है ना, है ना, ठीक है, ठीक है, बात समझ में आया, है ना। ये बहुत बड़ी बात है आप सभी लोगों के लिए। अच्छा, एक होती है आवृत्ति, एक टर्म होती है आवृत्ति, एक टर्म होती है आवृत्ति, है ना, एक टर्म होता है आवृत्ति। क्या बड़ी बात है, है ना, कितनी बड़ी बात है, है कि नहीं, कितनी बड़ी बात है। अब देखो आवृत्ति क्या होता है। आवृत्ति यह होता है कि कोई भी इलेक्ट्रॉन एक मिनट में कितना चक्कर लगा रहा है, चक्करों की संख्या एक मिनट में कितना चक्कर लगा रहा है वह आवृत्ति कहलाता है। इलेक्ट्रॉन एक मिनट में कितना चक्कर लगा रहा है यह उस पथ की आवृत्ति कही जाती है। इलेक्ट्रॉन एक मिनट में कितना चक्कर लगा रहा है यह उस पथ की आवृत्ति कही जाती है, है ना। और इसे एन से प्रदर्शित किया जाता है, एन इज इक्वल टू होता है one upon T, one upon T, आवृत्ति N is equal to one upon T होता है। आवृत्ति N is equal to one upon T होता है। हम्म? और अगर आवृत्ति एन का मान निकालना चाहें तो वन अपान टी का वैल्यू रख देना two pi M upon Q B, ये हो जाए। इसको आगे सॉल्व करोगे तो Q B upon two pi M, यह आपका आवृत्ति का मान हो जाए। ठीक है, आवृत्ति का मान हो जाए। बात समझ में आई? ठीक है, अब फटाफट सभी लोग लिख लो, लिख तो लिए होंगे आप लोग। अब हम लोग चलते हैं, थोड़ी सी बातें करते हैं कुछ और। मान लो कोई इलेक्ट्रॉन चुंबकीय क्षेत्र में।
थीटा अंश के कोण पे भेजा, फेंका जाता है तो क्या, कितना थीटा अंश के कोण पे फेंका जाता है तो क्या होगा? कोई इलेक्ट्रॉन चुंबकीय क्षेत्र में थीटा अंश के कोण पे फेंका जाता है तो क्या होगा? तो देखो क्या होता है, जो ये कोण होता है ना, ये जो वेग होता है दो भागों में बढ़ जाता है। एक तो हो जाता है बी कास थीटा के रूप में बढ़ जाता है, दूसरा हो जाता है बी साइन थीटा के रूप में बढ़ जाता है। दो भागों में यह वेग बढ़ जाता है, है ना, दो भागों में ये वेग बट जाता है। कितने भागों में? दो भागों में वेग बढ़ जाता है। तो यहाँ पे ध्यान देना, जो भी ये और इसका पथ जो होता है ना, इस तरह से होता है, ये कण ऐसे ऐसे गति करता है। इसमें जो देखो, इसमें इस तरह से ये कुंडली नुका, ये कुंडली आकार का, यानी मतलब नब्बे अंश पे न जाके अगर कोई और कोण पे कोई कण फेंक दिए तो कुंडली, कुंडली नुमा गति करता है, कुंडली नुमा गति करता है। और इसके बीच का जो ये ना अंतर है, इसके बीच का जो ये अंतर है ना बाबू, इसको कहा जाता है पिच। क्या कहा जाता है? पिच, पिच, पिच कहा जाता है। अब देखो जो ये सीधे ये जो पिच है ना, ये इसका मान भी कास थीटा बढ़ाता है। पिच का मान जो है भी कास थीटा बढ़ाता है। और पिच का value P is equal to होता है, pitch P is equal to होता है V cos theta into T होता है। ये पिच का मान कभी-कभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछ देता है, ठीक है। V cos theta into T होता है। अगर टी का वैल्यू रखोगे तो P is equal to क्या हो जाएगा, V cos theta, और टी का मान रखोगे तो two pi M, two pi M upon Q B हो जाएगा। ये आपका पिच का मान हो जाएगा, ठीक है। और ध्यान देना, इसके बाद जो ये v sine theta दो भागों में जो वेग बटा है, है ना, v sine theta जो होता है यह, है ना, ये, ये ऐसे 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 जो बड़ा बड़ा वृत्त के नुमा जो ये बना रहा है, वृत्त बनाने में काम देता है। तो ये त्रिज्या के रूप में काम करता है। त्रिज्या आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एम भी के यहाँ we sine theta हो जाता है अपान क्यू बी हो जाता है। ये फार्मूला तब लगता है त्रिज्या निकालने के लिए जब कोई कण किसी एंगल पे प्रवेश करता है तब। और आवर्तकाल T is equal to value क्या होता है, आवर्तकाल T is equal to value क्या होता है, आवर्तकाल T is equal to value होता है two pi M, two pi M upon Q B हो जाएगा, ठीक है। यानी वेग पे तो निर्भर करेगा नहीं आवर्तकाल, तो ये फार्मूला होता है। कब के लिए ये सब फार्मूला और सूत्र होता है, जब कोई कण चुंबकीय क्षेत्र में किसी भी कोण पर प्रवेश करे तब। ये तब के लिए है जब आवेशित कण किसी भी कोण पर प्रवेश करता है तब, कोण पर प्रवेश करता है तब के लिए ये फार्मूला, ठीक है, तब के लिए ये फार्मूला काम करता है। क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आंकिक, जो मैं आपको कराऊँगा आगे, टेंशन मत लेना, ठीक है। बात समझ में आई? अरे आप सभी लोगों को मेरे आ, अरे बोलो मेरे भाई, बात समझ में आई? अच्छा है ना सेंटेंस, है ना? बोलो मेरे भाई, बात समझ में आई? पी क्या है? पी आपका जो है पिच है। पिच का मतलब समझ रहे हो? पिच का मतलब ये है, ये जो बीच की दो दूरी है इसी को पिच कहते हैं। ये जो है ये पिच है, समझे? बोलो मेरे भाई, बात समझ में आई? बताओ मेरे भाई, बात समझ में आई? एक प्रश्न था छोटा सा, ये बताओ, ये प्रश्न बताओ, ये प्रश्न जो भी मुझे इसका सही आंसर बता दिया, जो भी मुझे इसका सही आंसर बता दिया उसका क्या, उसको उसका जय जयकार होगा, वो सही बताया है, ठीक है। सोचो और इसका सही आंसर मुझे बताओ, कमेंट बॉक्स में लिखो। चलो भैया मैं बताता हूं, कोई दुगुना बता रहा, कोई तीन गुना, कोई पांच गुना, कोई दस गुना। चलो का क्या है, आवेशित कण का वेग दुगुना करना है, यानी we one जो आपका वेग है, ये वेग को क्या कर देना, टू we कर देना है। चुंबकीय क्षेत्र का मान आधा करना है, चुंबकीय क्षेत्र बी का मान जो है बी बाई टू कर देना, हम्म, है ना। तो आवेशित कण का पथ, पथ कैसा होगा, पथ की त्रिज्या कितनी होगी, त्रिज्या कितनी, देखो सबसे आसान है, पथ की त्रिज्या are is equal to क्या होता है, M V upon Q B होता है। पथ की त्रिज्या are is equal to क्या होता है, M V upon Q B होता है। लेकिन जब हम लोग आर का वैल्यू क्या होगा, जब हम लोग वेग को दुगना कर दे रहे हैं, यम भी का वैल्यू टू भी कर दे रहे हैं और क्यू का वैल्यू क्यू छोड़ देते हैं और बी का वैल्यू बी बाई टू कर दे रहे हैं, तब क्या होगा? तो ध्यान देना, त्रिज्या are is equal to क्या होगा, बताओ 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 बताओ। एम टू we के यहाँ टू we into two कर देंगे अपान क्यू बी कर देंगे, और टू और टू का गुणा करेंगे तो आर का वैल्यू क्या आ जाएगा, फोर एम B upon Q B हो जाए। और पहले कितना था बताओ, पहले कितना था, M B upon Q B था, ये, ये पहले था M B upon Q B, और इसका वैल्यू पहले आर था, अब are to का जो वैल्यू हो गया फोर आर के बराबर हो गया, R two is equal to four R के बराबर हो गया, मतलब, मतलब कि कितना, चार गुना हो गया, ऑप्शन नंबर बी सही। हम्म? बताओ बताओ मेरे भाई, समझ में आई क्यों मेरे भाई? कुछ लोग कहें सर बहन भी हैं, बहन का भी नाम लो। हम्म, चार गुनी हो जाएगी। और क्वेश्चन दिखाता हूं मैं, ये क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन बताओ इसमें से कौन सा सही होगा, एक बार ट्राई करो खुद से तुम लोग। कुछ लोग एक बता रहे हैं इसका आंसर, आओ देखते हैं क्या आंसर आएगा। देखो बाबू, आप लोगों को पता है कि आवर्तकाल T is equal to formula होता है two pi M upon Q B, ये फार्मूला होता है two pi M upon Q B, यह फार्मूला होता है आवर्त, आवर्तकाल टी इज इक्वल टू, है ना। अब देखो बहुत आसानी से बात समझना सभी लोग इधर, अगर कह रहा है एक ही यहाँ पर एक लंबवत प्रवेश करता है, एक प्रोटॉन है और एक अल्फा कण है, तो आवर्तकाल प्रोटॉन का टीपी का वैल्यू क्या हो जाएगा, two pi M P upon Q P और बी हो, क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र सभी के लिए समान है। और अल्फा कण के लिए क्या हो जाएगा, two pi M alpha upon Q alpha B, ये हो जाएगा, है ना। ये दो बात ध्यान रखना, ये दो बात ध्यान रखना सर, ये दो बात ध्यान रखना। तो देखो T P upon T alpha का मान ज्ञात है ना, T P upon T alpha का मान ज्ञात, T P upon T alpha का मान ज्ञात। देखो two pi M P upon Q P B ये हो जाएगा, नीचे क्या हो जाएगा two pi M alpha upon Q alpha B हो जाएगा। देखो बाबू बहुत आसानी से मुझे इतना समझ में आ रहा है कि, अ, टू पाई से टू पाई कटेगा, बी से बी कटेगा, और बनेगा, बचेगा क्या यहाँ पे, बचेगा यहाँ पे एम पी upon Q P into M alpha, ठीक है, और यहाँ पे क्यू अल्फा ये हो जाए। अब आपको मैं बता दूं कि मैं आपको बता दूं, जानकारी के लिए बता दूं, ठीक है, है ना, मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि क्या कि M alpha is equal to होता है, M alpha is equal to होता है, यानी एक अल्फा परमाणु का जो द्रव्यमान होता है, एक अल्फा परमाणु का जो द्रव्यमान होता है वह कितना होता है, एक अल्फा परमाणु का द्रव्यमान जो होता है चार प्रोटॉन फोर एम पी के बराबर होता है, चार प्रोटॉन परमाणुओं के द्रव्यमान के बराबर। यही बात, यही बात हम लोग फिर से करेंगे। देखो एक अल्फा परमाणु का जो आवेश होता है यह बराबर होता है दो प्रोटॉन परमाणुओं के आवेश के बराबर, टू क्यू पी के बराबर होता है। यह आपके पास सिस्टम होता है, यह आपके पास सिस्टम होता है। इस सिस्टम को यहाँ पे फॉलो कराएंगे तो क्या हो जाएगा, है ना, इसी में रखो वैल्यू सबका, इसी में सबका वैल्यू रखो। देखो एम पी के यहाँ पे एम पी, एम पी के यहाँ पर एम पी रहने दो और एम, क्यू अल्फा के यहाँ पे टू अल्फा पी कर दो, ठीक है, अपान क्यू पी पे के स्थान पे क्यू पी रहने दो और यम अल्फा के यहाँ पे four alpha, four M alpha कर दो, यम अल्फा कर, यम पी कर दो, ठीक है, क्योंकि अल-, यम यहाँ पे अल्फा अल्फा का वैल्यू पी पी का वैल्यू मैंने रख दिया, तो ये इससे कट जाएगा, ये इससे कट जाएगा, क्यू पी ये इससे कट जाएगा, ठीक है, और ये इससे कटेगा तो T alpha T proton upon T alpha का वैल्यू कितना आएगा, एक बटे दो आ जाएगा। तो अनुपात कितना आएगा बाबू, एक बटे दो का आएगा। हम्म, ठीक है, एक बटे दो आ जाएगा। ये छोटी सी आंसर आनी थी, ठीक है, है ना, ये तो क्वेश्चन आप लोगों ने कर लिया है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन, ये क्वेश्चन मैं आप सभी लोगों के लिए होमवर्क देना चाहूंगा। होमवर्क का मतलब कि अभी सॉल्व करना है और कमेंट बॉक्स में जवाब देना है, और हम चलेंगे आगे की ओर। क्वेश्चन देख लो, ध्यान से देख लो क्वेश्चन को, और हम लोग चलते हैं आगे की ओर और कुछ और क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है। अब आगे सभी लोग हेडिंग डालिएगा। क्या हेडिंग डालना है सर बताओ मुझे। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही चालक पर बल, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही चालक पर बल। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही चालक पर बल, कैसा बल होता है बताओ। देखो आपके सामने मैं चुंबकीय क्षेत्र बना रहा हूं, वो भी एक समान वाला, ये एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, ठीक है। यहां पर एक चालक रखा हुआ है, चालक तार रखा हुआ है, तो ये तरवा थोड़ा मोटा कर दीजिए ना, मजा नहीं दे रहा है, ठीक है, मोटा कर देता हूं। अब तार समझ में आ रहा है, ये चालक तार रखा हुआ है, इस पे लगने वाला बल हमें ज्ञात करना है। इस पे लगने वाला क्या ज्ञात करना है, बल ज्ञात करना है। इस पे कितना बल कार्य करता है। ये चुंबकीय क्षेत्र के साथ जो है ना थीटा अंश के कोण पर रखा गया है, और इसमें जो है ना आई एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, आई एम्पियर की धारा बह रही है। तो बताना है चुंबकीय क्षेत्र का मान कितना हो जाएगा। हम्म, तो यहां पे हम लोग लिखेंगे, क्या लिखेंगे कि माना यहाँ पे क्या है, माना एक क्या है, एक समान, यहाँ पे क्या है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र बी है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र क्या है यहाँ पे, बी है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र क्या है यहाँ पे, बी है। और यल लंबाई का, यल लंबाई का एक, यल लंबाई का एक जो है ए अनुप्रस्थ, ए अनुप्रस्थ क्षेत्रफल, ए अनुप्रस्थ क्षेत्रफल वाला क्या है, तार है, धारावाही चालक तार है या तार है ना, है ना, या फिर इसे धारावाही चालक तार कर देते हैं, धारावाही चालक है, धारावाही चालक, धारावाही क्या है, धारावाही चालक है। और यह जो है चुंबकीय क्षेत्र के साथ, चुंबकीय क्षेत्र के साथ थीटा अंश का, का कोण बना रही है। जो भी चीजें यहां पे दी गई उन चीजों को मैंने लिख डाला, है ना।
है ना, है ना। ये हमने माना कि एक चालक तार है जिसकी लंबाई कितना है, इसकी लंबाई है आपका यल लंबाई है, ठीक है। और इसका जो क्षेत्रफल है, चालक तार का क्षेत्रफल ये ए है और चुंबकीय क्षेत्र के साथ थीटा अंश का कोण बनाई है और इसमें आई एम्पियर की धारा बह रही है, इसमें आई एम्पियर की धारा बह रही है। तो इस चालक तार पे लगने वाला जो बल होता है यह प्रयोगों द्वारा देखा गया, किसके द्वारा, प्रयोगों के द्वारा द्वारा देखा गया है। क्या देखा गया है, गया है, प्रयोगों द्वारा देखा गया है कि, कि प्रयोगों द्वारा देखा गया है कि इस पे लगने वाला जो बल होता है यह धारा आई के अनुक्रमानुपाती होता है। इस पे लगने वाला जो बल होता है चुंबकीय क्षेत्र बी के अनुक्रमानुपाती होता है। इस पे लगने वाला जो बल एफ होता है इसमें बहने इसके लंबाई एल के अनुक्रमानुपाती होता है। और इसमें जो चुंब इसके बीच लगने वाला जो बल होता है चुंबकीय इसके ये जो कोण है ना, कोण जो है उसके साइन थीटा के अनुक्रमानुपाती होता है, साइन थीटा के अनुक्रमानुपाती होता है। ये चारों चीज आपको ये पता होनी चाहिए, ये प्रयोगों द्वारा देखा गया है। हमसे मत पूछना सर ऐसा क्यों होता है, प्रयोगों द्वारा देखा गया है। ये चार समीकरण हम लोग लिखते हैं, यह जो है प्रयोगों द्वारा देखा गया है, है ना, यह जो है प्रयोगों द्वारा, ये चुंबकीय क्षेत्र बी है यहाँ पे, ठीक है, यह प्रयोगों द्वारा देखा गया है। तो अगर चारों समीकरण को एक साथ रखोगे तो यहाँ पे एक समीकरण बनेगा, आप लिख सकते हो समीकरण नंबर, समीकरण नंबर एक, दो, तीन तथा चार से क्या बनेगा, यहाँ पे एक समीकरण बनेगा, बल एफ इज इक्वल टू बनेगा आई, देखो ये बनेगा तो बल F is proportional to I B L sine theta बनेगा। लेकिन यह प्रोपोर्शनल के हटाने के लिए यहाँ पर एक के कांस्टेंट का यूज करते हैं, F is equal to K I B L sine theta होता है। के का मान मैक्सिमम प्रयोगों द्वारा देखा गया, के का मान वन होता है, ये देखा गया प्रयोगों द्वारा। इस तरह से यहाँ से एक फार्मूला बनता है, F is equal to I B L sine theta, यह आपका एक फार्मूला बनता है। इसको हम याद रखने के लिए इसका ये अलग नाम देते हैं, इसका नाम देते हैं F is equal to bill, B I L, bill sine theta नाम देता हूं। इसका नाम क्या देता हूं, F is equal to bill, B I L, bill sine theta नाम इसका देता हूं, बिल साइन थीटा। ये आपके लिए याद रखना है। जब कोई धारावाही चालक तार चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो उस पर लगने वाला बल यह होता है।
जब कोई धारावाही चालक तार चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता तो उस पर लगने वाला बल यह होता है, है ना। एक चीज ध्यान दो, इसका सदिश रूप बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछा जाता है, तो लिखना सभी लोग इसका सदिश, सदिश, इसका सदिश रूप क्या हो जाता है। तो चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय बल एफ का सदिश रूप ये vector F is equal to होता है क्या, I L vector cross B vector, ये होता है। ये इसका सदिश रूप होता है। ये इसका क्या होता है, ये इसका सदिश रूप होता है। किसका सर, इसी का सदिश रूप होता है, चुंबकीय क्षेत्र बी का सदिश रूप होता है। ठीक है, है ना, ठीक है। और देखो यहीं से, इसी फार्मूला से आपके बी का मात्रक भी आता है चुंबकीय। मैंने वहां पे चुंबकीय क्षेत्र का बस मात्रक लिखवा दिया था। चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या होता है यहां से निकालते हैं हम लोग का मात्रक, इसी फार्मूला से निकालते हैं। कैसे, आपको पता है कि चुंबकीय क्षेत्र बल F is equal to I B L sine theta होता है। आपको ये पता है यहां से, तो चुंबकीय क्षेत्र बी इज इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, F upon I L sine theta लिख सकते हैं। अब देखो आपको पता है ये थीटा होता है, इसका नहीं नौकरी होती नहीं छोकरी, इसका नहीं मात्रक होता है नहीं बीमा होता है। होता है मात्रक, एफ का मात्रक, आई का मात्रक, एल का मात्रक। तो लिख सकते हैं बी का जो मात्रक होगा क्या होगा बताओ, बी का मात्रक होगा, एफ का मात्रक जो होता है न्यूटन है ना, और एल आई का मात्रक जो एम्पियर होता है एम्पियर, और एल का मात्रक जो होता है मीटर, मीटर होता है। इस तरह से चुंबकीय क्षेत्र बी का मात्रक हुआ B is equal to newton ampere metre, ये चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक हो जाता है। ये चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक हो जाता है। मात्रक यहीं से निकाला जाता है। मैंने वहां पे जब आपको बताया था तो मात्रक निकालने नहीं बताया, मैं डायरेक्ट लिख दिया था चुंबकीय क्षेत्र बी का मात्रक ये होता है। लेकिन कॉम्प्लिकेटेड न हो इसलिए मैं यहाँ पे आपको बता देता हूं चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक ये होता है। इसको आप लोग खुद से प्रूव भी कर सकते हो, दिखा भी सकते हो, भाई मात्रकवा यही आता है। आई क्या बात समझ में बताओ, बात क्या समझ में आ गई क्या सभी को? ये चुंबकीय क्षेत्र बी का मात्रक होता है, है? ठीक है। इसके अलावा एक और मात्रक होता है जो कि आपको पता है, या टेस्ला भी मात्रक होता है। इसके अलावा एक और मात्रक होता है जो कि मैं अगले चैप्टर में बताऊंगा, पांचवें छठवें चैप्टर में बताऊंगा। इसके अलावा या टेस्ला भी मात्रक, ठीक है। ये होता है पूरा सिस्टम।
ना? तो किसी धारावाही चालक तार को अगर चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं तो कितना बल कार्य करता है? एफ बराबर आई बी एल या B I L sine theta कार्य करता है। अगर मान लो, अगर मान लो ये तार है आपके सामने, कोई भी तार ले लेता हूं, ये धारावाही चालक तार है आपके सामने, ये तार है, इसको मैंने यहाँ पे ऐसे करके रख दिया तो इस पे बल कितना कार्य करेगा? F is equal to I B L sine theta कार्य करेगा। ठीक है, दो तीन बच्चों को छोड़ के सभी को समझ में आ रहा है, जिसको नहीं समझ में आ रहा है वो सोचे जरा अपने आप से, क्या आप लेक्चर वन से पढ़ाई कर रहे हो, मतलब जब शुरुआत से पढ़ाई कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? नहीं कर रहे हो तो कैसे समझ में आएगा? अगर कभी मूवी देखते हो, मूवी के बीच में चले जाते हो तो मूवी नहीं समझ में आती। ये तो क्लास है बाबू, इसको आपको शुरुआत से पढ़ना पड़ेगा। हाँ, शुरुआत से देखना पड़ेगा ना आपको, तभी तो समझ में आएगा। बीच क्लास से कैसे समझ में आएगा? सदिश रूप आपको ये लिखना पड़ेगा, पूछा जाता है सदिश रूप, ठीक है, एल क्रॉस बी, ठीक है। बात यहां तक समझ में आई क्या सभी को? बताओ, नोट कर लो सभी लोग, इसे लिख लिए आप लोग। ये क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन क्या है पढ़िए एक बार सभी लोग। देखिए 30 सेंटीमीटर लंबे तार में, यानी यह तार की लंबाई जो है कितना, 30 सेंटीमीटर है। इसको हम लोग क्या लिखेंगे, 30 इंटू टेन के पावर माइनस टू मीटर लिखेंगे। इतना मीटर हो गया, लंबा तार हो गया। इसमें धारा आई का मान दिया है 2.5 एम्पियर, एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, ठीक है, है ना। तो इसे चुंबकीय क्षेत्र बी का मान दिया है, वहां पे बी का मान दिया है कि फोर इंटू टेन के पावर माइनस फोर टेस्ला, या फिर चुंबकीय क्षेत्र में रखा गया है, ये टेस्ला लिख दो यहाँ पे, टेस्ला के चुंबकीय क्षेत्र में रखा गया है, है ना। लंबवत रखा गया, लंबवत का मतलब यहाँ पे 90 अंश, थीटा इज इक्वल टू 90 अंश, ये लंबवत रखा गया, मतलब लंबवत का मतलब थीटा इज इक्वल टू 90 अंश रखा गया है। तो लगने वाले बल एफ का मान हमें ज्ञात करना है, कुछ करना नहीं है, बस यही बल एफ का मान ज्ञात करना। कितना आसान सा क्वेश्चन है, है ना। आपको मैंने बताया चुंबकीय क्षेत्र में जब कोई धारावाही चालक तार रखते तो उस पर लगने वाला बल एफ इज इक्वल होता है I B L sine theta होता है। कुछ नहीं करना है, एफ का मान निकालने के लिए आई का वैल्यू रख दो यहाँ पे 2.5 एम्पियर, बी का मान रखो फोर इंटू टेन के पावर माइनस फोर टेस्ला, और, अ, एल का मान रखो कितना, तीस इंटू टेन के पावर माइनस टू मीटर। एल का मान रखो और साइन थीटा का मान रख दो नब्बे, साइन नब्बे हो जाएगा। आपको मैं बता दूँ कि साइन नब्बे का वैल्यू, साइन नब्बे का वैल्यू वन होता है, साइन नब्बे का वैल्यू कितना एक होता है। और बल एफ का मान फिर से निकालेंगे हम लोग, बल एफ का मान निकालेंगे क्या, two point four into four into ten की पावर माइनस फोर इंटू तीस, है ना, बी आई एल तीस इंटू टेन के पावर माइनस टू। देखो माइनस फोर और माइनस टू गुणा करेंगे कितना, माइनस सिक्स हो जाएगा, तो छत्तीस चार तीन बारह, चौबीस गुणे बारह कितना आंसर आएगा बताओ, टू पॉइंट फाइव है, बताओ भाई, है ना। पच्चीस चौक को सौ लिख सकते हो, ठीक है, एफ का मान ऐसे भी लिख सकते हो, पच्चीस चौक को सौ, है ना, सौ और एक अंक पे दशमलव, ठीक है, इंटू टेन के पावर माइनस फोर इंटू तीस इंटू टेन के पावर माइनस टू, ऐसे लिख सकते हो ना। एफ का वैल्यू ज्ञात करने के लिए कुछ नहीं करना है, तीस है ना, देखो एक शून्य दो शून्य, ये शून्य और ये शून्य कट जाएगा इससे, थ्री इंटू टेन के पावर माइनस फोर ये आंसर है। हम्म, ये इतना न्यूटन का बल लगेगा, इतना एन न्यूटन का बल लगेगा, गुणा भाग करना था, ठीक है। बतिया समझ में आ गई सभी को? अरे बताओ ना। तो इस टाइप के प्रश्न आपके एग्जाम में सिंपल पूछे जाते हैं। इसके अलावा ये पूछा जाता है धारावाही चालक तार के कारण लगने वाले बल का जो सदिश रूप होता है ये भी पूछा जाता है, है ना। नेट नोट करो, नोट करो, देख लो इस टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं। मैं एक ही प्रश्न कराया हूं, कभी कभी क्या होता है एफ का मान देके बी का मान पूछ लेगा, आई का मान पूछेगा, इस तरह कुछ ना कुछ पूछता रहता है आपसे, ठीक है। चलो आगे चलते हैं हम लोग, कुछ आगे पढ़ते हैं इसके, ठीक है। चलिए अब अगला हेडिंग डालिए सभी लोग। क्या अगला क्या हेडिंग डालना है कि दो समांतर धारावाही चालक तार के, अ, तारों के मध्य चुंबकीय बल, दो समांतर धारावाही चालक तार मध्य, ठीक है, ये हेडिंग डाली। देखो क्या होता है, आ, मैं आपको एक बात बता रहा हूं, अगर जब दो धारावाही चालक तार अगर समांतर में रख दिया जाए, इस तरह से दो तार आपके समांतर में रख दिया जाता है, मान लो इसमें एक में I one धारा प्रवाहित हो रही है, दूसरे में आई टू धारा प्रवाहित हो रही है, I one I to, तो इन दोनों तारों के मध्य में ये जो तार चालक तार में धारा प्रवाहित हो रही है, इन दोनों तारों के मध्य एक बल कार्य करने लगता है। क्यों बल कार्य करता है? क्योंकि सीधी सी बात है, सीधी सी कहानी है, कहानी यह है सीधी सी कि अगर मान लो अगर मान लो इसमें आई धारा प्रवाहित हो रही है तो इसके कारण यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा। ये जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, तो मैंने आपको इससे पहले ही पढ़ाया था, जब किसी चुंबकीय क्षेत्र में कोई धारावाही चालक तार रखा जाता है तो इस चालक तार पे एक चुंबकीय बल कार्य करता है, जिस बल का मान होता है यह बराबर I B L sine theta. ये तो हमने पढ़ा था। वही बात होती है, अगर इस चालक तार में आई धारा प्रवाहित हो रही है तो इसके कारण चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा। वो जो चुंबकीय क्षेत्र होगा उसके कारण इस पे एक बल कार्य करेगा, उस बल का मान हम लोग ज्ञात करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के बोर्ड एग्जाम को लेकर। यानी जब किसी धारावाही चालक तार में आई धारा प्रवाहित होती है तो इसके कारण चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। यह जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है यह इस तार पे एक बल कार्य करता है, उस बल का मान ज्ञात करें। ठीक है, चलिए लिखते हैं हम लोग ना। हम लोग ये समझते हैं कि माना दो धारावाही चालक तार है, हम्म, यहाँ पे आप लिख सकते हैं स्टेटमेंट कि यहाँ पे क्या है, माना क्या है, दो धारावाही धारावाही क्या है, चालक तार है, दो धारावाही चालक तार है, जिसमें क्या हो रहा है, जिसमें बताओ I one तथा आई टू धारा क्या हो रही है, प्रवाहित हो रही है, प्रवाहित हो रही हो रही है। इसमें I one I to धारा यहाँ पे प्रवाहित हो रही है। तो मुझे जरा बताओ, जो I one धारा है इसके कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या होगा? यहाँ पे I one धारा, I one धारा के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र का मान कितना होगा बताओ। I one धारा के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का मान कितना होगा? बोलो मेरे भाइयों, बोलो मेरे साथियों। I one धारा के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या होगा? मुझे इसे B1 मानता हूं, B1 का मान क्या हो जाएगा? सीधी सी बात है, अनंत लंबाई का कोई धारावाही चालक तार होता है, इसके कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का मान होता है mu zero upon four pi two I upon, मान लो इसके मध्य की दूरी ए है, ए मान लो, ठीक है, टू आई अपान इसके मध्य की दूरी ए मान लो, ठीक है, ये होगा। इसको हम लोग समीकरण नंबर एक मानते हैं।
समीकरण नंबर एक मानते हैं। इसको क्या मानते हैं? समीकरण नंबर एक मानते हैं, समीकरण नंबर एक मानते हैं। आई वन, आई वन धारा के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का मान mu zero upon four pi two I upon A होता है, इसको समीकरण नंबर एक मानते हैं। अब जो आई वन धारा के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र बी वन है, इसके कारण आई टू वाले पर उत्पन्न, आई टू वाले पर लगने वाला बल ज्ञात करते हैं। आप लिख देना यहाँ पे कि बी वन उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र बी वन के कारण लगने वाला बल, लगने वाला, लगने वाला आई टू, लगने वाला बल, बल क्या होता है? ध्यान दो, देखो इस कुंडली पे लगने वाला बल क्या होगा। आपने पढ़ा है चुंबकीय क्षेत्र बी वन के कारण किसी धारावाही चालक तार में यदि उसकी लंबाई एल है तो लगने वाला बल क्या होता है? I B L sine theta. यहाँ पे क्या है, ध्यान देना, यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र का, यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या है? बी वन है, B is equal to B one हो जाएगा। आई का मान कितना होगा बताओ, आई का मान कितना होगा? इसमें प्रवाहित होने वाला धारा कितना है इसमें? आई टू है, ठीक है, आई टू है, और यल लंबाई है, मान लो यल क्या लंबाई, और साइन थीटा है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे क्या है? साइन थीटा है। और चूँकि चुंबकीय क्षेत्र का मान यहाँ पे क्या होगा, इसके देखो यहाँ पे ध्यान दो, चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या होगा, ऐसे अंगूठा रख के देखो तो अंदर की ओर होगा और धारा यहाँ पे ऊपर की ओर प्रवाहित हो रहा है। चुंबकीय क्षेत्र का मान यहाँ पे अंदर की ओर, धारा ऊपर की ओर है, तो इसलिए यहाँ पे थीटा का वैल्यू कितना हो जाएगा, थीटा का वैल्यू नब्बे अंश का। भाई चुंबकीय क्षेत्र का मान अंदर की ओर और धारा ऐसे प्रवाहित हो रहा है, देखो चुंबकीय क्षेत्र का मान अंदर और ऐसे, ये कंडीशन है। देखो एक मिनट, ये कंडीशन है, देखो ये कंडीशन है, ये आपका काला वाला जो चुंबकीय क्षेत्र का मान है और मेरा अंगूठा जो है ना, ये ये काला वाला अंदर की ओर चुंबकीय क्षेत्र है और धारा ऊपर ऐसे प्रवाहित हो रहा है, इन दोनों के मध्य कितना अंश का कोण है बताओ, ये कोण कितना अंश है, नब्बे अंश का कोण है, तो यहाँ पे थीटा कितना हो जाएगा बताओ, है ना, थीटा का मान नब्बे अंश हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बल कितना हो जाएगा, बल F is equal to I two B one L sine ninety. और साइन नाइन्टी का वैल्यू वन होता है, आपको पता होना चाहिए कि साइन, साइन नब्बे का वैल्यू कितना होता है, एक होता है, यह आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे एफ का मान कितना हो जाएगा, I two B one L हो जाएगा, I two B one L हो जाएगा, ठीक है। अब बी वन का मान कितना आया है, यहाँ पे हमने निकाला समीकरण नंबर एक से बी वन का मान, समीकरण नंबर एक से बी वन का मान यहाँ पे रखोगे तो एफ इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, आई टू, बी वन का मान कितना हो जाएगा, mu zero upon four pi, mu zero upon four pi two I upon A, है ना। बी वन का मान हो जाएगा यल। समीकरण नंबर एक से बी वन का मान मैंने यहाँ पे रख दिया, तो यहाँ पे ध्यान देना सभी लोग, देखो ये आई वन है और ये आई टू है, तो बड़ा है यहाँ पे आई टू, तो यहाँ से लगने वाला बल का मान निकल के आता है फार्मूला, इसी तरह से प्रूफ भी होता है। एफ इज इक्वल का वैल्यू आता है क्या, mu zero upon four pi, mu zero upon four pi two I one I two upon A L आता है। यानी एकांक लंबाई पे लगने वाला बल क्या हो जाएगा, एकांक लंबाई पर बल क्या हो जाएगा, एकांक लंबाई पे लगने वाला बल क्या हो जाएगा, एफ अपान एल हो जाएगा is equal to mu zero upon four pi two I one I two upon A हो जाता है। यह एकांक लंबाई पे लगने वाला बल का फार्मूला हो जाता है, ठीक है। Mu zero upon L, sorry F upon L is equal to mu zero upon four pi two I one I two upon A का ये फार्मूला हो जाता है, ठीक है। ये आपका फार्मूला हो जाता है, इसी फार्मूला को हमें प्रूव करना, ठीक है। इसे नोट करिए सभी लोग, फिर इस पे आधारित मैं क्वेश्चन कराता हूँ। नेक्स्ट पेज देखो, इसे भी लिख लो सभी लोग। चलो भैया आ, कुछ क्वेश्चंस करते हैं, इसके बाद क्वेश्चन करने से पहले दो तीन चीजें और मैं बता देता हूँ। देखो अगर दो कंडीशन होती है, दो कंडीशन आता है इसमें, अगर देखो इस तरह से दो वायर है, इसमें अगर दिशा समान दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है, आई वन ये है आपका आई टू, यहाँ पे इन दोनों का दिशा समान है, यानी समान दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है, नंबर एक कंडीशन। नंबर दूसरा कंडीशन ये है, दो वायर है आपके यहाँ पे, इसमें दिशा धारा जो है विपरीत दिशा में प्रवाहित हो रही है, इसमें I one आपका दिशा ये है, आई टू का दिशा ये है, तो इनके मध्य लगने वाला बल कैसा होगा। देखो ध्यान से, अगर समान दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है तो इस कंडीशन में देखो क्या होता है, मैं पहले डायरेक्ट आपको बता रहा हूं, इस कंडीशन में यहाँ पे दोनों के मध्य आकर्षण बल कार्य करता है। कौन सा बल? आकर्षण बल कार्य करता है। विपरीत दिशा में धारा प्रवाहित हो रही थी, इन दोनों के मध्य प्रतिकर्षण बल, प्रतिकर्षण बल कार्य करता है। कौन सा बल कार्य करता है? प्रतिकर्षण बल कार्य करता है। देखो समान दिशा में जब धारा प्रवाहित होती होता क्या है, देखो ऐसे ऐसे अंगूठा रखोगे तो इसके कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, इस तार मान लो इसको तार नंबर एक, इसको तार नंबर दो देख लो, तार नंबर एक के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, यहाँ पे अंदर की ओर होती है, अंदर की ओर निकाल लेना, इसमें धारा ऐसे रख के देखो कि अंदर की ओर होगी। लेकिन जब तार नंबर दो के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालोगे तो बाहर की ओर हो जाएगी। अब देखो भाई, एक के कारण अंदर, एक के कारण बाहर, तो दोनों चुंबकीय क्षेत्र की दिशा भिन्न भिन्न हो जा रही है, एक के कारण अंदर है, एक के कारण बाहर है, तो दोनों चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या हो जा रही है, भिन्न भिन्न हो जा रही है, तो इसलिए यहाँ पे आकर्षण।
आकर्षण बल लगता है। जबकि इसमें देखो तार नंबर एक और तार नंबर दो, जब विपरीत दिशा में धारा प्रवाहित होती है तो इसमें क्या होता है, देखो ऐसे हाथ रखोगे एक पे, अंगूठा धारा की दिशा में और अंदर की ओर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा आएगी, है ना, ये अंदर की ओर आएगी। लेकिन जबकि यहाँ पे ऐसे हाथ रखोगे ऐसे, तो इसके लिए भी अंदर की ओर आ जाएगी। समान दिशा में चूँकि चुंबकीय क्षेत्र है, इसके कारण यहाँ पे प्रतिकर्षण बल लगता है, है ना, इसलिए यहाँ पे प्रतिकर्षण बल लगता है। विपरीत दिशा में भाई चुंबक में नॉर्थ, देखो मान लो ये नॉर्थ है, ये साउथ है, पास में लाओगे तभी तो आकर्षण होगा। अगर साउथ साउथ या नॉर्थ नॉर्थ पास में लाओगे तो प्रतिकर्षण होगा, सिंपल सी बात है। समान दिशा में आ रही है इसलिए यहाँ पे प्रतिकर्षण बल कार्य करता है, विपरीत दिशा में यहाँ पे आ रही है इसलिए यहाँ पे क्या आकर्षण बल कार्य करता है। बात समझ में आ गई क्या सभी को बताओ, बात समझ में आ गई क्या? लेकिन इस चीज को याद रखना पूछा जाता है, इस चीज को याद रखना पूछा जाता है, इस चीज को याद रखना समझ पूछा जाता है, ठीक है। समान दिशा में धारा प्रवाहित होती तो आकर्षण, विपरीत दिशा में धारा प्रवाहित होती तो प्रतिकर्षण बल कार्य करता है। आई क्या बात समझ में सभी को बताओ, बताओ तो बात समझ में आ गई? अगर नहीं समझ में आई तो एक बार और देख लो आप सभी लोग, रिपीट कर लो, समझ में आ जाएगी। मैंने बहुत ही अच्छे से बताया, ठीक है। चलो आगे चला जाए इसमें। देखो इस पे क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, क्वेश्चन देखो ऐसे पूछा जाता है, एक दूसरे से चार सेंटीमीटर दूरी पर दो लंबे समांतर तार है जिसमें 80 एम्पियर 5 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है। एक ही 10 सेंटीमीटर खंड का तार पे लगने वाला बल का मान ज्ञात करना है, है ना। देखो दो समांतर तार है क्वेश्चन के अनुसार, है ना, इनके मध्य की दूरी कितनी है, मध्य की दूरी आपका कितना है भाई, मध्य की दूरी कितना है, चार सेंटीमीटर है, चार सेंटीमीटर, ठीक है। और इसमें धारा कितना, आठ एम्पियर की धारा और यहाँ पे पांच एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, है ना, है ना, है ना। और ये मान लो ये तार ए है, ये तार बी है, ठीक है। तो ए के लंबाई कितना है, दस सेंटीमीटर, लंबाई कितना भाई, इसका लंबाई कितना, दस सेंटीमीटर लंबाई है, दस सेंटीमीटर लंबाई है। तो इसके कारण इस पे उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करना है। तो कुछ नहीं करना है भाई, फार्मूला होता है चुंबकीय क्षेत्र की लंबाई एफ इज इक्वल टू क्या होता है, mu zero upon four pi two I one I two upon A L, ये फार्मूला होता है। ये फार्मूला पे वैल्यू रख दो, म्यू जीरो आपको पता है कि mu zero upon four pi का वैल्यू कितना होता है, टेन डी पावर माइनस सेवन होता है। आई वन का वैल्यू दे रखा है आपके सामने आठ एम्पियर, आई टू का वैल्यू दे रखा है आपके सामने पांच एम्पियर, ठीक है, है ना। और ए का वैल्यू दे रखा है कितना, ए का वैल्यू दे रखा है चार इंटू टेन के पावर माइनस टू मीटर। देखो भाई ये चार सेंटीमीटर दे रखा है।
इसको मीटर में चेंज कर करेंगे तो चार इंटू टेन के पावर माइनस टू मीटर हो जाएगा ए का वैल्यू, ठीक है। तो क्या बताना है, ए के 10 सेंटीमीटर खंड में, यानी एल का वैल्यू कितना है आपका यहाँ पे 10 सेंटीमीटर, इसको मीटर में चेंज करेंगे तो 10 इंटू टेन की पावर क्या हो जाए, 10 इंटू टेन के पावर माइनस टू मीटर हो जाएगा। में बहने वाले चुंबकीय बल का मान ज्ञात करना है। सभी वैल्यू आपके सामने दे रखा है, इसी फार्मूले में आपको मान रखना है, पूरा का पूरा चुंबकीय बल का मान आ जाएगा। इसी में मान रखना है, चुंबकीय बल का मान आ जाएगा, ठीक है, है ना, चुंबकीय बल का मान आ जाएगा, ठीक है, है ना, चुंबकीय बल का मान आ जाएगा। रख के दिखाता हूं मैं, देखो ध्यान से, देखो एफ का वैल्यू क्या हो जाएगा, ten the power minus seven हो जाएगा, mu zero upon four pi का value into two I one I two, चार गुणे पांच, आठ गुणे पांच अपान, देखो आठ गुणे पांच हो जाएगा, और ए का वैल्यू कितना है, फोर हो जाएगा। देखो यहाँ पे लिखने में दिक्कत हो रही है, इसे मैं नेक्स्ट पेज पे रखता हूँ। देखो यहाँ पे देखो नेक्स्ट पेज में एफ इज इक्वल टू सबका वैल्यू रखो, क्या होता है फार्मूले में वैल्यू रखो, mu zero upon four pi का वैल्यू रख रहा हूँ, ten the power minus seven हो जाएगा, ठीक है, और टू हो जाएगा आई वन आई टू, मतलब आठ और पांच का गुणा करेंगे, टू इंटू आठ इंटू पांच हो जाएगा अपान, ठीक है, ए का वैल्यू, ए का वैल्यू कितना है यहाँ पे चार सेंटीमीटर, ए का वैल्यू कितना है यहाँ पे चार into ten power minus two centimetre, चार इंटू टेन के पावर माइनस टू सेंटीमीटर ए का वैल्यू हो जाएगा, और एल का वैल्यू दस इंटू दस इंटू टेन के power minus two centimetre L का वैल्यू हो। ये सब वैल्यू हो गया आपके सामने, कटेगा ये कटेगा ये कटेगा, ठीक है, ये दोनों कटेगा, चार दूनी आठ हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा, है ना, पांच दूनी दस, दस दहा में सौ, ठीक है, हाँ, देखो, दो दूनी चार, चार पच्चे बीस हो जाएगा। एफ का वैल्यू निकालोगे क्या, दस पावर माइनस सेवन, दूनी चार पच्चे बीस हो जाएगा, ठीक है, है ना, और इंटू टेन के पावर चार पच्चे बीस, है ना, इंटू टेन इंटू टेन हो जाएगा, ये टेन टेन से कटेगा तो यहाँ पे हो जाएगा एफ का वैल्यू कितना, बीस इंटू टेन के पावर सिक्स, इसको और सॉल्व करोगे तो एफ का वैल्यू बीस, यहाँ दो इंटू टेन के पावर फाइव हो जाएगा, वो भी माइनस वाला, इतना न्यूटन का बल कार्य करेगा। इस टाइप के प्रश्न पूछे आपके, ठीक है, बात समझ में आई क्या सभी को, बताओ। टू इंटू टेन की पावर फाइव न्यूटन का बल कार्य करेगा, हाँ टेन की पावर माइनस फाइव, ठीक है, इस टाइप से प्रश्न पूछे जाते हैं। टेन की power minus three minus two answer आ रहा है, माइनस फाइव आएगा भाई। हाँ, एक क्वेश्चन और है, क्या आप लोग खुद से लगा के चेक करोगे इसमें? ये तो नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, क्वेश्चन गया कहाँ, मैं तो लाया था क्वेश्चन, कहीं चला गया क्वेश्चन, ये तो क्वेश्चन पुराना है। चलो इसी टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं आपके एग्जाम।
ठीक है, बात समझ में आ गई सभी को? देखो ध्यान देना यहाँ पे, देखो दूसरा क्वेश्चन ये आप सभी लोगों के सामने, इस क्वेश्चन को भी आप कर सकते हो, करना जरूर है ना। माइनस तो है और माइनस ही तो है, हाँ माइनस फाइव हो जाएगा, ठीक है, और माइनस फाइव हो जाएगा, ठीक है, पावर माइनस फाइव हो जाएगा, है ना। इस टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं। अच्छा हाँ, यहां से एक चीज और पूछा जाता है, एक एम्पियर की परिभाषा, एक एम्पियर की परिभाषा, ये प्रश्न अपने से ट्राई करना और आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, ठीक है। ये प्रश्न खुद से ट्राई करना सभी लोग, ये प्रश्न खुद से ट्राई करना। और हाँ, अब इसके बाद मैं आपको एक चीज और पूछा जाता है जो कि मैं आपसे लिखवाने जा रहा हूं, एक एम्पियर की परिभाषा, एक एम्पियर की परिभाषा ये पूछा जाता है, एक एम्पियर की परिभाषा, ठीक है। देखो एक एम्पियर की परिभाषा यहीं से पूछा जाता है आपसे, होता क्या है, देखो आपके सामने F is equal to F upon L is equal to formula आया two pi sorry mu zero mu zero upon four pi two I one I two upon R square, ये फार्मूला है, two I one I two upon R square, ये फार्मूला है। तो कुछ नहीं करना है, एक एम्पियर की परिभाषा अगर देना है, एक एम्पियर की परिभाषा देना है तो यहाँ पे यल की लंबाई, तार की लंबाई एक मीटर मान लो, एक मीटर मान लो, यल की लंबाई मतलब तार की लंबाई एक मीटर मान लो, एक एम्पियर की परिभाषा देने की। और I one और आई टू इन दोनों की लंबाई मान लो एक, इनमें दाने बहने वाले धारा एक एम्पियर मानो, एक एम्पियर मानो ना, एक एम्पियर मानो, ठीक है, है ना, है ना। और इनके मध्य की दूरी जो आर है, है ना, आर का वैल्यू भी एक मीटर मान लो, सबका वैल्यू एक एक मान लो, तब है ना, तब जरा इन सभी का वैल्यू इस फार्मूले में रखो तो क्या हो जाएगा, एफ अपान एक हो जाएगा is equal to mu zero हो जाएगा अपान फोर पाई हो जाएगा इंटू टू इंटू एक, अब क्या हो टू इंटू एक इंटू एक हो जाएगा अपान आर का वैल्यू एक हो जाएगा, ठीक है। ध्यान देना यहाँ पे, यहाँ पे ध्यान देना सभी लोग, दो का दो से कट जाएगा, दो बचेगा, ठीक है। तो एफ का वैल्यू कितना आ जाएगा यहाँ पे, mu zero upon two pi, है ना, ये आपका एफ का वैल्यू आ जाएगा, है ना, ये एफ का वैल्यू आ जाएगा। तो यहाँ से एक एम्पियर की परिभाषा निकल के आती है कि एक एम्पियर वह विद्युत धारा है, यहाँ पे लिख सकते हो परिभाषा कि एक एम्पियर वह वैद्युत धारा है, एक एम्पियर वह वैद्युत धारा है, एक एम्पियर वह वैद्युत धारा है जो निर्वात या फिर वायु में, वायु में, जो निर्वात या फिर वायु में, है ना, रखे, आ, वायु में रखे दो समांतर धारावाही चालक, दो समांतर धारावाही चालक जिनके मध्य की दूरी, जिनकी, जिनके मध्य की दूरी, जिनके मध्य की दूरी एक मीटर हो, है ना, जिनके मध्य की दूरी क्या, एक मीटर हो, एक मीटर हो, जिनके मध्य की दूरी कितना हो, एक मीटर हो, है ना, जिनके मध्य की दूरी एक मीटर हो, ठीक है, है ना, है ना, ठीक है, बात समझ में आ रही है यहाँ तक? हाँ, एफ का मान mu zero upon two pi है। इसके कहने का मतलब कि निर्वात में दो समांतर धारावाही चालक रख देते हैं जिनके मध्य की दूरी कितना हो, जिनके मध्य की दूरी एक मीटर हो और इसमें बहने वाली धारा एक एम्पियर होगा, तो इनके मध्य लगने वाला जो बल होगा, प्रति एकांक लंबाई पे लगने वाला बल होगा, वो कितना होगा, mu zero upon two pi होगा। इस बात को हमें लिखना है, ठीक है, हम्म, है ना, है ना, है ना, जिनके मध्य की दूरी एक मीटर हो तो, तो यदि इसमें क्या एक एम्पियर की धारा, एक एम्पियर की धारा प्रवाहित, एक एम्पियर की धारा प्रवाहित करें तो प्रति मीटर लगने वाला बल कितना होता है, प्रति मीटर लगने वाला बल कितना होता है, mu zero upon two pi newton होगा, है ना, mu zero pi upon two newton होगा, ठीक है। प्रति मीटर लगने वाला बल या प्रति मीटर लगने वाला उत्पन्न बल का मान mu zero upon two pi होगा।
ठीक है, ये आपका एक एम्पियर की परिभाषा होगा। ठीक है, क्या लिखेंगे एक एम्पियर की परिभाषा? मुझे कुछ नहीं लिखना, आप समझ को लिखना। एक एम्पियर वह वैद्युत धारा है जो निर्वात में दो समांतर धारावाही चालक तार के बीच मध्य की दूरी एक मीटर होगा। अगर एक एम्पियर की धारा प्रवाहित कर दे तो इनके मध्य लगने वाला बल कितना होगा? Mu zero upon two four two pi या two into ten power seven, है ना, का बल आरोपित करता है। या फिर ये भी ले सकते हैं, है ना, प्रति मीटर, है ना, प्रति मीटर, है ना, एक एम्पियर की धारा प्रवाहित करेंगे तो प्रति मीटर टू इंटू टेन के पावर माइनस सेवन न्यूटन का बल आरोपित करता है, न्यूटन का बल आरोपित करता है। हाँ हाँ, आर बराबर ए है, बिल्कुल बिल्कुल ममता, आर बराबर ए है। बात समझ में आई? एक न्यूटन की एक एम्पियर की परिभाषा पूछा जाता है। एक एम्पियर वह विद्युत धारा है जो निर्वात या वायु में रखे कोई समांतर धारावाही चालक के मध्य अगर एक मीटर की दूरी हो उसमें प्रवाहित कर दिया जाए तो प्रति मीटर लगने वाला बल कितना हो जाता है? Two into ten power minus seven newton का बल लगने लगा। मतलब अगर इसमें एक एम्पियर की धारा प्रवाहित करेंगे तो इसमें बल कितना लगेगा प्रति metre? Two into ten power minus seven newton का बल लगेगा। बात समझ में आई कि नहीं यहां तक बताओ, बोलो, बात समझ में आ गई कि नहीं? है ना, एम्पियर का डेफिनेशन, एक न्यू एक एम्पियर वह वैद्युत धारा होता भाई जो निर्वात में या वायु में दो समांतर धारावाही चालक रख दें जिनके मध्य की दूरी एक मीटर हो। अगर उसमें एक एम्पियर धारा प्रवाहित करेंगे तो इनके मध्य जो बल लगेगा ना two into ten power minus seven newton का, तो एक एम्पियर की धारा हो जाएगी। ठीक है, है ना, वह क्या हो जाएगी? एक एम्पियर की धारा हो जाएगी। ठीक है, है ना, यह बहुत ज्यादा पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए कि एक एम्पियर की परिभाषा, है ना, लिखिए। तो एक एम्पियर की परिभाषा आपको इसी तरह से लिखना है। ठीक है, मतलब एक एम्पियर की धारा प्रवाहित होगी तो इसके मध्य कितना बल लगेगा? Two into ten power minus seven newton का बल लगेगा यदि इनके मध्य की दूरी एक मीटर। ठीक है, यदि इनके मध्य की दूरी एक मीटर हो तब इसमें अगर एक एम्पियर की धारा प्रवाहित करेंगे तो इसमें बल कितना लगेगा? Two into ten power minus seven newton का बल लगेगा। ठीक है, है ना, बात समझ में आ गई सभी को? बोलो। ये पूछा जाता है परिभाषा, एक न्यूटन की परिभाषा, एक एम्पियर की परिभाषा लिखिए। और ये क्वेश्चन देखो इस टाइप से क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं यहाँ।
ठीक है, हाँ टू पाई या फिर टू, हाँ two into ten power minus seven newton, या फिर लिख सकते हो mu zero upon two pi, ऐसे भी लिख सकते हो। हो गया, चला जाए आगे। ये क्वेश्चन है आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। अब आगे चलते हैं। तो अगला सभी लोग हेडिंग डालिए। अब देखिए ये चैप्टर लंबा इसलिए जा रहा है क्योंकि इस चैप्टर में हम दो चैप्टर को कंबाइन करके पढ़ रहे हैं, ठीक है। आगे हेडिंग डालिएगा सभी लोग, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही कुंडली पर बल युग्म का आघूर्ण। हेडिंग डालिएगा सभी लोग, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में, है ना, धारावाही कुंडली पर, धारावाही कुंडली पर बल, बल युग्म, धारावाही कुंडली पर बल युग्म का आघूर्ण, युग्म का आघूर्ण। यह आपका हेडिंग है। लंबा सा जो ये है ना, यह आपका क्या है, हेडिंग है। लंबा सा, इतना लंबा जो है यह आपका क्या है, एक तरह से हेडिंग है। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही कुंडली जो है, धारावाही कुंडली के, धारावाही कुंडली के कुंडली पर बल युग्म का आघूर्ण, धारावाही कुंडली पर बल युग्म का आघूर्ण, यह आपका हेडिंग है, ठीक है। देखो होता क्या है, मैं आपके सामने जो होता है ये दिखाना चाहता हूं और आप देखना, आपको देखना भी है ध्यान से। ये एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, ये क्या है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र है। इसमें एक आयताकार, इसमें क्या, एक आयताकार, एक आयताकार ये पृष्ठ तरह से, इसका कलर रेड कर लो, इस तरह से एक आयताकार पृष्ठ है जो कि इसमें है। मेरे कहने का मतलब, जैसे ये कॉपी देख रहे हो ना, चुंबकीय क्षेत्र में इस तरह से है। चुंबकीय क्षेत्र की जो दिशा है, ये दिशा जो चुंबकीय क्षेत्र का बी इस साइड है, और इस जो आयताकार पृष्ठ है इसकी लंबाई, लंबाई की बात करें तो लंबाई यल है, चौड़ाई बी है, और इसको हम लोग मान लेते हैं कि यह है आपका क्या, पी क्यू आर एस यह है। इसकी लंबाई बी, इसकी लंबाई यल है और चौड़ाई बी है। ध्यान से समझना, मैं एक डेरिवेशन कराने जा रहा हूं, अच्छे तरीके से समझोगे तो आ जाएगा समझ में, बहुत आसान है, लेकिन इसके लिए आपको पीछे का पूरा कंसेप्ट तैयार होना चाहिए। चुंबकीय क्षेत्र बी है और ये चुंबकीय क्षेत्र बी में आपके सामने यल लंबाई और बी चौड़ाई का एक आयताकार पृष्ठ है। ध्यान से समझना सभी लोग, कोई कमेंट बॉक्स में कमेंट नहीं करेगा, जो कमेंट करेगा बाद में अगर पूछेगा सर मुझे समझ में नहीं आया तो उसको मैं कहूँगा बाबू फिर से वीडियो लेक्चर देखो, क्योंकि अगर आप कमेंट करोगे तो सही से बात है, आप देखोगे नहीं, समझोगे नहीं, ठीक है। ये आपका एक क्या है, आयताकार पृष्ठ है। अब देखो यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनते हैं ये भी आपको जानना जरूरी है, जो कि आगे मैं बताऊँगा, पहले थियरी तो समझ लो। देखो यह आयताकार पृष्ठ है, चुंबकीय क्षेत्र में इस तरीके से बाबू मेरे रखा हुआ है। सरवा जब चुंबकीय क्षेत्र में रखा हुआ है तो चुंबकीय क्षेत्र इसको छोड़ता थोड़ी नहीं, इसमें बल लगाता है। जैसे आपको किसी लड़कियों के बीच में बैठा देते हैं तो अंदर से कुछ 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 होता है ना, बल कार्य करता है ना, कुछ करने का, कुछ कर गुजरने का, है कि नहीं। उसी तरीके से इसको जब चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं या आयताकार पृष्ठ चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं, तो इस चुंबकीय क्षेत्र के द्वारा इस आयताकार पृष्ठ पे कुछ बल कार्य करता है। जो बल कार्य करता है उसी बल के बारे में अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। फिर से बात समझना, पॉइंट और मेरे पॉइंट को नोट करना सभी लोग। जब कोई आयताकार पृष्ठ को चुंबकीय क्षेत्र में इस तरह से रखते हैं तो इस चुंबकीय क्षेत्र में इस आयताकार पृष्ठ पर एक बल कार्य करता है। जो बल कार्य करता है उसी बल के बारे में आज की इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। और वह बल होगा, उस बल के बल आगुण ज्ञात करेंगे, बल और लंबवत दूरी का गुणनफल करके, ठीक है। देखो ध्यान से समझना सभी लोग। मान लो इस आयताकार पृष्ठ में इस तरीके से आपका क्या बह रही है, आई धारा प्रवाहित हो रही है। आई धारा कितना धारा प्रवाहित हो रही है, आई धारा प्रवाहित हो रही है। इस आयताकार पृष्ठ में कितना धारा प्रवाहित हो रही है, आई धारा प्रवाहित हो रही है। कौन सी धारा प्रवाहित हो रही है, आई धारा प्रवाहित हो रही है। तो जरा मुझे बताओ मेरे भाई कि ये जो पी क्यू लंबाई है इस पे धारा की दिशा इधर है और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा उधर है। धारा की दिशा ऊपर की ओर, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा इधर की ओर। तो बल, चुंबकीय बल किस दिशा में लगेगा बताओ। हम्म हम्म एकदम सही जवाब आ रहा है आपका, एकदम सही जवाब आ रहा है, बहुत अच्छा। चुंबकीय बल की दिशा किस दिशा में होगा बताओ। सीधी सी बात है, अगर आप ऐसे चुंबकीय बल इस पे किस दिशा में कार्य करेगा, ये अंगूठा है धारा की दिशा में रखिए और ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में रखिए, तो धक्का देने की दिशा जो होगी अंदर की ओर जा रही है, अंदर की ओर लगी। अगर यहाँ पे बात करें, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे बाहर की ओर लगेगा, मतलब यहाँ पे जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगी अंदर की ओर होगी और यहाँ पे क्या बाहर की ओर होगी। तरीके से बात समझ में आई क्या? यह आपका जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगी अंदर की ओर, इसे आप एफ वन मान लो, है ना। यहाँ पे जो दिशा होगी ये बाहर की ओर।
ठीक है, यहाँ पे ये अंदर की ओर। और हाँ, इसको आप एफ वन मान लो और इसको आप एफ टू, इसको एफ वन और उसको एफ टू मान लो। हाँ, अंदर की ओर, बहुत बढ़िया, अंदर की ओर, वहां पे बाहर की ओर, बहुत अच्छा, ठीक है। लेकिन हाँ सर जी, इसके अलावा ये जो लंबाई भी है इस पे भी तो बल कार्य करता है, बिल्कुल कर कार्य करेगा बल, इसके बारे में भी हम लोग डिस्कशन करेंगे, लेकिन अभी इतना चीजों को लिख लेते हैं। हम क्या मानते हैं, हम यहाँ पर एक चीज माने हैं कि माना, क्या माने यहाँ पे, माना हम लोग यहाँ पे क्या माने हैं भाई, हम लोग यहाँ पे माने क्या है, माना यहाँ पे माने कि माना एक जो है आयताकार धारावाही, धारावाही क्या है, आयताकार धारावाही कुंडली है, क्या आयताकार धारावाही कुंडली है पी क्यू आर एस, ठीक है, है हाँ, जिसकी, जिसकी जो लंबाई क्या है, जो चीज है वही लिखना है, जिसकी लंबाई क्या है, जिसकी लंबाई, जिसकी लंबाई मेरे बाबू क्या है, यल है, चौड़ाई क्या है, चौड़ाई, चौड़ाई बी है, लंबाई यल है, चौड़ाई बी है, और इसमें धारा आई प्रवाहित हो रही, आई प्रवाहित हो रही, धारा आई प्रवाहित हो रही, इसमें धारा जो है आई प्रवाहित हो रही है, धारा जो है इसमें क्या प्रवाहित हो रही है, आई प्रवाहित हो रही है, बिल्कुल अंदर की ओर होगा, यहाँ पे एफ वन अंदर की ओर होगा और एफ टू बाहर की ओर होगा, सही बात है आप लोगों का, ठीक है, आई प्रवाहित हो। और यह, और इसे जो है इसे कहां रखा गया, इसे बी चुंबकीय क्षेत्र में, बी चुंबकीय, बी चुंबकीय क्षेत्र में, बी चुंबकीय क्षेत्र में, क्षेत्र में क्या हुआ है, में रखा गया है, रखा गया, इसे जो है बी चुंबकीय क्षेत्र में रखा गया है। तो, तो यहाँ पे तो ध्यान दो, है ना, तो इस पे देखो, एक तो देखो इस पे जो बल कार्य कर रहा था एफ वन है ऊपर की ओर और एफ टू नीचे की ओर है, ठीक है, एक दूसरे के विपरीत दिशा में, एफ टू ऊपर की ओर कार्य कर रहा है, अंदर ये बाहर की ओर कार्य कर रहा है, ठीक है। अगर पी क्यू आर एस पे देखा जाए तो पी क्यू आर एस पे क्या सिस्टम है, है ना, पी क्यू आर एस पे क्या सिस्टम है, देखो पी क्यू पे जो बल कार्य करेगा वह उसकी दिशा क्या होगी, पी क्यू पे जो बल कार्य करेगा अगर ऐसे करोगे तो बाहर की ओर कार्य करेगा, और आर, आर एस पे जो बल कार्य करेगा उसकी भी दिशा बाहर की ओर। तो इस तरह से अगर पी क्यू आर एस ना, ध्यान देना, इस पे जो बल ऊपर की ओर मान लो एफ फोर कार्य कर रहा है और इस पे मान लो एफ थ्री कार्य कर रहा है, तो चूंकि एफ फोर और एफ थ्री, एफ फोर और एफ थ्री का जो दिशा है एक दूसरे की विपरीत दिशा में है ना, एक दूसरे की क्या है, विपरीत दिशा है एफ फोर और एफ थ्री का, ठीक है, इसलिए ऊपर की ओर होगा ना।
ऊपर की ओर होगा, ऊपर की ओर होगा, और यहाँ पे ऊपर की ओर होगा ना, ठीक है, ये नीचे की ओर, ठीक है, अंदर मतलब नीचे, ऊपर मतलब ऊपर की ओर, ठीक है, ये दूसरे के विपरीत दिशा में है, एक दूसरे क्या है, विपरीत दिशा में, इसलिए एफ फोर और एफ थ्री एक दूसरे को क्या कर देंगे, कैंसिल आउट कर देंगे, यानी बल एफ फोर और एफ थ्री, बल एफ फोर तथा एफ थ्री एक दूसरे के, एक दूसरे के क्या है, एक दूसरे के, के विपरीत, विपरीत दिशा में है, दिशा में, दिशा में है, एक दूसरे की विपरीत दिशा में है, एक दूसरे की विपरीत दिशा में, यह एक दूसरे को क्या करेगा, निरस्त कर देगा, निरस्त, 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 निरस्त कर देगा, यह एक दूसरे को निरस्त कर देगा, नंबर एक पॉइंट। और देखो बात करें, एक दूसरे को खत्म कर देगा, ठीक है, है ना, बात क्लियर है सभी को। बात करें एफ वन और एफ टू की, देखो एफ वन एफ टू एक दूसरे के विपरीत दिशा में नहीं है। देखो मान लो ये आपकी कॉपी है, तो एफ वन एफ टू जो इसको ऊपर बाहर की ओर खींचे, एफ वन अंदर की ओर खींचा है, मतलब इस कॉपी को डोलाने का प्रयास कर रहा है, ऐसे ऐसे, ये बाहर की ओर ये अंदर की ओर, ऐसे नाचेगा ना, ऊपर नीचे जाएगा तो निरस्त कर देगा, लेकिन एफ टू बाहर की ओर कर रहा है, एफ वन अंदर की ओर कर रहा है, ये नाचेगा इस तरह से, ऐसे ऐसे, निरस्त नहीं होगा, है ना, निरस्त नहीं होगा। तो यहाँ पे बल एफ वन, बल F one is equal to क्या होगा, बल F one is equal to क्या होगा भाई, बल एफ वन की बात करें तो क्या होता है आपको पता है, I B L sine theta E formula होता है, जिसमें आई धारा प्रवाहित हो रही है तो आई हो गया, बी चुंबकीय क्षेत्र है और एल इसकी लंबाई, तो I B L sine theta बल एफ वन का मान हो गया। बल एफ वन का मान क्या हो गया, I B L sine theta. अब यहाँ पे देखो चूँकि चुंबकीय क्षेत्र इधर की ओर है और क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र इधर की ओर है और बल इधर की ओर लग रहा है, तो इस दोनों के बीच कितने अंश का कोण है भाई, नब्बे अंश का कोण है। तो यहाँ पे थीटा का वैल्यू नाइंटी अंश हो जाएगा, तो साइन नाइंटी का वैल्यू वन होता है। तो यहाँ से एक बात निकल के मुझे समझ में आई कि है ना, एफ वन का वैल्यू कितना हो जाएगा, आई बी एल हो जाएगा। समीकरण नंबर एक मान लो, इसे समीकरण नंबर एक मान लो। अब ध्यान दो।
अब देखो जितना एफ वन का बल है उतना ही एफ टू का भी बल होगा, क्योंकि इसका भी लंबाई एल है, इसकी भी लंबाई एल है, है ना, इसकी भी लंबाई एल है, बात समझना, इसकी भी लंबाई एल है और इसमें उतना ही धारा आई प्रवाहित हो रही है और चुंबकीय क्षेत्र भी समान है। उत-, जितना धारा आप, जितना बल एफ वन पे लगेगा उतना ही बल एफ टू का भी होगा, क्योंकि इसकी भी लंबाई एल है, चुंबकीय क्षेत्र बी है और धारा आई प्रवाहित हो रही है। सब चीज सेम है ना। देखो यहाँ पे आई धारा है, यहाँ पे भी आई धारा है, बी चुंबकीय क्षेत्र, बी चुंबकीय क्षेत्र, एल लंबाई, एल लंबाई, तो यहाँ पर एफ टू बराबर भी यही होगा, एफ टू बराबर भी आई बी एल होगा, लेकिन, अ, यह विपरीत दिशा में होगा, होगा लेकिन यह क्या होगा, विपरीत दिशा में, यानी यह ऊपर है तो इसका नीचे होगा, है ना, बस इतना ही मैटर है, है ना। एफ टू का मान भी वही होगा, क्यों? हाँ, एफ वन वहां आई बी एल और एफ टू का मान भी वही होगा, आई बी एल ही होगा। क्यों? क्योंकि लंबाई इसमें भी एल है और धारा आई है और चुंबकीय क्षेत्र बी है, सब चीज सेम है इसलिए सेम वैल्यू होगा। बात समझ में आई क्या सभी को? इतना समझ है। यानी यहां पर एफ वन आप लिख सकते हो कि एफ वन तथा एफ टू का परिणाम, परिणाम क्या होगा, समान होगा, समान होगा बस, परंतु जो दिशा होगा, दिशा विपरीत होगा, विपरीत होगा, है ना, दिशा क्या होगा, विपरीत होगा, ठीक है, दिशा विपरीत होगा। और यह, यह जो है एक क्या करेगा, बल आघूर्ण, बल आघूर्ण का बल आघूर्ण उत्पन्न करेगा, उत्पन्न, उत्पन्न करता है। यह जो है बल आघूर्ण उत्पन्न करता है। जब दो समान बल परंतु विपरीत दिशा में एक ही क्रिया रेखा पे कार्य करता है तो वहां पर एक बल आघूर्ण उत्पन्न होता है और वह बल आघूर्ण टाउ से निरूपित किया जाता है। बल आघूर्ण टाउ इज इक्वल टू होता है बल इंटू बल के बीच की, बल इंटू बल इंटू बल का परिणाम इंटू बलों के बीच का बल का परिणाम इंटू बीच की दूरी। यह आपका फार्मूला होता है, बीच की लंबवत दूरी, लंबवत दूरी, यह आपका फार्मूला होता है। बल का यह फार्मूला होता है कि बल का परिणाम इंटू बीच का लंबवत दूरी, ये बल का फार्मूला होता है जब दो बल एक दूसरे पे, अ, विपरीत दिशा में एक ही क्रिया रेखा पे कार्य करते हैं तो, है ना।
है ना, राउंड होगा, हाँ ये राउंड होगा, है ना, ये नाचने लगेगा, ये राउंड, क्योंकि एक दूसरे के विपरीत दिशा। मेरे कहने का मतलब ये यहाँ पे है, एक ऊपर की ओर नीचे की ओर का, तो ये नाचेगा ऐसे ऐसे। और पता है आगे चल के हम लोग पढ़ेंगे जो एक तरह से जो काम करता आपका मोटर चलता है, डायनमो चलता है, इसी सिद्धांत पे कार्य करता है, ठीक है, है ना। बल इंटू बल के बीच की लंबवत दूरी, यह आपका टाउ का वैल्यू होगा। बल इंटू बल के बीच की लंबवत दूरी, लंबवत दूरी, यह इसका मतलब फार्मूला होता है, है ना। अब देखो आपको पता है बल का मान क्या होता है, बल का मान यहाँ पे आपको पता है, बल का मान जो होगा, बल is equal to F is equal to कितना होता है, I B L sine, I B L है, है ना। F is equal to F one is equal to F two, दोनों का वैल्यू कितना है, आई बी एल है। ये तो आपको पता है बल का मान। अब बीच की लंबवत दूरी ये हम लोग निकालेंगे। देखो बीच की लंबवत दूरी कैसे निकालते हैं, देखो ये आपका चुंबकीय क्षेत्र है ना, ये आपका क्या है, चुंबकीय क्षेत्र है, है ना, ये चुंबकीय क्षेत्र। देखो बीच की लंबवत दूरी निकाल रहे हैं, ध्यान देना सभी लोग, ये आपके सामने पूरा सिस्टम आपके सामने, ठीक है। अब हम क्या करने वाले हैं, इन दोनों बल को बनाने वाले हैं। बल को कैसे बनाएंगे ध्यान देना, यहाँ पे इधर ध्यान देना, ये क्रिया रेखा खींचेंगे ऐसे, ऐसे इस तरह से, यानी हमरे कहने का मतलब यहाँ पे ऐसे ये क्रिया रेखा खींचेंगे, ये ध्यान देना ना, इस तरह से क्रिया रेखा है, जिसमें आप ध्यान देना यहाँ पे F1 बल जो कि ऊपर की ओर लग रहा है और F2 बल जो कि नीचे की ओर रख रहा है, है ना, ये दो बल है। भाई साहब यही तो किया हूं, इसके बीच ऐसे लाइन खींचा है जो कि ये नीचे की ओर खींच रहा है, ये ऊपर की ओर खींच रहा है, ये क्रिया रेखा इसका खींचा मैंने, ठीक है। ध्यान देना इस तरह से दो बल खींच रहा है, कार्य कर रहा है, है ना, कार्य कर रहा है। तो इन इन दोनों बल के बीच की लंबवत दूरी क्या होगी सर, ये मुझे निकाल के दिखाओ। देखो लंबवत दूरी की बात करें तो यहां से देखो, यहां से ये इधर आएगा, है ना, यहां से ये इधर आएगा और यहां से ये इधर आएगा। अगर देखो, है ना, ये अगर मानो इसका नाम सभी को रखते हैं हम लोग, पहले नामकरण करते हैं, अगर इसका नाम यम रखते हैं तो ये यम है, तो इसको ओ माने तो ओ एन जो है ये बीच की लंबवत दूरी है ना। बल का परिणाम यह हो गया, बीच की लंबवत दूरी कितना है, बीच की लंबवत दूरी, लंबवत दूरी, बीच की लंबवत लंबवत दूरी जो है क्या है, ओ एन है। ओ से एन ये बीच की लंबवत दूरी है, ओ एन ये बीच की लंबवत दूरी है ओ एन। अब ध्यान देना सभी लोग, अच्छे से ध्यान देना, बढ़िया से ध्यान देना, इधर ध्यान देना। देखो मुझे इस ओ एन का मान चाहिए, है ना। अगर आप देखो, अगर आप देखो, अगर आप देखो यहां से ये ऐसे, एक मिनट, इस तरह से अगर आप देखो यहां से, यहां से ध्यान देना, ऐसे ये, ये कोण खींचा जाए, अगर ये कोण आपका थीटा हो, ये कोण आपका थीटा हो, तो सीधी सी बात है, बताओ मुझे जरा, ये कोण भी आपका थीटा होगा, है ना, ये कोण भी आपका थीटा होगा, और ये आपका है नब्बे अंश। तो यहां पे आपको साइन थीटा का फार्मूला लगा दो, sine theta, sine theta is equal to क्या होता है, sine theta is equal to क्या होता है बताओ, sine theta is equal to क्या होता है बताओ, लंब बटे कर्ण होता है। लंब क्या है यार, लंब क्या है यहाँ पे, लंब क्या है आपका यहाँ पे बताओ, लंब क्या है, लंब है यहाँ पे ओ एन, ओ एन बटे कर्ण, ओ एन लंब है बटे कर्ण क्या है, कर्ण ये लंबा वाला कर्ण है, बताओ एम एन है, ये लंबा वाला कर्ण है, लंब बटे कर्ण हो गया। अच्छा याद ध्यान देना, ये जो हमने एम एन जो ये बल का क्रिया रेखा खींचा है, यही तो है बल का क्रिया रेखा, यही तो है ना बल का क्रिया रेखा, यही है ना बल का क्रिया रेखा, यही है डॉटेड लाइन वाला, जो कि डॉटेड लाइन वाला किसके बराबर होगा, इसकी चौड़ाई बी के बराबर होगा ना, इसके चौड़ाई बी के बराबर होगा, क्योंकि बी इसकी चौड़ाई है, ऊपर नीचे की चौड़ाई बीच की चौड़ाई बी है, तो यानी इसकी लंबाई जो है बी के बराबर होगा, यानी ओ एन का है ना, इसकी लंबाई क्या होगा बताओ, ये बताओ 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 बताओ, इसकी लंबाई क्या होगा बताओ बताओ, ये एम एन की लंबाई क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, sine theta is equal to O N upon B, और ओ एन का मान क्या आएगा, बी साइन। अब देखो मैं रटने का तरीका बता रहा हूं, हाँ है ना, एल लंब बटे कर्ण हो गया, लंब लंब आपका यहाँ पे ओ एन हो गया, ओ एन ये लंब है, लंबवत दूरी इन दोनों के बीच की दूरी है, मैंने कहा बीच की लंबवत दूरी ओ एन है तो ओ एन लंब हो गया और कर्ण एम एन हो गया, तो ओ एन बटे बी हो जाएगा, B sine theta, B sine theta. अब ध्यान देना, अब इधर ध्यान देना, अच्छे से ध्यान देना। अब यह आपको मिल गया, बल हो गया आई बी एल और ओ एन, बीच की लंबवत दूरी बी साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, बी साइन थीटा आ गया आपके सामने। तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे हम लोग tau is equal to formula क्या निकलेगा, बीच की लंबवत दूरी आई बी एल हो जाएगा और सॉरी बल का परिणाम आई बी एल हो जाएगा, बीच की लंबवत दूरी बी साइन थीटा हो जाएगा। टाउ का वैल्यू आगे निकालोगे तो I B L B sine theta हो जाएगा। एल बी तो ये आपका क्या है, L B, L B, L B का मतलब क्या है, एल का मतलब है आपका लंबाई, और बी का मतलब है आपका, बी का मतलब है आपका चौड़ाई। तो यहाँ से एल बी का मतलब हो गया क्षेत्रफल, क्षेत्रफल ये हो जाएगा, एल बी का मतलब क्षेत्रफल ये हो जाएगा। तो इसको आगे से आप जब सॉल्व करोगे tau is equal to value क्या निकल के आएगा, I B A sine theta, tau का वैल्यू निकल के आएगा। अगर यदि फेरों की संख्या, संख्या कैपिटल एन हो तो, हो तो टाउ का वैल्यू क्या निकल के आएगा, N I B A sine theta. और इस टाउ के वैल्यू को हम इस तरह से याद कराते हैं, tau is equal to B I N A, इस तरह से याद कराते हैं, B I N A theta, बिना साइन थीटा। जब कुछ गिर जाता है तो आप लोग बिनते हो ना नीचे से, है ना, बिनते हो कि नहीं बिनते हो? गाँव में सब लोग बाल बिनते हैं, इस तरह से बी आई एन ए बिना साइन थीटा लिखेंगे, है ना, ये लिखेंगे। एफ वन एफ टू का वैल्यू बराबर है बल इंटू बल के बीच की दूरी वाला फार्मूला लगाएँगे, यहाँ से चीजें क्लियर हो जाएँगी। बताओ क्लियर हुई कि नहीं हुई आपको ये बताओ, आपको ये सब चीजें क्लियर हुई कि नहीं हुई ये बताओ, बताओ बताओ। हाँ, ये प्रूफ करना था, बल आघूर्ण यही होता है, tau is equal to B I N A बिना साइन थीटा। अगर आपको ये सब चीजें नहीं करने आता है तो याद रखना लंबवत दूरी बीच का बी साइन थीटा होता है, बस इतना याद रखना। बताओ यहाँ से ये स-, ये कैसे हुआ, ये चीज समझ में आया कि नहीं आपका? बी आई एन ए बिना साइन थीटा कैसे हुआ ये समझ में आया कि नहीं? देखो इस पे सर क्वेश्चन बनता है, देखो क्वेश्चन बहुत नाम मात्र का बनता है, ये सब टॉपिक से क्वेश्चन नहीं बनते, लेकिन सिलेबस में दिया है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कुछ बनेगा, मैं आगे बताऊँगा आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कैसे बनेगा कैसे नहीं बनेगा, ये मैं क्लियर बताऊँगा आपको। और इसका डेरिवेशन तो कभी नहीं पूछा जाता, लेकिन मैंने इसलिए करके दिखा दिया क्योंकि इसमें थोड़ा सा दिमाग लगने वाला। और जिसको नहीं अभी आया बायोलॉजी वालों को टेंशन मत लेना, आपको केवल यही याद रखना है बिना sine theta, B I N A बिना साइन थीटा, यही याद रखना है, बिना साइन थीटा, बिना साइन थीटा, किसके बिना, किसको बिना, साइन थीटा को बिना, तो बिना साइन थीटा, बस आपको केवल यही याद रखना है और कछुओ नहीं याद, केवल आपको क्या याद रखना है, बी आई एन ए बिना साइन थीटा याद रखना और कछुओ नहीं याद रखना है।
है ना। क्यों, इसमें कोई प्रॉब्लम किसी को है? यहाँ पे इसमें प्रॉब्लम है क्या किसी को, है ना? ये बी के बराबर कैसे होगी इसकी लंबाई, क्योंकि यही तो लंबाई लिया हूँ मैं, यही, यही तो लिया हूँ डॉटेड लंबाई, ये डॉटेड लंबाई बी के बराबर ही तो है, है ना, इसलिए बी के बराबर। बिना साइन थीटा, आप इतना कुल काम करके लास्ट में बिना साइन थीटा निकालना था मुझे, बस आपको बिना साइन थीटा याद रखना है और कुछ वो नहीं याद रखना है। यहाँ तक सभी को क्लियर है? बताओ हाँ या ना? अरे बोलो हाँ या ना। ठीक है, एक बार सभी लोग नोट करोगे तो नोट कर लो, बढ़िया बात है, आप लोगों ने लिख लिया, इसको भी लिख लो सभी लोग फटाफट। आ गया, लिख लिया। चलो ये न्यूमेरिकल प्रश्न है, है ना, इसको भी कर लेते हैं, इसको भी क्या कर लेते हैं, कर लेते हैं। क्वेश्चन बहुत आसान है अगर पढ़ोगे तो, ऐसा एकदम समझ लो फार्मूले पे रखने वाली बात है, कुछ करना नहीं है ना क्वेश्चन में। और सर ऐसा पूछा जाता है, बिल्कुल ऐसा, ये तो पूछा ही नहीं जाता यार, ऐसा पूछा गया, ऐसा पूछा ही नहीं जाता यार इस टॉपिक से क्वेश्चन एग्जाम में। देखो यहाँ पे क्या है, किसी कुंडली में फेरों की संख्या कितना है, बीस है, यानी एन का वैल्यू कितना दिया है आपका, बीस दिया हुआ है, ठीक है। और क्षेत्रफल ए का वैल्यू कितना दिया है बताओ, आठ सौ, आठ सौ मिलीमीटर स्क्वायर, आठ सौ मिलीमीटर स्क्वायर ये क्षेत्रफल का वैल्यू दे रखा है। इस मिलीमीटर स्क्वायर को मीटर में चेंज करने के लिए, मीटर में चेंज करने के लिए कितना गुणा करेंगे बताओ, मिलीमीटर स्क्वायर है, बोलो मिलीमीटर है, सेंटीमीटर नहीं है। सेंटीमीटर होता तो टेन डी पावर माइनस फोर का गुणा किया जाता है ना, सेंटीमीटर होता तो टेन डी पावर माइनस फोर का गुणा किया जाता है ना। बताओ सेंटीमीटर होला होता है ना तो टेन डी पावर माइनस फोर का गुणा किया जाता, ठीक है। आ, लेकिन यहाँ पे मिलीमीटर दिया है तो इसमें कितना गुणा करेंगे, आठ सौ into ten D power minus three का स्क्वायर करेंगे आप, तो इसको आप करोगे तो ए का वैल्यू कितना मीटर हो जाएगा, मीटर स्क्वायर, आठ सौ इंटू टेन के power minus six metre square आपका वैल्यू आएगा, ए का वैल्यू। और चुंबकीय क्षेत्र बी का मान यहाँ पे दिया हुआ है कितना, जीरो पॉइंट तीन टेस्ला, ये चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू दिया हुआ, समांतर रखा गया है। और इसमें धारा आई का वैल्यू कितना प्रवाहित कराया जा रहा है, जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर की धारा प्रवाहित। तो बल आघूर्ण कितना होगा, तो आपको पता है टाउ इज इक्वल टू क्या होता है, टाउ इज इक्वल टू फार्मूला होता है B I N A sine theta. Sir जी समांतर रखा गया है, चुंबकीय क्षेत्र के समांतर रखा गया है, इसका मतलब इसका वैल्यू जीरो हो जाएगा, नहीं जीरो नहीं होगा। देखो इसमें उल्टा होता है, जब समांतर रखा जाता है इसको नाइन्टी रखा जाता है, है ना?
बहुत बढ़िया, ठीक है, कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है बाबू, टेन पावर माइनस सिक्स हो जाएगा। हाँ नहीं कुछ नहीं करना है आपका। यहाँ पे थीटा का वैल्यू कितना हो जाएगा, 90 अंश होगा। क्यों? क्योंकि ये चुंबकीय क्षेत्र के समांतर है, लेकिन ये थीटा जो कोड लिया जाता है, ये ये वाला थीटा कोड लिया जाता है, इनके बीच की लंबवत दूरी वाला थीटा कोड लिया जाता है, ठीक है। 180 अंश नहीं लेंगे, थीटा का वैल्यू यहाँ पे कितना लेंगे बताओ, है ना, थीटा का वैल्यू कितना लेंगे, 90 अंश। ये देखो समांतर आएगा तो 90 ले लेना, तो साइन 90 का वैल्यू 1 हो जाएगा, है ना, 1 हो जाएगा। अब टाउ का वैल्यू ज्ञात करने के लिए बी का वैल्यू क्या है यहाँ पे 800 इंटू टेन के पावर माइनस सिक्स है। आई का वैल्यू कितना है यहाँ पे zero, zero point five ampere है, फाइव एम्पियर। आई का वैल्यू कितना है, जीरो पॉइंट फाइव है। और आई का वैल्यू हो गया B I N, B I N, N का वैल्यू बीस है, ए का वैल्यू कितना है आठ सौ इंटू टेन के पावर माइनस सिक्स है। इसको सॉल्व करोगे बल आघूर्ण का मान आ जाएगा। बिल्कुल two point four into ten power minus three कुछ लोगों का आंसर आ रहा है। बी कहाँ से मान रखें, अरे चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू दिया है, ये देखो चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू दिया हुआ है, ये बी का वैल्यू दिया, ये फेरों की संख्या एन का वैल्यू दिया। इस तरह से आपको वैल्यू रखना है। अब इसका टाउ का वैल्यू आपको गुणा भाग करके आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, ठीक है। देखो आपको सिंपल इतना याद रखना, अगर समांतर दिया होता तो थीटा का वैल्यू इसमें 90 अंश लेते हैं, हालाँकि क्वेश्चन आपसे पूछेगा नहीं, ज्यादा टेंशन में रखना मत। अब हम जो आपको पढ़ाने जा रहे हैं इस पे फोकस करना, यहां से प्रश्न बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो मैं दो चीज आपको पढ़ाऊंगा एक साथ। आप, आप सभी लोग एक चीज जानते होंगे वैद्युत क्षेत्र में, ये बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है, ध्यान देना, यहां से प्रश्न बनता है। वैद्युत क्षेत्र आप लोग एक चीज पढ़े होंगे, वैद्युत क्षेत्र में बल आघूर्ण, बल आघूर्ण पहले चैप्टर में टाउ इज इक्वल टू क्या होता है बताओ, पी ई साइन थीटा होता है। ये आप लोगों ने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? वैद्युत क्षेत्र में बल आघूर्ण tau is equal to P sine theta, ये फार्मूला आप लोगों में से कितने लोग पढ़े हैं बताओ, बताओ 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 बताओ, है ना। अरे मैंने कितना बार बोलूं, समांतर है, अगर देखो ट्रिक मैं बता दे रहा हूं, समांतर रहेगा तो इसे 90 रखेंगे, ठीक है, बस इतना समझ लो। ट्रिक दे दिया आपको ना, यहाँ पे बिना साइन थीटा दे दिया, यहाँ पे समांतर रहेगा 90, अगर लंबवत कहेगा तो जीरो रख लेना, ठीक है।
हर जगह उल्टा नहीं होता, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस आएँगे जहाँ पे उल्टा वाला काम नहीं करेगा। अच्छा बी का मान गलत रखें, हाँ बी का मान जीरो पॉइंट तीन हो जाएगा। चलो जीरो पॉइंट यहाँ पे बी का मान जीरो पॉइंट तीन होगा भाई, ये सही है। आई का मान तो सही है ना, जीरो पॉइंट तीन होगा। चलो हाँ ये गलती हुई थी मेरे से, बी का मान मैंने गलत लिखा था जल्दी जल्दी में। बी का मान क्या होगा, क्या होगा जीरो पॉइंट तीन, जीरो पॉइंट तीन बी का मान। बी आई हो गया, एन हो गया, ए साइन थीटा, ठीक है। Tau is equal to P sine theta आप लोगों ने वैद्युत क्षेत्र में इसे पढ़ा था। चुंबकीय क्षेत्र में आपने बल आघूर्ण क्या पढ़ा, चुंबकीय क्षेत्र की बात कर ली। चुंबकीय क्षेत्र में आप लोगों ने बल आघूर्ण टाउ इज इक्वल टू क्या पढ़ा, B I N A sine, ये पढ़ा। लेकिन हम इसको इस तरह से लिखना चाहते हैं। टाउ, मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रहा हूं, बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ से, वो भी ऑब्जेक्टिव में क्या पूछा जाता है अभी मैं बताऊंगा। देखो मैं आपको बताने जा रहा हूं, क्या इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूं, N I A, N I A के बारे में जानते हो आप लोग, N I A national investigation agency, जो आप लोगों के, अ, मुंबई, अ, आतंकी हमला हुआ था, हाँ वैल्यू गलत रखा गया था, प्रताप सिंह, उसको सही कर दिया, ठीक है। मुंबई आतंकी हमला हुआ था छब्बीस ग्यारह का, उसके बाद शायद उसी के बाद या किसी घटना के बाद, आतंकी हमला के बाद ही आपका एनआईए का गठन हुआ था। एनआईए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी होती है, तो एनआईए से याद रखना, ठीक है। NIA into B sine theta ऐसा लिख सकते। अगर इससे तुलना किया जाए, tau is equal to P E sine theta से तुलना किया जाए तो क्या होगा, दो दो चीज समझना। यहाँ पे पी क्या है, पी को कहते हैं क्या, वैद्युत, पी को क्या कहते हैं, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं, आघूर्ण कहते हैं, ठीक है। और ई को क्या कहते हैं यहाँ पे, वैद्युत क्षेत्र कहते हैं, वैद्युत क्षेत्र कहते हैं। ई को क्या कहते हैं, वैद्युत क्षेत्र कहते हैं। अगर इस फार्मूले में देखा जाए तो देखो यहाँ इस फार्मूले देखो, बी को क्या कहेंगे यहाँ पे, चुंबकीय क्षेत्र कहेंगे, चुंबकीय क्षेत्र। बी को क्या कहेंगे, चुंबकीय क्षेत्र कहेंगे। और एन आई ए जो है इसको हम एक साथ लिखते हैं यम, इसको किसके बराबर लिखते हैं, यम के बराबर। और इस यम का मान होता है, इस यम का मान क्या होता है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र है, यहाँ पे वैद्युत क्षेत्र है, यहाँ पे क्या वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, इसको कहेंगे चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण। क्या कहेंगे, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण।
आघूर्ण। अब देखो यहां से लंबा मैटर आता है, तो हम अगर टाउ इज इक्वल टू ये भी लिख सकते हैं, एम बी साइन थीटा भी लिख सकते हैं, जहां से यम का, यम का मान क्या हो जाएगा, यम का मान, एम का मान एन आई ए के बराबर होगा, जिसको हम लोग चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं। तो आपके लिए एक नया कंसेंटेंस बना यहां से, tau is equal to P sine theta से tau is equal to M B sine theta, है ना, जहां पे एम का वैल्यू एन आई ए होता है और एम को चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं। अब एग्जाम में बहुत सारा क्वेश्चन पूछा जाता है, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का विमा पूछा जाता है, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक पूछा जाता है। तो चलो विमा और मात्रक निकालते हैं। चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण, है ना, यम का बीमा, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण यम का बीमा, यम जो है का मात्रक पहले निकाल, का मात्रक, एम का क्या मात्रक पहले निकालते हैं, एम का मात्रक, ठीक है। मात्रक निकालेंगे तो आपको कैसे निकालेंगे, ध्यान देना, बहुत अच्छे ध्यान देना। एम इज इक्वल टू अभी अभी हमने निकाला एन आई ए होता है, एम इज इक्वल टू क्या होता है, एन आई ए होता है। तो एम का मात्रक कैसे निकालेंगे, एम का मात्रक कैसे निकालेंगे बताओ, एम का मात्रक निकालेंगे एन, एन, एन का मात्रक आपको नहीं पता, हमें भी नहीं पता, एन फेरों की संख्या होती है। आई का मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है, आई का मात्रक एम्पियर होता है, और ए का मात्रक मीटर स्क्वायर होता है। तो यहां से एम का मात्रक निकल के आएगा एम्पियर मीटर स्क्वायर, ये एम का मात्रक निकल के आएगा। यह चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण एम का मात्रक बहुत ज्यादा पूछा जाता है एग्जाम में, इसे याद कर लेना सभी लोग, इसे क्या कर लेना, याद कर लेना, छोड़ना मत। चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण एम का मात्रक क्या होता है, एम्पियर मीटर स्क्वायर, बहुत ज्यादा पूछा। और चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण एम इज इक्वल टू क्या होता है बताओ, एम इज इक्वल टू होता है N I A, N I A. ये देखना ऑब्जेक्टिव में इतना ज्यादा पूछा गया, आप अपना प्रीवियस ईयर का पेपर उठा के देखना, बहुत ज्यादा पूछा गया। चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण, देखो मैं इसी से कंपेरिजन करके याद करा दिया आपको, क्या होता है एन आई ए, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण एम का मात्रक क्या होता है, एम्पियर मीटर स्क्वायर होता है। बात क्लियर हुआ सभी को? एम्पियर मीटर स्क्वायर एक बार सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना ताकि चीजें आपको याद हो जाए। एक बार सभी लोग कमेंट कर देना एम्पियर मीटर स्क्वायर, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब देखो चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक हो गया, बीमा निकालते हैं। चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का बीमा, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का बीमा। देखो यम का जो बीमा होगा, यम इज इक्वल टू क्या होता है, एन आई ए होता है। एम का बीमा क्या हो जाएगा, एम का बीमा जो होगा ये किसके बराबर होगा, जो आई का बीमा होता है, आई का बीमा इंटू ए का बीमा के बराबर होगा। ए का जो बीमा होता है इसके बराबर होगा। आई का बीमा क्या होता है, ध्यान लो, एम का बीमा जो इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, आई का बीमा क्या होता है, एम्पियर होता है। आई का बीमा क्या होता है, ए लिखा जाता है, ए लिखा जाता है। और ए का, ए मतलब क्षेत्रफल, ए का बीमा क्या होता है, एल स्क्वायर होता है। ए एल स्क्वायर ये इसका बीमा हो जाएगा, ए एल स्क्वायर इसका क्या हो जाएगा, बीमा हो जाएगा, एम्पियर ए एल स्क्वायर इसका बीमा हो जाएगा, है ना। मुरादाबाद साइन थीटा अच्छा नहीं है, पीतल की नगरी को इतना बर इतना वो मत करो ना, इतना बदनाम ना करो, ठीक है। अब एक चीज मैं आपको आगे बताने जा रहा हूं, इसका प्रूफ मैं नहीं कराऊंगा, प्रूफ मैं नहीं कराऊंगा, प्रूफ आप खुद से कर सकते हो, ठीक है, खुद से आप कर सकते हो, प्रूफ आप खुद से कर सकते हो, मैं इसको प्रूफ नहीं कराने वाला हूं अभी, ठीक है। बताऊं आप लोगों को एक चीज, एक चीज है, जैसे आप लोगों ने एक चीज पढ़ा था, मैं आपको पहले वो चीज बताऊंगा उसके बाद उसका समझाऊंगा। आप लोगों ने एक चीज पढ़ा था वहां पे, क्या आ, किसी आप लोगों ने पढ़ा था किसी वैद्युत द्विध्रुव द्विध्रुव कारण अच्छी स्थिति में कितना आया था, अच्छी स्थिति आप लोगों ने वहां पे पढ़ा था कि किसी वैद्युत द्विध्रुव के कारण पढ़ा था आप लोगों ने अच्छी अच्छी स्थिति में, अच्छी स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता।
की तीव्रता आप लोगों ने यह पढ़ा। किसी वैद्युत द्विध्रुव के कारण अच्छी स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, यह आपने पढ़ा था, कितना आया था ये मुझे बताओ, बताओ मुझे जरा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, है ना। अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे, अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे, अब हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे किसी चुंबकीय द्विध्रुव के कारण, यहाँ पे क्या पढ़ेंगे हम लोग, यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे किसी चुंबकीय द्विध्रुव के कारण अच्छी स्थिति में तीव्रता, अच्छी स्थिति में चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, ये पढ़ेंगे। ये बताओ जरा तो कितना आया था, K two P upon R cube आया था। बहुत बढ़िया, जिनका भी आंसर आ रहा है, तो आपको समझ लो इसको याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखो ध्यान देना, यहाँ पे, यहाँ पे आप लोगों ने पहले पढ़ा था, वहां पे पढ़ा था, और शायद मैं ही नहीं पढ़ाया था, मैं ही नहीं पढ़ाया था ना, मैं ही पढ़ाया था शायद, ठीक है। ये आप लोगों ने पढ़ा था, कोई वैद्युत द्विध्रुव ये है, है ना, इस वैद्युत द्विध्रुव के मध्य बिंदु से, इस वैद्युत द्विध्रुव का मध्य बिंदु ओ है, ओ से आर दूरी पर, कितना दूरी पर, आर दूरी पर यहाँ पे कोई बिंदु, आर दूरी पर कोई यहाँ पे बिंदु पी स्थित है, है ना। इस पी बिंदु पर अगर मान लो यहाँ पे माइनस क्यू आवेश रखा गया है, यहाँ पे माइनस क्यू आवेश रखा गया है और यहाँ पे प्लस क्यू आवेश रखा ना, इसकी पूरी लंबाई क्या है, टू एल है, इसकी पूरी लंबाई टू एल है। इससे आर दूरी पर, कितना दूरी पर, आर दूरी पर यहाँ पे कोई बिंदु पी स्थित है, इस पी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र, सॉरी वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता आप लोगों ने पढ़ा था यहाँ पे कि सर यहाँ पे होता है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता E is equal to K two P upon R cube, है ना। के का वैल्यू आप लोग रखते थे one upon four pi epsilon naught, तो इसको वैल्यू रखने के बाद इसका वैल्यू क्या हो जाता था, one upon four pi epsilon naught two P upon R. ये वैल्यू आप लोगों ने पढ़ा था, है ना, ये वैल्यू आप लोगों ने पढ़ा था, ये आपको ने चैप्टर वन में पढ़ा था वैल्यू, है ना। ये चैप्टर वन में हम लोग इसका प्रूफ भी किए थे, क्यों, इसमें कोई गलती तो नहीं है मेरी, मैं तो गलत तो नहीं कर रहा हूं, इसको प्रूफ किए थे नहीं हम लोग चैप्टर वन में। बताओ कोई बच्चा करा सर क्या पढ़ा रहे हो, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। भाई चैप्टर वन की चीजें भूल जाओगे तो हम क्या बताएंगे, तो इससे आप पागल खाने में भर्ती हो जाओ और क्या कर सकते हैं, या जाके चैप्टर रिवाइज करो।
पहले मैं डायरेक्ट बता सकता हूं, लेकिन मैं इसलिए कर रहा हूं कि इतनी सारी चीजें इसे याद करने में आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। यम का मात्रक एम्पियर नहीं होता, धारा का मात्रक एम्पियर होता है। बात समझे, धारा का मात्रक एम्पियर होता है। यहाँ पे यम का मात्रक एम्पियर मीटर स्क्वायर होता है, धारा आई का मात्रक एम्पियर, एन का मात्रक कुछ होता ही नहीं है, एन तो फेरों की संख्या है, ठीक है। आई का मात्रक एम्पियर होता है और ए का मात्रक metre square, ampere metre square होता है यहाँ पे, है ना। एम का बीमा जो है, आई का बीमा ए और ए का बीमा एल स्क्वायर, ये होता है। बात समझ में आई क्या, है ना? बात समझे? चलो यहाँ पे आते हैं। ये तो आप लोगों ने चैप्टर वन में वैद्युत क्षेत्र के बारे में पढ़ा था। आज हम लोग सेम चीज यहाँ पे पढ़ेंगे। सेम चीज क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, सेम चीज पढ़ेंगे। हम लोग सेम चीज ये पढ़ेंगे कि आपके सामने कोई एक चुंबक रखा गया इस तरह। चुंबक में भाई यहाँ पे माइनस क्यू प्लस क्यू था, लेकिन यहाँ चुंबक में नॉर्थ साइड और साउथ साइड होगा। तो ये आपका साउथ साइड है, ये आपका नॉर्थ साइड है। चुंबक का मध्य बिंदु यहाँ पे ओ है, ठीक है। इस चुंबक के मध्य बिंदु ओ से आर दूरी लिया गया है। कितना दूरी लिया गया है, आर दूरी लिया गया है, सेम तरीके से आर दूरी लिया गया है। आर दूरी पर कोई बिंदु यहाँ पे, आर दूरी पर कोई बिंदु यहाँ पे आपका, आर दूरी पर कोई बिंदु यहाँ पे पी स्थित है। कोई बिंदु यहाँ पे क्या स्थित है, पी स्थित है। इस पी स्थित पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला ज्ञात करना है। इस पी, पी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला, ये दूरी क्या है, आर है। इस पी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला याद करना है, ज्ञात करना है। तो क्या होगा बताओ, क्या होगा? तो देखो यहाँ पे बल आघूर्ण पी था, यहाँ पे बल आघूर्ण क्या था, पी था, लेकिन यहाँ पे बल आघूर्ण पी की जगह क्या हो गया, यम हो गया है, है ना। पी यहाँ पे वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण क्या था, पी था, यहाँ पे चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण क्या है, यम है, है ना। बताओ, है ना, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण यम है। तो सेम काम यहाँ पे भी होगा, इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, पी के यहाँ पे यम रख दो, तो यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र बी का वैल्यू क्या हो जाता है, K two M upon R cube, K two M upon R cube हो जाता है। लेकिन यहाँ पे के का जो मान होता है, के का जो मान होता है ये होता है mu zero upon four pi. ये बायो-सावर्ट के नियम में जो हम लोगों ने कांस्टेंट निकाला था mu zero upon four pi, वह होता है। तो यहाँ पे इसका वैल्यू किसके बराबर हो जाएगा, mu zero upon four pi two M upon R cube के बराबर होता है। अच्छी स्थिति में क्षेत्र की तीव्रता। मैं इतना इन सभी चीजों को बताकर आपको क्यों बताया, क्यों बताया भाई, क्योंकि आपको चीजें तैयार हो जाएं। एक बार एक याद होने के बाद दूसरा अपने आप याद हो जाए। इसलिए नहीं कि अरे सर मुझे कुछ नहीं समझ, मैं अभी इसको लिख के कहता आपको याद करना पड़ेगा, तो आप लोग याद करते नहीं इसे, लेकिन अभी मैं कर रहा हूं आप समझ गए तो याद नहीं करना पड़ेगा।
ये K two P upon R cube है, यहाँ पे टू एम हो जाएगा, क्योंकि मैंने बताया ना, ये यहाँ पे तुलना करके बताया, यहाँ पे जहाँ पी था वहाँ पे यहाँ यम आ गया, यम का मान एन आई है भले ही है, लेकिन यम तो है द्विचुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण, है ना। क्यों भाई, ये याद हुआ, ये समझ में आया? क्या आप इसी के अनुसार, क्या आप इसी के अनुसार अपने से <laughs> हाँ ये ये कभी नहीं भूलोगे आप। अगर सर इसका डेरिवेशन एग्जाम में पूछ दिया तो मैं आपसे कहना चाहता हूं, अगर इसका डेरिवेशन, इसका निगमन एग्जाम में पूछता है तो आपको बार बार एक ही चीज पढ़ने की जरूरत नहीं। आपको एक काम करना है, आपको एक काम करना है, या जहां पे भी डेरिवेशन कराया गया वहां पे जहां चुंबकीय क्षेत्र रखा था, अच्छा जहां पे वैद्युत क्षेत्र लिखा था वहां पे चुंबकीय क्षेत्र लिख देना, जहां पे आवेश लिखा था वहां पे वैद्युत ध्रुव सामर्थ्य लिख देना, और जहां पे यम रख पी लिखा था वहां पे यम रख के डेरिवेशन कर देना, आपका डेरिवेशन सेम होगा, जैसा उसका डेरिवेशन इसका इसका डेरिवेशन। इसलिए मैं इसके डेरिवेशन को नहीं करवाऊंगा, ठीक है। क्लियर है सभी को? चलो अब इसके आगे चलते हैं, निरक्षीय स्थिति में भी पता कर लेते हैं। अच्छा ये बताओ निरक्षीय स्थिति में कितना होगा, इसको मैं रब कर रहा हूं, बताओ। अच्छी स्थिति तो आप लोग जान गए, निरक्षीय स्थिति में क्या होता है बताओ, और अपने दिमाग से बताओ इसका निरक्षीय स्थिति में क्या होगा, बताओ। निरक्षीय स्थिति में क्या होगा बताओ। अच्छी स्थिति में तो आपने बता दिया, निरक्षीय स्थिति में क्या होगा बताओ, बताओ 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 बताओ, फटाफट बताओ। अच्छी स्थिति में आप लोगों ने बता दिया, इसको मैं रब कर रहा हूं, बताओ। आपके सामने एक वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण है, ये यहाँ पे माइनस क्यू है, यहाँ पे प्लस क्यू, ठीक है। इसका मध्य बिंदु आपका है ना ओ से ओ से आर दूरी पर, कितनी दूरी पर?
आर दूरी पर यहाँ पे बिंदु पी स्थित है, ठीक है, है ना। और यहाँ पे देखो ये है, यहाँ पे बताओ ऐसा ही कंडीशन बना था ना, इस पी बिंदु पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कितना आया था बताओ, के पी अपान आर क्यूब, बिल्कुल बहुत बढ़िया। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या आई थी यहाँ पे, E is equal to K P upon R cube आई थी, है ना। अब देखो के का वैल्यू कितना होता है, के का वैल्यू कितना होता है आपको पता है, के का वैल्यू सर आपको पता है one upon four pi epsilon naught होता है। के का value sir one upon four pi epsilon naught होता है। तो यहाँ पे रखोगे तो one upon four pi epsilon naught P upon R cube होता है। के का वैल्यू ये आता था, है ना, हम लोगों ने पढ़ा था, शुरुआत में पढ़ा था, पहले चैप्टर में पढ़ा था, क्यों पढ़ा था या नहीं पढ़ा था बताओ भाई, पढ़ा था ना। हम्म, उसी तरीके से जब इसका वैल्यू निकालोगे तो क्या आएगा बताओ, इसका वैल्यू निकालोगे तो क्या आएगा बताओ, इसका वैल्यू निकालोगे, देखो कोई ऐसे नहीं बताता है, लेकिन मैं दोनों का तुलना करके बता रहा हूं क्योंकि मैं कंपटीशन वालों को पढ़ाया हूं ना, तो वहां पे ये ऐसे ही बताया जाता है ताकि चीजें याद रहें, कम पढ़ना पड़े। साथ ना इसका मध्य बिंदु वो है।
तो अब आगे सभी लोग एक छोटा सा हेडिंग है, डालिएगा सभी लोग, ध्रुव सामर्थ्य क्या होता है ये जानिए। ध्रुव सामर्थ्य, ध्रुव सामर्थ्य क्या होता है ये हम लोग जानते हैं, ध्यान देना। ध्रुव सामर्थ्य क्या होता है, आपके सामने कोई भी ये चुंबक है, ये चुंबक है आपके सामने, ठीक है। इस चुंबक में देखो ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, तो ये नॉर्थ पोल साउथ पोल है, है ना? चुंबक में दो पोल होता है, नॉर्थ और साउथ होता है। इसके पास अगर कोई भी दूसरा चुंबक का अगर साउथ पोल लेकर आते हो तो इसको क्या करता है, आकर्षित कर देगा, आकर्षित करेगा। क्या करेगा, आकर्षित करेगा। इतना तो आप लोग चुंबक का बेसिक चीज जानते ही होंगे आप लोग कि जब चुंबक के पास है ना कोई दूसरी चीज को लाते हैं, विपरीत ध्रुव को लेकर आते हैं, तो उसे क्या करता है, आकर्षित करता है। अगर मान लो यहाँ पे साउथ वाला लेकर आते, नॉर्थ वाला लेकर आते हैं तो नॉर्थ वाले को ये भी आकर्षित करेगा, आकर्षित करेगा। करेगा कि नहीं करेगा बताओ, करेगा ना, करेगा कि नहीं करेगा बताओ भाई। अरे मेरी बात बताओ आप लोग, आकर्षित करेगा कि नहीं करेगा, आकर्षित करेगा कि नहीं करेगा, आकर्षित करेगा ना। तो किसी चुंबक के ध्रुवों के द्वारा चुंबकीय पदार्थ को आकर्षित करने की सामर्थ्य को, सामर्थ्य का मतलब होता है क्षमता, सामर्थ्य का मतलब क्या होता है, क्षमता होता है। इसका मतलब होता है क्षमता, क्षमता यानी किसी भी, आप लिख सकते हो किसी भी चुंबक के द्वारा चुंबकीय पदार्थ को अपनी ओर आकर्षित करने की क्षमता को क्या करते हैं, ध्रुव सामर्थ्य कहते हैं। इस परिभाषा को लिख सकते हो, किसी भी, किसी भी चुंबक द्वारा चुंबकीय पदार्थ को अपने तरफ आकर्षित करने की क्षमता को क्या कहते हैं? ध्रुव सामर्थ्य कहते हैं, ध्रुव सामर्थ्य कहते हैं। और ये जो ध्रुव सामर्थ्य होता है ना, इसे जो है स्मॉल एन से प्रदर्शित करते हैं। इसे किससे प्रदर्शित करते हैं? इसे स्मॉल एम से क्या करते हैं? से प्रदर्शित कर, प्रदर्शित करते हैं। इसे स्मॉल एम से क्या करते हैं? प्रदर्शित करते हैं, है ना। समझे बात को? ये ध्रुव सामर्थ्य क्या होता है? किसी भी चुंबक के द्वारा किसी भी पदार्थ को अपनी ओर आकर्षित करने की क्षमता को, सामर्थ्य को क्या कहते हैं? ध्रुव सामर्थ्य कहते हैं। ठीक है, नोट करो इसे सभी लोग, फिर हम आगे चलते हैं। अब एक चीज और कभी-कभी पूछता है परिभाषा आप लोगों के एग्जाम में, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का। इसका चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण, इसकी भी परिभाषा आप लोगों के एग्जाम में पूछता है। देखो चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है? कोई भी चुंबक होता है ना, ये आपके सामने मैं चुंबक बना दिया, तो इसका दो ध्रुव सामर्थ्य होता है, एक यहाँ पे ध्रुव सामर्थ्य होगा, एक यहाँ पे ध्रुव सामर्थ्य होगा। और इस चुंबक की लंबाई मान लो टू एल है, तो चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण की परिभाषा लिखोगे, एकदम चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण की परिभाषा द्विध्रुव वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की तरह ही आप लिखोगे। ठीक है, कैसे लिखोगे? किसी छड़ चुंबक के चुंबकीय द्विध्रुव के, किसी छड़ चुंबक के चुंबकीय द्विध्रुव के, ठीक है, है ना, चुंबकीय द्विध्रुव के ध्रुव सामर्थ्य यम तथा चुंबकीय आघूर्ण टू एल के गुणनफल को क्या कहते हैं? चुंबकीय द्विध्रुव कहते हैं। यह परिभाषा लिख सकते हो आप लोग कि किसी, क्या लिख सकते हो कि किसी छड़, कोई छड़ चुंबक है, कोई क्या है, छड़ चुंबक, छड़ इस तरह से लिखा जाएगा, ये आपका कोई क्या है, छड़ चुंबक है। किसी छड़ चुंबक के, कोई छड़ चुंबक है आपके सामने के न के आ, के चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है? चुंबकीय द्विध्रुव ध्रुव आघूर्ण क्या होता है? चुंबकीय सामर्थ्य तथा उनके मध्य के बीच की लंबाई के गुणनफल को कहते हैं। कि चुंबकीय छड़ चुंबक का जो ध्रुव सामर्थ्य है, छड़ चुंबक का क्या है? छड़ चुंबक का ध्रुव सामर्थ्य, ध्रुव सामर्थ्य, सामर्थ्य, ध्रुव सामर्थ्य तथा उनके मध्य के बीच की दूरी को गुणनफल, उनके तथा ध्रुव सामर्थ्य पुस्तक में यम लिख देना तथा बीच की दूरी, बीच की दूरी पुस्तक में टू एल लिख देना के गुणनफल, के गुणनफल को है। ठीक है, देखो यानी ध्रुव इसे, इसे जो है, इसे जो है हम लोग किससे प्रदर्शित करते हैं? इसे कैपिटल एम से क्या करते हैं? से प्रदर्शित करते हैं, प्रदर्शित, इसे कैपिटल एम से प्रदर्शित करते हैं। और कैपिटल एम इज ध्रुव सामर्थ्य capital M is equal to होता है क्या? Small M into two L, small M into two L, ठीक है, ये होता है। चीज को लिख लेना सब लोग, small L into two L, ठीक है, है ना, है ना, बात समझ में आई? बताओ, बात समझ में आई क्या सभी को? हाँ, एन एस, हाँ ये एन होता है, ये एस होता है, इसको एन एस कहते हैं। और इसकी जो क्षमता होती है, ये नॉर्थ पोल है या साउथ पोल है, और इसकी जो क्षमता होती है, इसकी जो शक्ति होती है, उसी को कहते हैं ध्रुव सामर्थ्य। ठीक है, नोट कर लो सभी लोग, नोट करते चलो। हाँ, डिफिनेशन से पेपर में क्वेश्चन बनता है, क्वेश्चन बनता है एक और तरीके से, मैं अभी आपको दिखा रहा हूं वो तरीका कौन सा है। क्वेश्चन बनता है एक और तरीके से, क्वेश्चन कभी-कभी एग्जाम में ऐसे बनता है ना, बना भी एक पीछे कि आपके सामने एक आपका क्या है, छड़ चुंबक दे देगा। ये क्या है, एक तरह से आपका छड़ चुंबक है। इसमें आपको दे देगा यहाँ पे साउथ पोल, यहाँ पे दे देगा नॉर्थ पोल। इस छड़ चुंबक को की लंबाई बता देगा कितना है, इसकी छड़ चुंबक की लंबाई बता देगा यल है। अब कहेगा इस छड़ चुंबक को क्या करें, बीच से काट दें, बीच से क्या करें, काट दें, इस तरह से बीच से काट दें, है ना। और कहेगा इस छड़ चुंबक को जब नहीं काटे थे तब इसका ध्रुव सामर्थ्य कैपिटल एम था, क्या क्या था, स्मॉल एम इंटू एल था, है ना। अगर मान लो, है ना, यहाँ पे यम यम है इसका ध्रुव सामर्थ्य।
यम यम है, है ना। अगर मान लो इसको हम लोग बीच से काट दें और ऐसे बना दें, काट के ऐसे बना दें, काट के इस तरह से बना दिया मैंने, ध्रुव सामर्थ्य को काट के इस तरह से बना दिया, यल और यल बना दिया, ठीक है, यल बाई टू, आधा आधा कर दिया। तब पूछेगा अब इसका ध्रुव सामर्थ्य कितना हो जाएगा। अच्छा जी आप बताओ, कभी चुंबक को तोड़े हो तो चुंबक को बीच से तोड़ देते हो, जब ध्यान देना मेरी बात को समझना, चुंबक को बीच से जब तोड़ देते हो तो चुंबक क्या आधा हो जाता है? आधा तो हो जाता है, लेकिन चुंबक एक नया चुंबक की तरह कार्य करने लगता है। इस मेरे कहने का मतलब है अगर ये साउथ था, ये नॉर्थ था, तोड़ते ही ये आपका साउथ हो जाएगा, ये नॉर्थ हो जाएगा, नया चुंबक की तरह कार्य करने लगेगा, है ना। और इसका यम और इसका यम था तो इसी का भी यम ही यम इसका ध्रुव सामर्थ्य होता है, उतनी क्षमता से आकर्षित करता है, उसकी क्षमता घटती नहीं है जब बीच से तोड़ते हैं। तब इसका जो द्विध्रुव आघूर्ण कैपिटल यम होगा तो क्या हो जाएगा बताओ, सीधी सी बात है, यम, यम डैश लिख देते हैं इसको, क्या हो जाएगा, small M into L by two हो जाएगा, small M into L by two हो जाएगा। यानी कि आप समझ गए आप लोग, देखो इसका जब बीच से काटा, आधी लंबाई के बराबर बीच से काटा, तो नया वाला जो हुआ ये पुराने वाला, नया वाला जो ध्रुव सामर्थ्य हुआ ये पुराने वाला यम के बाई टू हो गया, मतलब यम पुराने वाले का आधा हो गया। ये कहने का मतलब समझिए आप लोग, ये बात समझ गए कि नहीं समझ गए बताओ, पुराने वाले का आधा हो गया, हाँ? है ना, पुराने वाले का आधा हो गया, है ना, नया वाला क्या हो गया, पुराने वाले का आधा। अब मैं तो इसे फिगर बना के बता दिया आपको, लेकिन जब क्वेश्चन पूछेगा स्टेटमेंट टाइप का पूछेगा, एक छड़ चुंबक है उसको बीच से या मध्य से काट दिया जाता है तो छड़ चुंबक का आ, ये क्या चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण क्या हो जाएगा। Sir small M, small M मैंने बताया कि ध्रुव सामर्थ्य होता है, ये चुंबक को अपनी ओर आकर्षित करने की क्षमता होती है, ठीक है। कैपिटल एम क्या होता है, कैपिटल एम आपका होता है विद्युत चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण होता है। बात समझ में आई क्या सभी को? अरे फार्मूला में मैंने टू एल लंबाई माना था, बीच की दूरी टू एल माना था, बीच की दूरी यहाँ पे टू एल माना था, इसलिए फार्मूला में मैंने टू एल लिखा, ठीक है। यहाँ पे बीच की दूरी एल ही दिया, इसीलिए तो मैंने यहाँ पे एल रखा है ना। फार्मूला में बीच की दूरी टू एल माना था, इसलिए मैंने बीच की दूरी टू एल से गुणा किया। यहाँ पे बीच की दूरी एल हो गया तो एल का गुणा किया। अब यहाँ से बीच की दूरी एल बाई टू हो गया तो एल बाई टू का गुणा कर दिया, ठीक है। सीधी सी बात है, आधा हो जाएगा, सिर्फ लंबाई में परिवर्तन हुआ। अगर कभी-कभी ऐसे भी पूछता है क्वेश्चन एग्जाम में, कभी-कभी ऐसे भी पूछता है एग्जाम में क्वेश्चन, आपसे कहेगा एक मेरे पास ध्रुव सामर्थ्य है।
अरे यार, इस तरह से, ऐसे भी ऐसे भी पूछता है। आपके पास ये क्या है, ध्रुव सामर्थ्य है, यहाँ पे नॉर्थ पोल है, यहाँ पे क्या है, साउथ पोल है, है ना। कहेगा इस ध्रुव सामर्थ्य के लंबाई के काटी नहीं, इस बार चौड़ाई के काटिंग काट दिया जाए, ऐसे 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 काटने का मतलब ये, अब इसको जब काटोगे ऐसे तो ये हो जाएगा इस तरह से। अगर इसकी लंबाई पहले से यल थी, लंबाई यल ही रहेगी, लेकिन अब ये दो पार्ट में ऐसे बट जाएगा, तो ये हो जाएगा। रुको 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 रुको, मैं बना रहा हूं, देखो दो पार्ट में बट जाएगा, एक तो ये हो जाएगा, दूसरा कटा हुआ नहीं है। बात समझना सभी लोग, समझ लेना बात, तो उसके बाद देखना, मैं अभी आप सभी लोगों का डाउट भी लूंगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। पहले एक बात ध्यान रखना, दो पार्ट में बट जाएगा, यह कट जाएगा, बीच से काटने का मतलब क्या, ये कट जाएगा, ठीक है बाबू, इस तरह से कट जाएगा, है ना। तब पूछेगा अगर इस टाइम इसका, इसका ध्रुव सामर्थ्य कितना था, इसका ध्रुव स्मॉल यम हो और लंबाई कितना है, लंबाई यल है, ठीक है, तो चुंबकीय, चुंबकी द्विध्रुव आघूर्ण, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण है ना, यम इंटू यल था, ठीक है। चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण कितना था, यम इंटू यल था। ये तो इस समय का कंडीशन था, capital M is equal to. लेकिन पूछेगा जब बीच से मैंने काट दिया तब इसका चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण कितना होगा, ये पूछेगा। तो ध्यान देना, अगर इस तरीके से हम लोग काटते हैं तो यहां पे क्या होता है, इसका जो यम ध्रुव सामर्थ्य आधा हो जाता है, इसका ध्रुव सामर्थ्य क्या हो जाता है, आधा हो जाता है। काटेंगे तो इसका ध्रुव सामर्थ्य क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा। अब की बार जो ध्रुव सामर्थ्य रहेगा, ध्रुव सामर्थ्य होगा, ये क्या होगा, यम स्मॉल यम बाई टू हो जाएगा। और लंबाई जो आपका था, लंबाई तो लंबाई ही रहेगा, यल ही रहेगा, तो चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण capital M is equal to क्या हो जाएगा बताओ, small M by two into L हो जाएगा, यानी जो पहले वाला था यम बाई टू हो जाएगा, यम डैश का मान यम बाई टू, पहले वाले का आधा हो जाएगा, है ना, ठीक है। इस टाइप से आपके एग्जाम में थोड़ा उल्टा तरीके से क्वेश्चन पूछ देता है। तो मेरे कहने का मतलब काटे चाहे ऐसे चाहे वैसे, आपका कटने के बाद कटेगा, है ना, आधा हो जाएगा, ठीक है, है ना, ठीक है, है ना।
ठीक है, उतना ही होगा। ठीक है, नोट कर लो सभी लोग इसे। आगे चलते हैं हम लोग, अब हेडिंग डालना सभी लोग। किसी बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में कोई चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण है, है ना, कुछ कोई चुंबकीय क्षेत्र में कोई द्विध्रुव है, उसको घुमाने में किया गया कार्य क्या होता है। मेरे कहने का मतलब यह है, जो आप लोगों ने फिजिक्स में पढ़ा था, सॉरी वैद्युत क्षेत्र में पढ़ा था, वो यहाँ पे भी पढ़ रहे हो। कोई बाह्य चुंबकीय क्षेत्र है, ये क्या है, बाह्य चुंबकीय क्षेत्र बी है, इसमें आपके सामने कोई चुंबकीय द्विध्रुव रखा गया है, है ना, इस तरह से यह आपका कोई चुंबकीय द्विध्रुव, चुंबकीय द्विध्रुव इस तरह से रखा गया है, ध्यान देना, यह आपके सामने कोई चुंबकीय द्विध्रुव रखा गया है, ये आपके सामने चुंबकीय द्विध्रुव रखा गया है, ये बाह्य चुंबकीय चुंबक, ठीक है, अरे यार ध्यान देना, ये चुंबकीय द्विध्रुव रखा गया है, ये चुंबकीय द्विध्रुव इस तरह से बाह्य क्षेत्र में आपको रखा गया है, चुंबकीय द्विध्रुव बाह्य क्षेत्र में रखा गया है, ठीक है, ठीक है भाई, इस तरीके से आपका रखा गया है। तो देखो ध्यान देना यहाँ पे, अगर मान लो पहले ये थीटा कोण बना रही थी, अगर मैं इसको थोड़ा सा घुमाया, मैं इस पे इसको क्या किया, थोड़ा सा घुमाया, है ना, घुमाकर थीटा टू कोण, मतलब इसको कोण को थोड़ा कम किया। अब पहले मान लो ये थीटा वन कोण बना रही थी, है ना, अब थीटा टू कोण बनाने लगी, ठीक है, अब क्या बनाने लगी, थीटा टू कोण बनाने लगी। तो ये जो घुमाया मैंने, इस घुमाने में मुझे कुछ ना कुछ कार्य करना पड़ता है, है ना, इसे घुमाने में कुछ कार्य करना पड़ेगा। जिंदगी में कोई काम करोगे तो कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा। और इस मार्कर को हम ऐसे घुमा रहे हैं तो इसमें भी कुछ कार्य करना पड़ रहा है, तो वह जो कार्य करना पड़ रहा है उसका मान कितना होता है। मतलब इसको जो मैंने इसको घुमाया, जब मैंने इसको देखो पहले तो यहाँ पे था, पहले तो यहाँ पे था, पहले ये था, पहले ये कंडीशन था, फिर ऐसे किया, ऐसे करके ऐसे किया, ये जो घुमा रहे हैं इस घुमाने में कुछ ना कुछ कार्य करना पड़ेगा। क्यों करना नहीं पड़ेगा क्या? पढ़ना क्या ना, करना है कुछ ना कुछ कार्य करना पड़ेगा कि नहीं करे, करना पड़ेगा। ऐसे घुमा रहे हैं तो कुछ कार्य करना पड़ेगा, है ना।
क्यों भाई बताओ, कार्य नहीं करना पड़ेगा क्या? ऐसे था पहले, अगर इसको ऐसे, अगर इसको, अरे यार को और इसको घुमा रहे हैं तो कुछ न कुछ कार्य करना पड़ेगा। ये जो कार्य करना पड़ रहा है वो कार्य का, का कितना मान होता है यह हम लोग ज्ञात करेंगे, ठीक है। तो यह हम लोग ज्ञात करते हैं। ये चीज हेडिंग कर लेते हैं, लिख लेते हैं। यानी जब किसी चुंबकीय द्विध्रुव को बाह्य, जब किसी बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में वैद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य, बाह्य में किसी चुंबकीय को घुमाने में किया गया कार्य, बाह्य चुम, बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में, बाह्य क्षेत्र में किसी चुंबकीय द्विध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य। देखो किया गया कार्य जो W होता है इसका मान होता है क्या, M B M B M B cos theta one minus cos theta two. इसका डेरिवेशन मैंने नहीं कराया क्योंकि पूछा नहीं जाता है। घुमाने में किया गया कार्य होता है W is equal to M B cos theta one minus cos theta two, ये होता है, है ना, ठीक है। मतलब इसको जब घुमाया मैंने तो ये कार्य करना पड़ा। जैसे मैंने मार्कर रख लूँ यहाँ पे, इस मार्कर को पहले इसे रखा हूं, ठीक है, एक मिनट, इस मार्कर को पहले ऐसे रखा हूं, इसको मैं घुमा के ऐसे करूंगा तो कुछ ना कुछ कार्य करना ही पड़ेगा ना। ये, ये आपका रिमोट है डिजिटल बोर्ड का, इसको घुमा के ऐसे करूं तो कुछ ना कुछ कार्य करना पड़ेगा ना। जो कार्य करना पड़ रहा है उसका मान क्या होता है, W is equal to M B cos theta one minus cos theta two, ये कार्य करना पड़ता है। अगर ये कार्य करना पड़ता है, ठीक है, अगर कभी आपसे स्थितिज ऊर्जा पूछ ले तो क्या होता है, जो इसको घुमाने में किया गया कार्य होता है यही इसके स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है, है ना। यह किया गया जो कार्य है ना, ये किसमें स्थित, यह किया गया कार्य जो है ना, है ना, वह स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाए, स्थिति, स्थितिज ऊर्जा के, के रूप में क्या हो जाता है, संचित हो जाता है। ये जो किया गया कार्य होता है ना, वैद्युत द्विध्रुव की स्थिति ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। अब इस पे क्वेश्चन कैसे पूछता है, तो स्थिति ऊर्जा का फार्मूला पूछता है। स्थिति ऊर्जा U is equal to W के बराबर होगा, ठीक है, कितना, M B cos theta one minus का। अब बोर्ड एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन केवल यह फार्मूले से बनते हैं, फार्मूला पूछा जाता है, कभी-कभी इस पे न्यूमेरिकल प्रश्न भी पूछ लिया जाता है। बहुत सिंपल न्यूमेरिकल प्रश्न पूछता है एग्जाम में कि किया गया किसी वैद्युत द्विध्रुव को, सॉरी किसी चुंबकीय द्विध्रुव को चुंबकीय क्षेत्र में घुमाने में किया गया कार्य कितना होता है, M B cos theta one minus cos theta two. कभी कभी क्या देता है कि नब्बे अंश से ना, कभी कभी ऐसा भी प्रश्न पूछ देता है, हम्म, कभी कभी ऐसा प्रश्न भी पूछ देता है क्या ना कि वैद्युत द्विध्रुव को घुमाने में आ, किया गया कार्य, मान लो कोड दे दिया साठ डिग्री से सत्तर डिग्री कर दिया, साठ डिग्री से नब्बे डिग्री कर दिया, तो आपको यहाँ पे थीटा का वैल्यू रख के आंसर निकाल लेना होता हो। लेकिन वैसे बहुत कम पूछा गया, पूछा ही नहीं गया है, ठीक है। बात समझ में आ गई क्या सभी को, बताओ। हम्म, बात समझ में आ गई, बोलो हाँ या ना। अरे हाँ या ना कुछ बोलोगे? देखिए ये सब उतना इंपॉर्टेंट चीजें नहीं है, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं हम लोग। चलिए अब आगे हेडिंग डालिए सभी लोग, चल कुंडली धारा मापू। क्या हेडिंग डालना है? चल कुंडली, चल कुंडली धारा मापू, मापी, है ना। जैसा नाम वैसा काम नहीं है। यह चल कुंडली धारा मापी जो होता है ये धारा मापने के काम में प्रयोग नहीं किया जाता है। चल कुंडली धारा मापू नाम तो है इसका, चल कुंडली धारा मापू, ऐसे होता है ना, चल ही काम करूँ, चल कुंडली धारा मापी नाम है, लेकिन ये धारा मापने के काम में प्रयोग नहीं होता है। ये किसी भी परिपथ में दिष्ट धारा के संसूचन में प्रयोग किया जाता है। संसूचन का मतलब दिष्ट धारा के सिग्नल को देखने के लिए में प्रयोग किया जाता है। हम्म, आप लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो इसमें, यह यह जो है किसी परिपथ में, किसी परिपथ में, किसी परिपथ में क्या काम करता है? दिष्ट धारा के संसूचन में प्रयोग लाया जाता है। किसी परिपथ में दिष्ट जो धारा होती है, धारा के संसूचन में, दिष्ट धारा के संसूचन में प्रयोग में क्या लाया जाता है? इसका प्रयोग दिष्ट धारा के संसूचन में प्रयोग में लाया जाता है। ठीक है, इसका प्रयोग हम लोग धारा मापने के रूप में प्रयोग नहीं करते हैं। इसका प्रयोग हम लोग धारा मापने के रूप में प्रयोग नहीं करते हैं। इसका प्रयोग हम लोग किसमें करते हैं? दिष्ट धारा के संसूचन में प्रयोग किया जाता है। कुछ लोग इसमें सोचने लगे तो सच में मूवी भी देखेंगे। ठीक है, इसका प्रयोग दिष्ट धारा के संसूचन में प्रयोग किया जाता है, है ना, है ना। चल कुंडली धारा मापी का प्रयोग दिष्ट धारा के संसूचन में किया जाता है। तो सर जी धारा मापने के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? ठीक है, धारा मापने के रूप में, मापने के लिए हम लोग आगे पढ़ेंगे अमीटर का प्रयोग किया जाता है। किसका? अमीटर जो होता है, अमीटर का प्रयोग किया जाता है, अमीटर का प्रयोग किया जाता है। जबकि वोल्टेज मापने के लिए, वोल्टेज, वोल्टेज मापने के लिए कितना वोल्ट वोल्टेज जा रहा है मापने के लिए, के लिए हम लोग प्रयोग करते हैं वोल्ट मीटर का। बात समझ में आया? धारा मापने के लिए अमीटर का प्रयोग किया जाता है, वोल्टेज नापने के लिए वोल्ट मीटर का प्रयोग किया जाता है। और ये चल कुंडली दो धारा मापी होता है, कंफ्यूजन में मत रहना, ये दो प्रकार का होता है, आगे मैं बताऊँगा। यह किसके प्रयोग में लाया जाता है? यह दिष्ट धारा के संसूचन में प्रयोग किया जाता है। चल कुंडली धारा मापी का प्रयोग किसमें किया जाता है बताओ? हम्म, बताओ। यह धारा के संसूचन में प्रयोग किया जाता है। यह यह बताता है कि परिपथ में धारा है कि नहीं है, इसका प्रयोग संसूचन में किया जाता है। जैसे ये किया जाता है, ये इसका काम इतना होता है कि कितना धारा है कि नहीं है परिपथ में, ये बताता है। जबकि धारा मापी ये बताता है कि पाँच एम्पियर धारा, एम्पियर धारा है कि छह एम्पियर धारा है कि आठ एम्पियर धारा है कि दस एम्पियर धारा, ये धारा मापी बताता है। दोनों में डिफरेंसेस है मेरे भाई, बात को समझना मेरे भाइयों।
चल कुंडली धारा मापी जो होता है किसी परिपथ में केवल इतना बताता है कि धारा मापी, धारा मापी जो है, सॉरी, परिपथ में धारा चल रही है कि नहीं चल रही है, ये नापता है। और अमीटर जो है कितना धारा बह रही है इसका मान बताता है। दोनों का मतलब अलग अलग समझ लेना सभी लोग, मेरे भाइयों, मेरे सभी भाइयों, दोनों का मतलब समझ लेना अलग अलग, ठीक है। दोनों का सभी लोग मतलब समझ लेना अच्छे से, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, है ना। ये डिश धारा के मापने में प्रयोग नहीं किया जाता है, जो कह रहे हैं कि डिश धारा के मापने में प्रयोग किया जाता है, नहीं, ये डिश धारा के मापने में प्रयोग नहीं किया जाता, यह डिश धारा के संसूचन में प्रयोग किया जाता है। संसूचन का मतलब होता है कि पता लगाने में कि परिपथ में धारा उपस्थित है कि नहीं है, ये पता लगाना। जैसे आपके सामने मैं यह वायर लगा दूं, टायर वायर, वायर देख रहे हो, सस्ता सा तार है, इसमें वैद्युत धारा बह रही है कि नहीं बह रही है, ये कैसे पता करोगे आप? आप अगर आपको पता करना है कि इसमें वैद्युत धारा बह रही है कि नहीं बह रही है, तो आप चल कुंडली धारा मापी का प्रयोग करोगे। और कितना धारा बह रही है इसका पता करना है तो धारा मापी का प्रयोग करोगे। समझ में आया? संसूचन का मतलब यह होता है पता करना है कि इसमें है कि नहीं है। जैसे इस बॉटल में पानी है कि नहीं है, ये पता करने के लिए आप देख के पानी पता कर सकते हैं, पानी इतना भरा हुआ। अब कितना पानी भरा है, क्या एम एल है, दस एम एल है कि बीस एम एल की पचास एम एल की सौ एम एल है, इसके पता करें हमको मापने के लिए कोई दूसरा मीटर उटर चाहिए ना, जो कि इसके एम एल पानी को नापने का काम करेगा। बात समझ में आया? तो मेरी बातों को स्पष्ट रूप से समझो कि यह जो परिपथ में धारा पृष्ठ धारा के संसूचन में प्रयोग किया जाता है, जबकि धारा मापी का काम होता है, धारा मापने का काम होता है मीटर का, और वोल्ट वोल्टेज नापने का काम होता है वोल्ट मीटर का। बात समझ में आ गया सभी को? चल कुंडली धारा मापी का प्रयोग किस काम में प्रयोग किया जाता है? चल कुंडली धारा मापी का इस काम में प्रयोग किया जाता है कि इसमें धारा है कि नहीं धारा है, ये पता करने, है ना। बाकी धारा कितना है इसे पता करने के लिए हम लोग अमीटर का प्रयोग करते हैं। मतलब मेरी बात समझ गए होगे आप, है ना। संसूचन में प्रयोग किया जाता है, पता करने में किया जाता है। अब देखो चल कुंडली जो धारा मापी होता है ये दो प्रकार का होता है। एक होता है निलंबित कुंडली धारा मापी, दूसरा होता है आपका किलकित कुंडली धारा मापी। चल धारा मापी जो होता है ये दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का? दो प्रकार का होता है, दो प्रकार का। एक तो होता है क्या, निलंबित कुंडली धारा मापी, निलंबित कुंडली धारा मापी। दूसरा होता है क्या? दूसरा क्या होता है बोलो? दूसरा क्या होता है, है ना? दूसरा भी होता है आपका किलकित कुंडली धारा मापी। दूसरा क्या होता है? किलकित कुंडली धारा मापी। दूसरा क्या होता है? किलकित कुंडली धारा मापी। दो प्रकार का होता है चल कुंडली धारा मापी, है ना। एक तो होता है निलंबित कुंडली धारा मापी, दूसरा होता है किलकित कुंडली धारा मापी। देखो आपको किलकित कुंडली धारा मापी नहीं पढ़ना है, हो सकता है आपके बुक में दिया हो, हो सकता है जो मैं आपको बुकलेट प्रोवाइड करूँ उसमें दिया हो, लेकिन आपको पढ़ना नहीं है क्योंकि सिलेबस में नहीं है, बोर्ड में नहीं पूछा जाएगा किलकित कुंडली धारा मापी से एक भी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो निलंबित कुंडली से, वो भी बहुत कम पूछा जाता है क्वेश्चन, ना मात्र के बराबर क्वेश्चन पूछा जाता है। बोर्ड में निलंबित कुंडली धारा मापी से एकदम ना मात्र के बराबर क्वेश्चन पूछा जाता है, बस सिलेबस में है इसलिए मैं पढ़ा दे रहा हूं, फोकस के साथ में पढ़ाई मत करना सभी लोग, इंपॉर्टेंट नहीं है ये, मैं स्पष्ट रूप से बोला हूं, इंपॉर्टेंट नहीं है। जो चीजें इंपॉर्टेंट होती है उसको मैं चिल्ला चिल्ला के बता देता हूं, ये इंपॉर्टेंट है नोट कर लो, ये इंपॉर्टेंट है नोट कर लो, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। देखो होता क्या है निलंबित कुंडली धारा मापी में, ठीक है, बहुत आसान है, बात समझने की कोशिश करना। सबसे पहले जो है हम लोग इसका सिद्धांत जानेंगे। सिद्धांत होता क्या है, देखो मैं, मैं मेरी बात समझना। देखो कोई चुंबक होता है, ये क्या होता है, चुंबक होता है, ये आपका चुंबक है, ये चुंबक है, ध्यान देना इस तरह से आपके सामने ये क्या है, चुंबक, ठीक है, ये चुंबक है। अरे यार इस तरह से चुंबक है, इस चुंबक के बीच में एक आपका इस तरह से आयताकार पृष्ठ रख दिया जाता है। तो क्या होता है इस आयताकार पृष्ठ पे, देखो मैं यहाँ पे रखा हूं चुंबक के बीच में आयताकार पृष्ठ है, एल्युमिनियम का बना हुआ है। तो इसमें निलंबित कुंडली दो प्रकार का नहीं होता है, अमीटर प्लस होता है कि माइनस, ये कौन सा क्वेश्चन है। अमीटर एक यंत्र होता है जो कि धारा मापने में काम किया जाता है, बस इतना समझो, ध्यान देना। यहाँ पे ये आपके सामने है ना। ध्यान देना इधर, उसके बाद जो क्वेश्चन हो पूछ लेना। इसका एक सिद्धांत होता है, उसको पढ़ लो, क्योंकि इसका सिद्धांत पूछा जाता है। उसके बाद जो भी क्वेश्चन होगा आप लोगों का मैं बताऊंगा, ध्यान दो इधर पहले, क्योंकि मैं बताने पे ध्यान दूंगा तो आपके कमेंट्स पे ध्यान नहीं दे पाऊंगा, ठीक है। देखो ये एक तरह से आयताकार कुंडली होता है। आयताकार कुंडली मतलब एक आयताकार, आप लोग देखे होंगे मोटर वगैरह में तार को लपेट लपेट कर लपेट लपेट कर बनाया गया है ना। तो आयताकार क्या होता है, आयताकार कुंडली होता है। इसे जब चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो इसमें एक काम क्या करता है, बल आघूर्ण काम करता है, बल आघूर्ण काम करता है, बल आघूर्ण कार्य करता है। क्या कार्य करता है, इस पे एक बल आघूर्ण कार्य करता है, है ना। और इसी बल आघूर्ण के सिद्धांत पे यह यह कार्य करता है। क्या कार्य करता है, यह आपका निलंबित कुंडली धारा मापी कार्य करता है। यानी जब किसी आयताकार कुंडली को एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो कुंडली पे क्या कार्य करता है, एक बल आग, बल आघूर्ण कार्य करता है टाउ, जिसका नाम मान हम लोगों ने पीछे निकाल किया है, निकाला है बी I N A, बीना साइन थीटा निकाला है ना। टाउ का मान पीछे हम लोग निकाले हैं, बीना sine theta, B I N A sine theta, tau का मान निकाले हैं पीछे। जब आयताकार कुंडली चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है जिसपे एक बल आघूर्ण कार्य करता है, कुंडली का मतलब तारों का बना हुआ एक गच्छा होता है। मतलब जैसे जैसे मैं इस पे खूब तार लपेट दें, वो भी नंगा तार, नंगा तार का मतलब ना इसके ये तार है, इसके ऊपर का जो प्लास्टिक का कवर उसको हटा के तो जो बनेगा उसे कुंडली कहेंगे, ठीक है, है ना। तो बात समझना ध्यान से। तो आयताकार कुंडली जब चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है, इसमें बल आघूर्ण कार्य करता है, जो कि हम लोगों ने निकाला है B I N A sine theta. एक ऊपर की ओर कार्य करता है इधर, एक नीचे की ओर कार्य करता है, जो कि इस कुंडली को घुमाने में प्रयोग करता है, है ना। इसके बारे में आप लोग जानते हो, tau equal to B I N A बिना साइन थीटा का, का बिना बिना साइन थीटा। तो वह जो बल आघूर्ण कार्य करता है उसी के सिद्धांत पे ये पूरा का पूरा ये कार्य, ये जो है पूरा का पूरा चल कुंडली धारा मापी, सॉरी निलंबित कुंडली धारा मापी कार्य करने वाला है। कैसे कार्य करता मैं अभी आपको बताऊंगा, पहले फिगर को देखते हैं। ये फिगर हालांकि ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, देख लो आप अपने हिसाब से बनाना हो तो बना लेना, मैं तो आपको पीपीटी लगाकर दिखा दिया हूं, ठीक है। देखो इसमें क्या है आपके सामने जो मैंने बताया, यह आपके सामने एक चुंबक है, चुंबक है, नॉर्थ पोल साउथ पोल। यह आपके सामने क्या है, एक तरह से आयताकार कुंडली है, ये रखा गया है। तो इस चुंबकीय क्षेत्र में जब रखते हैं तो इस पे एक क्या कार्य करता है, बल आघूर्ण कार्य करता है। जब चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं बल आघूर्ण कार्य करता है। कब? जब इस कुंडली में हम लोग टू पी टी वन से और टू पी टी टू में हम लोग धारा प्रवाहित करते हैं। देखो टी वन टी टू देख रहे हो, है ना, इसमें धारा हम लोग प्रवाहित करते हैं, ठीक है।
है ना, इसमें एक बल आघूर्ण कार्य करता है। वो बल आघूर्ण का मान कितना होता है आप लोग जानते हो, पहले सिद्धांत लिखते हैं इसका, उसके बाद आगे बात करते हैं। सिद्धांत, सिद्धांत का सिद्धांत पूछा जाता है, ध्यान रखना। सिद्धांत क्या है? जब किसी एक समान चुंबकीय क्षेत्र में कोई धारावाही कुंडली रखी जाती है तो कुंडली पे एक बल युग्म कार्य करता है, है ना, हाँ, बल युग्म के सिद्धांत पर कार्य करता है, है ना। लिख सकते हो आप लोग, निलंबित, निलंबित कुंडली धारा मापी जो होता है, है ना, जब किसी एक समान, एक समान में, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में कोई धारावाही, धारावाही कुंडली, कुंडली रखा जाता है, कुंडली रखा जाता है, कोई धारावाही कुंडली रखा जाता है, तो कुंडली जब रखा जाता है तो कुंडली पर, कुंडली पर लगने वाले बल युग्म, बल युग्म के सिद्धांत पर कार्य, बल युग्म के सिद्धांत पर कार्य करता है। यानी निलंबित कुंडली धारा मापी क्या होता है? जब किसी एक समान चुंबकीय क्षेत्र में कोई धारावाही कुंडली रखा जाता है तो कुंडली पे लगने वाले बल युग्म के सिद्धांत पर यह निलंबित कुंडली धारा मापी कार्य करता है। बल युग्म के सिद्धांत पर यह निलंबित कुंडली धारा मापी कार्य करता है। बात आई क्या समझ में? निलंबित कुंडली धारा मापी कार्य करता है। देखो इसमें क्या क्या चीजें लगी है मैं आपको दिखा देता हूं। देखो यहाँ पे टी, टी एक टोटी लगी होती है ना, टोटी टी टू लगी है तो ऊपर टी वन लगा। यहाँ पे एक मरोड़ दृढ़ता लगा होता है और एक फास्फर ब्रांच की पत्ती लगाया जाता है। सर जी फास्फर ब्रांच की पत्ती क्यों लगाया जाता है मैं अभी आपको बताऊंगा, इसको एक्सप्लेन करूंगा कि फास्फर ब्रांच की पत्ती क्यों लगाया जाता है, एल्युमिनियम की पत्ती, लोहे की पत्ती, तांबे की पत्ती क्यों नहीं लगाया जाता है। ठीक है, यहां पर देखो एक ना एक दर्पण यम रखा जाता है, ठीक है, और दर्पण यम जो है इसको क्या करते हैं, एक ये जो आ, देखो ये चुंबक का क्रोण होता है, क्रोण के बारे में अगले चैप्टर में पढ़ोगे आप लोग ना। इसको इस तरह से जो है चुंबक के क्रोण को इस तरह से उसके ऊपर एल्युमिनियम का फ्रेम के साथ में एक कुंडली, तांबे की कुंडली लपेट कर, मैंने बताया ना कुंडली क्या होगा, अगर इस एल्युमिनियम इस पे अगर तांबे के तार को हम बार बार लपेट दें तो जो बन जाता है ये ना, इसी को क्या कहेंगे, कुंडली कहेंगे।
इसी को क्या कहेंगे? कुंडली कहेंगे। लपेटने के बाद जो बनेगा कुंडली कहेंगे। यहाँ पे क्या करते हैं, पहले ये काला वाला जो है ना, ये एक क्रोन रखा गया है, लोहे का क्रोन रखा गया है, इसके ऊपर एल्युमिनियम का एक फ्रेम लगाया गया है और इसके ऊपर एल्युमिनियम के फ्रेम के बाद तांबे का एक ना कुंडली लपेटा गया है और इसे रख दिया गया है चुंबकीय क्षेत्र में। जब चुंबकीय क्षेत्र में यह इसको रखा जाता है तो मैंने आपको पीछे पढ़ाया था यह बात कि इस पे एक बल युग्म कार्य करता है, एक ऊपर की ओर नीचे की ओर, इस तरह से बल युग्म कार्य करता है। ये जो बल युग्म होता है, ये जो है बल युग्म होता है, है ना, उसी के सिद्धांत पे ये पूरा का पूरा, ये पूरा का पूरा कार्य करने वाला है ये निलंबित कुंडली धारा मापी। होता क्या है इसमें ध्यान से सुनना, लगने वाला बल युग्म क्या होगा बताओ। ये चुंबकीय क्षेत्र में रखा गया है तो लगने वाला बल युग्म होगा क्या बताओ। कुंडली के में उत्पन्न बल युग्म क्या होगा बोलो। यहाँ पे लिखोगे क्या, कुंडली में, कुंडली में उत्पन्न बल युग्म, कुंडली में उत्पन्न बल युग्म क्या होगा? कुंडली में उत्पन्न बल युग्म टाउ इज इक्वल टू क्या होगा? बी आई एन ए, बीना साइन थीटा होगा। ठीक है, अब देखो होता क्या है, ध्यान दो, मेरे पास कोई पेपर ऊपर है, हाँ ये पेपर है, पेपर का सहयोग लेके मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो पेपर को ऐसे ऐसे मैंने लपेट दिया तो पेपर अपने सोझा हो रहा है कि नहीं हो रहा है, हो ना? अगर आपका हाथ देके लपेट दूं ऐसे तो हाथ ऐसे होता है कि नहीं होता है? तो क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पे एक मरोड़ दृढ़ता उत्पन्न हो जाती है, जो कि मैंने यहाँ पे बल लगा के हाथ को ऐसे मतलब मोड़ा था आपकी। अरे यार किससे समझाऊं मैं, कुछ समझ मिल नहीं रहा, ये ब्लैक पर्दा है, इसी समझाता हूँ। देखो इसको इधर ध्यान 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 इधर ध्यान ध्यान, ऐसे ऐसे अगर मैं मान लो इसको, मैं इसको मान लो ऐसे ऐसे करके लपेट दिया, ठीक है, तो ये अपने आप सोझे हो जा रहा है कि नहीं, अपने आप सीधा हो जा रहा है कि नहीं? हाथ को ऐसे लपेट के कोई मारता है पकड़ता, आप हाथ सोझे करते हो नहीं करते हो? क्यों? क्योंकि आपके हाथ में एक मरोड़ प्रत्यानयन बल आघूर्ण उत्पन्न होता है, यानी कि जो आपने ये चुंबकीय क्षेत्र ने जो इस कुंडली को मोड़ा था, ये बल युग्म लगा के इसके विपरीत दिशा में मरोड़ मरोड़ प्रत्यानयन बल आघूर्ण उत्पन्न होगा, जो कि इसको सीधा करने की कोशिश करेगा। मेरी बात समझना, ये चुंबकीय क्षेत्र में ये जो आपके सामने, ये आपके सामने ये जो रखा गया आयताकार कुंडली, इसके ऊपर जो तांबे का तार लपेटा गया, ठीक है, इसको चुंबकीय क्षेत्र में रखा गया, तो चुंबकीय क्षेत्र इसको घुमाने का प्रयास करेगा। चुंबकीय क्षेत्र क्या करेगा, इसको घुमाने का प्रयास करेगा। जब इसको घुमाएगा, देखो इसीलिए मैं यहाँ पे फास्फोरस ब्रास की पत्ती लपेटे थे, क्योंकि बार बार ये जो चुंबकीय क्षेत्र किसी चीज को घुमाता है ना, तो धीरे आप देखो देखे होंगे कोई तार होता है उसको ऐसे ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते करते टूट जाता है तार। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही आप लोगों को? तार को ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते करते टूट जाता है कि नहीं तार? कभी देखे हो कि नहीं देखे हो आप लोग? एल्युमिनियम की तार को ऊपर नीचे ऊपर नीचे करना बार बार करोगे टूट जाएगा।
अरे बोलो नहीं भाई, आया ना, क्या यार कर रहे हो तुम लोग? अगर ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे बार बार करोगे तार टूट जाता है। इसलिए यहाँ पे हम लोग फास्फोरस ब्रांच की पत्ती लगाते हैं। ये कितना अच्छा तार होता है कि इसको कितना भी मोड़ लें, कितना भी तोड़ लें, टूटता नहीं है। चाहे जितना ये नाचेगा, ये पत्ती चुंबकीय क्षेत्र में चाहे जितना नाचे, ऐसे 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 ऐसे, ये ऊपर टूटेगा नहीं। नंबर एक बात, इसलिए हम लोग यहाँ पे फास्फोरस ब्रांच की पत्ती यूज करते हैं। नंबर दो बात, ये जो नाचता है, जिस बल के कारण नाचता है वह बल होगा यहाँ पे बीना साइन थीटा, यानी चुंबकीय क्षेत्र B I N A sine theta, है ना, B I N A बीना साइन थीटा, ये बल है। अब मेरी बातों को ध्यान से समझ, अगर हम यह बल लगा के इसको बल लगा के अपने हाथ को ऐसे करके मोड़ दूं, क्या छोड़ो जाने दो, हाथ छोड़ो, ए यार कुछ मिल नहीं रहा मुझे मोड़ने के लिए, अरे यार ये टी शर्ट किसी का रखा हुआ है Alpha Institute का, किसका मुझे नहीं पता। इस टी शर्ट को मैंने क्या किया, आपके सामने देखो बाबू, आपके सामने मैंने इसे मोड़ दिया, आपके सामने ये टी शर्ट सीधा हो जाएगा नहीं हो जा रहा सीधा? क्यों हो जा रहा सीधा? क्योंकि मैंने जब इसको मोड़ा तो मोड़ने के विपरीत दिशा में, मोड़ने के विपरीत दिशा में इसमें मरोड़ प्रत्यानयन बल उत्पन्न हो रहा है। बात समझना मेरे भाई सभी लोग, इसको मैंने जब ऐसे ऐसे करके मोड़ा, इसको कस के मोड़ दिया ऐसे करके, देखो ऐसे करके मोड़ा ना, इसको जब छोड़ा तो ये सीधा हो गया। देखो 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 देखो, ये तो प्रत्यानयन बल लगाया मैंने, ये तो बल आघूर्ण लगाया, इसको पहले मोड़ा था, और जैसे ही चुंबकीय क्षेत्र को खत्म किया मैंने, ये अपने आप सीधा हो गया। हो गया कि नहीं सीधा? क्यों सीधा हो गया? क्यों क्यों सीधा हुआ? क्योंकि इस पे एक उल्टे दिशा में जो हमने इसको प्रत्यानयन बल लगा के इसको मोड़ा था, उसके विपरीत दिशा में यहां पर एक बल कार्य कर रहा है। उस बल का नाम मेरे बाबू क्या है बताओ? अरे बताओ ना यार, उस बल का नाम है यहाँ पे, हाँ उस बल का नाम क्या है? उस बल का नाम है, बोलो उस बल का नाम है क्या? उस बल का नाम रखोगे आप लोग? उस बल का नाम होता है पत्ती में उत्पन्न, पत्ती क्या होता है? पत्ती में, में उत्पन्न, पत्ती में उत्पन्न मरोड़ प्रत्यानयन बल। मरोड़, मरोड़ ऐसे ही लिखा जाएगा ना, ऐसे लिखा जाएगा, ऐसे मरोड़ प्रत्यानयन बल। सर जी मरोड़ प्रत्यानयन बल क्या होता है? टाउ, ये भी टाउ के बराबर ही होता है, कितना? सी फाई होता है। मरोड़ प्रत्यानयन बल जो होता है सी फाई होता है। मरोड़ प्रत्यानयन बल क्या होता है? सी फाई होता है।
सी फाई होता है। Sir ji sir ji sir ji sir ji, मुझे समझ में नहीं आ रहा मरोड़ प्रत्यानयन बल क्या है। मैं टी शर्ट वाला हो यार, फिर से मैं समझाऊं इन लोगों को नहीं समझ में आ रहा है। ध्यान दो, ये टी शर्ट है, किसी का टी शर्ट है, मुझे नहीं पता, Alpha Institute का ही टी शर्ट है। इसको मैंने मोड़ दिया, इसको मैंने खूब मोड़ दिया, ठीक है, मोड़ दिया, एकदम चढ़ा दिया ऐठन, ठीक है। ये मोड़ा किससे है मैंने, ये बल युग्म के कारण मुड़ा है, जो इसे मुड़ा है। अब इस, इसमें भी मरोड़ प्रत्यानयन बल होता है, ये भी जैसे हम इसको बल युग्म में छोड़ूँगा ये अपने आप सीधा हो जाएगा। सीधा हो गया कि नहीं हो गया? सीधा हो गया ना सीधा। वो जो सीधा हुआ, जिस बल युग्म के कारण सीधा हुआ, वो सी फाई बल युग्म है, जो कि मरोड़ प्रत्यानयन बल युग्म है ना, जो कि मरोड़ प्रत्यानयन बल युग्म है। अब मेरे बातों को ध्यान देना सभी लोग मेरे भाई, मैं कह रहा हूँ कि ये जो सी फाई है, है ना, यह आपके B I B I N A sine theta के बराबर होगा, साइन थीटा के बराबर होगा। सर क्यों B I N A sine theta के बराबर? क्योंकि ये मरोड़ प्रत्यानयन बल युग्म सीधे होने के लिए जो यूज़ कर रहा है, यहाँ पे कपड़े को जो सीधा कर रहा है, वो क्या क्या करा, वही तो बल के विपरीत में लगाएगा जो आपको यहाँ पे बल युग्म लगा है। इसमें सी क्या है अभी आपको मैं बताऊँगा, ठीक है, लेकिन ध्यान देना यहाँ पे जो मेरी बातों को, ये मरोड़ प्रत्यानयन बल जो सी फाई है यह बी आई एन ए के बराबर हुआ, क्योंकि भाई जब मैंने इसको मोड़ा था, मोड़ा था यहाँ पे, अब जितना बल लगा के मैंने इसको मोड़ा उतना ही बल लगेगा इसको सीधा करने में। और मैं कपड़े को जब मोड़ रहा हूँ, ध्यान दो, फिर टी शर्ट लाओ भाई, टी शर्ट लाओ, टी शर्ट लाओ, मेरी बात को समझो सभी लोग, है ना। ये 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 कपड़ा है, इसको जब मैंने ऐसे ऐसे करके लपेट दिया, कस के एकदम ऐंठ दिया, ऐंठ दिया, जब ऐंठने के बाद इसको जब मैं छोड़ा ये सोझा हो गया, सीधा हो गया कि नहीं हो गया सीधा? क्यों हो गया सीधा? क्यों? क्योंकि जितना ऐठा था मैंने उतना ही इसके विपरीत में बल लगा, तभी तो सीधा हुआ, अपने से सीधा होगी नहीं होगी, हाँ है ना, है ना, ना अपने सीधा तो होगी नहीं होगी, ठीक है। तो यहाँ पे ये C phi B I N A के बराबर होगा। अब देखो यहाँ पे जो सी है ना, ये सी क्या है, यहाँ पे जो सी है ना, ये जो सी है ना आपका यहाँ पे, ये ऐठन बल युग्म है। क्या है? ऐठन बल युग्म, जो ऐठन उत्पन्न हुआ है, ऐठन का का बल युग्म है, युग्म है, ऐठन का क्या है, बल युग्म है। और तो यहाँ से हम लोगों का, और ये सी क्या है, ऐठन बल युग्म है, और फाई क्या है, फाई हुआ है जितना अंश आपने घुमाया था, है ना। तो यहाँ से क्या होगा, समीकरण नंबर एक इसे मान लो, इसे समीकरण नंबर दो मान लो, ठीक है, समीकरण नंबर एक तथा दो से।
समीकरण नंबर एक तथा दो से, समीकरण नंबर एक तथा दो से यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी जो ऐठन का बल युग्म है, यह सी ऐठन का बल युग्म है, और जो फाई है ना, ये फाई क्या है, फाई जो जितना अंश ये घुमा है वो फाई है, ठीक है, है ना, ये आपके बराबर होगा। तो यहाँ से आप सभी लोगों के सामने एक चीज ध्यान दो, यहाँ पे एक चीज और ध्यान देना जो महत्वपूर्ण आप सभी लोग, देखो यहाँ पे साइन थीटा का वैल्यू समझना सभी लोग। यहाँ पे क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र है, और चुंबकीय क्षेत्र कैसे जाता है, तो ये आपके सामने चुंबकीय क्षेत्र है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ये है आपके सामने, है ना, है ना, और पत्ती ऐसे रखा गया है, है ना। बल युग में क्या लग रहा है, बल युग में देखोगे इसके ऊपर लगता है और यहाँ पे इसके नीचे लगता है, मतलब जो बल लगता है वो 90 अंश पे लगता है। तो यहाँ पे आप देखोगे ना, यहाँ पे देखोगे आके, यहाँ पे देखोगे तो साइन थीटा का वैल्यू 90 अंश होता है। क्यों? क्योंकि बल युग ऊपर नीचे लगा तभी तो घुमाया। मेरी बात समझो सभी लोग, कोनो कॉपी है यहाँ पे ऐसे रखा हुआ है, इस पे ऊपर बल युग्म लगेगा, इस पे नीचे लगेगा, 90 अंश के लगेगा तभी तो बल युग्म ये नाचेगा, है ना, तभी तो नाचेगा, नहीं तो नाचेगा कहाँ पे। तो यहाँ पे theta is equal to 90 अंश है, क्योंकि ये जो पत्ती इस पे जो बल लग रहा है, एक ऊपर की ओर लग रहा है, एक नीचे की ओर, यानी एक ऐसे बल लग रहा है, है ना, क्या समझना, क्या समझना, एक ऐसे बल लग रहा है और एक ऐसे बल लग रहा है, एक ऊपर की ओर एक नीचे, नीचे की ओर, दोनों 90 अंश के ऊपर पे बल लग रहा है। तो थीटा इज इक्वल टू यहाँ कितना 90 अंश हो जाएगा। तो साइन थीटा कितना हो जाएगा भाई, साइन 90 का वैल्यू 1 होता है। इसको यहाँ से क्या, तो समीकरण उपयुक्त, उपयुक्त समीकरण से, उपयुक्त समीकरण से क्या लिखोगे यहाँ पे बताओ, C phi, C phi is equal to B I N A हो जाएगा। यहाँ से I upon I is equal to क्या लिख सकते हैं, है ना, I is equal to क्या लिख रहे हो, यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं बताओ, यहाँ से हम लोग क्या लिख सकते हैं, phi upon I is equal to B N A upon C, ऐसा लिख सकते हैं। Phi upon I is equal to B N A upon C ऐसा लिख सकते हैं। बताओ यहाँ से अगर देखोगे आप, चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या होता है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र होता है, और फेरों की संख्या भी मतलब एक तरह से नियतांक होती है। फेरों की संख्या एक बार अगर मान लो एक बार इस कुंडली में 100 फेरे कर दिए, बार 100 फेरी कर दिए, 100 से 200 नहीं होगा, 300 नहीं होगा, नियतांक रहेगा, है ना। चुंबकीय क्षेत्र मैंने यहाँ पे कहा कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, देखो एक समान चुंबकीय क्षेत्र मतलब बी का वैल्यू भी नियतांक है, है ना, और ए, ए ये जो कुंडली का क्षेत्रफल है वो भी नियतांक रहता है, और सी जो है आपका ये भी नियतांक रहता है। कुल मिला जुला के ये पूरा का पूरा क्या होते हैं, नियतांक होते हैं, ये नियतांक है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि phi upon I is equal to नियतांक हो जाए, नियतांक हो जाए। Phi upon I is equal to नियतांक, इसका मतलब यह होता है, इसका मतलब यह है कि इसका मतलब यह है कि जो, इसका मतलब यह है कि जो फाई है ना, ये प्रोपोर्शनल है आई के। ये फाई किसके प्रोपोर्शनल है? आई के। ये फाई प्रोपोर्शनल टू आई, ठीक है। फाई है वो प्रोपोर्शनल है आई के। इसका मतलब अगर मुझे धारा का मान बढ़ाना होगा तो मुझे मरोड़ना ज्यादा होगा, है ना, मरोड़ना ज्यादा होगा, उतना ही घुमाना होगा, क्योंकि फाई मतलब घुमाना, है ना। फाई का मान, धारा का मान बढ़ाने के लिए ज्यादा मरोड़ना होगा। इस समीकरण का मतलब यही है। इस समीकरण का मुझे तो मतलब यही समझ में आ रहा है कि जितना धारा मुझे बनाना चाहिए उतना ज्यादा इसको हम लोग मरोड़ेंगे, ठीक है। बात समझ में आई क्या आपको यहाँ तक, है ना। अब एग्जाम में एक परिभाषा पूछा जाता है, धारा सुग्राह्यता और वोल्टेज सुग्राह्यता, ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है एग्जाम में, इतना ज्यादा इससे प्रश्न पूछा जाता है, मैं क्या ही बताऊं। धारा सुग्राह्यता और वोल्टेज सुग्राह्यता, है ना, यही दो चीजें आपके एग्जाम में पूछा जाता है। देखो धारा सुग्राह्यता क्या होता है, धारा सुग्राह्यता यही सबसे ज्यादा पूछा जाता है, क्या देख लेना। धारा सुग्राह्यता की परिभाषा क्या होती है, धारा सुग्राह्यता होता क्या है, ध्यान देना सब ना। देखो धारा सुग्राह्यता आपको पता है, यहाँ पे constant S I equal to क्या है, एस आई इक्वल टू क्या है, फाई पान आई है, ठीक है। ये सब के सब कांस्टेंट है। या हम लोग यहाँ पे इसे भी लिख सकते हैं, इसका वैल्यू लिख सकते हैं क्या, बी एन ए अपान सी। तो धारा सुग्राह्यता क्या होता है, किसी कुंडली में उत्पन्न विक्षेप तथा धारा के अनुपात को हम लोग क्या कहते हैं, धारा सुग्राह्यता कहते हैं। ये क्या है, इसको हम लोग उत्पन्न विक्षेप कहते हैं, विक्षेप, और ये क्या आपका धारा है। तो किसी कुंडली में, है ना, उत्पन्न विक्षेप तथा धारा के अनुपात को क्या कहते हैं, धारा सुग्राह्यता कहते हैं। क्या लिखेंगे परिभाषा बताओ, बोलो क्या लिखोगे परिभाषा आप लोग, बताओ, एक मिनट बताओ। धारा मापी का सुग्राह्यता क्या लिखेंगे बताओ, क्या लिखोगे परिभाषा, किसी कुंडली, किसी कुंडली ने क्या लिखोगे, किसी कुंडली में उत्पन्न, में उत्पन्न विक्षेप, विक्षेप फाई, फाई धारा आई के अनुपात को क्या कहते हैं? धारा सुग्राहिता कहते हैं। के अनुपात को क्या कहते हैं? धारा सुग्राहिता कहते हैं। के अनुपात को क्या कहते हैं? धारा सुग्राहिता कहते हैं। हम्म, धारा सुग्राहिता कहते हैं। हम्म? अब ये भी पूछा जाता है किसी धारा मापी की सुग्राहिता कैसे बढ़ाया जा सकता है, बताओ कैसे बढ़ाया जा सकता है? तुम यानी धारा मापी की सुग्राहिता कैसे बढ़ाया जा सकता है? धारा मापी की सुग्राहिता एस आई इक्वल टू क्या है? एस आई इक्वल टू आपने ऊपर फार्मूला से आप देख रहे हो, धारा मापी की सुग्राहिता क्या है? Phi upon I is equal to B N I upon C, यही है। तो धारा मापी की सुग्राहिता यानी एस आई को कैसे बढ़ाया जा सकता है? चुंबकीय क्षेत्र का मान बढ़ा के बढ़ाया जा सकता है, फेरों की संख्या बढ़ा के बढ़ाया जा सकता है धारा मापी की सुग्राहिता, और क्षेत्रफल जो आपकी कुंडली उसके क्षेत्रफल को बढ़ा के धारा मापी की सुग्राहिता बढ़ाया जा सकता है। जबकि ऐठन का जो बल था उसे घटाकर सुग्राहिता को बढ़ाया जा सकता है। यह आपके लिए जानकारी होना चाहिए। परीक्षा में पूछा जाता है धारा मापी की सुग्राहिता कुछ आप क्या समझते हैं, तो ये लिख देना सुग्राहिता S I is equal to phi upon I is equal to B N I R B N B N A upon C, यानी किसी कुंडली में उत्पन्न विक्षेप तथा धारा आई के सुग्राहिता के अनुपात को क्या कहते हैं? धारा मापी की सुग्राहिता कहते हैं। ठीक है, समझ में आया बात? बात समझ में आई कि नहीं आई बताओ? हाँ, अगर बोलो भाई बात समझ में आई कि नहीं? अरे मेरे भाई बात समझ में आई कि नहीं? तो धारा मापी की धारा सुग्राहिता क्या लिख रहे हैं यार, दिमाग कहाँ मेरा? धारा मापी की धारा सुग्राहिता, धारा सुग्राहिता, धारा मापी की धारा सुग्राहिता की परिभाषा लिख सकते हो। किसी कुंडली में उत्पन्न विक्षेप तथा धारा आई के अनुपात को धारा मापी की धारा सुग्राहिता कहते हैं। बताओ आ गया बात समझ में? यानी विक्षेप फाई और आई के अनुपात को धारा मापी कहा है ना। अब देखो चल कुंडली धारा मापी की वोल्टेज सुग्राहिता पढ़ते हैं।
वोल्टेज सुग्राहिता ये पढ़ते हैं। चल कुंडली धारा मापी की वोल्टेज सुग्राहिता क्या हो? सीधी सी बात है, वोल्टेज सुग्राहिता को एस बी से प्रदर्शित करते हैं। एस बी इक्वल टू क्या हो जाएगा? फाई अपान भी। क्या हो जाता है? फाई अपान भी। हम लोग फाई अपान भी है, और आप लोग पता है, आपको ये पता होगा कि voltage V is equal to क्या होता है? I R. Voltage V is equal to क्या होता है? I R. तो यहाँ से हम लोग ये वैल्यू रखेंगे तो फाई अपान आई आर भी लिख सकते हैं। और आर आई आई का वैल्यू क्या है यहाँ पे? आई का वैल्यू है यहाँ पे क्या? I is equal to value क्या है यहाँ पे बताओ? आई का वैल्यू यहाँ पे हम क्या यहाँ से क्या लिख सकते हैं? आई का वैल्यू हम लोग एन बी ए अपान सी लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं बताओ? आई का वैल्यू हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ से बताओ? यहाँ से बोलो, अरे यहाँ से क्या लिख सकते हैं? अरे भाई आप जानते हो कि phi upon I is equal to N B A upon C, यही होता है। यहाँ से I is equal to क्या होता है बताओ? I upon phi is equal to क्या लिखोगे? N B A upon C upon N B A लिखोगे, ये लिखोगे। तो यहाँ से I is equal to क्या हो जाएगा? T phi upon N B A. ये आई का वैल्यू यहाँ पे रखोगे, आओ रखो, क्या हो जाएगा बता देना यहाँ पे क्या हो जाएगा, रखोगे यहाँ पे आई का वैल्यू, समीकरण नंबर जो भी है यहाँ पे रखना, ये आई का वैल्यू यहाँ पे रखो, यहाँ पे आई का वैल्यू यहाँ पे रखो, क्या हो जाएगा बताओ? Phi upon C phi upon C phi R upon N B A. अब यहाँ से ध्यान देना, फाई से फाई कट जाएगा, है ना, एस बी का वैल्यू निकाल रहे हैं, है ना, एस बी का वैल्यू निकाल रहे हैं, S B is equal to क्या हो जाएगा बताओ? फाई से फाई कटेगा तो यहाँ से हो जाएगा N B A upon C R हो जाएगा। ये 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 चल कुंडली धारा मापी का वोल्टेज सुग्राहिता है। ये क्या है? चल कुंडली धारा मापी का वोल्टेज सुग्राहिता है। अरे आई कहाँ बाहर, बी आई एन ए से बाहर आई कहाँ हुआ है? यहाँ पे हुआ है भाई, यहाँ से सब कुछ हमने प्रूफ किया है। ये देखो यहाँ से बी आई एन ए से आई बाहर यहाँ पे किया हूं मैं, ठीक है, यहाँ से मैंने लिया है, ठीक है। ये आपका वोल्टेज सुग्राहिता होता है। तो वोल्टेज सुग्राहिता हम भी लिख सकते हो, है ना। उत्पन्न विक्षेप तथा वोल्टेज के अनुपात को क्या कहते हैं? वोल्टेज सुग्राहिता कहते हैं।
ठीक है, ये आपका धारा मापी का वोल्टेज सुग्राहिता हो जाता है। क्लियर है यहाँ तक सभी को बताओ। तो अब हम लोग आगे पढ़ेंगे कि धारा मापी को मीटर के रूप में रूपांतरण और धारा तथा धारा मापी का वोल्ट मीटर के रूप में रूपांतरण। और ये सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है क्योंकि बोर्ड एग्जाम में यहाँ से ही न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं, यहाँ तक कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। ठीक है, तो हेडिंग डालना सभी लोग, धारा मापी का अमीटर के रूप में रूपांतरण, अमीटर रूप में अमीटर के रूप में रूपांतरण, यानी धारा मापी को अमीटर में कैसे चेंज करते हैं। देखो सबसे पहली बात ध्यान देना सभी लोग, अमीटर जो होता है यह किस काम में आता है? अमीटर जो होता है यह धारा मापने के काम में आता है, कितना एम्पियर धारा किसी परिपथ में उसो उसे मापता है। ठीक है, पॉइंट नंबर एक लिखना सभी लोग कि अमीटर जो है क्या किस काम में आता है? अमीटर किसी परिपथ में में धारा मापने धारा मापने के लिए प्रयोग में लिया जाता है। देखो इससे अमीटर क्या होता है, किसी भी परिपथ में धारा मापने के रूप में प्रयोग में लिया जाता है और इसे परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। जैसे जिस भी परिपथ में आपको धारा मापना होगा उस परिपथ में अमीटर को किस क्रम में जोड़ेंगे, ये बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कि अमीटर को अमीटर को परिपथ में परिपथ में किस क्रम में जोड़ा जाता है, श्रेणी क्रम में, श्रेणी क्रम में क्रम में क्या किया जाता है, जोड़ा जाता है, श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। अमीटर को परिपथ में किस क्रम में जोड़ा जाता है, श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। अमीटर को परिपथ में किस क्रम में जोड़ा जाता है, ये बहुत बार पूछा जाता है कि वोल्ट मीटर को किस क्रम में जोड़ा जाता है, अमीटर को किस क्रम में जोड़ा जाता है, तो अमीटर को परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। और एक चीज और पूछा जाता है आपके एग्जाम में कि आदर्श अमीटर, आदर्श आदर्श अमीटर का, आदर्श अमीटर जो होता है, आदर्श अमीटर का प्रतिरोध कितना होता है? का प्रतिरोध शून्य होता है। यह भी प्रश्न आपकी एग्जाम में पूछा जाता है कि आदर्श अमीटर का प्रतिरोध शून्य होता है, जबकि जो व्यवहारिक में अमीटर यूज किया जाता है उसका प्रतिरोध कुछ न कुछ होता है। यानी यह भी आपको जानकारी रखना है कि आदर्श अमीटर का प्रतिरोध शून्य होता है और जो व्यवहारिक में प्रतिरोध जुड़ा जाता है उसका प्रतिरोध बहुत कम होता है। व्यवहारिक में प्रयोग में लाए जाने वाले, व्यवहारिक में प्रयोग में लाए जाने वाले अमीटर का प्रतिरोध बहुत ही कम होता है, बहुत ही क्या होता है, कम होता है। ठीक है, इतना पॉइंट आपको याद होना चाहिए। यहां से एक एक पॉइंट से क्वेश्चन बनता है। पहला प्रश्न आपके एग्जाम में यह बनता है कि अमीटर को परिपथ में किस क्रम में जोड़ा जाता है, तो अमीटर को परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। और अमीटर का प्रतिरोध कितना होता है, शून्य होता है। किस अमीटर का, आदर्श अमीटर का प्रतिरोध शून्य होता है और व्यवहारिक में इसका प्रतिरोध बहुत ही कम होता है। होता क्या, ध्यान दो, किसी भी आ, किसी भी धारा मापी यानी गैल्वेनोमीटर को अमीटर के रूप में रूपांतरण कैसे करते हैं। जैसे आपके सामने ये गैल्वेनोमीटर है, इसमें इसको अमीटर के रूप में रूपांतरण करना है तो बहुत आसान काम करते हैं। इसी के आ, इसी इसी गैल्वेनोमीटर के समांतर क्रम में क्या करते हैं, समांतर क्रम में एक शंट जोड़ देते हैं। क्या जोड़ देते हैं, एक शंट जोड़ देते हैं, इसे कहा जाता है शंट, है ना। समांतर क्रम में एक क्या जोड़ देते हैं, शंट। शंट मतलब एक प्रतिरोध होता है, ने? इसको हम लोग यस कहते हैं। शंट का भी एक प्रतिरोध होता है, इसे यस कह देते हैं। तो इसमें होता क्या, मान लो यहां से धारा जा रही आई, तो यहाँ पे होता क्या, धारा दो भागों में बढ़ जाती है, यहाँ पे और यहाँ पे। जो इस अमीटर, इस गैल्वेनोमीटर के अंदर जो धारा जाती है उसको हम लोग मानते हैं क्या, आई जी मानते हैं। और जो इधर धारा जाती है उसे क्या कहेंगे, जो बचेगी आई में से आई जी जो जाने के बाद बचेगी वह इधर धारा जाती है। यह आपके सामने होता है, यही कहानी होती है अमीटर का। अमीटर में क्या होता है मेरे भाई, फिर से बताओ, अमीटर में समांतर क्रम में, याद रखना, अमीटर बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, समांतर क्रम में प्रतिरोध जोड़ते हैं। हाँ, अमीटर बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, समांतर क्रम में प्रतिरोध जोड़ते हैं। क्यों भाई, अरे बोलो।
बात समझ में आ रही सभी को? एक बार आओ सभी लोग इस फिगर को ध्यान देना, ठीक है, ध्यान देना सभी लोग, मैं फिर से बना रहा हूं और यहां पे नहीं, यहां पे बना रहा हूं। हमारे पास एक क्या है, एक गैल्वेनोमीटर है, है ना, इसको अमीटर बनाना है तो क्या करेंगे, ध्यान दो क्या करेंगे, इसके समांतर क्रम में एक उच्च प्रतिरोध, समांतर क्रम में एक प्रतिरोध शंट जोड़ देंगे। इसे क्या कहा जाता है, शंट कहा जाता है, शंट यस का, शंट यस जोड़ देंगे। और इसमें जो धारा आई यहां से अंदर आती है, वह धारा आई दो भागों में बढ़ जाता है। इसमें एक आईजी चला जाता है, यानी भाई अगर यहां से दस रुपया लेके निकले हैं तो पांच रुपए चार रुपए तो ये ले गया, और कितना बचेगा, दस माइनस चार छह बचेगा, है ना, छह ऊपर चला जाता है। यहाँ पे क्या होगा, आई माइनस आई जी ये ऊपर चला जाता है। ये पूरा सिस्टम होता है। ये क्या होता है, यह पूरा सिस्टम होता है, ठीक है। अब आप लोग जानते हैं कि जो शंट का विभवांतर होगा भी है, समांतर क्रम में क्या होता है आपको पता है, समांतर क्रम में आपको पता है, समांतर क्रम में क्या होता है, विभवांतर, विभवांतर समान होता है, समान होता है। समांतर क्रम में क्या होता है, विभवांतर समान होता है। विभवांतर समान होने का मतलब जो यस वाले में, जो मतलब जो यस वाले में विभवांतर वी एस होगा वह बराबर होगा वीजी के, है ना, गैल्वेनोमीटर वाले के बराबर होगा, ठीक है। यानी कि इसमें जो विभवांतर होगा, यानी कि मेरे कहने का मतलब यहां पे जो विभवांतर होगा वह यहां पे भी विभवांतर के बराबर होगा। विभवांतर V is equal to क्या होता है, धारा इंटू प्रतिरोध यस, प्रतिरोध आर, ये होता है। अच्छा जी, यहां पे धारा कितना जा रही है, यहां पे धारा तो ये आई माइनस आई जी जा रहा है, तो आई माइनस आई जी और प्रतिरोध यहाँ क्या है, यही तो शंट लगाए हैं, यस इज इक्वल टू, ठीक है, वीजी का वैल्यू क्या हो जाएगा, ध्यान दो, इसमें जो धारा बह रही है आईजी और वीजी का प्रतिरोध जिसे हम लोग आरजी मान लेते हैं, ये हो जाएगा। बोर्ड एग्जाम में इस पे आधारित बहुत सारे न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं, इसी फार्मूला पे आधारित। मैं अभी आपको करके दिखाता हूं, ध्यान देना, न्यूमेरिकल भी लाया हूं, ठीक है। यहां से अगर यस का वैल्यू ज्ञात करोगे तो क्या हो जाएगा, I G into R G into, आप ये सीधे लिख सकते हो I G into capital G upon I minus I G, ये लिख सकते हो। यह आपका फार्मूला बन जाता है शंट का प्रतिरोध का। ये फार्मूला किसका बनता है, ये फार्मूला बनता है शंट।
के प्रतिरोध। ये फार्मूला बनता है शंट के प्रतिरोध का, भी समान होता है। हाँ, भी समान करके मैंने ये फार्मूला लाया। अब बोर्ड एग्जाम में ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि एक धारा मापी को अमीटर में कैसे परिवर्तित करते हैं। धारा मापी का प्रतिरोध पांच ओम है, इसका तरीका, धारा मापी का प्रतिरोध कितना है, जी का वैल्यू पांच ओम है। देखो क्वेश्चन, देखो क्वेश्चन ऐसे न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं। ऐसे तो पहले सिंपल सा एक आपका क्वेश्चन पूछा जाता है कैसे परिवर्तित करते हैं, तो आप बता सकते हो कि समांतर क्रम में शंट जोड़ के परिवर्तित करते हैं और इसे श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, ठीक है, है ना। करा यह अधिकतम 1.5 एम्पियर तक की धारा को माप सकता है इस यंत्र को। अच्छा लिखना है, चलो लिख लो, लिख लो पहले, लिख लो, लिख लो पहले, लिख लिया होगा आप लोगों ने। अब ध्यान दो यहाँ पे क्या है, जी का वैल्यू कितना है बताओ, पांच ओम है, और कह रहा है अधिकतम धारा 1.5 एम्पियर माप सकता है, अधिकतम धारा 1.5 एम्पियर माप सकता है। तो आपसे ये पूछ रहा है कि क्या पूछ रहा है आपसे, क्या पूछ रहा है बताओ, बताओ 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 बताओ, आपसे क्या पूछ रहा है कि इसे 6 एम्पियर को मापने में, 6 एम्पियर वाले प्रतिरोध में चेंज करने के लिए, है ना, धारा मापने वाले अमीटर में चेंज करने के लिए इसमें आ, कैसे बदला जाएगा भाई साहब, कैसे बदला जाएगा? इसका जवाब है कि अगर छह, देखो पहले ये धारा कितना माप रहा है, आईजी का वैल्यू दे रखा है, कितना धारा माप रहा है भाई, कितना 1.5 एम्पियर, ठीक है, एम्पियर की धारा माप रहा है। मुझे चेंज कितना में करना है, आई का वैल्यू कितना, 6 एम्पियर वाले धारा को मापना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, शंट लगाना होगा। बिना शंट लगाए तो हम लोग चेंज नहीं कर सकते। और ये पूछ रहा है शंट, शंट का मान, शंट यस का मान क्या हो जाएगा, मैंने आपको फार्मूला बताया आईजी, आईजी का value IG into G upon I minus IG. अच्छा जी, एक ट्रिक मैं बता रहा हूं, जी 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 जी, एक ट्रिक मैं बता रहा हूं। ट्रिक यह है कि ट्रिक यह है कि इस क्वेश्चन में जिस धारा का मान कम दिया होता है उसको हमेशा आईजी माना जाता है, जिस धारा का मान अधिक दिया होता है उसे हमेशा आई माना जाता है, क्योंकि आई माइनस आईजी होता है, इसलिए जिस धारा का मान कम दिया होता है उसे हमेशा क्या आईजी माना जाता है, और जिस धारा का मान अधिक दिया जाता है उसको आई माना जाता है। ये आपको बहुत हेल्प करेगा ये ट्रिक, ठीक है, ध्यान देना। यहाँ पे फार्मूला में वैल्यू रखेंगे, आईजी का वैल्यू कितना है 1.5 एम्पियर है, जी का वैल्यू कितना है 5 ओम है, ठीक है, अपान आई का वैल्यू कितना है 6 है, और आई जी का वैल्यू कितना 1.5 एम्पियर है। इसे सॉल्व करोगे तो पंद्रह पच्चीस पचहत्तर हो जाएगा, अपान छह में से एक दशमलव पांच जाएगा तो कितना चार दशमलव पांच बचेगा। तो पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर।
पांच, यानी पांच बटे तीन आपका यस का मान आएगा। ठीक है, यह किसका मान आएगा, पांच बटे तीन ओम का हम लोग क्या चेंज करेंगे, शंट लगाएंगे। ठीक है, पांच बटे तीन ओम का क्या करेंगे हम लोग, शंट लगाएंगे। ठीक है, बात समझ में आई, सॉल्व कर लिए आप सभी लोग। इस तरह से यह क्वेश्चन लग जाएगा। ऐसे ही क्वेश्चन पूछा जाता है। देखो आपके सामने ऐसा ही क्वेश्चन है, एक धारा मापी जिसका प्रतिरोध कितना है, पचास ओम है। धारा मापी का प्रतिरोध पचास ओम दे रखा है, ये जी का वैल्यू कितना दे रखा है, पचास ओम दे रखा है। ठीक है, और संपूर्ण स्केल पर धारा मापने में जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर और पांच एम्पियर, बताओ इसमें जिसका वैल्यू कम है, पांच, जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर का वैल्यू कम है, तो ये आईजी हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर ना। आंख मूंद के इसको क्या करो, आईजी बना दो। ठीक है, जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर, और ये पांच एम्पियर में परिवर्तित करना है तो यहाँ पे पांच एम्पियर जो है आपका क्या, आई का वैल्यू बना दो पांच एम्पियर। ठीक है, है ना। परिवर्तित करने के लिए, अमीटर में बदलने के लिए कितनी लंबाई का शंट लगाना होगा, यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा सा मिस घुमा दिया है, पूछा है कितनी लंबाई का शंट लगाना होगा, ये क्वेश्चन पूछा है। बताओ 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 बताओ, लगा लोगे क्या? बहुत आसान क्वेश्चन है, है ना, बहुत आसान क्वेश्चन है। ठीक है, आओ लगाते हैं इस क्वेश्चन को। चलो देखो यहाँ पे क्या है, आपको पता है shunt S is equal to, trick मेरा काम कर रहा है नहीं, जिसका वैल्यू zero point five, zero point zero five का वैल्यू कम है इसलिए उसे आईजी मानेंगे, जिसका वैल्यू अधिक होता है उसको आई मान लेंगे। ठीक है, यहाँ पे जी, यहाँ पे फार्मूला में क्या है बताओ, IG minus I G into G upon I minus I G, ये हो जाएगा। फार्मूला में आई जी का वैल्यू रख दो, यहाँ पे आई जी का वैल्यू कितना जीरो पॉइंट जीरो फाइव एम्पियर है और जी का वैल्यू कितना है पचास है। ठीक है, अपान आई का वैल्यू कितना है पांच है, minus zero point zero five ampere हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करना पड़ेगा। अच्छा जी, अच्छा जी, अच्छा जी, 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 इसको सॉल्व करोगे तो कितना आएगा जी, एस का मान कितना आएगा बताओ भाई, एस का मान कितना आ जाएगा, पचास में पांच पचे पच्चीस, पच्चीस है ना, पांच पचे पच्चीस, ठीक है, है ना, पांच पचे पच्चीस तीन, तो देखो दो अंक पे दशमलव रहा, टू पॉइंट फाइव ऊपर आ जाएगा। ठीक है, है ना, और नीचे देखो पांच में से जीरो पॉइंट फाइव घटेगा तो कितना आएगा, जीरो पॉइंट जीरो फाइव। बताओ आप ऐसे कर सकते हो, देखो ऐसे घटाव को ऐसे भी घटा सकते हो, पांच।
पाँच, पाँच माइनस क्या लिख सकते हो, पाँच अपान हंड्रेड भी लिख सकते हो। यहाँ पे पाँच सौ माइनस पाँच अपान हंड्रेड भी लिख सकते हो। और यहाँ से पाँच सौ में से पाँच गाँव जाओगे तो कितना बचेगा बताओ, चार सौ कितना बचेगा, पंचानवे बचेगा, फोर पॉइंट नाइन फाइव। यहाँ पे क्या आ जाएगा आंसर बताओ, घटाओ, घटाओ में आंसर कितना, फोर पॉइंट नाइन फाइव। मतलब हम लोग लिख सकते हैं क्या, दो सौ पचास बटे चार सौ पंचानवे, ऐसा लिख सकते हैं, ऐसा ही लिख सकते हैं ना। गुणा भाग तो सही कर रहे हैं ना हम लोग, क्या लिख सकते हैं, four point five zero five nine five बचेगा भाई। वो मुझे पता था इसे ही लिखोगे आप लोग। अब इसको बताओ आगे गुणा भाग कैसे करेंगे हम लोग। इसको लिख सकते हैं दो सौ पचास, दो सौ पचास बटे चार सौ पंचानवे, ठीक है, है ना, दो सौ पचास बटे चार सौ पंचानवे, ठीक है, दो सौ पचास बटे चार सौ पंचानवे, इसे पांच से काटेंगे, है ना, तो देखो पांच पचे पच्चीस होता है, पचास आ जाएगा, और पांच निन्यानवे पंच पचयम पांच सौ पंचानवे, क्योंकि निन्यानवे पांच का गुणा करोगे तो चार सौ पंचानवे आएगा। तो यहां से आपका यस का वैल्यू कितना आ जाता है, यस का वैल्यू पचास बटे निन्यानवे आ जाता। लेकिन सर जी यहाँ पे शंट की लंबाई भी तो पूछा है, लंबाई कैसे निकालेंगे? देखो लंबाई निकालने के लिए आपके सामने ये दे रखा है क्षेत्रफल, क्षेत्रफल दे रखा है, रो का वैल्यू दे रखा है। आपको एक चीज पता है, मैंने बताया भी है आपको कि बम बम भोले अब तू रोले, आर इज इक्वल टू क्या होता है, अब तू रोले, एल अपान ए होता है, है ना। अब देखो आर के यहाँ पे ये यस है क्योंकि शंट है, और रो का वैल्यू यहाँ पे दे रखा है आपके सामने, कितना रो का वैल्यू दे रखा है, five into ten power minus seven, ये, ये रो का वैल्यू दे रखा है फाइव इंटू क्या, फाइव इंटू टेन के पावर, टेन के पावर माइनस सेवन, और यल का वैल्यू आपसे पूछा है और ए का वैल्यू आपके सामने दे रखा है कितना, two point nine seven into ten power minus two, two point nine seven into ten के पावर माइनस टू ये दे रखा है। और यहाँ पे यस का वैल्यू दे रखा है क्या, पचास बटे निन्यानवे, पचास बटे निन्यानवे ये दे रखा है, ठीक है, ये दे रखा है आपके सामने, ये पूरा है। यहाँ से सॉल्व करके आप यल का वैल्यू ज्ञात कर सकते हो, यल का मान ज्ञात कर सकते हो।
एल का वैल्यू क्या कर सकते हैं, ज्ञात कर सकते हैं, है ना। इस तरह से आप एल का वैल्यू ज्ञात कर सकते हैं। इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके सामने। ये क्वेश्चन और भी है, ठीक है, ठीक है, ये वोल्ट मीटर का क्वेश्चन है। अब चलो वोल्ट मीटर के बारे में पढ़ लेते हैं, वही बचा भी है इस चैप्टर में, ठीक है। वोल्ट मीटर क्या होता है, किसी भी परिपथ का वोल्ट मीटर क्या होता है, किसी भी परिपथ में विभवांतर मापने के काम में आता है, ठीक है, है ना। वोल्ट मीटर को धारा मापी का वोल्ट मीटर के रूप में रूपांतरण पढ़ते हैं, धारा मापी का वोल्ट मीटर के रूप में रूपांतर, वोल्ट मीटर के रूप में रूपांतरण। देखो किसी भी, किसी भी कोई भी आपके सामने वोल्ट मीटर होता है, किसी भी परिपथ में दो बिंदुओं के बीच विभवांतर मापने के काम में प्रयोग किया जाता है। क्या होता है वोल्ट मीटर किसी परिपथ में इन्हीं दो बिंदुओं के मध्य का विभवांतर, मध्य का विभवांतर मापने, मापने के लिए क्या किया जाता है, प्रयोग या प्रयोग किया जाता है। नंबर एक पॉइंट हो गया। नंबर दूसरा पॉइंट यह होता है, नंबर दूसरा पॉइंट यह होता है, दूसरा पॉइंट ये, यह भी किसी परिपथ में समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, जबकि अमीटर श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता था। यह क्या होता है, यह किसी परिपथ में, यह क्या होता है, किसी, यह किसी परिपथ में क्या होता है, समांतर क्रम में, समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, में क्या होता है, में क्या किया जाता है, जोड़ा जाता है। यह किसी परिपथ में क्या होता है, समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। किस क्रम में जोड़ा जाता है, समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। और अंतिम पॉइंट लिखना कि आदर्श, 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 आदर्श वोल्ट मीटर का, वोल्ट मीटर का, आदर्श वोल्ट मीटर का जो प्रतिरोध होता है वह कितना होता है, अनंत होता है। आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध कितना होता है, अनंत होता है।
आदर्श वोल्ट मीटर का जो प्रतिरोध होता है कितना होता है? अनंत होता है, अनंत होता है। इन सभी पॉइंट से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। पहली बात कि वोल्ट मीटर को परिपथ में किस क्रम में जोड़ा जाता है, तो हमेशा श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, है ना। वोल्ट मीटर सॉरी समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। और आदर्श वोल्ट मीटर का जो प्रतिरोध होता है वो कितना होता है? अनंत होता है। आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध कितना होता है? अनंत होता है। और लास्ट पॉइंट आप लोग समझ लेना, अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए, हम्म, कि किसी भी धारा मापी को के श्रेणी क्रम में एक उपयुक्त प्रतिरोध जोड़कर हम लोग उसे वोल्ट मीटर में परिवर्तित करते हैं। कैसे परिवर्तित करते हैं? धारा मापी को वोल्ट मीटर के रूप में कैसे परिवर्तित करते हैं? यहां पे लिख लेना, क्या होता है, किसी भी परि-, किसी भी, किसी भी है ना धारा मापी को, धारा मापी को वोल्ट मीटर, इसमें volt meter, volt meter, volt meter के रूप में परिवर्तित करने के लिए, वोल्ट मीटर के रूप में परिवर्तित करने के लिए क्या करते हैं, क्या करते हैं, श्रेणी क्रम में, श्रेणी क्रम इसमें भाई वोल्ट मीटर के रूप में परिवर्तित करने के लिए किसमें, श्रेणी क्रम में, क्रम में, श्रेणी क्रम में क्या करते हैं, एक क्या करते हैं, उपयुक्त, उपयुक्त एक क्या करते हैं, एक प्रतिरोध जोड़ते हैं, प्रतिरोध जोड़ते हैं, जोड़ते हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जिसे कहते हैं शंट, जिसे शंट कहा जाता है, जिसे क्या कहा जाता है, जिसे हम लोग शंट कहते हैं, जिसे हम लोग शंट कहते हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, शंट कहते हैं। ये सभी आपका वोल्ट मीटर से संबंधित सिद्धांत। किसी भी धारा मापी को वोल्ट मीटर के रूप में परिवर्तित करने के लिए श्रेणी क्रम में हम लोग एक प्रतिरोध जोड़ते हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, शंट कहते हैं। आओ जोड़ के देखते हैं। यह आपके सामने, ध्यान देना, यह आपके सामने क्या है, गैल्वेनोमीटर यानी धारा मापी। इसके श्रेणी क्रम में हमने क्या किया, एक शंट वाला प्रतिरोध जोड़ दिया ताकि यह कितने किसमें परिवर्तित हो जाए, यह आपका परिवर्तित हो जाए वोल्ट मीटर के रूप में परिवर्तित हो जाए। ये किसमें परिवर्तित हो जाए, वोल्ट मीटर के रूप में परिवर्तित हो जाए।
वोल्ट मीटर के रूप में परिवर्तित हो जाए। किसमें परिवर्तित हो जाए? वोल्ट मीटर के रूप में परिवर्तित हो जाए, है ना। एक किसमें परिवर्तित हो जाए? वोल्ट मीटर के रूप में परिवर्तित हो जाए। किसमें परिवर्तित हो जाए? वोल्ट मीटर के रूप में परिवर्तित हो जाए। और देखो यहाँ पे क्या होगा, इधर से मान लो धारा आई बह रही है, ठीक है, और इसका प्रतिरोध आर है, इसका प्रतिरोध क्या है? जी है, ठीक है, इसका प्रतिरोध जी है। तो मुझे जरा बता दो, हम्म, और ये धारा क्या है? आई जी बहेगी और क्या होगी, सब में धारा बहेगी, ये आई जी धारा बह रही है। तो मुझे जरा बता दो विभवांतर क्या हो जाएगा? विभवांतर, विभवांतर, विभवांतर बताओ क्या होगा? विभवांतर V इक्वल टू आप लोग जानते हो कि आई आर होता है, आई आर होता है। विभवांतर V इक्वल टू आई का वैल्यू क्या है यहाँ पे? आई जी है। आर का वैल्यू क्या है? आर प्लस, देखो श्रेणी क्रम में एक जी प्रतिरोध जुड़ा है जी, या आपका किसी भी, किसी भी परिपथ में, किसी भी परिपथ के लिए यह आपका फार्मूला बन गया। इसी फार्मूला से हम लोग निकालेंगे आर का वैल्यू, जो कि पूछा भी जाता है। विभवांतर V equal to I G R plus I plus plus I G G लिख सकते हैं यहाँ से, ठीक है, है ना। विभवांतर V is equal to ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, बताओ बताओ। नहीं तो छोड़ो, इस तरह से लगाओगे तो भी दिक्कत होगी, है ना, ऐसे भी लगा सकते हो। विभवांतर V, यहां से इसको इस तरह से लिख सकते हैं, V अपान आई जी, ऐसे भी लिख सकते हो, V upon I G equal to R plus G लिख सकते हैं, आर प्लस जी लिख सकते हैं। हमेशा क्वेश्चन में जो बाह्य प्रतिरोध लगाए हो उसी का मान पूछा जाता है, जो बाह्य प्रतिरोध लगाए हो उसी का मान पूछा जाता है। बाह्य प्रतिरोध आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, देखो V upon I G, I G is equal to क्या हो जाएगा, आर प्लस कैपिटल जी हो जाएगा। यहां से आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा बताओ, V upon I G minus G, minus क्या हो जाएगा, माइनस जी हो जाएगा। ये V upon I G minus G, ये प्रतिरोध आर का वैल्यू हो जाएगा, ठीक है, है ना, ये आपका प्रतिरोध हो जाएगा। अब देखो इस पे क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है। जैसे आई गैल्वेनोमीटर है जिसका प्रतिरोध 12 ओम है, इसका प्रतिरोध आर का वैल्यू कितना, जी का वैल्यू कितना दिया है, 12 मीटर ओम दे रहा है, ठीक है। अब क्या कह रहा है, अब क्या कह रहा है, 3 मिली एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, तो यह पूर्ण, पूर्ण स्केल विक्षेप करता है। इसी गैल्वेनोमीटर को 0 से 18 वोल्ट के परास में परिवर्तित, अ, कैसे रूपांतरित करेंगे, यानी कि यहाँ पे आईजी का वैल्यू दे रखा है आपका कितना, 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 3 मिली एम्पियर। ये, ये एम ए का वैल्यू समझ लो मिली एम्पियर है, हम्म, एम ए का वैल्यू क्या, 3 मिली एम्पियर, और इसे मीटर में चेंज कर लेंगे, थ्री इंटू टेन के पावर माइनस थ्री का गुणा करेंगे तो ये मीटर सॉरी एम्पियर में चेंज हो जाएगा।
यानी कि ये वैल्यू दिया था मिली एम्पियर में, ध्यान देना मिली एम्पियर में दिया था, हमने इसको चेंज क्या किया, मीटर में किया, ठीक है, है ना, तीन मिली मीटर हो जाएगा, ठीक है। बात समझ में आई क्या यहाँ तक सभी को? बात समझ में आई क्या? हम्म, बोलो, बात समझ में आई क्या? अब देखो यहाँ पे कह रहा है कि इसकी विभवांतर भी का वैल्यू कह रहा है यहाँ से कि विभवांतर भी का वैल्यू कितना 18 वोल्ट के परास में चेंज होता है, किया जा रहा है 18 वोल्ट के परास में इसके विभवांतर को परिवर्तित किया जा रहा है। तो आपसे यह कह रहा है कि इस वोल्ट मीटर को रूपांतरित कैसे करेंगे, तो आपसे यहाँ से सीधी सी बात है, है ना, सीधी सी बात है, आप लोग जानते हो भी, अभी फार्मूला मैंने लिखवाया आपसे, वही फार्मूला यूज करेंगे, V upon I G is equal to क्या, minus G, minus G is equal to R होता है। V का वैल्यू क्या है यहाँ पे बाबू, 18 है, अपान आई जी का वैल्यू कितना है, थ्री इंटू टेन के पावर माइनस थ्री है, थ्री इंटू टेन के पावर क्या है, माइनस थ्री है, माइनस जी का वैल्यू कितना दे रखा है, बारह ohm is equal to R हो, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, इज इक्वल टू आर हो जाएगा। अब देखो इसको आगे सॉल्व करोगे तो तीन छक अट्ठारह होता है, तो यहाँ पे क्या हो जाए, छह इंटू टेन के पावर थ्री हो जाएगा, फिर माइनस तीन ऊपर जाएगा, ऊपर हो जाएगा माइनस बारह इज इक्वल टू आर हो जाएगा। आर का मान कितना जाएगा बताओ, बताओ आर का मान कितना हो जाएगा, मैं बताऊं, छह के आगे आप तीन थे सुनना, छह हजार हो जाएगा माइनस बारह इज इक्वल टू आर. इसको आगे सॉल्व करोगे तो आर का वैल्यू आ जाएगा आपका कितना, छह हजार में से बारह जाएगा तो बताओ कितना हो जाएगा, पांच हजार नौ सौ अट्ठासी, पांच हजार नौ सौ अट्ठासी ओम क्या है। इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है फार्मूले पे रखने वाला। आया समझ में ना? ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन, दो क्वेश्चन मैं आप लोगों को होमवर्क देना चाहूंगा, खुद से होमवर्क करना सभी लोग, ठीक है। इस तरह से आपका ये चैप्टर एक लंबा चलने वाला चैप्टर हो गया कंप्लीट। इसका ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव कराना है बाकी, है ना, ठीक है। अब इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराए जाएंगे क्योंकि चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं। जिस तरह से हर एक चैप्टर को कंप्लीट करने के बाद नीचे हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराया, ऑब्जेक्टिव भी कराया है, सब्जेक्टिव भी कराया है, आंकिक प्रश्न भी कराया गया है, उसी तरीके से अब इसके भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराए जाएंगे क्योंकि चैप्टर यह कंप्लीट हो गया, ठीक है। चलिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत बधाई। एक लंबा चैप्टर, एक लंबे समय से चलने वाला चैप्टर ये आपके सामने आज खत्म होते हुए भी आप लोगों को बहुत बहुत बधाई, ठीक है, है ना।
और हाँ एक चीज और मैं आप लोगों से कहना चाहता हूं, कुछ टॉपिक्स हमने इसमें क्या किया है, हमने क्या किया है, कुछ टॉपिक्स जो है अगले चैप्टर का भी इसी चैप्टर में पढ़ा दिया है, क्योंकि ये एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग हम पढ़ा रहे हैं, एनसीईआरटी में इसी तरीके से दिया हुआ है। हो सकता है कुछ चैप्टर, कुछ क्वेश्चंस, कुछ टॉपिक मैंने नहीं भी पढ़ाया है, ठीक है, तो वो समझ लेना जो नहीं पढ़ा है वो आपके बोर्ड के लिए जरूरी नहीं है, आपके बोर्ड एग्जाम को टारगेट करके पढ़ा रहा हूं, हंड्रेड परसेंट मैं कह रहा हूं, आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाला कोई भी प्रश्न जितना मैंने पढ़ाया इस चैप्टर में, जितने घंटे की लेक्चर लिया, उससे एक भी प्रश्न बाहर नहीं जाने वाला, इसको मैं लिख के दे रहा हूं, जवाबदेही हमारी होगी अगर चला गया तो, ठीक है, ओके। आदर्श वोल्ट मीटर क्या होता है, कोई गोकरण करके का प्रश्न है। आदर्श वोल्ट मीटर एक ऐसा वोल्ट मीटर जो त्रुटि से रहित हो, जिसे आदर्श लड़के होते, कोई गलतियां नहीं करते हैं वो लोग, क्योंकि होता नहीं है। आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध अनंत होता है, ठीक है। चला जाए आगे, ठीक है, ओके।